अगर अगर आप एड्मिशन आफ पार्टनर की सारी वीडियो देख रहे हैं तो आप ये समझ लीजे कि आपका retirement already 60% completed है द्यान से देखे, retirement of partner का मतलब क्या है कि suppose there were three partners A, B and C और इसमें suppose A ने decide कि वो अब partnership firm को आगे continue नहीं करना चाहता B, A decided to retire and सिर्फ B and C अब जो है वो partnership firm को continue करेंगे तो आप देखो अगर A ने decide कि वो partnership firm को continue नहीं करेगा तो होगा क्या earlier the profits were shared between A, B and C जो पहले profits थे वो किसके बीच में share किये जाते थे A, B and C now these profits will be shared among B and C अब ये जो profits हैं वो किसके बीच में share होंगे? B and C के बीच में अब मतलब कहीं न कहीं जो A partner है पहले वो भी जो profit share करता था वो profit A को ना मिलके वो किसके बीच में मठ जाएंगे? B and C के बीच में मतलब कहना ही से A will sacrifice his share in profits towards B and C A जो है वो अपना share in profit sacrifice कर रहा है किसके लिए? B and C के लिए तो यहाँ पर can I say that A जो है वो हमारा sacrificing partner है क्यों sacrificing partner है? क्योंकि वो अपना share sacrifice कर रहा है जबकि B and C जो है हमारे वो क्या कहलाएंगे बिटा? gaining partner समझ मैं आई वा? तो can I say that retiring partner is known as sacrificing partner whereas the remaining partner's retiring partner is sacrificing partner अब ध्यान से देखे सबसे पहला topic जो मैं आपको इसका सिखाने जा रहा हूँ that is computation of profit sharing ratio देखे यहाँ पर होता क्या है कि retirement की वज़े से existing partner जो है वो अपना share and profit sacrifice करता है और एक partner अपना share and profit sacrifice करता है और बाकी partner gain करते है बहुत ही simple concept है इसके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको समझ में ना आए एक एक करके सारे cases मैं cover up करता हूँ case 1 suppose A, B and C जो थे वो हमारे partner थे 2 is to 2 is to 1 के चेक है C decided to retire C ने decide कि वो क्या हो जाएगा retire हो जाएगा and his share in profits is taken over by is taken over by B and C उसका share in profits किस ने taken over लिया B and C ने आपको बोला गया find new PSR new profit sharing ratio निकालनी है और साथ में आपको बोला गया है यहाँ आपको gaining ratio निकालनी है क्योंकि gain कौन कर रहा है B and C आप देखिए वैसे अगर मैं आपको बताऊं जहाँ पर सिर्फ आपको old ratio given है इस question के अंदर आप देखो सिर्फ आपको क्या given है old ratio nothing else is given इसके अलावा कुछ भी given नहीं है तो आप अगर वहाँ अभी मैं आपको पुरा question निकालके भी दिखाऊंगा आप देखोगे जो new ratio है वो old ratio के equal आएगी मतलब new ratio जो B and C के बीच में आएगी आप देखोगे वो 2 is to 1 आएगी और जो gaining ratio आएगी इनके बीच में वो भी आप देखोगे तो वो भी 2 is to 1 होगी B and C की अगर सिर्फ question के अंदर old ratio गिवन है और कोई information नहीं है तो new ratio और gaining ratio जो है वो old ratio के equal आते है अब ऐसा क्यों होता है उसके पीछे मैं सारी चीज़े आपको समझाता हूँ ये तो इसलिए मैंने आपको बता दिया full flash चो 8 marks का question है वहाँ आपको दिक्कत नहीं है बट अगर यही question आपके पास suppose 3 number का गया तो हमें कैसे करना है तो हमने क्या किया let the profit be rupee 1 ओहो मैंने आप B and C लिख दिया अच्छा हाँ यहाँ पर आप इसे A कर लो A decided to retire let the profit be rupee 1 तो A का जो share था वो कितना था सर एक रुपे में 2 बटा 5 A का share था 2 by 5 नौ यह जो है यह किसने gain किया gained by B and C यह जो share है वो gain किया किसने B और C ने अब B और C ने 2 by 5 A का share था वो gain किया B और C तो 2 by 5 का वो किस ratio में अपनी 2 by 3 अब यह 2 by 3 कहां से आया देखो B और C इनके बीच में जो आपस में ratio थी वो क्या थी 2 is to 1 क्योंकि हमारे के पास कोई भी information नहीं है तो हम यह मानेंगे कि जो A का share है वो B और C gain कर रहे हैं अपनी old ratio के अंदर ऐसे ही जो C है 2 by 5 है था कितना gain करेगा बताओ 1 by 3 तो यह आगे आपका 4 by 15 और यह कितना आगे आपका 2 by 15 तो यह आपको समझ माया gain by B gain by C कितना कितना gain किया अब हम निकालते हैं B and C का new share new share new share क्या होगा आपका old share plus gaining share B और C चलिए B का जो old share था वो कितना था 2 by 5 और C का कितना था 1 by 5 और इन्होंने अपना अपना कितना share gain किया 4 by 15 और 2 by 15 15 LCM 3 दोनी 6 जमा 4 10 by 15 और यह कितना आगे आपका 15 3 plus 2 5 by 15 तो जो new ratio है वो आगई आपकी 10 is to 5 that is 2 is to 1 यह आपकी क्या आगई new ratio और अगर आप यहाँ पर यह जो इनका gaining share आया है इसको आप क्या बोलोगे gaining share अगर आप gaining share जो आया है इसके आप gaining ratio निकालो तो नीचे वाला portion eliminate 4 is to 2 क्या आता है बेटा 2 is to 1 तो आप देखो जो मैंने बात आपको starting में बताई थी new ratio 2 is to 1 और gaining ratio भी 2 is to 1 तो यह आपने देखा कि किस तरीके से retirement के case में हमने PSR compute करी बहुत simple होता है यह भी आपको hopefully समझ में आया होगा कि old share में gaining share add क्यों हो रहा है क्योंकि यह मैंने आपको starting में बताया था क्योंकि A के जाने से भी और C का share बढ़ेगा अच्छा तो यहाँ पर ही मैं एक formula odd drive करना चाहता हूँ तो कहना ही से कि अगर मुझे को gaining share निकालना है अगर मुझे gaining share निकालना है तो formula is new share minus old share अगर मुझे gaining share निकालना है तो जो उसका formula होगा वो होगा new share minus old share तो basically हमने एक formula यहाँ पर सीख लिया चाहिए जी अब सारा note करिये हैं यहाँ तका अब case 1 हो चुका है case 2 की बात करते है case 2 की जब हम बात करते हैं के अंदर मैं आपको gaining ratio देता हूँ suppose A, B and C आपके partner है 5 is to 3 is to 2 के चेक है आपको given है B decided to retire B retire हो रहा है चेक है और उसके बाद आपको given है share of B is taken over by A and C in equal ratio B का जो share है वो A और C ने ले लिया equal ratio के अंदर तो find new PSR अब ध्यान से देखोई language base है अगर आपने admission ध्यान से करावा है यहाँ आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी आप एक बाद बताओ क्या करेंगे let the profit be 1 रुपी 1 एक रुपे के profit मानेंगे तो B का share कितना हो जाएगा 1 into 3 by 10 कितना हो गया बेटा 3 by 10 अब यह जो B का share है यह किसने gain किया gained by बोलो बेटा फटाफट gain by A and C very good अब इस पार जो है question के अंदर उसने मुझे एक चीज बोली है कि इन्होंने equal ratio में gain किया मतलब 1 is to 1 की ratio में तो मतलब A ने half लिया और B ने C ने B के हिस्से का half लिया दोनोंने half half हिस्सा लिया तो कितना हो गया यह 3 by 20 और यह कितना हो गया 3 by 20 यह सुनो तो यह आपके पास देखो क्या आगया यह आगया आपके पास gaining share अब देखो बार बार मैं आपको बोलता हूँ ratio नाम का कोई word नहीं होता formulae सारे share के बनते हैं यहाँ पर भी आपने वही बात देखी admission देखके आए हो तो ही वीडियो अच्छे से समझ पाओगे और अगर आप सीधे retirement देख रहे हो तो आपकी गलती है आप पहले admission की सारे वीडियो देखे हैं फिर retirement देखें तब ही आपको मेरा retirement बहुत अच्छे से समझ मैं आगा otherwise आपको retirement में मैं क्या बाते कर रहा हूँ किस level की बाते कर रहा हूँ आदी बाते समझ में नहीं आएंगी अब आपका आगया gaining share तो अब ध्यान से देखिए gaining share आगया new share मुझे निकालना है तो बताओ new share लिखा जाता है या new ratio new share सा ratio कोई word नहीं होता देखो मैं ratio ही लिख रहा हूँ old share plus gaining share old share plus gaining share अब जो आपका old share कितना था 5 by 10 और C का कितना था 2 by 10 और इन्होंने gain कितना कितना किया बेटा 3 by 20 3 by 20 तो 20 LCM 2 10 plus 3 20 LCM 2 4 plus 3 तो यह आगया 13 by 20 और यह आगया आपका 7 by 20 अब देखो चेक करने का वोही तरीका आप numerator add कर दो numerator add करो जरा 13 जमा 7 कितना होता है 20 देखो denominator के equal आ रहा है मतलब question ठीक है यह तरीका भी मैं आपको सिखा चुका हूँ admission के अंदर तो new ratio जो है आपकी कितनी आ गई बेटा 13 is to 7 new ratio आपकी आ गई 13 is to 7 और मैंने आपको बताया था ratio add करते है और अगर वो denominator के equal आ रहा है हमारा question ठीक है तो समझ में आ गया और इसी question में आपकी gaining ratio जो है वो क्या है 1 is to 1 जो आपको अल्रेडी question के अंदर given है फटा-फट इसे note करिए चले एक question और देता हूँ x, y and z यह आपके partner है 3 is to 2 is to 1 के z decided to retire z ने decide गिया कि वो क्या होगा retire share is taken over by कोई नया case नहीं है उसी को modify कर रहा हूँ taken over by x and y in 2 is to 1 जो share है वो x और y ने take over किया 2 is to 1 में find new profit sharing ratio आपको new psr बताने है अब ध्यान से देखिए आप क्या करोगे बताओ let the profit be रुपी 1 एक रुपे profit मान लिए तो बताओ जो z है z का share कितना होगा एक रुपे के अंदर एक रुपे में 1 by 6 that is 1 by 6 अब ये जो share है ये gain किया और gain किस ने किया बेटा ये gain किया आपका x ने और y ने x और y ने gain किया 1 by 6 1 by 6 अब किस ने किस ratio में कितना gain किया 2 is to 1 में gain किया तो मतलब इसका 2 by 3 इसको गया और इसका 1 by 3 इसको गया तो ये कितना होगा 2 by 18 और ये कितना होगा पेटा 1 by 18 ये क्या आगए आपके बताओ यह आ गए sir हमारे gaining share very good यह हमारे आ चुके हैं gaining share अब बताओ new share कैसे निकालोगे sir new share निकाल लेंगे हम old share plus gaining share old share plus gaining share old share कितना है बताओ x का sir 3 by 6 और gaining share कितना है 2 by 18 अब y के case में बताओ old share कितना है 2 by 6 और जो gaining share है वो कितना है 1 by 18 18 LCM 3, 3, 3 is a 9 plus 2 क्या आगे आपका 11 by 18 फिर 18 LCM 3, 2 is a 6 plus 1 7 by 18 तो जो x और y का ratio है वो क्या आगे आपका 11 is to 7 आप देखो इसका sum करके 11 और 7 का वो भी 18 आ रहा है तो ये आपका क्या आगे आगे new ratio between x and y और gaining ratio तो इसमें हमें given ही थी कितनी given थी बेटा 2 is to 1 तो आपको समझ में आगे किस तरह का question इसमें पूछा जाएंगा चलिए आगे बात करते हैं case 3 के case 3 suppose a, b and c partners है 3 is to 2 is to 1 के ठीक है b decided to retire b ने decide कि वो retire होगा new ratio between a and c वो decide हुई से आपका 2 is to 1 a and c के बीच में जो new ratio है वो 2 is to 1 है उसने बुला find gaining ratio अब देखो ये ती नमबर का question आगया आप 101% नमबर कटवा के आ जाओगे गलती से भी formula मतलिक दे ना gaining ratio क्या लिखोगे लिखोगे gaining share very good gaining share is new share minus old share क्या मुझे ratio over dues करना है sir नहीं करना चलो बताओ let the profit be rupee 1 profit को हमने माल लिया 1 तो बताओ जो old share था जो old share था किस के बीच में a b और c के बीच में a, b और c के बीच में जो old share था वो क्या होगा बताओ 1 का 3 by 6 1 का 2 by 6 और 1 का 1 by 6 तो 3 by 6 2 by 6 and 1 by 6 this is old share जबकि जो new share है जो new share है a sorry and c का yes a और c का जो new share है वो क्या है 1 का 2 by 3 और 1 का 1 by 3 बेटा ये presentation बहुत जरूरी है अगर ये question आता है तीन नमबर का अब आप gaining share निकालो सबसे पहले new share कितना था 2 by 3 और old share कितना है 3 by 6 6 calcium 2 2s of 4 minus 3 तो कितना आ गया 1 by 6 b का बताओ sorry b का नहीं c का c का बताओ कितना होगा 1 by 3 minus 1 by 6 6 calcium 3 2 minus 1 तो answer will be 1 by 6 तो जो आपकी gaining ratio है वो क्या आ गई 1 is 2 1 तो basically retirement के case में यही 3 situations आपको देखने को मिलती है जिसके अंदर एक तो straightforward कुछ भी given यह second जिसमे gaining ratio given है तीसरा जिसमें new ratio given है और gaining ratio आपको निकालने है तो यह आपने सीखा मिर साथ computation of profit sharing ratio in case of retirement अब इसके second पार्ट के अंदर हम cover up करेंगे treatment of goodwill हेलो फ्रेंड्स जैखाटू शामकी आप मेरे साथ retirement of partner के अंदर first पार्ट में computation of profit sharing ratio already discuss कर चुके है second पार्ट के अंदर अब हम start करने जा रहे हैं treatment of goodwill treatment of goodwill ध्यान से देखें goodwill का treatment यहाँ पर किस तरीके से होता है हमने अभी तक देखा था कि जो भी हमारा retiring partner है जैसे सुपोज A, B, C partner है और A decided to retire तो जो retiring partner है उसको हम बोलते है sacrificing partner यह हम देख चुके हैं और सुपोज दोनों partners gain कर रहे हैं तो B और C यहाँ पर क्या होगे हमारे लिए gaining partners gaining partners कौन होए gaining partners यहाँ पर B and C चेक है remaining partners मैंने बोल दिया अब दियान से देखे अभी तक partnership के अंदर तीन partners थे A, B और C अब जो भी firm की goodwill till the date बनी है वो सिर्फ एक particular partner के effort से नहीं बनी है वो तीनो partners के effort से बनी है A, B और C तो अगर आज A partnership firm छोड़के जा रहा है तो उसने जो भी आज तक efforts की हैं या मैं simple words में बोलूँ जो भी आज firm की goodwill है कहीं ना कहीं उसमें A की हिस्सेदारी भी है अब A की अगर उसमें हिस्सेदारी है तो वो अपना उसमें share चाहेगा ये सोनो आप एक बात बताओ मैंने आपको admission में ये बात बताई थी कि goodwill जो है वो new partner क्यों लाता है right to share the future profits of the firm अगर आप A को future profits अब नहीं देना चाहते सर्फ B और C आपस में share करना चाहते है तो जो भी firm की goodwill valuation है उसमें A का हिस्सा निकाल कर उसको दे देना चाहिए ताकि A future profits के लिए entitle ना हो future profits सर्फ कौन और कौन share करें B and C तो मैं एक line लिख रहा हूँ बड़े ध्यान से देखना है आप नोट्स में आप note down कर लो remaining partners और better word gaining partners gaining partners should provide share in goodwill to किसको sacrificing sacrificing partner कौन है आपर retiring partner so that he is not entitled to share future profits of form समझ मैं आप प्लीज सारी वीडियोज एक सीक्वेंस में देखते आईए fundamental से कोई भी एक भी वीडियो स्किप मत करो कोई boring वीडियो भी लगते तो भी देखो अगर आपको अपना अकाउंट सुपर डूपर स्ट्रॉंग करना है एक एक चीज इतने प्यार से पिरो पिरो के बिटा बहुत डीप रिसर्च के बाद ये चीज़ें सीखी है मैंने जो मैं आपको कनवे कर रहा हूं इस चैनल के थरूं और इसकी रिस्पेक्ट अगर आपको सही से करने हैं तो सारी वीडियो लाइन से देखते हुए हो कोई भी वीडियो स्किप मत करोओ प्रॉप और बढ़ियां से नोट्स बना के रखो अपने पास तो रिमेनिंग पार्टनर शुब प्रॉफेट शेर इन गुडविल तो सेक्रिफाइजिंग पार्टनर तो ये कॉस्टन भी मैं से एक्जाम में पूछा जाता है ये कोशन आपको पता होना चाहिए अब किस तरीके से ध्यान से देखो ए सेक्रिफाइज कर रहा है जो सेक्रिफाइज कर रहा है उसको कुछ मिलना चाहिए हाँ या ना भई जो सेक्रिफाइज कर रहा है अपना हिस्सा वो उसके बदले में कुछ है मांगेगा अब मांगेगा मतलब उसकी कही ना कहीं capital account या current account अगर capital fixed है debit to sacrificing partners capital account क्यों हो रही है यह entry बताओ फटाफट क्योंकि जो sacrifice कर रहा है उसको कुछ मिलना चाहिए अब उसको मिलना चाहिए तो उसकी capital बढ़ेगी और capital बढ़ती है तो क्या करते है credit और कहान कौन देगा gaining partner उससे उनकी capital कम हो जाएगी और क्योंकि gaining partners की capital कम हो जाएगी तो इसलिए उसे क्या कर दिया हमने debit तो यह entry होगी और यह entry किस ratio के अंदर होगी बताओ किस ratio में sir gaining ratio के अंदर ही होगी समझ मैं आता है आपको चलिए फटाफट इसको note करिए फिर एक question करते हैं यह आपके सामने question अब a b c partners है sharing profits in 3s to 2s to 1c decided to retire in this share in profits taken over by a and b in equal ratio goodwill of firm value हुई 60,000 पास चरदर देखे सबसे पहले हम क्या निकाले हैंगे retiring partners share retiring partner कौन है c तो मैंने निकाला c's share in goodwill goodwill कितने की है 60,000 रुपेगी और उसमें c का share कितना है बिटा 1 by 6 तो कितना आ गया 10,000 अब इस 10,000 को कौन take over करेगा a and b और किस ratio में equal ratio में तो बताओ क्या entry होगी is capital account debit B's capital account debit to C's capital account c को कितने goodwill मिलेगी 10,000 और gaining ratio क्या है इसमें equal ratio है yes or no यह मैं आपको सिखा चुका हूँ तो क्या हैगा 5,000, 5,000 समझ मैं कभी भी आप full flash question भी करो ना आप goodwill की entry जरूर adjustment में करके रिखाओ वो आपके लिए हमेशा plus में रहता है समझ मैं इस तो आपको समझ मैं किस तरीके से हमें goodwill को treat करना है बहुत simple है यहाँ पर कोई different cases नहीं है एक बड़ा simple case है that is gaining partners capital account to sacrificing partners capital account इससे ज्यादा इसके अंदर कोई भी beta complication नहीं है समझ मैं आती है आपको मेरी बात चलो एक question on लेते हैं चलो यह question थोड़ा important है इसको आप important mark कर लेना exam time पर ज़रूर practice करना कह रहा है x y z partners है 5 is to 3 is to 2 के z decided to retire a new psr जो है x and y की वो कितनी है 2 is to 3 अब देखो इस question के अंदर आपको old ratio given है और new ratio given है तो सबसे पहले आप निकालोगे क्या gaining ratio ठीक है तो सबसे पहले हम gaining ratio निकालते हैं computation of gaining ratio अब देखो कैसे करना है gaining ratio याद है आपको बताओ new share minus old share very good आप हमेशा question start करने से पहले यह तो जरूर लिख दिया करो let the profit be rupee 1 और यह सब चीजे भी मैं आपको admission में बहुत अच्छे सा सिखा चुका हूँ retirement की first video में भी बता चुका हूँ ठीक है चलिए तो सबसे पहले आपने लिखा gaining share gaining ratio लिखना है share लिखना है sir share लिखना है ratio नहीं लिखना क्यों already discussed ठीक है सारी वीडियो देखो बार बार बता रहा हूं online से एक भी वीडियो स्किप करी खतरना हो जाएगा आपके लिए exam के अंदर new share minus old share new share minus old share अब जो आपका x है बताओ new share कितना है 2 by 5 old share बोलो 5 by 10 y जो है आपका new share कितना है 3 by 5 old share बोलो कितना है आपका 3 by 10 निकालो चलो फड़ा फट फास्ट 10 2 2s are 4 minus 5 minus 1 by 10 10 2 3s are 6 minus 3 3 by 10 अब देखो इसमें धारा उल्टी भै गई यहाँ पर यही सिर्फ गेन कर रहे हैं sorry यही गेनिंग पार्टनर सिर्फ यही है यह भाई साब x भाई साब को तो उल्टा क्या करना पड़ गया sacrifice करना पड़ गया यह तो क्या बन बैठे sacrificing partner तो इस question के अंदर देखा जाए तो हमारे पास 2 sacrificing partner हो गए एक तो z जो की retiring partner है retiring partner तो हमेशा sacrifice करता है plus जो x है यह 2 partner जो है हमारे वो हो गए sacrificing partner z and x जो है वो हमारे क्या हो गए sacrificing partner जबकि y जो है वो क्या हुआ हमारे आपर y एकलौता gaining partner है अब समझ मैं क्यों important बुला था question को ज़रूरी नहीं है कि existing partners हमेशा gain ही करें might be वो खोद sacrifice कर रहे हूं और वो इस तरह को question आपको एक्जाम में दिया जा सकता है ठीक है तो z and x are sacrificing whereas wise gaining partner अब share in goodwill निकालते हैं ध्यान से देखिए share in goodwill किस को मिलेगा बताओ पैसा सर sacrificing partners को मिलता है तो x और z very good x बताओ कितना एक्स को one lakh का कितना मिलेगा sacrificing कितना है one by ten तो one lakh का one by ten old ratio में मत बाढ़ देना sacrificing share देखो कितना है 10,000 यहां गलती कराते हैं बच्चे old ले लेते हैं और जेड का जेड ने कितना sacrifice के है सर उसने तो अपना सारा share sacrifice कर दिया that was 2 by 10 तो कितना हो गया 20,000 तो बताओ entry जो बनेगी यहां पर gaining कौन हुआ y तो entry क्या बनेगी wise capital account debit to x capital account to z capital account समझ मैं यही entry बनेगी x के हिस्से में कितना गया 10,000 यहां 20,000 और यहां पर आपका कितना हो गया 30,000 समझ मैं तो this was the treatment of goodwill in case of retirement of partner जो आपने मेरे साथ discuss किया अब देखो rest of the topics जो retirement के अंदर है न वो एकदम same है जो admission के अंदर मैं फटा-फट discuss कर रहा हूं ध्यान से देखें rest of topics के अंदर क्या क्या आएगा ध्यान से समझो मैं आपको बता देता हूं hopefully आप admission वाली वीडियो देख चुके हो सारी की सारी और मैं बेटा प्लीज बार बार request आप उसे कर रहा हूं अपने friendship circle में ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर करिए ताकि वो लोग देख सकें भला हो सके सबका now rest of the topics में सबसे पहले goodwill appearing in books यह ऐसी heading मना ले ना rest of topics goodwill appearing in books बताओ चलो फटा फट अब एक तरह से revision ले रहा हूं जवाब दो मुझे comment में लिखो अभी पहले फटा फट comment में लिखो देखने से पहले goodwill appearing in books बताओ क्या करोगे इसका goodwill appearing in books क्या मानी जाती है पहले यह बताओ purchased goodwill या self generated goodwill sir हम इसको assumption देते हैं कि it is बोलो बोलो self generated goodwill very good it is self generated goodwill अगर purchase होती question में लिखा होता purchase goodwill तो कुछ करने की ज़रत है नहीं थी याद है admission में discuss किया था अब goodwill appearing in books क्या होता है self generated goodwill माना allowed नहीं है तो हम write-off कर देंगे among old partners in old capital ratio तो old partners capital account to goodwill old partners capital account debit to goodwill हमने क्या कर दिया उसको write-off कर दिया अब old partner यहां पर देखो इसमें बस इतनी नहां रखने है जैसे ABC partner थे A decided to retire तो old partner तीनों है A B B B और C B तीनों partner old है बताओ A is capital account debit B is capital account debit फिर बोलो फड़ाफट C is capital account debit और तू गुडविल क्या एजम्शन लिया है self-generated goodwill है very good 10,000 write-off कर दिया कितना आएगा 5000 3000 and 2000 समझ मैं है तो किस तरीके से करना है first topic ही हो गया second topic ध्यान से देखो treatment of past profits treatment of past profits जिसके अंदर मैं लेता हूँ दो चीजें भी एक general reserve और एक P&L का credit balance बताओ क्या होगा same entry जो अब admission में करते थे old partners capital account debit to old partners capital account sorry मैंने reverse रिख दिया sorry general reserve P&L को खतम करेंगे तो general reserve account debit P&L account debit to old partners capital account और old partner कौन कौन होंगे जी हाँ A B और C यहीं करते थे very good और किस ratio के अंदर होगा old ratio में समझ मैं सेम वे आप treatment of accumulated losses करोगे treatment of accumulated losses याद बताओ फटाफट बस entries discuss कर रहा हूं फटाफट बताओ क्या करोगे sir old partners capital account to accumulated losses या इसको हम दूसरा नाम क्या देते हैं बताओ P&L का debit balance very good भूलना नहीं है कुछ भी सारी चीज़े वही है समझ मैं इसके बाद treatment of workman compensation fund investment fluctuation fund treatment of WCF and ICF investment fluctuation fund यह भी एकदम सेम है मैं यह discuss नहीं कर रहा सारे cases same as admission of partner एकदम सेम होपफुली आपने वह सारी वीडियो देख लिए है WCF IFF उसके treatment जो वहाँ पर आपने सीखा था वही सारा का सारा यहाँ पर है समझ मैं इस तो basically आपने देखा retirement जो है वह बहुत हद तक admission जैसा है और मैंने starting में बोला था 60-70% आपको एकदम same content मिलेगा अब हमारे जो topics इसके अंदर रह गए है कि retiring partner का account किस तरीके से settle किया जाता है उसके बाद आप capital adjustment के कुछ cases कह सकते हैं बाकी आप देखें तो सारी चीजे जो है हो एकदम same है ठीक है वह सारी चीजे मैं next part के अंदर cover up करूंग आप logo के साथ and please don't forget to thumbs up अगर video पसंद आए and please बार-बार request कर रहा हूं अपने दोस्तों के बीच में जादा से जादा video share करो त नहीं देखें economics की यह accounts की फटा-फट देखके आप cover up करो notes बनाओ बहुत अच्छे अच्छे और जो भी आपकी queries हैं वो आप मेरे साथ अपनी share कर सकते हो thank you so much Hello friends चलिए अब इसके next part में पहले हम question practice कर लेते हैं मेरे पास एक balance sheet है building furniture stock debtors cash capital ABC journalism workman compensation fund creditors a decided to retire fixed assets are found to be valued at 200% ध्यान से पढ़ो यह adjustment बहुत important है धून के लाए हूँ आपके लिए fixed assets are found to be valued at 200% मतलब समझें कि यह जो fixed assets दिखा रखे हैं ना building और furniture यह 200% पे दिखा रखे हैं मतलब double value पे दिखा रखें अब इसको मतलब कायदे से building होगी डेड़ लाग furniture होगा एक लाग वेरी गूट stock is valued at 90% stock को हमे 90% पे value करना है stock 90% पे नहीं दिखा रखा language का बड़ा hair fair है second और third में जान मुझके साथ साथ लिखी हैं ताकि confused हो जाओ fixed assets are found to be valued at 200% fixed assets को double value पे दिखा रखा है जबकि stock की value करनी कितनी है 90% का इटर्स को pay off कर दो liability workman compensation की एक लाग है 25,000 रपे एक को देने है और balance उसके loan account में transfer करना है समझ मैं ही बाद चलो मैं इसके अंदर again सबसे पहले आपको जर्नल करा हूँआ फिर आपको लेजर्स बनाना सिखा हूँआ समझ मैं ही बाद आईए सबसे पहले जर्नल देखो जर्नल बहुत important होती है exam के लिए आप इसे बिल्कुल मत ignore करो कई बार आट नमर में सिर्फ जर्नल पूछी जाती है step 1 यहाँ पर भी मैं आपको जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे ही जर्नल करनी है सबसे पहले आपको करनी है गुडविल को लेके गुडविल को लेके जो adjustment की entry है वो करनी है अब एक बात बताओ a decided to retire ओहो इसमें मैं आपको गुडविल नहीं बताई कुछ नहीं होता आप लिख लो गुडविल ओफ फर्म is valued at 30,000 फर्म की गुडविल 30,000 फर्म की गुडविल निकली चीक है चलिए 30,000 फर्म की गुडविल निकली है अब कोई ratio given नहीं है तो क्या लोगे equal ratio तो सबसे पहले गुडविल share of a a का share कितना होगा बताओ 30,000 के अंदर equal एक बटा तीन तो कितना होगा बेटा 10,000 रुपे अब इसको कौन देगा यह share b और c तो b is capital account debit c is capital account debit to a is capital account कितना 10,000 5,000 और 5,000 समझ मैं ही मत तो share of a आप का गया 5,5 और 10 सबसे पहले अपने गुडविल की करी स्टेप टू आप करो past profits की कोई भी adjustment अगर आपको question के अंदर दिख रही है तो अब आप वो करो past profits की adjustment ध्यान से देखें general reserve एक इतने का 60,000 का किस में बटेगा a b और c में तो क्या entry होगी general reserve debit to a's capital to b's capital to c's capital मैंने सबसे पहले goodwill की जान मुझ के आप से करवाई है entry 60,000 क्योंकि generally हम वो भूल जाते 20 20 और 20 समझ महीं मत एक workman compensation fund की भी दिख रही है उसकी भी आप यहीं पर बेशक कर लो 90,000 है जबकि liability उसकी कितनी है 1,00,000 तो बताओ क्या करोगे फटा फटा बताओ workman compensation fund debit 90,000 revaluation account debit 10,000 2 liability for workman compensation fund कितना 1,00,000,000 समझ मैं एवन तो हमने उसकी भी entry साथ साथ कर दी अब step 3 के अंदर जो balance of entries हैं उसको देखते हैं आईए step 3 step 3 में balance entries करते हैं सबसे पहले fixed assets और जितने भी हैं उन्हें double value कर रहा है मतलब 3 और तो हैं दिखाना कितने पर एक एक लाग पर मतलब half value पर sorry तो loss होगा हमारे लिए reevaluation debit होगा reevaluation account debit और इससे आपकी building मैं expect कर सकता हूं कि आपने admission की videos में reevaluation में इससे बहुत अच्छे से देख लिया है समझ लिया है मैं बार बार आप लोगों से यही request कर रहा हूं कि एक भी video इस channel पर मत छोड़ो समझ लो सिर्फ आपने video सुन लेनी है बस भला आपका अपने आप हो जाएगा तो डेर लाक और एक लाक बहुत महिनत से सारी videos शूट की गई है इस channel पर और reevaluation 2.5 तो reevaluation account debit to building to furniture इसके बाद क्या है stock value करना है 90% पर तो कितनी value कम करनी है उसकी 10,000 चलिए चलिए तो reevaluation account debit to stock account कितना 10,000 समझ महीं है चलिए इसके बाद creditors are paid off pay off reevaluation मत सुचना हर जागा तो मैं बेशर्म हो हर जाग अगर reevaluation जाराता है लिखा हो है pay off payment करिए उनकी creditors कम हो गए कितने के एक लाक के अब अब to cash या bank बड़े ध्यान से यूज़ करना question में क्या लिखा हो है cash तो to cash कितना एक लाक रुपे हमने उन्हें pay कर दिया creditors to cash one lakh one lakh अब यहां तक सब कुछ हो गया और कुछ entry reevaluation की नहीं दिखरी वह एक ओ payment बाद में दिखेंगे अब सबसे पहले step 4 में profit या loss निकालो आप reevaluation का एक system से सारी चीज़े सबसे पहले हमेशा मुझे retirement का question देखती goodwill की entry डाल देनी फिर free pass profits की करनी है फिर reevaluation अब profit loss कैसे बताया था बताओ याद है admission में सिखाया था ये भी total debit in reevaluation account total credit in reevaluation account चलो debit देखो debit debit where are you one lakh two lakh sixty और two lakh seventy credit में कुछ भी नहीं है सारा debit में है बहुत ना इंसाफी चलो चलो दो 70 तो debit balance बचा किस में reevaluation account में debit balance क्या दिखाता है है लॉस लॉस किस्त को बटेगा partners को अब partner हमारे कौन कौन से हैं यह बी और सी गोड तो A is capital account ते B is capital account debit क्यों हो रहा है जी loss है वेरी गुड सीख रहे हो दीरे दीरे fundamentals के अंदर जो past adjustment की videos हैं बड़े ध्यान से देखना विटा बहुत important है fundamental की अगर अभी तक videos नहीं देखिए ना फटा फट देख लो बता रहा हूं बहुत सीखने के लिए उसके अंदर चलो क्या असरा आप पी कुछ भी कुछ भी बोलते रहते हों बिटा कुछ भी नहीं बहुत कुछ ध्यान से देखिए टू रिवैलुएशन तो टू लैक सेवन्टी और ये नाइन टी नाइन टी आंड नाइन टी समझ मैं है बिटा चलो अब स्टेप फाइफ एको पेमिंट अट एको पेमिंट करने से पहले निकालोगे बैलेंस इन इस कैपिटल कैसे निकलेगा सर दियान से देखना जर्नल से कोशन करना सीखो सबसे पहले लेजर बात में और तुम लोग क्या करते हो पहले लेजर सीखते हो फिर जर्नल उल्टी गंगा बहाते हो एलेवन्थ में क्या सीखता था पहले जर्नल या लेजर सर जर् 12 में आगे गंगा उल्टी बहा गई पहले लेजर सीखते और फिर क्या सीखते हो जर्णल ऐसा मत करो यह गोर पाप है कल योग का पहले लेजर और फिर जर्णल सीखना समझ मैं इस चलो तो एका ओपनिंग बैलन्स कितना था एक ओपनिंग बैलन्स था डेड़ लाक रुपए अब इसके बाद देखो एक कुछ हुआ है किसी एंट्री के अंदर हाँ जी क्रेडिट मिला है 10,000 का दस और क्रेडिट मिला है रहे गुडविल का भई यह देखो यह रहा क्रेडिट मिलेगा तो कैपिल बड़ेगी न फिर जनरल इजर्व का मिला कितने का 20,000 का आच्छा औ debit हो रहा है debit हो रहा है मतलब सर्जी कम हो रही है capital तो बताओ कितना बचा 90,000 इस 90,000 में से वो कह रहा है कि हमने cash pay कर दिया कितना 25,000 रुपे 25,000 रुपे हमने cash pay कर दिया और बाकी loan में transfer हुआ अब loan में कितना हुआ बताओ 65,000 ठीक है चल अब start करते 2565 इसकी entry क्या होगी बड़े ज्यान से relax हो के देखो इसके लिए हम entry करेंगे is capital account debit पूरे के पूरे 90,000 से जिसमें से we paid the cash of रुपेज 25,000 and the rest of the amount has been transferred to his loan account that is rupees 65,000 तो hopefully आपको ये system समझ में आया capital पूरी खतम जितना cash pay कर दिया और बाकी कहां चला गया उसके loan एक बात ध्यान रखना question के अंदर जब तक ना कहा जाए आप एक retiring partner को payment नहीं करोगे if nothing is specified in question no payment is required to be made to हंजी किसको किसको payment नहीं करने retiring partner को very good to retiring partner हम किसी भी तरीकी की कोई भी payment नहीं करेंगे अगर question के अंदर कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो किसी भी तरह की payment करने की ज़वरत नहीं है आप उसकी amount को कहा transfer करतो होगे loan account में क्या entry होती है loan account की retiring partners to retiring partners loan if nothing is specified in question no payment is required to be made to retiring partner payment will be made only if instruction is given otherwise transfer to loan account समझ मैं आ बेटा तो आपने इस point तक सारा basic खतम कर लिया है retirement का अब जो topic बचा है वो बचा है adjustment of capital जिसको मैं आने वाली वीडियो के अंदर cover up करूँगा और क्या करना है पसंद आई वीडियो तो like yes और economics fundamental सबकी वीडियो बड़े अच्छे से प्यार प्यार से देखो अभी थोड़े दिनों में business studies भी अब स्टार्ट कर दूँआ एक दो chapter तो मैंने डाले है till that quick revisions available है इस पर principle of management की planning की controlling की वो आप देख सकते हो controlling का दो in fact full chapter भी available है वो आप देख सकते हो business studies की भी video very soon आ रही है एक बड़ जड़ा इसका partnership अच्छे से पूरा हो जाए उसके बाद वहाँ issue of share अनाराम से और इधर से business studies पढ़ा दूँगा उसके बाद फिर math करेंगे पढ़ लो और बार अबर क्या ज़्यादा ज़्यादा वीडियो को share करना है very good thank you so much hello friends welcome back आज हम start करने जा रहे हैं retirement of partner के assignment के साथ assignment का link मैंने आपको नीचे description में provide कर दिया है three parts retirement of partner के देख लिए हैं तो उसके बाद आप पहले assignment करिए उसके बाद हम capital adjustment discuss करेंगे और rest of the questions करेंगे ठीक है जी assignment अपने पास आप download कर लीजे एक एक questions करते रहे है solution साथ में उसका match करते रहे है कि जो मैं आपको करवा रहा हूँ वो सही है या नहीं चलिए start करें question number one के साथ आपको दिख रहा होगा a b and c और partners in a firm sharing profit in 8-7-5 तो a b और c हमारे partners हैं और किस ratio में profit share कर रहे हैं 8-7-5 में उसके बाद b decided to retire b जो है decided to दीके exam में presentation आप इसी तरीके से करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए a and his share is taken over by a and c in 1-2-2 तो यह आपको क्या given है very good gaining ratio that is the 1-2-2 calculate new profit sharing ratio of a and c तो किस तरीके से हमें निकालना है सबसे पहले let the profit be रुपी 1 तो उसके अंदर जो b का हिस्सा है वो कितना होगा एक रुपे के profit में b का हिस्सा होगा 7 by 20 yes or no अब यह जो b का share है यह gain किया किस ने a and c ने किस ratio में 1-2 में तो gained by a 7 by 20 है 7 by 20 का 1 by 3 a ने gain किया और b ने कितना किया 7 by 20 का 2 by 3 तो यह हमारा आ गया 7 by 60 और 14 by 60 यह gain by आ गया अब हमें new share निकालना है तो new share हम कैसे निकालते हैं old share plus gaining share तो old share हमारे पास कितना है बताओ 8 by 20 a का 8 by 28 पे शर्म हो 7 by 60 तो 60 आप L sim लीजे 3 24 7 31 by 60 बी का आप देखे बी तो हो चुका रिटायर c है हमारे पास तो हम c की बात करेंगे 5 by 20 plus 14 by 60 63 15 plus 14 29 by 60 तो अगर मैं देखू new ratio तो new ratio हमारे पास आ गई 31st ratio 29 तो आप चेक कर लीजे आपका भी अंसर यह यह आना चाहिए चलिए next question पर आता हूं देखे जो मैं आपको भी assignment कर वा रहा हूं आप initially सिर्फ यह practice करें अगर कुछ और important होगा I will let you know but जितना आपको बता दिया that is more than sufficient to score 80 out of 80 आपको उससे जाद अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है Aru, Anu and Anju were partners in a firm sharing profits in 7 is to 6 is to 7 नाम भी बड़े confusing है Aru, Anu and Anju क्या रहिश्व है बेटर 7 is to 6 is to 7 ठीक है Anu retired, Anu retired और was decided, was shared between Aru and Anju equally मतलब जो आपको gaining ratio given है वो given है बेटर 1 is to 1 ठीक है आपको निकालना है new profit sharing ratio तो सेम तरीका है अपने आप करिये से फटा फट कैसे बताओ, very good, let the, देखो skip मत करो question करने आपको सारे अगर आप सोचो कि skip कर लेंगे तो फिर 5 एक assignment का let the profit be rupee 1 तो उसमें Anu का share एक रुपे में 6 by 20 आगे 6 by 20 गेंड पाई अरू 6 by 20 का half अरू को मिल रहे और अंजू को भी half मिल रहे that is 6 by 40, 6 by 40, now new share, क्या होगा, old share plus gaining share old share आपका, कितना है, अरू का, 7, 6, 13, 20, 6 by 40 gaining share 40 LCM, 2, 14 plus 6, 20, इसके बाद, अंजू जी, अंजी, same यह 7 by 20 plus 6 by 40, तो this will be 40, 14 plus 6, 20 by 40, तो यहां पर चो हमारी new ratio आई, that will be 1 is 2, new ratio हमारी कितने आजाएगी, 1 is 2, 1, now, चले, अब बात करते हैं, third question की, photo photo, subscribe अब अपने आप करिए, fast meet से पहले आप का हो जाना चाहिए, third question में मैं presentation का ध्यान नहीं दे रहा, एकदम same question है, first or second की तरह, करो photo photo से, सीवे answer ही लिखते तहूं, third का आप answer देखेंगे, तो that is new ratio, आपकी उसमें आनी चाहिए, 8 is 2, 7, अगर आपकी third की answer यही आ रहा है, तो फिर एक काम करो, comment box में जाके लिख दो, yes, और आगे लिख देना, question 3, चलो, अब इसके बाद next पर आते हैं, question number 4 पर, PQ are partners in a firm, sharing in 5 is to 3 is to 2, Q retires, with P and R agree to share profits in future, 6 is to 4 find the gaining ratio, चेक है, तो अब बताओ, हमने जिक्का था, gaining share, ratio का कोई formula नहीं होता है, gaining share, कैसे निकलता है, new share, minus, old share, very good, अब अगर आप बात करेंगे, यहाँ पर P और Q की, P और R की, sorry, P, R, हमेशा question में सबसे पहले, आप एक काम करें, let the profit be 1 जरू लिख दीजे, let the profit be rupee 1, यह आप जरू लिख जिल ले, let the profit be rupee 1, अगर अगर आप देखें, पी और R का हमें निकलना है, new share, एक rupee के profit हैं, अगर, तो R को कितना मिल रहा है, sorry, P को, 6 by 10, जबकि R को कितना मिल रहा है, 4 by 10, old share के अगर हम बात करें, P को, तो 1 का 5 by 10, जबकि यहाँ पर 1 multiplied by 2 by 10, तब अगर मैं इसे simplify करता हूँ, 6 by 10 minus 5 by 10, comes out to be 1 by 10, 4 by 10 minus 2 by 10, comes out to be 2 by 10, तो हमारी जो gaining ratio इसमें आएगी, that will be 1 is to 2, जब हमारी gaining ratio आएगी, वो कितनी हो गई, 1 is to 2, चले, समझ मैं आपको यह, इसके बाद आते हैं हम 5th question पर, MNO partners है 5 is to 3 is to 2 के, over it adds and the new profit sharing ratio is 5 is to 3, calculate the gaining ratio, तो यहाँ पर भी same question है, same formula लगेगा, बता हूँ, क्या, gaining share is what, new share minus old share, ठीक है, उसके बाद MN, वो let the profit be 1 आप लिख लेना, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 5 by 8, मैं बस उपर उपर साबको overview दे रहाँ इस question का, और यह 3 by 8, और यहाँ पर आपका, 5 by 10 and 3 by 10, 5 by 10, लस्यमलीजे, चमस आप टो ब 40, 525, 4, 20, 5 by 40, 40, 5, 3 is a, 15, 4, 12, 3 by 40, ठीक है, तो आपका आगया, gaining ratio, that is the, 5 is 2, 3, ठीक है, इसके बाद आते हैं, question number 6 पे, again, same question है, जिसके अंदर आप देखेंगे, old ratio आपके पास है, MN partners, old ratio इनकी है, MN, L MN, sorry, L MN partners है, 15 is to, 9 is to, 8, और जो इनकी new ratio है, new ratio है अबकी, 1 is to 1, तो आपको gaining ratio निकाल लिए है, बहुत simple, निकाल लोगे, answer लिख रहा हूं है, सीधर चेक करो उसके बाद, पहले solve करो खुद, कर लिए solve, good, तो answer is, 1 is to, 7, इसका जो answer है, वो 1 is to 7, एकदम same, question number, 4 and 5 के तरह, तो आपने पहले 6 questions, मेर साथ की ratio से related, आए ये next question पर आते है, question number 7 पर, theory question है, बढ़ अच्छा लगा मुझे, Ram wants to retire from the form, the profit on revaluation on that date, was rupees 12,000, हमें revaluation profit given है, कितने, 12,000 rupees, उसके बाद है, Sam and Ansh wants to share, this in the new profit sharing ratio, मतलब एक चीज़ समझ में आ गई, कि जो partners हैं, वो Ram, Sam, और Ansh, तीन partners हैं, जिसमें Ram, जो है, वो क्या हो रहा है, जी हाँ, Ram retire हो रहा है, Ram wants to be shared it equally, जबकि Sam and Ansh चाहते हैं, उसे future profit sharing ratio में share करना, हो इस तो profit to be shared, तो आपको बहुत अच्छे से पता है, profit should be shared, among old partners in old ratio, so revaluation profits, कैसे इसका answer लिखने ध्यान से देगे, are shared, answer लिखने का तरीका बड़ा ध्यान से, are shared, among, old partners, in old profit sharing ratio, हाया ना, in case old PSR is not given, it will be considered equal ratio, that is 1 is 2, 1 is 2, 1, so profit sharing will be, क्या होगी बता हूँ, 4,000 each, by, Ram, Sam, and, and, चलिए, चलिए, इसके बाद आते हैं, next question, accounting treatment of goodwill पे, तेखे, assignment आप कर लेजे, more than sufficient, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, उसे ज्यादा कुछ करने की ज़रुवत नहीं, आप 50 पुक करेंगे, खामका दिमाग आपका खराब होगा, चले, MNO or partners in a firm sharing profits in 5-3-2, N retires and goodwill of the firm is valued at 18,000, past adjustment entry, तो आपके लिए बहुत simple है, सबसे पहले, क्या निकालेंगे, Ns, share, in, goodwill, यही निकालते हैं, बहुत बढ़िया, Ns, share in goodwill, तो आप बताईगे, कितने कैसे निकलेगा, 18,000, multiply by, 3 by 10, comes out to be 5,400, point number 1, past general entry for the treatment of goodwill, अब हमें देखो, old ratio given है, old ratio हमें given हैं, इन के बीच में, 5 is to, 3 is to 2, 5 is to 3 is to 2, यह जो है, gaining share, तो यहाँ पर अगर आप देखें, तो जो हमारी gaining ratio आएगी, उसे निकाल के दिखाने की ज़रुवत नहीं है आपको, जो हमानी gaining ratio आएगी, वो हमारी कितने आएगी, N चला गया, M और O, 5 is to 2, तो अब इसे 5 is to 2 में बाटेंगे, और partners है M और No, तो entry क्या होती है, gaining partners to sacrificing, तो M's, capital account, debit, N's, capital, account, debit, 2, sorry, O's capital, 2, N's, capital, account, 50, 400, M और O, कितने का आएगा, इसे रेशो अगर हम 5 is to 2 में बाटेंगे, तो this comes out to be check कर लीजएगा एक बार, 3857, और आपका यह आता है, 1543, इसको आप एक बार चेक कर लीजएगा, कुछ करबार हो तो मुझे comment box में बताईगे, 3857, यह मैंने किस रेशो में बाटा है, जस्त आपकी अंडेस्टाइडिंग के लिए, गेनि रेशो, एक्जाम में में मत लिखाना ऐसे, ठीक है, रेशन बीइंग, शेर इन गुडविल प्रोवाइड, चलिए, इसके बाएड, नेक्स पे आते हैं, ABC पार्टनर से 3 is to 2 is to 1 के गुडविल वैल्यू इतनी, चले, सबसे पहले ABC पार्टनर है, खुशी इस बात की हमको, क्या रेशो है, 3 is to 2 is to 1, वेरी गुडविल इस वैलूद इस वैलूद इस सिक्स्टी थाउजन, और बीज रिटार्मेंट, A and C एगरी तो शेर फ्यूचर प्रोफिट और लॉसस एक्वाली, तो यह तो ओल रेशो थी, जो इसके बाद नियू रेशो आई, इस A और C के बीच में, वो कितनी आई, equally, 1 is to 1, new ratio, तो अब हमें सबसे पहले, gaining share निकालना पड़ेगा, that is the new share, minus old share, तो let the profit be rupee 1, तो A और C, 1 into में 1 by 2, minus 1 into में 3 by 6, 1 into में 1 by 2, minus 1 into में 1 by 6, तो यह अग्या आपका, half minus half, that is nil, और यहाँ पर 1 by 2, minus 1 by 6, 6, 3 minus 1, 2 by 6 comes out to be, 1 by, 3, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखें, तो only C is sacrificing, C is sacrificing, और entry क्या होती है, बताओ, जी हाँ, sacrificing to gain, तो entry कर देते हैं, sorry, gaining to sacrificing, तो C is capital, सिर्फ यहाँ पर C gain कर रहा है, C is capital account debit, to gain, किस ने किया सर्फ C ने, to B is capital account, अच्छा, goodwill का amount भी तो निकालना पड़ेगा, तो उस कितना आएगा, आप इसे working note में निकाल लीजेगा, 60,000 multiply by, 2 by 6, 1 by 3, कितना आएगा, 20,000, तो यहाँ entry आएगा आपकी, 20,000, 20,000, यह क्या है, 20,000, B's, share, in, goodwill, B का share, goodwill भे, चेक है जी, तो यह आपने देखा, किस तरीके से हमने question किया, चले, आगे बात करते है, question number 10, चलो पहले अपने आपकरो भी यह, W, X, Y, Z, partners हैं, किस ratio में, 2 is 2, 2 is 2, 1 is 2, 1 में, X retirement, goodwill of the firm, is valued at 90,000, मैं पहले यह निकाली लेता हूँ, नहीं तो मैं भूल जाओंगा, X share, in, goodwill, X का share, 90,000, into, 2 by 6, comes out to be, 30,000, चीखे बेटा, उसके बाद, W, Y, Z, future profit equally share करेंगे, W, Y, Z, तो, मुझे, gaining ratio निकालनी पड़ेगी न, gaining ratio, अभी मैं formula बगरा नहीं लिख रहा, वो आप लिख लीजएगा, presentation वैसे, मैंने आपको बता दिये, कैसे करने है, W, Y, Z, W, Y, Z, equal ratio है, future का, तो, new share, 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3, minus, old share, old कितना है अपना, 4, 5, 6, तो, 2 by 6, 1 by 6, and 1 by 6, 6, 2, minus 2, 0 अगया, क्या बाद देखते है, 6, 3, 2, minus 1, 1 by 6, here again, 6, 3, 2, minus 1, 1 by 6, तो हमारी जो gaining ratio आई है यहाँ पर, that is 1 is to 1, हमारी gaining ratio आगई, 1 is to 1, और that is only Y and Z, तो entry क्या होती है, बताओ निकमो, gaining to sacrificing, तो Y's capital account debit, Y's capital account debit, Z's capital account debit, 2, X capital account, 30,000, 15,000, 15,000, नो, तो यह आपने देखा कि किस तरीकी से हमने question solve किया, इसके बाद आते हैं हम अपने next question के उपड, जो कि अब अपके full flash questions है, उसकी discussion हम करना start करते है, चलिए next question पर आते हैं, मैंने format advance में खीच लिया है, आपका time waste न हो, सी वैसे तो आप एक question में साथ कर चुके हैं, कि किस तरी किसी complete question solve करना है, तो better advice ही होगी, आप खुद करें इसे, और साथ साथ solution चेक करें, तीखें, XYZ पार्टर है, 2x2, 2x2, 1 के, कत्ति स्मार्ट 2010 कोन की balance sheet given है, cash, bills receivable, debtor, stock, furniture, plant and machinery building, bills payable, crater, P&L, capital, XYZ, तो सबसे पहले, आप यहां पर capital डाल दीजा, XYZ की, balance, BD, that is 80,000, 80,000, and 65,000, और अगर कोई reserves आपको देख रहे हैं, तो वो भी आप लगे हाथ बार दीजे, जैसे मुझे profit and loss देख रहा है, इसको हम साथ साथ बार देते हैं, 75,000 है, 2x2, 2x1 में, तो 30,000, 30,000, and 15,000, चेक है, और तो कुछ नहीं, उसके बाद यह adjustment पे, stock was depreciated by 10%, stock है हमारा 40,000 का, 10% कम होगे तो debit, कितना, 4,000, तो जू new stock आएगा हमारा balance sheet में, मैं आपको generally बोलता हूँ हो सके, तो bifurcate करके लिए के सबसे अच्छा रहता है, fixed asset, और current asset, यह presentation आपकी add-on करता है, बट अगर time नहीं है तो you can avoid this, 4,000 stock कम होगे तो आपका बचा कितना, 36,000, साथ-साथ करते रहीं से, furniture हमें depreciate करना है 20% से, 80,000 का है, तो furniture is, 16,000, तो यहां आपका furniture आ जाएगा, 64,000, ठीक है, इसके बाद, next is plant and machine डी हमें करनी है 5%, एक 20 है, 6,000, 5% depreciate करनी है ना बिटा, तो 6,000, तो यहां आगया, 1,00, 14,000, ठीक है, इसके बाद, building was appreciated by 20%, building 20% appreciate करनी है, तो यह आपका 20%, 2,00, तो यहां कितना आता है मारा, 40,000 आता है, तो अब profit loss देखें कितना आ रहा है, 20, 26, 14,000, तो profit, transfer to, x, y, z, 14,000, 40, 40, 2 is to 2 is to 1 में, करके देखें, 14,000 डिवाइद बए 5, इंट टो, 5,600, 5,600, 2,800, तो यहां पर आगया, revaluation, count, 5,600, 5,600, 2,800, इसके बाद, anything else, यह building लिख दो भाई यहां पर, appreciate हुई है, है मजाग की बात है, appreciation तो सबसे पहले, recognize होना चाहिए, चलो इसके बाद, goodwill of the firm is valued at, 60,000, एक्सरिटार हो रहा है, तो, working note, सबसे पहले, gaining ratio लिखो, नहीं भी निखालनी तो भी लिखो, x retire ओर yz, 2 is to 1 की रहेगी, तो कि और कुछ information हमें given, नहीं है, उसके बाद, x का share, x share in, goodwill, इसके बाद, कितना होगा बताओ, 60,000 का, 2 by 5, 12, 20, 4,000, और इसके लिए फिर आप entry करिए, क्या होती है बताओ, gaining to sacrificing, very good, तो, हमेशा देखो, entry करो, पहले आप, कुछ नहीं होता है, एक मिट फाल तू लग जाएगा, शुरुवात के, at least 50 question, जो आप solve कर रहें, उसमें जरूर रेंट्री करिए, y's capital debit, z's capital, debit to, x capital, that is gaining to, sacrificing, 24,000, 2 is to 1, so, I think it should come out, be 2016 and, 8, तो x को credit करना है, पहले, y's capital, कोई shortcut नहीं, फिर, z's capital, कितना, 16,000, 8,000, और यहाँ पर आप आजाओ, debit करना है, y और z को, x capital से, 16,000 और, 8,000, ठीक है, इसके बाद, goodwill कभी हो गया, चलिए, x को हमें, 19,600 cash में, pay करने है, 19,600 रुपर, तो, बागी कहां चला जाएगा, x के, loan account में, समझ में आ रहा है न, x का loan account में, हम क्या करेंगे, उसने question में, instruction दी है, तो, निकाने, 80 प्लस 30 प्लस 5600 प्लस 24,000, माइनस 19,600, तो, 120,000 पे, x के loan में चला गया, ठीक है, and yz का, balance CD हमारे पास आएगा, 80,000 प्लस 30,000 प्लस 5600, माइनस 16,000, 99, 65,000, 15,000, 28,000, माइनस 8,000, 74, 800, तो, आएए, शुरू करें, liability side, सबसे पहले, capital, y की, and z, y, 99,600, and it is, 74,800, 99,600, 174,400, इसके बाद, x का loan, x का loan है, हमारा, 1,00, 20,000, रुपे, x का loan है, कितना, 1,00, 20,000, अब इसके बाद, जो rest of the, चीज़े हैं, फटा-फट, पुट कर देते हैं, सबसे पहले, bills payable, 98,000, इदर आजो, इसके बाद, bills receivable, 9,000, thereafter, cash, अब cash, हमारे पास था, 30,000, जिसमें से, हमने pay कर दिया, 19,600, 30,000, minus 19,600, 10,400 का balance, हमारे पास है, hopefully, आपको समझ में आगे, 10,400 कहां से आया, बेशक आप के लिए, मैं लिख दे दाओ, 30,000 में से, 19,600 हमने, pay कर दिया, चेके, चले, टोटल करें, 64, plus 114, plus 240, plus 36,000, plus 21,000, plus 10,400, 4,94,400, 400, plus 1,20, plus 28, 4,94,400, तो यह आपने देखा, किस तरीके सामने, question complete किया, चले, next question की, बात करते हैं, इसके बाद, चले, next question हमारे पास है, format मैंने आपके लिए, advance में खीच लिया, यहाँ पर, KL and M were partners in a firm, sharing profit in 5 is to 3 is to 2, 31 March 2010, को उनकी balance sheet हमारे सामने है, LA retire हो रहा है, new PSR होगी 2 is to 1, old भी गिवन है, new भी गिवन है, gaining ratio निकालनी पड़ेगी, goodwill 72,000 value हुई, सबसे पहले हम अपना opening balance टाल लेते हैं, सारे दिमाग खराब, करने की ज़रुवत नहीं है, जो हमें सबसे पहले करना होता है, पहले वो करो, 40, 36, और 32, चाहिक है, इसके बाद अगर कोई loss type, P&L type है, तो उसे हमें करना है, और वो है हमारे पास, P&L 36, 5 is to 3 is to 2 में, profit and loss, अठारा सो, पान सो, चालेस, और तीन सो, साथ, एक बार चेक कर लें, 3600 डिवाइड बाइड बाइड टेन, गल्द कर दिया न, 1080, और यह आपका, कितना होगा, 720, इसके बाद, अब हम सबसे पहले, gaining ratio निकाल लेते हैं, working note के अंदर, working note, gaining ratio, is, gaining share, sorry, see the formula लिख रहूं में, new share, very good, minus, old share, ठीक है, L रेटार होड है, तो कौन बच्चा बिटा, K और M, new share, is, 2 by 3 and 1 by 3, old share, 5 by 10, and 2 by 10, ठीक है भई, मैं डरो, 30, 10, 20, minus, 15, 5, 35, 10, minus, 6, 4, by 30, तो मेरी gaining ratio आनी चाहिए, 5 is to 4, हमारी gaining ratio, 5 is to 4 यारी है, उसके बाद, L का शेर गुद्विल में, L's share, in, goodwill, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, entry करेंगे, L होगा है, तो 2 L's capital, 21, हमेशा मैं आपको बोलता हूँ, इसके entry कर दो, बेटे रहेगा आपके लिए, case capital, account debit, M's capital account, debit, तो 21,600, इसके बाद, इंटो 5, इसके बाद 12,000, and, minus 21,600, comes out to be 9,600, तो आए, मैं पोस्टिंग करें इसके, L, K's capital, and M's capital, 12,9,600, यहाँ पर, L's capital, 12,000, 9,600, ठीक है, इसके बाद, provision for doubtful, बेट बनाने 10%, हमने ज्यादा बना रखा है, तो रिवर्स कर देंगे, provision for, profit एकम करना है, provision, क्योंकि उसने से बुला, 10%, हमने तो, 2000,000, बना रखा है, और देखा जाए, तो 16,000, का 10%, सिर 16,000, होता है, तो 400,000, तो बना रखा है, reverse कर दिया, creditors 4,000 रुपे के claim नहीं करेंगे, बहुत ही बड़िया, ऐसे ही creditors होने चाहिए, उधार दे दी, और पैसा नहीं मागए, फायदा हो गया, इसको मैं साथ-साथ यहां ठीक कर दू, debtors जो है, यहीं posting साथ-साथ करो, नहीं तो नहीं इसमें गड़बड हो जाती है अपकी, minus provision, 1600, so, 16,000 minus 1600, 14,000, 400, ठीक है, इसके बाद आपका creditors था, तो creditors मैं यहीं लिख देता हूँ, creditors हमारे कितने थे, 30,000 के, 4000 क्लेम नहीं होंगे, तो कितने के बचेंगे, 26,000 के, समझ में आए कैसे है, 30,000 में से, 4000 के creditors हमारे कम होगा, चाहिए, इसके बाद, और कुछ नहीं है, so, close it down, profit, transfer to, KLM, 4400, चाहिए, 5 is to 3 is to 2 में, 22,000, 4400, दिवाइद बे 10, इन्टो 3, 1320, 4400, दिवाइद बे 10, इन्टो 2, 880, let me check it, ठीक है, इसके बाद, यहां मारा आगा है, इसके बाद, इसके बाद, कुछ पेमेंट के लिए नहीं बोला है, 600, प्लस, 1380, माइनस, 1080, इसके बाद, इसके बाद, 57,900, जिसको में इमीजेट लिए ले गया, एल्स, लोन के नाम से, 57,900, 36, प्लस, माइनस, 1080, इस, उसके बाद, हमारा, बालन सीटी, निकलेगा, किस-किस का, के और एम का, बेरी गुट, 40,000, प्लस, 22,00, माइनस, 1800, माइनस, 12,000, तो 28,400, एम का ने का लिया, 32,000, प्लस, 880, माइनस, 720, माइनस, 9600, 22,000, 560, तो, यहा, कापितल, की की, और, अच्छा, और, अच्छा, यह, अच्छा, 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 और, 22,000, वाइस, टी चीज़े है, बैंक, अच्छा, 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 20,000, बिल्दिंग, अच्छा, 1,400,000 creditors अमने लिखी दिया तो लो भगवान का नाम 5960 plus 57 100 plus 26,000 134860 match new yes this is the main thing कि मैच नहीं हो रहा कहां गलती करती है हमने 5960 building is okay dated is okay bank यह लोन की गड़बड तो नहीं कर दी कुछ थे जामा be reduced 36 plus 12,000 plus 9600 plus 1 3 2 0 minus 0 8 0 5 7 8 40 5 7 8 40 अब तो मैच कर जाओ भाई 59 60 plus 578 40 plus 26,000 1 3 4 800 तो ये भी हमारा कॉस्टिन मैं चोगा अब देखे बड़े अराम से 10 में हो जाता अगर वो मैं एरर ना करता ध्यान से तो ये था हमारा कॉस्टिन जो हमने अभी कम्प्लीट कै अब आई इसके बाद देखते हैं नेक्स कॉस्टिन कैसे करना है हमको चले एक नियू कॉस्टिन साइंग्मेंट में हमारे सामने है एक वाई जेट पार्टनर से 5 इस्टू 3 इस्टू 2 के जेट रिटायर हुआ उसके बाद सबसे पहले आप कैपिटल लिख लिए जो भी उनकी है फटा फट इस कॉस्टिन को करते हैं आपकी स्पीड यहां तक बन जानी चाहिए आपको तर बेजर्वस वगरा नहीं दिख रहे है चले ओल रिशो 5 इस्टू 3 इस्टू 2 है एजस्ट्मेंट में सबसे पहले लैंड बिल्डिंग एप्रिशेट बाई 5 परसेंट तो लैंड बिल्डिंग को एप्रिशेट करते हैं 5 परसेंट 5 परसेंट is of 2 लाक तो हमारा कितना हो गया 5 परसेंट बाई 10 थाउसेंट ठीक है तो इसको हमने यह लिजा के लिख दिया लान एंड बिल्डिंग कितना 2 लाक 10 थाउसेंट ठीक है इसके बाद हम इसका इसकी फरनीचर विल बी डेप्रिशेटेट बाई 20 परसेंट तो फरनीचर हमने यह लिखा हूं furniture 20% appreciate करना है 87,500 87,500 का 20% is 17,500 75,500 तो furniture 87,500 कितना आगया है 70,000 हाँ, छीक है इसके बाद next is provision for doubtful debt बनाना है 5%, 20,000 का 5%, 1000 होता है 500 बना हुआ है 500 और बना देते हैं provision for doubtful debts 500 यहां debtors है 20,000 के minus provision 1000 तो कितना बचा 19,000 500 था, 500 और बना इसके बाद हमारे पास है legal claim बनाने है 60,000 60,000, ओके 57,500 और रेड़ी है चलो यह सामने देख रहा है, पहले यही लिख लेते है 57,500 है, 60 करना है, liability बढ़ड़ी है, डाई अजार का लॉस प्रोवीजन फॉर लीगल claim, चेक है, इसके बाद that's it, goodwill of the firm तो पहले इसको close ही कर लेते है अड़े बाप रे, इसमें loss आ गया आ सकता है यह थोड़ी नहीं हर बाद profit ही आएगा loss transfer to x, y और z बठा रहा 20,500 calculation ठीक कर रहा हूँ, बस मैं उमीद अपने आप से यही करूँ है, 10,500 चेक कर लो मैं इसका सही कर लो 10,500, 5 is to 3 is to 2 मैं बातना है so divide by 10 2100 3150 5250 तो यहां पर revaluation 5250 3150 2100 चेक कर इसके बात यह भी होगा है हमने बात दिया, goodwill of the firm is 72,000, oh sorry 60,000 तो जेट्स share in goodwill 60,000 का कितना 2 by 10 comes out to be 12,000 अब ratio कुछ given नहीं है, तो फिर वही लेंगे 5 is to 3 तो X capital debit यह entry आप हमेशा एक्जाम में करके हो, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत फायदा रहेगा पूरा लिखना एक्जाम में, कहीं है, ऐसी मेरी तरह short में लिख क्या जो 2 Z's capital account 12,000 5 is to 3 में 7,500 4,500 तो यहाँ पर X capital 7,500 4,500 Y's capital और यहाँ पर X capital अमाँ तो 7,500 and 4,500 anything else? no 70,000 check से pay करना नहीं उसका 70,000 loan में transfer करना है चल भाही, तेरा 70,000 तो ओगया loan ते बाकी पर करना से चेक नाल ते bank account 71,000 plus 7,500 plus 4,500 minus 2,100 minus 70,000 10,900 पर कर दी 1,27,000 minus 5,250 minus 7,500 1,1,4,2,5,0 90,000 minus 3,150 minus 4,500 8,2,3,5,0 चेक हैं? लिखें, चेक लिए चेक लिक पर यह यारी capital चलो भगवान का नाम है जी capital commerce student balance sheet में लाते हैं भगवान को याद जरूर करते हैं नहीं बच्चो हैं तो कौन कौन थे सड़े X and Y 1,1,4,2,5,0 8,2,3,5,0 1,1,4,2,5,0 1,9,6,600 9,6,600 इसके बाद आपका Z's loan ते 70,000 क्या क्या बच गया bank 70,000 में से हमने pay कर दिया 10,900 भी किया था ना 10,900 59 100 इसके बाद data भी हो गया stock लिख लो भाई 21,000 land building furniture होई गया so let's match इदर अपका outstanding rent है 22,500 बल्स पे बल है भाई इतनी आइट में कहां से आ रहे हैं कुशन में चल भाई कुछ नहीं होता तू भी मजे ले और creditors है 27,000 के तो 196,600 प्लस 70,000 प्लस 60,000 प्लस 22,500 प्लस 13,000 प्लस 7,000 389,100 00,000 जय बज्रंग्वली दो लाग दस हजार सतर हजार 19,000 59,100 31,000 बहुत अच्छी गड़बड किया मैंने चल बेटा मिल जा फटा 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 किया है कहां कर दी कहां कर दी कहां कर दी कड़ पड़ मैंने क्या देख रहा है ओ चनन जी वो जीटी थाउसेंट येस इट इस 80,000 तो ये आपका आगया 69,100 येस 389,100 चीक है तो ये हमने कोश्चन कवर अप किया बहुत सिंबल कोश्चन आप देख सकते हैं प्रेक्टिस के लिए और ये ही सारे एक्जाम के कोश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ जो भी आप इसमें कर रहे हैं कुछ भी ऐसा नहीं कि जो एक्जाम के कोश्चन से नहीं है ठीक है इसके बाद अगर आप अगला कोश्चन ध्यान से देखें बहुत ही सिंबल कोश्चन है जिसे आप अपने लेवल पे बहुत अच्छे से कर सकते हैं तो फटाफट उसे करिए अपने हैं अब एक बार ठीक है फिर देखिए तो चले कुश्चन स्टार्ट करते हैं पीक्यू आर पार्टनर्स हैं शेरिंग प्रॉफट इन 2 इस्टू 3 इस्टू 5 31 मार्च 2010 को उनकी बालंस शीट हम के पास है ओके भाई आर रिटायर हो रहा है चलो सबसे पहले वही कैपितल्स लिको फट फट बालंस BD that comes out to be 80, 70 and 60 80, 70 and 60 इसके बाद आपका P&L है 10,000 distribute करें उसे 2 इस्टू 3 इस्टू 5 में तो 2,000 3,000 and 5,000 इसके बाद building to be यह चलो हो गया अगे करके adjustment building depreciate करनी है 40,000 से building 40,000 building है कितने की 1,40,000 थोड़ा assignment ठीक करते रहना fixed asset अपने आप लिख लेना building अपनी है 140 40 depreciate हो गई तो बचा कितना 1,000,000 provision for doubtful 20% बनाना है 40,000 का 20% is 8,000 5 बना होए 3 और बनेगा provision for doubtful debt 3,000 तो थोड़ा सा नीचे बलिग दूँ चलो बैसे कुछ है भी ने debtors 40,000 list provision 8,000 comes out to be 32,000 salary outstanding 5,000 to be recorded लिख लेते हैं भाई salary outstanding 5,000 यहां लिख दिया salary outstanding liability यह loss है इसलिए debit creditors 4,000 के claim नहीं करेंगे बहुत बढ़िया ऐसे creditors सबको मिले profit हो गया तो creditors आपके 70 थे घटके 4,000 कम हो गए तो बचे 66,000 फिर इसके पात goodwill 72,000 है तो किसका share आर का आर्स share in goodwill यह तो भाई यह हमेशा पूरा करके दिखाओ 72,000 का 5 by 10 comes out to be 36,000 2 to 3 में बार देना P's capital P's capital Debit Q's capital Debit 2 R's 36 36 or 2 to 3 में 36 divided by 5 14,400 8 चल मुझे अपने पर दाउट वा था इसली में थ्यान से देख रहा 36,000 divided by 5 10 into divided by 5 into 2 5 2 2 3 21,600 let's just तो यह पर P's capital Q's capital 14,400 21,600 R's capital 14,400 21,600 6,700 च्यक्या इसके बाद इसके बाद आप रिवालएशन क्लोस करते है Loss रहा है Loss transfer to PQR 40 40 plus 3 plus 5 minus 4 44,000 2 3 5 25 method 22 divided by 10 into 2 8,800 divided by 2 into 13,000 तो यह आपको यहां आगया Revaluation कितना 8,800 13,200 और 22,000 ठीक है अब इसके बाद instruction के हिसाब से R को हमें cash पे करना है 15,000 और और बाकी उसका Loan account में जाएगा 60,000 plus 14,400 plus 21,600 minus 5000 minus 22,000 minus 15,000 54,000 8 CD 80,000 minus 2000 minus 14,400 minus 8,800 54,800 70,000 minus 3000 minus 21,600 minus 13,200 32,200 Lakenford Aft Capital P&Q 54,800 32,200 87,000 thereafter Rs. loan 54 इसे पीच में डाल देते हैं उसके बाद इसे बाद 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 25,000 50,000 50,000 building हो चुका P&L हो चुका creditor capital outstanding तो बजरंग बली रहागे बस match हो जाए इसलिए 57,000 plus 54,000 plus 5,000 plus 66,000 housing 2,12,000 1,32,000 30,050 2,12,000 तो यह भी इसी के साथ हमारा पूरा का पूरा question match होता है Hello friends चलिए स्टार्ट करते हैं the last part of retirement of partner that is capital adjustment चलिए capital adjustment यहाँ पर जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं आपको already लिख के दिया ताकि time waste ना हो आपका capital adjustment पहले capital adjustment का मतलब क्या हो था admission of partner में मैंने आपको बताया था कि कोई adjustment आपको given है related to capital अब यहाँ पर related to capital जो आपके पास adjustment है वो कितने तरीके की हो सकती है first case हो सकता है अपका कि question में given हो total capital is fixed total capital is fixed मतलब suppose तीन partners है A, B & C अब A retire हो रहा है तो बचे कौन B & C तो question के अंदर आपको given है कि B & C की जो capital है after the retirement of A वो fixed है अब fixed है मतलब कितनी fixed है हो सकता है कितनी fixed है वो question में given हो और हो सकता है वो question में given है ना हो तो सबसे पहले मैं आपके साथ यही 2 cases cover करने जा रहा हूं कि total capital fixed है question में given है और फिर total capital fixed है question में given है नहीं है तो क्या होगा आए स्टार्ट करते है case number 1 total capital is given and it is fixed देखे जा रहा हूं question में मैंने आपके लिए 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 है पहले A, B & C partners है sharing profits in 5 is to 3 is to 2 A decided to retire after retirement of A the total capital is fixed at 1,50,000 यह लाइन ध्यान से समझ जो उसने क्या लिए लिए total capital is fixed at 1,50,000 देखे रहो आप यह पहचान है इस adjustment की question में आपको given है total capital fixed कर दी 1,50,000 अब इसका मतलब क्या है कि total capital fixed कर दी 1,50,000 यह total capital A की retirement के बाद B & C की होगी on the date of retirement capital after all adjustment A की इतनी है B की इतनी है C की इतनी है past journal of capital adjustment if new capital is to be in PSR अब ध्यान से समझना PSR में करनी है new capital सबसे पहले आप मुझे सिर्फ इतना बताओ leave all the things what will be the total capital after retirement बताओ retirement के बाद total capital होगी कितनी sir 1,50,000 अब यह 1,50,000 जो total capital होगी after retirement यह किसकी होगी B और C की B & C की और यह किस ratio के अंदर होगी in profit sharing ratio यह question में given है अब question में profit sharing ratio new कुछ given है? कुछ given है? नहीं given तो होता क्या है? old given है 5 is to 3 is to 2 याद है? तो new ratio क्या आएगी? 3 is to 2 याद है? यह तोड़ा गंदा हो गया है यहाँ पर अगर old ratio आपको 5 is to 3 is to 2 given है तो बताओ जो new ratio है वो आपकी क्या आएगी? वो आएगी सर 3 is to 2 तो profit sharing ratio में that is 3 is to 2 तो बताओ B की capital कितने होनी चीए? सर 1,50,000 का 3 by 5 कर लो 90,000 और बताओ C की capital कितने होनी चीए? 1,50,000 का 2 by 5 करो कितना होगे बिटा? 60,000 यह capital होनी चाहिए? yes or no? जी हाँ सर यह capital होगी B की 90,000 और C की 60,000 अब दियान से देखिए आपको new capital पता लग गई B और C की आप बताओ अब existing capital है कितने उनकी? इनकी new capital आपको पता लग गई existing capital सर B की 50,000 है और C की कितनी है? 70,000 यही है तो ध्यान से देखिए B C new capital कितनी चाहिए? 90,000 60,000 existing existing कितनी कितनी थी? existing capital 50 और 70 screen gap होगी न? कुछ नहीं होता रोको जब new capital 90 और 60 चाहिए existing है कितनी 50 और 70 तो आप देखो यहाँ पर मैंने लिखा जैसे मैं admission में लिखता था capital to be brought in slash withdrawn 90 है मतलब 90 होनी चाहिए है कितनी 50 तो यह कितनी लेके आएगा 40,000 60 होनी चाहिए है कितनी 70 तो यह bracket में आगा bracket मैंने का मतलब withdrawn याद है यह presentation मैंने आपको admission के अंदर भी सिखाई थी चलिए तो अब entry क्या होगी एक B पैसे लेके आएगा cash account debit to B's capital कितना 40,000 40,000 और C withdraw करेगा तो बताओ क्या होगा C's capital to cash कितना withdraw करेगा बताओ 10,000 10,000 तो समझ मैं है case very simple case total capital fix given है उसे PSR में बाढ़ दिया existing capital देख ली और यह existing capital कैसे होती है after all adjustment अब यह मुझे बताने की जुरत नहीं after all adjustment का मतलब already आप मेरे साथ सीख चुके है admission के अंदर after all adjustment क्या मतलब होता है चलो फटाफट बताओ after adjustment of reserves goodwill और revaluation profit losses premium for goodwill सब की यह मतलब sorry goodwill सारी adjustment करने के बाद जो capital आती है चलिए note कर लो फटाफट इसे अब आते है case 2 पर case 2 में देखो XYZ की partners के हैं 5-3-2 में capital है Y decided to retire after retirement of Y capital of X and Z will be in profit sharing ratio capital after all adjustment XYZ की XYZ past necessary general entry आप ध्यान से देखो अगर total capital fix है बट कितनी fix है यह given नहीं है कैसे fix है sir देखो उसने क्या line लिखिया बड़े ध्यान से समझ न उसने लिखा capital of X and Y will be in profit sharing ratio अरे भाई यह तो बता दिया profit sharing ratio में होगी बट capital कितनी होगी है उसने हमें नहीं बताया जैसा की case 1 में बताया था उसमें बताया था total capital कितनी होगी डेल लाक बट इसके अंदर total capital का amount given नहीं है सिर्फ इतना बोल दिया capital profit sharing ratio में हो अब क्या करें sir कुछ नहीं होता I am here to help you out just a very simple concept अगर total capital given नहीं है आप बताओ X और Z की capital PSR में होगी न तो बताओ capital of X कितनी है sir capital of X है तीन लाक very good और capital of Z बताओ चलो sir capital of Z है एक लाक तो बताओ जो जो total capital आई वो कितनी आगई अच्छा तो ऐसे निकालेंगे आगई total capital अब question आपको आगए आता है यह total capital आगई बताओ X और Z की new capital किस ratio में लेनी है profit sharing ratio के अंदर X 4,00,00 कितना होगा new capital बताओ 5 is 2 2 ए बगवान यह क्या ratio लेनी है चलो कुछ नहीं होता और Z की 4,00,00 का 2 by 7 यह होगा निकालने ज़रा amount कितना आ रहा है 5,00,00 का 2 by 7 और 4 by 7 4,00,00 डिवाइड by 7 into 5 this comes out to be 2,8,5,7,1,4 और यहां पर 4,00,00,00 divided by 7 into 2 1,1,4,2,8,6 ठीक है अब वोई फिर X, Z, New capital New capital X की कितनी है 3,00,00,00 2,8,5,0,00,00 27,00,00,00 एक्स की कितनी है तीन लाक और जेड़ की कितनी है एक लाक तो फिर वही बना ले क्या कैपिटल टू बी ब्रॉट ये लाइन बहुत ज़रूरी है इंस और ब्रैकेट में कहा लिखते हैं हम विड्ड्राउन अगर आप कैपिल एड्जेस्ट्मिंट एड्मिशन वाली देखे आ कोई दिक्कत नहीं होगी प्लीज बीच बीच मेंसे वीडियो मत देखो बार बर कह रहा हूँ मेरा PURPOSE और ये विड्रो ऑगा आप इसमें देखेंगे ना तो एक पार्टर जटनी लेगा आगगा दूसरा जंडर। उतना ही विड्रो करेगा इस में एक पहचान कह सकते हो आप बना सकते हो तो entry क्या होगी बताओ x की capital काम हो रही है x capital debit to cash अच्छा कई बार हो सकता है question में बोल दे we will adjust it to current account question में ऐसी लिख दे we will adjust it to current account to cash ना लिख के आप क्या लिख दो उस case में x current account बाई cdc बात है तुम दिन को अगर रात कहोगे तो रात कहेंगे बास ये बात ध्यान रखो नंबर लेने है cbhc से ना वो जैसा गएगा वैसे वैसे अच्छा ये इतने पैसे लेके आएगा cash में बोला है question में cash में ले लेना वो कहेगा current account से तो क्या गर्द होगे z current account to z capital account यह होगा कितना 14246 14246 ठीक है तो यह entries की अपनी होगे बढ़िया बढ़िया नोट्स बनाओ फट आफट नोट करो case to पूरा तो दोनों case समझ में आ गए पहले case में मतलब case situation 1 हो गई कि total capital fix है अब total capital fix कितनी है वो given है या given नहीं है तो क्या करना है जो remaining partner है उनकी capital add कर दी इसमें exam में पता है गलती क्या होती है वो भी बताई देता हूँ इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप क्या करते हूँ यहाँ पर x की y की और z की तीनों की capital add कर आते हूँ और अगर आपने तीनों की capital add कर दी तो वो question हो गया गलत सिर्फ आपको यहाँ पर जो capital लेनी है वो लेनी है सिर्फ और सिर्फ remaining partners की किस की capital लेनी है remaining partner की समझ में आ गया चलिए अब आते है case 3 पर वो थोड़ा सा complicated है बड़े ध्यान से समझना पानी आने वाला है ठीक है यह रहा है case number three case number three करवाने से पहले याद दिला दू वीडियो पसंद आ रही है यहाँ तक देख चुके हो चलो फटा-फट लाइक करो उसे हाँ और बार बार friends के बीच में WhatsApp को एक बार नहीं कि एक बार कर दिया और हो गया बार बार उन्हें याद दिल जब तक वो सब्सक्राइब ना करते हैं यह आपकी duty है फर्ज है आपका हाँ चलिए स्टार्ट करते हैं next है ABC partners है B decided to retire capital of A and C will be in a profit sharing ratio बहुत बढ़ियां after retirement of B they will bring the amount कुछ लेके रहेंगे ऐसा लिखा हुआ है कौन लिखा है अमाउंट A और C sufficient to pay B यह लाइं तो बढ़ी अच कि यह बहिया क्या लिखा हुआ है they will bring the amount sufficient to pay B sufficient to pay B and maintain cash in hand of rupees 2000 अब देखो क्या बहुल रहा है कि वो लोग जो है कौन दे कौन A and C cash लेके आएंगे और इतना cash लेके आएंगे कि B को pay कर दे और cash in hand 20,000 पर बचे अच्छा चलो आगे पढ़ते हैं at current capital of A, B and C after all adjustments to debt this, this and this cash in hand this past necessary journal entry अब दियान से समनना बड़ा जाइकेदार घुशन है मेरा तो favorite है भाई आपको भी मज़ाएगा अराम से इसम रिलाक्स हो जाओ चल मारके कौन डे टायर हो रहा है भी तो आप मुझे ये बताओ सबसे पहले capital of A and C कितनी है मैं pen change कर लूँ जड़ा अपना आजा भाई क्यों नराज हो रहा है हाँ capital of A and C कितनी है A and C की capital हुई मिलाकर 50,000 plus 90,000 stand out to be 1,40,000 चाहिए अब द्यान से समझना जो बात बताने जा रहा हूँ amount to be paid amount to be paid to be B को amount कितना pay करना आप देखो 60,000 रुपे समझ में आगे cash in hand to be maintained कितना maintain करना है बताओ लिखा होगा हाँ 20,000 रुपे तो इतनी तो उनकी capital है A and C के इतना वो लेक आएंगे B को pay करने के लिए और इतना उन्हें maintain करना है पर जो 20,000 maintain करना है उसमें से कुछ cash in hand भी पड़ा हुआ है ये भी तो देखो कितना पड़ा हुआ 10,000 तो जितना cash in hand है उसे आप minus कर दो cash in hand भीटा कितना पड़ा हुआ 10,000 समझ में आ रही आपको मेरी बात जो मैं समझा रहा हूँ A and C की जो capital थी वो कितनी थी सबसे पहली चीज फिर आपने B को कितना pay करना था retiring partner फिर कितना maintain करना था आप तो इन तीनों का add करने जा रहे थे रोक लिए मैंने का बेशर्म हो ये देखो cash in hand भी बचा हुआ कितना 10,000 ultimately अगर आप देखोगे तो आपको जो new capital है वो आईगी कितनी 2,10,000 रुपए ये 2,10 समझ में आए कैसे है अब समझाँगो और अच्छे से एक चालिस थी 60,000 रुपए वो लेकर आएंगे क्योंकि B को पे करता है 20,000 और लेकर आएंगे 60 और 20 कितना हो गया असी बट असी में से 10 तो cash in hand पड़ा हुआ है तो लेके कितने आ रहे है 70,000 तो एक चालिस और सतर देखो 2,10 बट करके ऐसी आना समझा दिया मैंने लॉजिकली एक चालिस कैपिटल थी 60 लेकर आएंगे किसके लिए B के लिए 20 cash in hand के लिए टोटल कितना हो गया असी बट असी में से 10 पड़ा हुआ है तो लाना कितना पड़ेगा सतर तो एक चालिस और सतर कितना हो गया cash in hand ज्यादा देदे कम देदे कुछ भी हो सकता है तो आप उन सब चीज़ों को छोड़ा आप हमेशे ऐसे करोगे चार चीज़े आपको लेने तो अब देखो आपकी जो capital है कौन-कौन से partners बचे ए और C A और C A और C की जो new capital है profit sharing ratio में होगी profit sharing ratio कुछ बताई है नहीं बताई है तो क्या लोगे equal कितनी एक लाग पांच हजार एक लाग पांच हजार existing capital A and C की कितनी है existing capital A और C की अगर आप देखोगे तो A की जो existing capital है वो है 50,000 और C की existing capital कितनी है 90,000 ठीक है तो आप देखो वही capital to be brought in वैसे इसमें brought in ही आएगा तोनों में आप देखो कितना लेके आ रहा है 55,000 और C को कितना लाना पड़ेगा 15,000 आप देखो टोटल मिलाके दोनों का अगर तो वह 70 ही आ रहा हुआ और 70 क्यों समझ में आ गया है चलो छोड़ो यह चीज आपके काम की नहीं है वैसे reconciliation था तो capital वो लेके आएगा कितनी 55 और वो 15 और entry क्या होगी पता है न cash debit to is capital to seize capital 55 और 15 70 हो गया यहा 55 हो गया और यहां 15 यहां current account नहीं आएगा most important question from examination point of view तीन से चार number का separate question पूछा जा सकता है journal entry पूछी जा सकती है मैं आपको बता रहा हूँ पिलकुल ignore मत करना इस case को तो खास का और तीनों cases बहुत important है exam में पूछे गए हैं तीन ती number के separate question पूछे गए हैं full flash तो छोड़ो full flash तो हो जाएगा बट यह तीनों को प्रेकेस प्रेक्टिस कलो capital adjustment of retirement में आपको दिक्कत ही नहीं आ सकती that's my promise to you personal promise अगर आप यह तीन cases अच्छे से समझ चुके हो आपको capital adjustment में कोई दिक्कत नहीं आ सकती और एक और बात बार बार प्लीज do share these videos with your friends and जो भी आपको वीडियो की demand है जो आप topic पर चाते हो आप मुझे messages के तुब या comment box में लिखा करो I will try to record it as soon as possible मैंने तो सारी record ही करनी है जैसी मुझे time मिलेगा चीक है आप बेशते रहो मैं उसे record करनी ही कोशिच जल्दी से जल्दी करूँआ कई बार ऐसा होता है कि मुझे priority based पर lecture record करने होते है एक दिन में 20 message आ गए अब 10 message एक particular video के ही है तो मैं उसी को पहली कोशिश करता हूँ तो बाकी 10 नराज ना हो मेरे से उनकी भी हमें videos क्या भोलते है एक दो दिन में आप देखते हो record करी देता हूँ daily basis पर we are updating but for a motivation for a team you need to share this channel with your friends as to the extent possible for you वह एक हमाय लिए अच्छा motivation होता है जब हम देखते हैं views आ रहे हैं subscribers हारे हैं हम भी क्या दे है 24 गंटे का आम करना है सबको motivation चाहिए जैसे आपको चाहिए वैसे हमें चाहिए ठीक है चाहिए चाहिए अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं death of partner कि basically अगर partner की death होती है तो उस case के अंदर किस तरीके से accounting treatment किये जाते हैं एक छोटी सी revision हम उस पर discuss करने जा रहे हैं देखिए death of partner के time पर basically हम generally जो हमारा question आता है उसमें हमें बोला जाता है कि हमें diseased partners capital account बनाना है diseased partner capital account जिस partner की death हो गई है उसका हमें capital account बनाना है generally हमारे question में होता है अब diseased partner capital account जब हम बनाते हैं तो उसके अंदर क्या-क्या items आती हैं किन-किन बातों का हमें ध्यान रखना होता है एक एक करके उन्हें discuss करते हैं सबसे पहले जो भी diseased partner है जो भी उसकी balance capital अपियर कर रही है वो हम उसके account में transfer करते है balance bd जो भी capital अपियर कर रही है balance sheet के अंदर last balance sheet के अंदर वो हम transfer करते हैं diseased partner capital account में क्या है यह capital as per last balance sheet यह क्या होता है capital as per last balance sheet अगर मैं इसकी बात करूँ suppose आपने जो balance sheet बनाई थी last वो बनाई थी 31st March 2016 को on 31st March 2016 आपने balance sheet बनाई थी और question में आपको गिवन है कि team partner थे इसमें A, B, C question में आपको गिवन है कि C died on 30th May 2016 तो अगर partner की death 30 माई 2016 को हो गई तो आपने last balance sheet 31 माई 2016 को बनाई थी तो जो C की capital दिख रही है last balance sheet के हिसाब से वो आपने कर दिया balance BD सबसे पहली चीज़ second चीज़ उसके पाद जो हम consider करते हैं इसके अंदर that is share in reserves क्योंकि partner की death हो चुकी है तो जितना भी partner का share बनता है reserves के अंदर वो सारा का सारा हम partner को transfer करते हैं this is what share in reserves और ये share in reserves जो हम निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं reserves appearing in balance sheet multiply by diseased partner share जो भी जिस भी partner की death हुई है उसका जो भी share था उससे हम इसे क्या कर देते हैं multiply कर देते हैं चीक है इसके बाद next piece जो हम partner को देते हैं that is share in goodwill द्यान से देखें एक चीज next चीज जिसको हम बात करते हैं that is share in goodwill अब ये जो share in goodwill मैं लिख रहा हूँ share in goodwill कौन देगा partners को ये देंगे gaining partner जिस partner की death हुई ही है उसका share जो जो partner gain कर रहे है उसका share जो जो partner gain कर रहे है वो gaining partner share in goodwill देंगे किसको share बेशक आप इसे यहां से हटा दीजे नहीं लिख देते हैं share in goodwill अब ये share in goodwill जो होता है ये किस तरीके से निकलता है दिहान से देखें जो भी goodwill है form की जो भी goodwill है form की उसको हम multiply करते है diseased partners share जो भी goodwill है form की उसे हम multiply करते है diseased partner share से goodwill of the firm निकालने के आपको पता है broadly आपके पास तीन methods होते है one is average profit method second is super profit method third is capitalization method तीन method आपके पास होते हैं आपको पता है goodwill निकालने के जो कि आप मेरे साथ already सीख चुके है goodwill valuation of goodwill chapter में super profit method अब जो भी goodwill of form होता है multiply by diseased partner share और ये जो multiply by diseased partner share है ये share in goodwill कौम देगा gaining partners देगा कोई एक partner देगा that will be gaining partners हाँ अगर एक ही gaining partner है तो उस case में एक हो सकता है अब जब हम goodwill देते हैं तो इसकी entry क्या करते है gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account और sacrifice कौन कर रहे हैं हापर diseased partner तो अगर हम इसकी entry भी देखना चाहें तो entry क्या होगी gaining partners capital debit to diseased partners capital हमने opening capital दे दिया reserve दे दिया share दे दिया goodwill के अंदर इसके बाद हम appropriations देना शुरू करते हैं appropriation के अंदर जो सबसे पहली appropriation मेरे पास आती है that is interest on capital अगर question के अंदर given है mention है specified है तो आपको provide करना है क्या आपको provide करना है interest on capital अब ये interest on capital जो है वो compute किस तरीके से होता है बहुत ध्यान से देखे देखे interest on capital निकालते हुए आपको कुछ बाते ध्यान रखनी है सबसे पहले जो भी opening capital थी जो भी opening capital है उसके उपर हमें interest on capital देना होता है और opening capital के हम किस तरीके से इंटरस्ट देते हैं, ओपनिंग कैपिटल मुल्टीप्लाइबाई, रेट ओफ इंटरस्ट डिवाइड़ बाई 100, पर एक बात ध्यान रखिए, सुपोज एक लाग रुपे ओपनिंग कैपिटल और दस परसेंट रेट है, तो एक लाग इंटू दस परसेंट नहीं करना आप को, दिखें, पार्टनर कब तक फर्म के अंदर सर्वाइव कर रहा था, पार्टनर सर्वाइव कर रहा था 30 में तक, तो आपको 31 मार्ट से सिर्फ 30 माई तक का इंटरस्ट पे करना है, तो ये कैसे निकलेगा, अगर मैं इसकी बात करूं तो, नीचे लिए हमने 12, या 365, अग बैलन शीट डेट, अप टू, डेट ओफ डेट, वो पीरिट जो लाए करता है, लास्ट बैलन शीट अप टू डेट ओफ डेट, उसके एर में हम कह देते हैं, इंटरस्ट अन कैपिटल, तो ये भी अपने मेरे साथ देखा कि इंटरस्ट अन कैपिटल हमें किस तरीके से आगे बात करते हैं next, next ची जो हमें partner को देनी होती है, इसमें, share in profit, profit and loss suspense account जिसको हम लिखते हैं, that is share in profits, अब हम इसे profit and loss suspense account क्यों लिखते हैं, अगर आपको याद हो, हम इसलिए लिखते हैं profit and loss suspense account, क्योंकि हम balance sheet नहीं बना रहे हैं, पर जिस दिन पार्टनर की death हुई है, जिस दिन हम अपने financials close कर रहे होते हैं, उस दिन हमारा P&L और balance sheet बनता है, क्योंकि हम 30 मही को financials close नहीं कर रहे हैं, हमें between partner को share in profit देना पड़ गया, तो instead of writing P&L account, हम क्या लिखते हैं, P&L suspense account, अब ये जो share in profit निकलता है, इसको किस तरीके से निकाला जाता है, वो अभी मैं थोड़ी दिन में आपके साथ detail में discuss करता हूँ, तो सबसे पहले opening capital, फिर reserve दिया, फिर आपने क्या दिया, share in goodwill, फिर interest on capital, P&L suspense, question के अंदर अगर salary के बारे में कुछ बोला गया है, commission के बारे में कुछ बोला गया है, तो वो भी आप partner को provide क करेंगे, छीक है जी, इसके बाद, अगर partner की किसी भी तरह की कोई drawings थी, तो उस पे आप क्या charge करेंगे, interest on drawings, अगर किसी भी तरह की कोई drawings थी, तो हम उस पे क्या charge करते हैं, interest, और drawings है, partner की capital भी क्या हो जाती है, कम, छीक है जी, ये maximum items आपको देखने को मिलती हैं, diseased partners capital account में, अब यहाँ पर क्या होता है, वो आपको question के अंदर कुछ information देता है, कि हमने diseased partner को इतनी payment कर दी, या उतना loan में transfer कर दिया, कुछ भी information देता है, irrespective of that, आप ये बात ध्यान रखिए, ये जो diseased partner capital account है, चाहे वो question में बोले payment करी, payment नहीं करी, part payment करी, सब कुछ in material है, जो भी diseased partner capital account होता है, इसमें उसकी कोई भी adjustment नहीं की जाती, ये as it is, हम transfer कर देते हैं, diseased partners, executor account में, जो भी ये balance है, ये सीधा का सीधा, कहां transfer हो जाएगा, diseased partners, executor account के अंदर, और, इसके बाद हम बनाएंगे, diseased partners, executor account, जिसके अंदर हम, जो executor है, उसको payment करते हैं, इस account के अंदर payment करनी की ज़रूरत बिलकुल भी नहीं है, चलिए, इससे पहले मैं आगे बढ़ू, आप पहले से note करिए, फटफट, अब मैं बात कर रहा था, कि profit and loss suspense किस तरीके से compute किया जाता है, किस तरीके से share in profits दिये जाते हैं, ध्यान से बेखें, जब मैं बात करता हूँ, share in profits की, देखें, profits में share देने का तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, on the basis of profits या on the basis of turnover, अब ये सब क्या हैं, ध्यान से एक एक चीज़ आपको देखनी है, suppose, उसने आपको question में specify किया, a diseased partner is entitled for share in profits, and such profits will be average of past three years profit, पिछले तीन सालों के profits की average लेनी हैं और उसके basis पे हम diseased partner को share देंगे, तो देखें, इसके अंदर सबसे पहले आप क्या करेंगते हैं, compute average profit, सबसे पहले आपको क्या निकालना है, average profit, उसके पाद जब average profit आप निकाल लेंगे तो आप निकालेंगे share of diseased partner, अब जब आप share of diseased partner निकालते हैं तो ये share of diseased partner किस तरीके से निकलता है ये share of diseased partner आप किस तरीके से निकालते हैं जो भी profits आए आपके जो भी आपके average profits आए step 1 में देखो सबसे बड़ी चीज एक बात ध्यान रखो ये जो average profits आए ये पूरे साल के profit है और हम diseased partner को पूरे साल के profit नहीं दे रहे हैं तो हम क्या करते हैं सबसे पहले average profits को multiply करते हैं period between last balance sheet date and date of death जो period आ रहे है last balance sheet date और date of death तक का divide by 12 से ताकि इस से हमारे proportionate profit आ सके क्या सके proportionate profits अगर question के अंदर word proportionate profit ही लिखा हुआ है calculate करके दे रखा है तो time factor से multiply करने की ज़रत नहीं है उसने लिख दिया कि proportionate profit for the year 2016-17 is this तो फो proportionate का मतलब time factor उसमें consider कर रखा है ठीक है अब इसको हम आगे multiply करते हैं फिर किस से diseased partners share से और जो भी ये profit आते हैं वो फिर हम दे देते हैं किसको partner को ठीक है जी अब इसके बाद एक तो ये हो गया कि उसने हमें बोला disease partner is entitled for sharing profits and such profits will be average of past three year profit कई बाद ज़रूरी नहीं है कि वो past three year profit या past four year बोले वो सिर्फ ऐसे भी बोल सकता है आपको past year profit past year profit का मतलब क्या है अगर question के अंदर लिखा हुआ है सिर्फ past year profit लेने है तो इसका मतलब only last year profit जो भी आपके last year profit है वो आपको लेने है समझ मैं है अच्छा इसके अंदर आप एक बाद ध्यान रखना कई पर क्या होता है question के अंदर आपको last year profit given नहीं होते है बोल दिया उसने कि last year profit पर देने है बट last year profit question में given नहीं होते है और last year profit वो इस तरीके से given होते हैं कि जब आप balance sheet देख रहे हो जैसे 31 मार्च 16 की तो यहां लिखा हुआ है पी एंडल तो अब adjustment लिखा हुआ तब partner की जो death है वो हुई है 30 माई को तो basically अगर यहां पर भी पी एंडल लिखा हुआ 31 माई मार्च 2016 को last balance sheet के अंदर कुछ पी एंडल आपको given है तो basically वो क्या दिखा रहा है last year profit तो ज़रूरी नहीं adjustment में given हो हो सकता है वो balance sheet में भी आपको given हो be careful ठीक है on the basis of turnover किस तरीके से दे सकता है मुझने आपको बोल दिया profits of firm is considered 10% of turnover and turnover up to death is 10 lakh profits हमें देने हैं 10% of the turnover मतलब profit जो आते हैं firm के वो हम मानते हैं कि जो भी turnover हुए है उसका 10% है और हमें turnover given है कि up to the date of death जो turnover हुई थी वो कितनी हुई थी वो 10 lakh रुपे हुई थी अब इस case के अंदर हमें क्या करना है ध्यान से देखें पहले अब इसे note कर लो देखें ऐसी situation के अंदर एक बात आपको बड़ी strictly देखनी है कि आप जो profits निकालोगे कैसे निकालोगे turnover up to death multiply by 10% यह निकालोगे यह जो profits आपके पास आए हैं यह profits नहीं है यह आपके पास क्या आए है proportionate profits क्यों आए है proportionate profit क्योंकि जो turnover आपको given है वो कब तक का given है up to the date of death तो share in profits यहाँ पर जो आपको निकालना है वो किस तरीके से निकालना है proportionate profits multiply by diseased partners share ठीक है तो time factor आपको कब consider करना है अगर मैं बात करूँ कि time factor वाली बाते का अपका बात है एक तो interest on capital में P&L suspense में भी आ सकती है बट कब आएंगी जब on the basis of profit निकल रहा है तो turnover के basis पे अगर proportionate turnover गिवन है तो consider time factor नहीं करना interest on drawings की case में भी आपके पास time factor आ सकता है ठीक है same way commission या salary भी आप निकाल रहे है तो इसमे time factor वाली चीज़े कौन सी आप ये बात ध्यान रखना एक interest on capital एक P&L suspense salary and commission और interest on drawings ये चार चीज़े जब आप निकाल रहे हैं दोनों interest share in profits and salary commission तो time factor उसमें आपको consider करना है goodwill के case में time factor consider नहीं करना, reserves के case में time factor consider नहीं करना ठीक है तो एक बड़ी छोटी सी summary मैंने आपके सामने रखी है death of partner की कि death के case के अंदर क्या क्या चीज़े हमारे सामने आती है quick revision की form ने हमें से देखा, अब मैं आपको इसके आगे बता रहा था कि suppose आपने अपका account close किया, जो भी balance हाया, आपने उसे कहाँ डाल दिया diseased partner executor में, अगर आप कुछ payment कर रहे हो, तो आपको बनाना पड़ेगा diseased partner executor account, उसके अंदर diseased partner executor account के अंदर यह figure यहाँ पर transfer होगी, by the name of diseased partners capital account, यह figure आपके पास आगए, thereafter, जो भी आप payment कर रहे हो, bank से या cash में, वो आप payment करोगी, यह payment गलती से भी यहाँ पर मत कर देना आप, और यहाँ पर फिर आपका बचेगा, जो balance, उसको balance CD नहीं लिखना, उसको हम लिखते हैं, diseased partners loan account, उसको हम क्या लिखते हैं, diseased partners loan account, ठीक है जी? balance CD नहीं लिखना कहीं पर भी, जो भी पैसा आया, वो partner के executor account में, जो भी payment आपने करनी, executor को करिये, और जो बाकी बच गया, that will be termed as diseased partners loan account, फिर यह loan account की जो discussion है, कि executor का loan account किस तरीके से पनाया जाता है, किस तरीके से उसकी सारी accounting की जाती है, suppose, there are three partners, A, B and C, C की death हो जाती है, आप बनाते हैं, seize capital account, seize capital account आप बनाते हैं, इसमें आपने सब कुछ किया, और जो भी यहाँ balance निकलता था, वो आपने कर दिया, seize executor account, आपने मेरी revisionary वीडियो देख ली होगी, जो मैंने डाल रखिये, उसमें हमने कुछ ऐसे ही किया था, फिर मैंने आपको बताया था, कि अगर हम कोई भी payment कर रहे हैं, तो हम बनाते हैं, seize executor account, seize executor account, जिसके अंदर मैंने यहाँ लिखा, seize capital account, seize capital account, और जो भी मैंने उने payment करी on the spot, वो हो गया आपका bank account, ठीक है जी, और इसके पाद जो भी balance बंच गया, उसको मैंने लिखा, seize executor loan account, आज मैं आपके साथ discuss करने जा रहा हूँ, कि यह loan account जो है, वो किस तरीके से बनेगा, अगर इसके बारे में आगे कुछ कहा जाता है, ध्यान से देखें, सबसे पहले, मैं आप लोगों की जानकारी के लिए छोटी सी चीज बता दू, जो theory point of view से important है, बट practical exposure से 12th level प इतनी important नहीं है, there is a section 37 of partnership act 1932, यह क्या है section 37 of partnership act 1932, ध्यान से देखें, section 37 partnership act 1932 का क्या कहता है, कि जो भी diseased partner है, उसके executor का account immediately settle हो जाना चाहिए, अगर उसके executor का account, आप immediately settle नहीं करते हैं, सुबोज, यहाँ पर यह amount निकल का आएगी, हमें एक लाग रुपे देने हैं, तो काहिदे से एक लाग रुपे हमें उसी समय pay कर देने चाहिए, बट अगर जो remaining partners हैं, जो continuing partners हैं कि वो executor का account immediately settle नहीं करते हैं, तो उस case के अंदर, जो section 37 है, वो हमारा apply हो जाता है, वो क्या कहता है, कि that executor is entitled to receive interest at the rate of 6% per annum or share in profits in capital ratio, whichever is higher, whichever is higher, मतलब, suppose partner की जो death है, वो हो गई 30 सितंबर को, 30 सितंबर को, 30 सितंबर 2016 वो partner की death हो गई, आपने 30 सितंबर का उसका account settle नहीं किया, आपने वो account settle के 31 March को, तो जो 30 सितंबर से लेके 31 March का time period है, that is 6 months, उस तोरान, जो executor है, या तो वो interest लेगा amount पे 6% के हिसाब से, या partnership firm ने, जितने profits कमाए हैं उस period के दुरान, उस profits के अंदर हिस्सा मांग सकता है, कौन हिस्सा मांग सकता है, और profit sharing ratio में नहीं मांगेगा, किस ratio के अंदर, capital ratio, और यह capital ratio जो होती है, वो कौन सी होती है, on the date of death, on the date of death, और यह whichever is higher, मतलब दोनों में से जो higher है, वो diseased partner के executor को मिलेगा, 30 के point of view से आप इसे देखेंगे, अब मैं आपको loan बताने चाहरा हूँ कि loan account कैसे बनता है, ध्यान से देखें, suppose C का capital है 1,00,000, हमने उन्हें 20,000 pay कर दिया, कितना बचा, 80,000, अब यह section 37 जो मैंने आपको बताया है, इसकी practical application आपके slavus में नहीं है, सिर्फ 30 आप एक बड़ देखेंगे, आपके slavus में है loan account कैसे बनता ध्यान से देखें, कितना पर करना हमें, 80,000, हमारे साथ एक deal हुई, कि executor को हम, executor will be paid amount in two installments of equal of two installments at the rate of, interest at the rate of 10% per annum, executor जो है, उसको दो installments के अंदर amount पे किया जाएगा, और उसपे interest charge किया जाएगा 10% से, तो आपने क्या किया, ध्यान से देखें, आपने क्या किया, आपने बनाया seize executor account, ठीक है जी, seize executor account, sorry seize executor loan account, सबसे पहले, इसके अंदर, जो seize executor से balance आया, वो आपने लिगने हैं आपर, seize executor account, कितना balance आया, सरी ये balance आया, 80,000 रुपे, दो installments में देना है, along with interest at the rate of 10%, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, along with interest at the rate of 10% पर आनव, नौसी, अब 80,000 को अगर आप divide करें, दो installment में कितनी आती हैं, 40,000 की, बट हमें interest भी देना है, पहले installment अगर हम बना रहे हैं, तो obviously एक साल बात दे रहे हैं, तो अब एक साल बात अगर आप installment दे रहे हो, तो आपने charge किया उस पे interest, कितना interest बनेगा, अगर 80,000 पर दस परसंट से आप interest बनाते हैं, interest payable on first installment, कितना बनेगा, 80,000 का 10%, कितना, 8,000, यही होगा, show, तो आपने यहां पर लिखा, interest, जो उनको देना है, कितना देना है, 8,000, और जो हमने cash पे किया, वो कितना पे किया, वो हमने पे किया, 40,000 रुपे की तो installment है, और 8,000 रुपे का हमारा interest है, तो हमने पे किया कितना, 48,000, तो अब जो balance रहे गया, C के executor के loan का, वो कितना रहे गया, 40,000, कितना रहे गया, 40,000, अब अगले साल, दुबारा से यह CD जो है, वो क्या बन जाएगा, balance, BD, कितना, 40,000, जिस पे हम लोग interest पे करेंगे, कितना interest पे करेंगे, बच्चों ध्यान से देखिए, 40,000, प्लस, 4,000, 4,000 क्यों बच्चे, क्योंकि अब 40,000 का amount ही रहे गया, तो हम interest पूरे amount पे नहीं देंगे, जो balance of the loan amount रहे गया है, form पे, 40,000 रुपे का, उस पे देंगे, और 10% कितना हो गया, 40,000 का, 64,000 रुपे, यह ठीक है, तो यह आपने 4,000 रुपे interest पे किया, तो इसके बाद यह आपने cash करके, पे कर दिया, तो बहुत ही ज़्यादा simple है, इसके अंदर ऐसाच कुछ complicated नहीं है, बस आपको इतना ध्यान रखना है, कि जो आप interest चार्ज करेंगे, जो balance पचे जाएगा, उसके उपर आप interest चार्ज करेंगे, यह बात बस इसमें आपको ध्यान रखनी है, और इसमें कुछ भी नहीं है, मतलब इस पर जो मैंने interest लिया, that is not on 80,000, that is on 40,000, क्योंकि मैं part of the amount already payout कर चुका हूँ, चेक है, तो यह आपने देखा कि loan account एक चोटा सा कि इस तरीके से बना सकते हैं, कुछ बातें चुत्यान रखनी है, capital, फिर executor, this is for immediate payment, and for loan, यहाँ तक, जनरल यह आपके एक्जाम में नहीं पूछा जाता है, पट फिर भी एक चोटी सी बात पतावने चाहें, हाँ, यह थेयरी एक बार आप जरूर देख लिए, यह एक्जाम में फायदे मन दो सकते हैं, तो overall death आपका cover up होता है, एक 20 मेंट की वीडियो मैंने पहले आपको death की दे रखी है, सारी revision की, प्लस एक चोटी सी वीडियो और, thank you, Hello friends, चले, अब हम loan account देखने चाह रहे हैं, जब payment in between the accounting year हो लिए, basically आपने अभी जो वीडियो करी उसके अंदर क्या था, कि 31st March को ही books close हो लिए है, और 31st March से installment स्टार्ट हो लिए है, अगर, suppose books close हो लिए हैं 31st March को, और हमें installment pay करनी है 30 चून को, तो किस तरीके से accounting होगी वो सारी बात हम इसमें देखेंगे, लास्ट वीडियो और ये, देख लिए अपने more than insufficient, एक्स के डेथ हो लिए 30 जून 2008 रहा हो, in balance due to executed rupees 3 lakh, out of which rupees 1 lakh are paid in cash immediately, and balance in 4 yearly installments with interest at 10% परहना, स्टार्ट हो का कब से 30 जून 2019 से, partnership form अपनी books close करती हर साल 31st March को, तो सबसे पहले हम, X के executor का account मनाएंगे, X, executor account, यहाँ पर, X की capital से आएगा, कितना, 3 lakh रुपे, cash पे कर दिया जाएगा, 1 lakh रुपे, मैंने आपको पहली भी बात बताईए, कि जो भी पे करना है, executor account में, capital account में कुछ नहीं पे करना, तो बाकी क्या हो जाएगा, X executor's loan, कितना, 2 lakh रुपे, टेकर, date आप डाल सकते हो, सम्में 30 चून, अब बनाते हैं, X, executor, loan account, पड़े अराम से, relax होके, सारी चीजे समझने हैं, कुछ खबराने वाली बात नहीं है, debit, trade, 2018, 2018, 30, June, X, executor, account, कितना दो लाग रुपए ठेकर अपड़े अराम से आपको समझना है यह 18.19 क्लोज हो जाएगा कब 31 मार्च को और फिर पेमेंट जो अगली होनी है वो होनी है 36.2019 को मतलब 19.20 के अंदर यह सोनो तो हमें क्या करना है देखो जिस दिन यह क्लोज होगा 2019 31 मार्च बुक्स क्लोज करनी है यह सोनो हम इंटरस्ट निकालेगे इंटरस्ट तो हमें दे नहीं पड़ेगा तो इंटरस्ट आउन एग्जिक्यूटर लोन यह सम्मिक्स होगा एग्जिसी और यह चल भाई इंटरस्ट आउन एग्जिक्यूटर लो अब दो लग का माउंट है इंटरस्ट कितने महिने का देखो 30-30 मार्च how many months are there only 9 months तो अभी आप 9 months का इंटरस्ट चार्ज करेंगे 9 by 12 कितना 9 months का 9 by 12 आप इंटरस्ट चार्ज करेंगे so this will be what 15,000 पे नहीं किया भी सिर्फ द्यू किया क्योंकि देखो इतना इंटरस्ट इसी साल द्यू हो गया तो यह आपका 2019 31 मार्च बैलेंस सीड हाँ मच 2,15,000 इसके बाद 2019 1 अप्रेल बैलन्स बीडी 2,15,000 अब देखो 30 जून को पेमेंट करने है तो एक बड़ आप 30 जून को इंटरस्ट निकाल लो कितना 30 जून इंटरस्ट आउन एग्जेक्यूटर्स लोन कितना मांग था दो लाग का 10 परसेंट तीन महिने के लिए आप निकालेंगे कितना हो गया 5,000 रुपए ठीक है clear है अब आपको यहां पर पेमेंट करनी है 2019 36 को बैंक अकाउंट को कितना 50,000 तो इंस्टाल्मेंट क्योंगी 4 इंस्टाल्मेंट में बुला है 4 एरली इंस्टाल्मेंट्स विद इंटरस्ट ठीक है तो 50,000 तो यह हो गया और इंटरस्ट कितना बना 15,000 यहां था और 5,000 यह टूटल 20,000 तो आपने 70,000 रुपए पे कर दी अब आपने 36 को जब रिपेमेंट कर दी प्रिंसिपल अमाउंट कितना 50,000 हा बाकी 20,000 तो पेटा इंटरस्ट किया न प्रिंसिपल आपने 50 पे किया तो नाओ ओनवर्ट्स यह टार्ज दे इंटरस्ट ओन 1,50,000 वेरी गूट 2020 31st March इंटरस्ट ओन एंग्जीक्यूटर्स लोन ठीक है अब बेटा हमारा जो इंटरस्ट चार्ज होगा वो कितने पे होगा बहुत बढ़ी हैं 1,500,000 रुपे पे चार्ज होगा और कितने महिने के लिए 9 महिने के लिए hopefully आपको कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं है मेरी बाते आपको समझ में आ रही है very good आ रही हैं समझ तो आप 100 में से 100 लाने के लिए eligible candidate है school teacher कुछ भी बोले college teacher कुछ भी बोले कुछ भी बोले ICA वाले आप eligible है 11,250 ठीक है अब यहाँ पर आपने क्या निकलना है balance CD कब 2020 31 March को आपका यह balance CD निकल जाएगा 2,15,000 जमा 5,000 जमा 11,250 माइनस 70,000 तो 1,61,250 यह आपका आगया ठीक है 2,20, 2,31,250 2,31,250 अब यहाँ पर फिर 2020 आपने 1 अपरेल को लिखा balance brought down 1,61,250 जेक है 36 को फिर आप interest charge करोगे क्योंकि very good payment rate आगई सर अरे होश्यार बच्चे है मेरे ऐसी थोड़ी ने इनकी तारीफे करता रहे तो मैं दुनिया भर में तो यहाँ दो हजार बीस तीज चून आई विल रिपेट 15,000 तो वो जाद दो अकाउंटिंग यह में रहा है क्योंकि कितना यहाँ निकाल दूँ पक्का एक लाक रुपे दस परसेंट नो मेहने के लिए बहुत बड़ी है कितना होगे पिटा साड़े साथ हजार रुपे होगया और यहाँ पर दो हजार इक्यस एकत्यस मार्च बैलन्स सीडी आ जाएगा कितना आएगा एक लाक साथ अजार पान सो शायद जी हाँ आगे निकमो अपने आप भी करो अब आगे इतना बड़ा कुश्चन ने लिए इसलिए अब आदा मैंने करा दिए चलो अपने आप करो फिर सोलीशन देखना वीडियो पॉस कर लो जाएग इतने आगे अब दो हजार इक अपरेल बैलन्स बीडी एक लाक साथ अजार पान सो 30 जून इंटरस्ट आउन मैं स्पीट बढ़ा दिये यह सोचके कि आप लोग अब समझ में आ गया और आप लोग को सिर्फ सोलीशन मैच कर रहा हूँ उमीद मैं यही कर रहा हूँ चीटिंग माज ही नहीं हाँ देखो एक लाक का दस परसेंट ते तीन महीने आँ ठाई अजार चेक हैं तो दो हजार इक्यस तीस छे बैंक अकाउंट पचास हजार तो वो था साड़ा प्रिंसिपल अमाउंग ते दस हजार हो गया इंटरस्ट ते टोटल हो गया सथ हजार रुपए चलो जी फिर दो हजार पाईस 31 मार्च इंटरस्ट यू करना पड़ेगा इंटरस्ट अउन एग्जिक्यूटर लोन कितना बचा है प्रिंसिपल पचास हजार ते दस परसेंट ते नौ महीने नाल 3750 तो है थे बच्चे आजी बैलेंसी डी 53750 31 मार्च दो हजार पाईस सट हजार जम्मा फाइफ थ्री फाइफ थ्री से एक लाग तेरा जार साथ सो पचास 2000 बैस एक अपरेल बैलांस बीड 53750 इंटरस्ट आउन एक्जेक्यूटर लोन पचास हजार दस परसेंट तीन महीने ते डाई अजार दो हजार बाईस तीस छे बैंक अकाउंट डाई जार गलती गड़ती न कुछ सोचने बैल लिया था मैं बैक एंड पर 55,000 तो यह आपका लोन अकाउंट हुआ पूरा तो अगर इन बिट्वीन पेमिंट होती है तो कुछ नहीं है वस उसे हमें दो चीजों में स्प्लिट करके चलना है और इससाद आपको घबराने के ज़रुरत नहीं है होपफुली आपको यह पूरा लोन अकाउंट मैंने बहुत बड़ा कोशन लिया था और होपफुली आपको दिमाग में बहुत अच्छे से क्लियर भी हो गया है किसी तरह का डाउट आपके दिमाग में अब इसके बाद नहीं होना जी तो इसी के साथ हमारा पूरा का पूर हेलो फ्रेंट्स नाओ वी आपको समझाओंगा एंड प्रामिस अगें आप दियान से वीडियो को सुनों समझों कुछ भी कोशन आ जाए आप देखो पिछले बार के एक्जाम में कितना भयंकर कोशन आया डीज होगा बट जिन बच्चों ने पढ़ाता समझा था अच्छे से किया था था गया डीज हो के अंदर बड़े ध्यान से और वीडियो फॉरवर्ड मत करा करो देखते होगे पता अवाटनर्शिफ फर्म है वो क्या हो रिया बंद अप अब मतलब व इसका अब सबसे पहले dissolution of firm से मिलता जुलता एक और word है that is dissolution of partnership theory बहुत important है ध्यान से देखो आपको पता है मैं सारी coverage लेके चलता हूँ dissolution of partnership dissolution of firm on dissolution of partnership में क्या difference होता है देखो जब partnership deed पुरानी पुरानी partnership deed cancel होके एक नई partnership बनाई जाती है उसे बोला जाता है dissolution of partnership कि आपकी पुरानी partnership dissolve हो गई और अब एक नई partnership deed बन रही example के तोर पर admission of partner अब बताओ admission of partner के case में जैसे A और B partner थे कौन partner था? A और B अब A और B partner थे और एक C नया partner आ रहा है तो पहली जो आपकी partnership deed बनी हुई थी वो किसमें बनी थी? A और B में अब जो partnership deed है वो किसमें मनेगी? A, B और C में तो हुआ क्या जो आपकी पुरानी partnership deed थी A और B की वो क्या हो गई अब? खतम हो गई और एक नई partnership deed है A, B और C में तो जब एक old partnership deed cancel होकर, एक नई partnership deed त्यार होती है, it can be admission of partner, it can be retirement of partner, it can be death of partner, it can be change in profit sharing ratio, in all these cases, I will say that's a example of dissolution of partnership, और you can say reconstitution of firm, अगर reconstitution of firm है, या dissolution of partnership है, आप दोनों के लिए same words use कर सकते हो, और उसके examples कौन कौन से दिये, फटा-फट बताओ, change in PSR, admission, retirement, और death, तो hopefully आपको समझ मैं है, dissolution of partnership क्या होता है, when the old partnership deed is cancelled, and in place, a new partnership deed is prepared, but in case of dissolution of firm, the partnership deed is not cancelled, और new partnership deed is not prepared, rather than, बोलो बोलो, business is closed, very good, तो आपको ये दो terms दिमाग में जाके बैठ गया, कि dissolution of firm क्या होता है, और dissolution of partnership क्या होता है, समझ मैं है, चलो इसके notes बनाओ, बहुत अच्छे अच्छे, dissolution of partnership, क्या होगा इसके अंदर, old partnership deed, is cancelled, and in place, new partnership deed, is prepared, एक new partnership deed हम बनाते हैं, ठीक है, तो इसका example अगर मैं दूँ, तो यहाँ भी आपका reconstitution of firm है, वैसे इसी कोई बोलते हैं, reconstitution of firm, जितने भी आपने पड़े, कौन-कौन से पड़े, बताओ, फटा-फट पताओ, अच्छे बच्चो की तरह, नहीं बताओगा, अच्छे बच्चो की तरह, हैं, अच्छे बच्चे हो तुम लो, change in profit sharing ratio, admission, retirement, और death of partner, यह तीनों के लिए मैंने common लिग दिया, ठीक है, तो इस case के अंदर क्या हो रहे, dissolution of partnership, जबकि dissolution of firm में partnership deed cancel नहीं होती, राधर दिन, business is shut down, business is shut down, business ही क्या कर दिया, shut down कर दिया, तो यह बात आपको मेरी समझ में आती है, ठीक है, अब, sir, dissolution of firm होता कब है, बड़ा important question, last time exam में आ गया, बच्चो का दिमाग खर, CVSC वाले पागल है, newspapers में आ गई, toughest paper in the history, अरे भाई, toughest paper कुछ नहीं आया, आप लोग पढ़ते नहीं हो, logic देखते नहीं हो, toughest paper in the history लिख देते हो, ध्यान चे देखो, जैसे dissolution of partnership in cases के अंदर होता है, कौन से ऐसे cases हैं, जब dissolution of firm होता है, सबसे पहले, if any partner becomes insolvent, अगर कोई partner insolvent हो जाए, partnership is doing illegal business, court यह कह दे, कि partnership तो illegal business कर रही है, उसको खतम करना पड़ेगा, और सर, बताता हूँ, अगर आप अपनी partnership firm को company में change कर रहे हो, आपकी partnership firm थी छोटे level का business था, भगवान ने अशिरवाद दिया, अच्छा हुआ, बड़ा हुआ, तो अब आप partnership firm से बड़े scale पे लेके जा रहे हो, company पे लेके जा रहे हो, तो partnership firm, dissolve, wind up, और क्या आगई उसकी जगा, company, तो यह example important है, ध्यान से देखो, conversion of, partnership into, company, यह पहले भी बताया था, याद करो पही, goodwill valuation में, conversion of partnership into, company, आपको याद आ रहा होगा, अगर आपने सारी वीडियो देखे, और अगर एक भी वीडियो skip कर रहे हैं, तो सी में वह समझे लो, यह skip किया, conversion of partnership into company, या, partnership firm को किसी company ने purchase कर लिया, example sir, example, पहले में लिख देता हूँ, purchase of, partnership firm, by, company, suppose, मैं, चलो, मैं अपने institute का example लेता हूँ, grooming education academy, कभी google पे डाल के देखना, मिलेगे आपको, अब suppose, grooming education academy में, suppose, हम तीन partner है, तीन partner है, suppose, A, B, C, ठीक है, हम तीनों partner है, किसमे, grooming education academy में, अच्छा, एक और बात, देखो, वीडियो पसंद आती है न, आती है न, जोख तो नहीं बोल रहे, तो यह word न, जब डालोगे google पे, side में न, google rating मांगता है, थोड़ी सी rating rating दे दे देना, कुछ अच्छी ची बाते लिख देना, ठीक है, फेस्बुक पे हमारा पेज है, grooming education का, चलो, चलो, grooming education academy, ABC तीन पार्टनर, अब, यह जो तीन पार्टनर है, हमें, google चे एक offer आया, google आपको पता है, कि भाईया, आप लोगों की company जो हैं, हम purchase कर रहें, आपकी जो partnership firm है, वो कौन purchase करना चाता है, google, हमने गा, जी, क्या बात, इतने अच्छे दिन हमारे, अच्छा खाशा पैसा देंगे, google वाले खरीद रहें, पार्टनर्शिप firm को, हमने google को बेच दिया, तो हमारी partnership firm, जो है, वो क्या हो गई, dissolve हो गई, it has been taken over by the company, तो पहला केस था, conversion of partnership into company, हमने अपनी partnership कोई, जैसे grooming education academy है, उसको मैंने grooming education, private limited बनाया, चीक है, तो that's a conversion of partnership into company, तो मेरी company को, या अगर किसी, मेरी partnership को, किसी और company ने खरीदा, तो that's a purchase of partnership firm by company, और कुम सा example हो सकता है sir, बड़े ध्यान से सिखा, merger of partnership firms, क्या लिखा है मैंने, merger of partnership firm, ये क्या है sir, ध्यान से समझो, suppose दो partnership firms है, X and company, Y and company, एक तो ना, बच्चों को बड़ा confusion होता है, and company लिख दो, sir, ये तो company हो गई, अरे नहीं भाई, सुनो, company जो होता है न, company की पहचान होती है, कि उसके end में, या तो private limited आता है, या limited आता है, अगर किसी के end में, partnership की पहचान क्या होती है, कोई business partnership है, नाम देखके कैसे बता होगे, बताओ, उसके end में, आपको या तो and company लिखा हुआ मिलेगा, या लिखा हुआ मिलेगा, and associates, तो वो partnership firm है, अच्चा, Hindu undivided family की बताओ, पहचान क्या होती है, उसके end में, आपको लिखा हुआ मिलेगा, तो अब ये दोनों partnership firm थी, अलग-अलग, अब इन दोनोंने मिलके आगे से business करना है, तो इन्होंने बना दी, x, y and company, तो इसको बोला जाता है merger, तो अब होगा क्या, x and company भी, dissolve हो जाएगी, whereas, y and company भी क्या हो जाएगी, dissolve हो जाएगी, और एक नई partnership firm वनी, x, y and company, चेक है, तो ये cases आप से exam में पूछे जाते हैं, कि कौन से ऐसे cases हैं, जिसमें dissolution of firm होता है, ये मैंने आपको बताया था, list the cases, question करवाया था अगर आपको यादो, list the cases other than admission, retirement and death, as well as change in PSR, where computation of goodwill is required, तो in these cases, we need the computation of goodwill, ये goodwill के अंदर जो case हुआ था, कि at the time of conversion of partnership into company, at the time of purchase of partnership firm, या merger of partnership, लिख दू मैं वो question, जो exam में भी आ सकता है आप से, और पहले cover up किया हुआ है, जहां तक मुझे याद है, नहीं किया हुआ तो चलो देख लो, list the cases, other than, reconstitution of firm, where goodwill computation is required, ये question आप से exam में पूछा जा सकता है, तीन अंबर का, ठीक है, तो इसके अंदर आपको last के तीन cases लिखने हैं, कौन कौन से, conversion to company वाला, purchase by company वाला, पूरा-पूरा लिखना है, अभी मैं short में लिख रहा हूँ, और तीसरा कौन सा, merger, ठीक है, ये question important है, या, एक question पूछा जा सकता है, list the cases, where, dissolution of firm, is compulsory required, समझ मैं है, तो ये चीज़े आपको अपने exam के लिए, बहुत अच्छे से, prepare करने, इसके अंदर वो सारे cases आप लिख लोगे, तो theory aspect आपको समझ में आता है, कि dissolution of firm है क्या, चलिए, आगे बात करते हैं, अब मैं बात करता हूँ, accounting की, अभी तो आपको मैंने meaning समझा है, सिर्फ, अब मैं बात करता हूँ, accounting की, accounting for, dissolution of firm, accounting for, dissolution of firm, चलो जे, अब ध्यान से समझना, बड़ा जाइकेदार मजा आने वाला है, ध्यान से समझे, मैं गया, एक partnership firm में, suppose ABC and company है, उनके उन्हें गा, जी हम partnership बंद कर रहे हैं, अब अपकाउंटिंग करो जो करनी है, अब accounting करनी है, मतलब, business बंद हो रहा है, तो business बंद हो रहा है, मतलब business में, जितने books of accounts हैं, उन सब को भी क्या करना है मुझे, बंद करने, yes or no, भाई, जितने भी books of accounts हैं, वो सारे के सारे, मुझे क्या करने पढ़ेंगे, close करने पढ़ेंगे, तो इसके अंदर, मतलब मेरा main मकसद क्या होता है, to close the, books of accounts, अब दियान से समझना, books of accounts या मैंने देखा, तो books of accounts में, दो ही तरह के accounts होते हैं, या तो assets के account, या आपके liability के account, या तो assets के liability के, जैसे, मुझे कुछ है दिख रहा था, मुझे furniture account, एक मुझे दिखा, say, building account, ठीक है, एक मुझे दिखा, say, debtor account, ऐसे सारे account दिख रहे थे, ठीक है, ऐसी liability में मुझे दिख रहेगा, say, आपका creditor account, ऐसी आपका मुझे दिख रहे है, अब मुझे इन सब को close करना, अब ध्यान चे समझना, सबसे पहले मैंने कहा, कि ये इतने सारे, ये तो मैंने 5-6 लिखे, practically speaking, 100 से जादा accounts open रखे होते हैं, इन सब को मैं बंद करके, एक जगा लियाता हूँ, इन सारे accounts को, ये जो assets के हैं, और ये जो liabilities के, जितने accounts हैं, इन सब को close करके, इन सब को close करके, मैं balance को transfer करता हूँ, at one place, ताकि मुझे एक better picture मिल सके, to have better picture, अब ध्यान से समझना, जो बात बता रहा हूँ, बहुत important है, to have better picture, इसके लिए मैंने क्या किया, सबसे पहले assets, आप बताओ, जो assets होते हैं, अब ध्यान से समझना, जान कर होनी जी आपको, assets का कैसा balance होता है, इससा debit balance होता है, liability का कून सा balance होता है बेटा, credit balance होता है, इससा पता होना चीए आपको, चाहिए, अब सबसे पहले, मैंने किया, to close the books of accounts, अब मैं एक एक करके, आपको journal सिखाने जा रहा हूँ, ध्यान से समझना, तो सबसे पहले मैं यह करनी है, to close, the, books of, accounts, appearing in, sorry, to close the books of accounts, appearing in, बस इतना ही करो, इन अटा हो, यह, जितने भी books of accounts रहा है, उन्हें close करना, अब सबसे पहले assets, assets का क्या balance होता है, debit, अब debit balance को खतम करना है, अगर, तो क्या करते हैं, बताओ, credit, तो मैंने क्या किया, assets को credit कर दिया, to, assets account, ठीक है, और इसको मैं ले जाता हूँ, एक newly open account, जिसको मैंने नाम दिया, realization, क्यों नाम दिया, realization, सर, और कोई नाम रख देते, revaluation रख देते, अरे बेशर महूँ, मैं partnership, from, बंद करने जा रहो, चीजों को निप्टाने जा रहो, asset or liability, सबको खतम करने जा रहो, खतम, निप्टाओ, निप्टाना, मतलब, realize करो, तो इसलिए नाम पड़ा, realization account, और realization account, जो word है, ये आया, आपके realization concept से, जो आपको 11th में याद हो, realization concept क्या कहता था, कि any profit or loss, should be recognized when, याद आ रहा है कुछ, नहीं आ रहा, कि कोई भी profit या loss, जैसे building अगर 10 लाग की है, और वो 15 लाग की हो गई, तो क्या profit record कर देंगे, नहीं, जब तक record नहीं करेंगे, जब तक ये actually sale, इसके बाद liabilities का credit balance है, तो उसको close करने के लिए, इसके बेशक, इसके बेशक लिख लो, being assets, accounts are closed, ठीक है, ऐसी अब liability, liability का credit balance है, तो उसके लिए मैंने क्या किया, debit, liability, account, debit, to, realization, account, ठीक है, मतलब, liability account are closed, अब, ध्यान से समझना है, एक एक बात जो मैं आपको बताने चाहरा हूँ, suppose, आपकी एक building है, ध्यान से समझना, balance sheet है, उसमें आपकी building है, और building आपकी दिख रही है, 10 लाग की, जबकी नीचे आपको बोला गया, market value of building, is, 12 लाग, समझना आराम से, relax होके, concentration से समझो, मज़ा आ रहा है, मुझे पढ़ाने में, अब तो मैं पढ़ने में भी आएगा फिर, building 10 लाग की दिख रही है, और उसकी market value कितनी है, 12 लाग, question ही आता है, कि यहाँ पर यह जो entry होगी, realization to asset, whether it will be from 10 लाग and 12 लाग, हो सकता है, आप मुझे जवाब दे दो, कि sir, 10 लाग से होगी या 12 लाग से, बट logic बताओ क्या है, logic बहुत important, क्योंकि जब आप पर logic नहीं होती है, तब ही exam में confusion आती है, कि और होगा किस से, और logic होँगे तो confusion ही नहीं आएगी, ध्यान से समझो, तो मुझे books of accounts, जो appear करे होंने close करना है, मैंने आप से पुछा, building account 10 की है, उसकी market value 12 लाग की है, तो whether I am going to record it here, as 10 लाग और as 12 लाग, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा 10 लाग, क्यों लिखूँगा ध्यान से समझना, can I say जो value balance sheet में दिख रही है, it's a book value, या देशी भाशा के अंदर, जो भी value books of accounts में दिखती है, उसको हम क्या बोलते हैं, book value, value appearing in, books of accounts is known as book value, जो value books of accounts के अंदर दिखती हैं, उसको क्या बोलते हैं, book value, और यहां हम करके सको close रहे हैं, बताओ, किसलिए कर रहे हैं entry, यह गर रहे हैं sir, to close the books of accounts, तो अगर हम यहां books of accounts को close करने के लिए कर रहे हैं, और books of accounts में हमें क्या दिखती हैं, book value, तो बताओ, यह दोनों entries जो होंगी, यह दोनों entries जो होंगी, वो किस से होंगी, sir, यह दोनों entries होंगी, book values है, समझ मैं है इवान, किसी भी तरीके का market value का यहां पर कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि this entry has been recorded for the purpose, to close the books of accounts, and the value which is appearing in the books of accounts is known as, book value not the market value, समझ मैं आ गई हैं, अब ध्यान से समझो, एक word होता है, unrecorded asset, समझे चलो मज़ा आ रहा है, unrecorded asset, unrecorded asset, क्या होता है unrecorded asset, ऐसा asset, जो मेरे पास है, बट जिसकी entry मैं books of accounts में डालना भूल गया, या नहीं डाली, या books में नहीं दिख रहा, वो zero value है, जैसे example के तौर पर, सुपोज मैं ये chair purchase करके लेखे आया, और ये chair की entry मैं, अपनी books of accounts में, मैंने record नहीं करी, तो ये chair तो मेरे पास है, बट ये books के अंदर appear, नहीं कर रही, तो ये एक तरह का क्या होगा बताओ, unrecorded asset, समझ महीं बट, तो unrecorded asset क्या होता है, ऐसा asset, जिसकी book value 0 है, बट वो business के अंदर exist कर रहा है, समझ मैं या, तो मैं definition लिकूँ, क्या है unrecorded asset, asset, appearing, in, books, sorry, asset not appearing in books, but, exist, बट exist, ऐसे asset जो books में appear नहीं कर रहे हैं, या ऐसा simple बोलू, जब इनकी जो book value of asset होगी, unrecorded asset की वो क्या होगी, nil, क्योंकि वो ही है न, asset not appearing in books, but exist, तो एक बात बताओ, क्या यह जो मैंने entry कर रहे है, realization to assets, क्या इसके अंदर, unrecorded asset आ सकते हैं, आ सकते हैं, नहीं आ सकते, good, क्यों नहीं आ सकते, क्योंकि उनकी कोई book value, नहीं होती, तो एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि यहाँ पर, unrecorded asset, and same way liability, क्योंकि उसकी भी कोई book value, नहीं होती, are not considered, यह बात आपको ध्यान रखनी है, कि unrecorded asset, and unrecorded liability को, unrecorded asset, and unrecorded liability को, हम यहाँ पर consider, नहीं करते, क्यों नहीं करते, क्योंकि, उसकी book value, zero होती है, unrecorded asset, या liability, क्या होता है, ऐसे liability asset, जो कि books में appear नहीं करते, बट exist करते हैं, ऐसे assets, और liability की, जो book value होती है, वो क्या होती है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया, अब हुआ क्या, जितने भी books में, assets दिख रहे थे, liabilities दिख रही थी, वो सारी की सारी, मेरे पास आ चुकी है, और कहां आ चुकी है, मेरे घर पे, कहां पर, realization account के आते हैं, अब मैं एक एक करके, सारे assets को, बेचना स्टार्ट करता हूँ, समझ में ही दा, आए, तो step two, that is, realization, of, assets, क्या लिखा है मैंने, realization of asset, अब ये क्या है, realization of asset मतलब, अब हम assets, भई assets हैं, जो बेचेंगे, अब दिहान से समझ लो, बड़े अराम से, सबसे पहले, realization of asset, asset बेचेंगे, पैसा आएगा, या नहीं आएगा, आएगा, तो asset बेचने से, पैसा आया, तो मैंने लिख दिया, cash, या, bank, account, debit, cash या, bank account, debit, चेक है, अब, asset मेरे पास से, मैं सॉरी, partnership firm के पास से, चला गया, तो काइदे से, हम क्या करते है, asset कम हो गया, तो asset को, credit कर देते, बट हम यहा, asset नहीं लिखेंगे, क्योंकि, asset का सारा balance, अब कहाँ transfer हो चुका है, realization account में, समझ मैं ही बाद, तो हम entry लिखेंगे, cash या, bank account, debit, to, realization, cash या, bank account, debit, to, realization, समझ मैं, अब एक बाद बता हूँ, जो assets बिकेंगे, अच्छा एक बाद बता हूँ, यह chair, मैंने अपनी books में, या suppose यह pen है, यह pen में अपनी books में, एक करोड उपे का लिख रखा है, तो क्या एक करोड का बिख जाएगा, क्या यह pen एक करोड का बिख जाएगा, अगर मैंने books में लिख रखा है, भाई, नहीं है, समझ में आया है, yes or no, पक्का, अच्छा, अब suppose, कोई unrecorded, asset realize होता है, unrecorded, asset, is, sold, पर यह बाद बता हूँ, मैंने यह chair लेके आया, चाहिए, इसे मैंने books में नहीं लिखी, अब books में अपनी लिखना भूल गया, तो इसका मतलब क्या बिकी नहीं सकती, भाई book value zero है, books में नहीं लिखी, भूल गया लिखना, तो क्या इसका मतलब यह बिकी नहीं सकती, सर बिक तो सकती है, और किस पर बिकेगी बताओ, market value के तो बिक तो सकती है न, या नहीं बिक सकती, आसर बिख सकती है समझ में आ रहे है न तो cash account debit यह तो समझ में आ क्या हूँ यहाँ पर आपने realization को credit किया था क्योंकि हमारे assets बेचने से कम हो रहे थे यहाँ पर भी आप कहते हो कि चलो आपने एक बार के लिए realization लिख दिया बेटा ध्यान से समझना यह बाते ऐसे नहीं पता लगती बड़ी in-depth research करी है उसके बाद मैं आपको बता पा रहा हूँ ध्यान से समझे यहाँ तो आपका asset कम हो रहा था आपने realization को credit कर दिया यहाँ पर भी आपने realization credit कर दिया और say मैं कहता हूँ क्योंकि asset बिका है तो assets कम हो रहे है बट यह तो एक unrecorded asset था मतलब इसकी कोई book value ही books में यह exist ही नहीं करता था इसकी no existence in books तो फिर आप इसके लिए credit कर लो realization को आप यह कैसे कह सकते हो कि asset कम हो रहा है इसलिए मैं realization को credit कर रहा है आप मेरी बात समझ रहो यहाँ तो समझ में आता है एक recorded asset था मेरी books में दिख रहा था वो बिका मैंने उसे खतम किया वो credit हो गया और asset account ना होके realization हुआ क्योंकि सारे asset realization में transfer थे बट यहाँ पर उसे आप realization को credit क्रेडिट क्यों कर रहे हो और अगर आप यह कहते हो कि asset कम हो गए बेटा unrecorded asset बेचने से तो मैं sir आप से यह पूछना चाहता हूँ वो asset तो books में कभी exist ही नहीं करता था समझ मैं है मैं इसलिए यहाँ इसलिए credit नहीं कर रहा हूँ क्योंकि asset कम हो गए यहाँ मैं इसे credit कर रहा हूँ in the category of income कैसे sir लो बता देता हूँ इस chair की book value कितनी है zero अब suppose यह 20,000 की बिग गई अब इसकी book value zero है और यह 20,000 की chair बिग रही है तो 20 का और अगर मुझे उसकी sales value 20,000 रुपे मिल जाती है तो बताओ इसमें आप मेरे को profit कितना बताओगे कहोगे sir पूरा का पूरा 20,000 तो मैं इसे हाँ जो credit कर रहा हूँ not in the category की मेरे asset कम हो रहे है just in the category क्योंकि वो मेरे लिए क्या है बिटा income है तो चाहे recorded asset बिके चाहे unrecorded asset बिके entry तो होगी cash account debit to realization but there is a difference अगर asset recorded asset बिक रहा है तो मैं realization credit कर रहा हूँ क्योंकि मेरे asset कम हो रहे है जबकि अगर मेरा unrecorded asset बिक रहा है तो मैं realization credit कर रहा हूँ क्योंकि वो मेरे लिए income है समझ में आरी आपको बाद नहीं आरी देखो बैटा समझना पड़े हो कॉंसेप्ट पर टाइम लगा दो सच बात बता रहा हो एक्जाम की उकाद नहीं है फिर आप इदम फ्री हो जाओगे क्योंकि आपकी रिवीजन कम हो जाएगी ना आप रठते हो चीजों को बार बार देखते हो एक चीज पर पर इतना नहीं करना देखो मैंने अपने सारे बाल उड़ा दी मेनद करके कर ली रिसर्च तुम उसको इंजॉए करो बस वीडियो देखो समझो बस notes बनाओ फिर कोई भी question और question कोंसे जो CVSC में है सिर्व प्रैक्टिस करने और कुछ नहीं करने किसी भी book में कुठाओ CVSC के questions प्रैक्टिस करो बस जो CVSC exam में है और कोई प्रैक्टिस करने कीज़गर दो है समझ मैं और अराम से relax होके देखो और हाँ मेरी एक बार बा प्लीज इस मेरे एजेंडे को कि एक क्वालिटिटिटिव एजुकेशन टू एवरी स्टुडेंट एवरी स्टुडेंट पहुचनी चाहिए और अपने दोस्से रिक्वेस्ट करो कि वो उसे आगे और शेयर करें अगर उसे पसंद आ रही है मुझे पता है आपके रिस्पॉंस आ रहे हैं आप शेयर कर रहे हैं मुझे दिख रहे हैं पर प्लीज इसको रोकना नहीं है इसको आगे बढ़ाते चलना है हर बच्चे तक एवरी स्टुडेंट आफ इंडिया ये वीडियोस हमें पहुचानी और एक जब हम चीजों को concept से पढ़ना शुरू कर देते हैं आप देखो कितना मजा आता है एक अलगी चीज permanently अब आपके दिमाग में जाके वैडिया वी आर क्लोजिंग दा बुक्स ओफ अपकाउंट्स assets को सबसे बहले खतम करना है liability asset का debit balance होता है तो पहली entry realization to asset दूसरी entry के अड़ा ली liability to realization step 2 में assets को realize कर रहे है recorded asset है cash to realization unrecorded asset है cash to realization बट दोनों में realization credit हो रहे हैं वहाँ इसलिए हो रहा है क्योंकि assets कम हो रहे हैं और यहाँ पर क्योंकि ये income है अच्छा मैं एक छोटा सभी बात और बताता हूँ ध्यान से समझ रहा हूँ तोड़ी वीडियो बड़ी बना रहा हूँ जान मुझे के बना रहा हूँ पको मत बहुत अच्छा chapter है मैं देखता हूँ बच्चे रटते हैं मेरे को ना बड़ा दुख होता है मैं दो तीन स्कूलों में seminar लेने के लिए गया देखा क्या हो रहा है यार ऐसे रटवाया जा रहा है कि realization account यहां आएगा यहां आएगा यहां आएगा यहां आएगा यहां आएगा क्या बच्चे वो आगे जाके कुछ करेंगे जब तक आप चीजों को समझोगे नहीं आपके दिमाग का analytics नहीं खुलेगा आप चीजों को analyze नहीं कर पाओगे और आज आप छोटी job को analyze नहीं कर पा रहे है चोटे से concept को analyze नहीं कर पा रहे है तो आगे जाके बड़ी post क्या संभालोगे आप फिर वोई clerk बनके रह जाओगे पच्चिस तीस पचास जार की नोकरी यह जो analysis power खुलती है ना यहीं से खुलनी शुरू होती है जब आप सोचना शुरू करते हैं आज यहां सोच होगे तभी तो आगे जाके सोच पा होगे इसलिए please stop cramming stop cramming रटना छोड़ दो सिर्फ focus on concept तोड़ा साथ दिल बे दिमाग पे जोर पड़ेगा लेकिन once you will start learning the concept you will start loving the studies that's my promise चलिए आईए एक जो मैं आपको बात बताने जा रहा था वो यह कि suppose यह doubt आपके मन में नहीं आया तो मैं raise कर रहा हूँ suppose sir balance sheet है उसमें building दिख रही है 10 लाग के ठीक है और नीचे लिखा हुआ है building is sold at 12 लाग ठीक है sir तो आपने क्या किया आपने entry डाल दी cash debit 12 लाग to या पैश्रूम से यह entry डाल देता हूँ एक एक पहले आपने क्या किया होगा sir building को आप realization में लेके गए मतलब आपने पहली entry करी realization to building और फिर आपने दस लाग दस लाग यह first लाग यह entry यह book value यह करी न विटा और फिर आपने entry डाल दी cash account debit to realization 12 लाग बारा लाग sir 200 लाग रुपे का profit हुआ दस की चीज अकर 12 में विकी वो profit का है वो तो आपने record ही नहीं करें लिखो न profit on sale of asset मेरे doubt समझ रहे हो मैंने आपसे पूछा यहां पर why profits are not recognized why profits are not recognized यहां पर आपने profits को recognized क्यों नहीं किया question समझ मैं है आओ अब जवाब देता हूँ आप एक बाब बतो जर आप यहां realization account बनो अगर आप यहां realization account बनाते हो ध्यान से समझना आपकी महाशा में आपको समझा रहा हूँ debit में यहां पर मैंने लिखा building कितना 10 लाग credit में लिखा cash realization credit हो रहा है ना कितना 12 ध्यान से समझना credit debit यह debit हो रहा है यह credit हो रहा है अब आप सबसे पहले तो यह समझो एक तो यह भी बच्चों को समझ में नहीं आता ध्यान से समझना अगर मैं पूछू इस account के अंदर debit balance बच रहा है इस account के अंदर बच रहा है credit balance credit balance बच रहा है वो भी कितने का 2 लाग का एक बात सुन लो अगर आपके साथ कोई account है जैसे वहाँ 10 लाग है यह 12 लाग है तो जिस side का total ज्यादा होता है उस side का balance बच रहा है अब यहाँ debit में 10 है credit में 12 है ज्यादा किस side का credit का तो I will say credit balance और कितना ज्यादा है दो लाग क्रेडिट का balance बच रहा है समझ मैं ही बात कैसे balance बूला जाता है what you will say इस account के अंदर credit balance बच रहा है दो लाग का अच्छा रूको सुपोज यहाँ पर 70 दिख रहा है और यहाँ पर 40 दिख रहा है तो what you will say sir इस account के अंदर debit balance बच रहा है कितने का 30 का समझ भाइब चली अब 10 लाग की building है आपने उसे 12 लाग रुपे में बेचा और 2 लाग का credit balance बच रहा है यह 2 लाग रुपे गई तो profit है आप देखो 10 लाग की चीज कितने के बीची 12 लाग तो आप बताओ profit कितने के आते हैं दो लाग के और profit का जो है आप क्या करते हो credit yes realization account आपके profit और loss को automatically record कर देता है इसलिए आपको separately profit या loss recognize करने की ज़रुवत नहीं है आप देख रहे हो आपने आप book value लिखी यहां क्या लिखी market value अपने आप आगया 2 लाग का credit and this is nothing but the profit समझ मैं इस तो एक बा वे शक आप इस example को मुझे लगता नहीं है वैसे note down करने की ज़रुत है अगर आपको लगता है कि आपको note down करना है तो most welcome आप इससे note down कर लो तो can I write down no profit slash loss is separately no profit or loss is recognized because it gets automatically adjusted in realization account बास समझ में आ गई हैं तक कोई doubt है सच सच बता दिल पे हाथ रखे पक्का शेर करोगे न वीडियो एक चीज मांग रहा हूं सिर्फ गुरू दक्षिना में हाँ वीडियो शेर करते रहो हर बच्चे तक हर बच्चा आगे जितने बच्चे को फिला सकता है फिला है अगर वो भी पसंद आती है तो पसंद नहीं आती तो मुझे feedback भीजो कि सर आपकी वीडियो पसंद नहीं आई आई आप इसे सुधार हो वो भी सुधार होंगा लेकिन मकसद में जोड़ना है आपको आई अब तो asset realize होने की entry समझ में आगई यह था recorded और यह था unrecorded अगर मैं इसी में लिखूं तीसरा पार्ट सभी step two ही चल रहा है उसे में यह a entry थी आपकी यह आपकी b entry थी unrecorded asset की अब मैं बात करने जा रहा हूं सीखिए asset is taken over by partner partner ने का इधर लिए asset मुझे चाहिए partner asset take over कर रहा है चो मर्जी करें हमें क्या हमें तो entry करने है क्यों भी asset कम हो रहा है तो two realization हाया न अब asset might be recorded asset हो books में जो दिख रहा हूं और might be unrecorded हो मुझे से फरक नहीं पड़ता क्योंकि अगर वो recorded asset लेके जा रहा है तो मैं realization credit कर रहा हूं क्योंकि मेरा asset कम हो रहा है और अगर वो unrecorded लेके जा रहा है तो मैं इसे कम कर रहा हूं क्योंकि वो मेरी income है और जब partner asset लेके जाते है तो अब आपको पता है मैं admission में पढ़ा चुका हूँ partner की capital कम हो जाती है वो आप video hopefully देख चुके हो प्लीज सारी videos लाइन से देखो miss मत करो एक भी partners capital account एक भी video miss करना बहुत खतरना के अपके लिए एक एक video देखो प्लीज economics की सारी accounts की सारी BS की भी आरे है maths की भी आरे है सब देखनी है आपको तो partner's capital account debit to realization समझ मैं है और वो भी जिस value पर लेके जा रहा है market value या जिसको हम बोलते है agreed value समझ मैं है तो asset sold, undecorded asset sold, asset is taken over by partner ये भी आपको समझ मैं आगए D part उसी का asset is taken over by creditor अब बोलो sir अब देखते हैं आप फस गया अब अरे क्या फसा हो गया आओ asset is taken over by creditor बताओ asset क्या हो रहा है कम हो रहा है to realization yes or no good recorded है तो क्यों कर रहे हो क्योंकि asset कम हो रहा है समझ मैं और unrecorded है तो क्यों कर रहे हो क्योंकि क्योंकि income है चलो अच्छा बताओ liability भी कम हो रही है हो रही है नहीं हो रही और liability भी सारी कहां transfer हो चुकी है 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 बच्वा liability भी सारी realization में दिख रही है तो मतलब liability अगर खतम हो गई तो उसके लिए भी realization ही debit होगा yes or no जब realization ही debit हो रहा है और realization ही credit हो रहा है तो can I say अगर asset कोई creditor लेके जा रहा है तो उसकी किसी भी तरीके की कोई entry आपको करने की जरुरत नहीं है समझ में आ गया क्यों आ गया क्योंकि asset गए realization credit liability गई तो realization debit realization to realization कैसे possible है तो इसलिए कोई entry नहीं तो अगर कभी भी asset taken over होता है by creditor आपको कोई entry नहीं करने वो फसाएगा exam में आपको ऐसे फसाएगा ध्यान से समझो ऐसे लिखेगा unrecorded asset is taken over by creditor या ऐसे लिखेगा आपको unrecorded asset is taken over by unrecorded creditor अरे कुछ भी लिख ले भाई मेरको फरक नहीं पड़ता वो आपको ऐसे लिखेगा building is taken over by creditor या ऐसे लिखेगा building is taken over by unrecorded creditor अरे कुछ भी लिखे unrecorded हो recorded हो बस इतना ध्यान आपको आपको यह समझ में आता है कि मुझे कोई entry नहीं कर दे है और मैंने अपना एक धरम सत्य बाद जो समझ ली if any asset is taken over by creditor तो उसकी कोई entry नहीं होगी समझ में आ गया चाहे वो asset recorded हो चाहे वो asset unrecorded हो चाहे वो creditor recorded हो चाहे वो creditor unrecorded हो मुझे किसी चीज़ से कोई फरक नहीं पड़ता हो समझ गया मेरी बात नहीं आ रही समझ अरे आ रही है पिशर हो हाया ना फिर लाइक करो भी वीडियो फटा फट लाइक करो अब तो आपको यहां तक कैसे books close करने और कैसे assets assets में चाहर चीज़े बिग जाएगा partner लेके जाएगा या credit लेके जाएगा और सारी बाते मैंने आपको सिखा दी समझ में आके हैं यहां तक अब इसके बाद जो बात आती है हमारी that is step 3 realization of liability liability खतम होगी अब case 1 payment of चलो फटा फट बताओ अब आप यह payment of recorded liability रिकॉर्डड मतलब जो books में दिख रही है क्या होगा sir cash चला गया और liability खतम हो रही है liability क्योंकि कम हो रही है तो हम अपने realization को debit करेंगे क्योंकि हमारी liability सारी वहीं दिख रही है realization account debit to cash payment of unrecorded liability payment of unrecorded liability इसमें भी क्या होगा sir realization to cash चलो बताओगे मुझे answer question पूछों पूछने तो भई यहां debit हुआ क्योंकि liability कम हो रही है books में दिख रही थी और यहां पर यह credit हुआ क्योंकि assets कम हो रहे थे यहां भी assets कम हो रहे है यहां बताओ realization debit क्यों हो रहा है क्यों हो रहा है realization debit क्योंकि यह loss है क्या liability कम हो रही है नहीं अरे भाई यह unrecorded है कैसे लिख दू liability कम हो रही है यहां इसलिए debit हो रही है क्योंकि loss है liability taken over by partner partner कह रहा मैं पर कर दूँँग छोड़ो तुमारे बस की नहीं है तो liability taken over by partner अगर partner liability को taken over कर रहा है partner liability को taken over कर रहा है तो बताओ क्या होगा liability कम हो रही है good realization debit और आपको पता है उस case में partner account को क्या करते है partners capital को credit और यह मैं आपको रिला है admission में already समझा चुक हूँ ठीक है इसलिए बार बार कह रहा हूँ sequence में सारी वीडियो देखते हुए समझ मैं और यह किस value पर होगा agreed value और अगर asset taken over by credit रहा है उसको क्या होगा मैं already last case में cover up कर चुक हूँ तो यहां तक मैं आपका जरा एक बार first part over करता हूँ बाकी चीजे next part के अंदर बता हूँ ठीक है बाहर students गूर गूर के देखना है हमें यह पढ़ा दो थोड़ा सा और वीडियो पसंद आई like subscribe and please it's a humble request share it facebook पे इतनी बाते शेर कर तो यह भी शेर करो whatsapp group जितने हैं बार बार शेर करो daily good morning की तरह शेर करो you have to watch this अपने दोस्त की भलाई बस इसी से करनी है दोस्तों भाई बंदू सब में यह channel complete for commerce student जो commerce student है उसके लिए channel है अगर कोई बात उसके अभी मतलब की नहीं है तो 3 महीने में और आ जागे I am going to record entire commerce on this whether it is BCom it is CA it is CS it is 11th it is 12th entire commerce it is PhD it is MCom complete I am going to record चीक है Hello friends 3 parts के अंदर हम अभी part 1 के अंदर dissolution के already 3 entries सीख चुके है कि किस तरीके से assets and liabilities के हमें account close करने है उसके बाद हमने क्या देखा था बताओ कि assets realize होंगे कैसे हो liabilities कैसे realize होंगे realization expenses की जो entry है सब अब उसकी बात करते हैं देखो realization expenses सबसे पहले होते क्या है for example अब अगर मैं बात करूँ अगर मैं बात करूँ आप partnership firm को dissolve कर रहे हो तो आप क्या करोगे job की building है land है furniture है यह किसी और को sell out करोगे तो transfer papers बनेंगे उसके उसके नाम पर या आप lawyer hire करोगे जो सारे agreement को देखेगा process को देखेगा creditors के settlement को देखेगा तो इससे related जितने भी expenses है वो सारे कहलाते है realization expenses realization account debit क्यों होगा क्योंकि expense है और cash क्यों credit हो रहा है क्योंकि इससे हमारे assets बहुत ही बड़ी है क्या हो रहे है कम हो रहे है तो आपको समझ में आगे हमारी entry क्या होगी realization to cash लेकिन अब ध्यान से समर्ण जो मैं बात बताने जारू if partner has been appointed for realization process अगर आपने realization process के लिए किसको point किया है partner को point किया अब partner अगर realization process को देख रहा है तो दो situations हो सकती है कि वो इसके लिए commission ले रहा है या इसके लिए वो commission नहीं ले रहा है मतलब commission is is provided अगर अगर आप partner को commission अगर realization process देखने के लिए if partner has been appointed for realization process है और हम उसे commission दे रहे तो जो भी realization के expenses है वो partner की personal responsibility है that will not be bond by the firm बड़े ध्यान से सुनना all realization expenses expenses are personal liability of partner so appointed until and unless otherwise specified अब इसका क्या मतलब है ध्यान से समझो until and unless otherwise specified इसका क्या मतलब है अगर partnership deed में ही लिख दिया यह partner को appoint करते हुए लिख दिया partner को appoint करते हुए हमने यह बोल दिया कि आपको realization expenses bear करने की जुरुवत नहीं है मतलब हम आपको commission भी देंगे और expenses भी देंगे तो तो फिर बात यह लगया but अगर आपने partner को appoint किया है for the purpose of realization और आप उसे commission दे रहे और question में कुछ नहीं लिखा हुआ या कोई ऐसा agreement नहीं हुआ तो जितने भी realization के expenses है वो partner की personal responsibility अभी आप theory समझाओ फिर मैं आपको practical समझाओ commission नहीं provide कर रहे partner जो है बस वो charity के अंदर कि हाँ सब कुछ ठीक है वो process को देख रहे है तो obviously इस case के अंदर जितने भी realization expenses हैं that will be bond by the partnership firm realization expenses will be bond by partnership firm realization expense जो है वो partnership firm realization expenses partnership firm जो है वो bond करेगे अब इसका हमारी accounting पर क्या फरक पड़ेगा ध्यान से समझाओ सबसे पहले अगर हम commission दे रहे हैं partner को partnership firm के लिए ये एक expense है yes or no तो entry क्या होगे ध्यान से समझना for providing commission commission provide करने की क्या entry होगी बताओ sir commission provide करने के लिए क्या entry होगी firm के लिए expense है realization account debit और इससे partner की capital बढ़ गए क्योंकि उसे तो कुछ मिली रहे capital हमने बढ़ा दी but इस case के अंदर ये case one है जिसमें हम commission provide कर रहे for realization expenses क्या हम कोई entry करेंगे क्या हम कोई entry करेंगे हम कोई entry नहीं करेंगे why क्यों नहीं कर रहे बताओ because it's personal responsibility or liability you can say of partner but हाँ question में लिख दिया उसने नहीं commission भी देंगे और expense भी देंगे अगर उसने question में specifically लिख दिया तो फिर बात अलग है समझ में आगए बाद हाँ case two commission provide नहीं कर रहे तो तो भाईया फिर वही न realization expenses के entry होगी commission is not provided तो जितने भी realization expenses है उसके लिए आप partner को compensate करोगे उसने अपनी जेब से लगा दिया partner को compensate कर दो क्या entry करोगे बताओ realization अकाउंट डेबिट तो partners capital account समझ में आए क्यों किया हम इस क्या कर रहे है आपर सरह हम partner को compensate कर रहे है तो आपको जो main बात सारी की सारी ध्यान रखनी है वो क्या ध्यान रखनी है बेटा है चलो फटा फट रपीट करते है realization expenses की entry realization to cash हम यह देखेंगे क्या partner appoint हुआ है realization के लिए सर हुआ है हुआ है तो आप यह देखो उसे commission दे रहे है सर दे रहे है तो realization expenses उसकी personal responsibility है बट question में लिखा हुआ है कि नहीं उसे expenses की भी payment करेंगे तो फिर करीदो वह यह वाली बात है तुम अगर दिन को रात को होगे तो रात कहेंगे commission नहीं दे रहे तो realization expenses partner appoint हुआ है realization process देखेगा बट commission नहीं दे रहे है तो realization expenses के लिए हम उसे payment करेंगे क्या entry होगी realization to partners capital और partner appoint हुआ ही नहीं है तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं तो बहुत ही important discussion जो मैंने भी आपके साथ यह कर रहे realization expenses के almost यह last discussion ही होती है इसके बद बड़ी basic बाते हैं आईए समझ में आगए आपको यहां तक आगे बात करते हैं अब जो fifth part आपका आता है profit and यह चलो profit and loss भी छोड़ो उससे पहले मैं आपको एक part और बता दू treatment of reserves and funds द्यान से समझाओ इसका क्या treatment होँ dissolution में थोड़ी सी चीज़ा लग है अगर free reserves है free reserves बेटा मैं actually यहां पर दो ही चीज़ों को बोलूँगा एक P&L credit balance को और एक मैं बोलूँगा आपके general reserve तो यह तो सीधे सीधे आप partner की capital में बाट दोगे चेक है क्या entry होगी बता हूँ P&L debit जनरल लिजर्फ डेबिट तो partners capital account ठीक है सारे partners में बट जाएगा बट अगर reserve वैसे word properly use होता है चलो मैं भी बताता हूँ reserve against asset है अब reserve against asset वैसे reserve word use नहीं होता है अगर against asset कुछ बोलता है उसे हम fund बोलते है कौन से fund होते हैं बता हूँ asset या liability के against एक पढ़ा है अपने मेरे साथ investment fluctuation fund पढ़ा है बेशरमो है पढ़ा है सर workman compensation fund ये भी बताया था मैंने बहुत अच्छे से detail discussion कर रखी है admission में अगर वीडियो नहीं देख लिए देख लो बहुत important है IFF और workman compensation fund आधी आधी गंडे की वीडियों हैं दोनों पर जरूर देखो बहुत important है तो अगर रिजर्व अगेंस्ट assertial liability है वैसे मैंने बता दिया अगर अगेंस्ट assertial liability होता है हम reserve word यूज ना करके क्या यूज करेंगे fund तो यह जो है हम ट्रांसफर करेंगे realization account में इसका logic वो बच्चे समझ जाएंगे जिन्होंने मेरी IFF और workman compensation fund की वीडियो देख लिए हैं और अगर आप सीधे यह वीडियो देख रहे है तो आपको logic समझ में नहीं आएगा पहली बता रहा हूँ अब उन बच्चों के लिए जिन्होंने वो वीडियो देख लिए याद करो IFF यह यह workman compensation fund इसके against workman compensation fund इसके against liability हो सकती है यह नहीं हो सकती है तो पहले हमें यहां से amount set off करना पड़ता है तो इसने सीधे partners के बीच में नहीं बाता इसलिए मैं सीधे पहले से कहां लेके गया realization में समझ में आगे तो इसके लिए हम entry क्या करेंगे बताओ इसके लिए हमारी entry होगी पूरा balance कुछ भी वो बुले कि इतनी liability हो तनी liability कोई फरक नहीं पड़ता IFF debit workman compensation fund debit to realization C था full amount जो balance sheet में दिख रहा है यह कौन सा amount है full amount appearing in balance सारा का सारा उठा के बिना सोचे समझे और दिमाग लगाए बिना आपने transfer कर दिया उसे realization यह बात आपको मेरी समझ में आती है तो IFF का भी treatment आपको clear हो गया अच्छा मैं यहाँ पर एक चीज बता दूं कई बार confused हो जाते हो employees provident funds में यह पता नहीं मैं देखता हूं बच्चे confused क्यों जाते है वैसे अगर आपने मेरी को की national income की video देख लिए अखासकर income method वली अब को EPF पता होगा क्या होता है employees provident fund employer employee की retirement की त्यारी करता है और retirement पे employee को कोई problem ना हो तो उसके लिए advance में पैसे कठा किया जाता है याद है तो EPF जो है वो एक तरह की liability होती है ठीक है जिसको compulsory realize करना है मतलब question में नहीं भी कहेगा तो भी आपको इसकी payment करनी है तो इसकी entry होगी क्या बताओ EPF जो है वो पहले realization में जाएगा और फिर जाने के बाद उसकी हम payment करेंगे that is realization debit to cash समझ में आई बन लेकिन IFF और WCF यह liability नहीं है difference है यह fund against a set है तो इसका कोई realization नहीं होगा करें इसको भी cash में ले लो यह सर्फ आएंगे realization में इसका कोई realization नहीं होगा until in this question में कुछ और ना लिखाओ EPF के बारे में बोला है EPF क्या कोई भी liability question के अंदर है EPF भी liability है it's not a fund it's not a reserve EPF एक liability है जो employer को payment करनी होती है employee को at the time of his retirement statutory payment है legal compulsion है देनी पड़ती है जो भी liability उसके बारे में question में कहें या ना कहें हमेशा आपको उसको realize करना है यह बात ध्यान रखो आप note लिख लो whether or not specified in question whether or not specified in question liability will always be paid off liability को हमेशा pay off करेंगे हौवेवशा यह यह अफ़र nothing is specified अब सुपोज पेटेंट है कोशन में जर्नली होता है और उसके रिलाइजेशन के बारे में कुछ नहीं बोला हुआ तो अपना दिमाग मत लगाना उसको रिलाइज नहीं करना फिर है अब अब सुपोज बारे में नहीं बोला है तो आपको इसको हमेशा पेडिंट करनी पड़ेगी यहां तक आपको मेरी बाते समझ में आती हैं पार्ट टू में थोड़ी टेक्निकल बाते थी Commission को लेके Reserves को लेके Funds को लेकर और चौती बात मेरी हुई Assets के बारे में अगर कुछ नहीं लिखा हुआ तो क्या करना है और Liability के बारे में कुछ नहीं लिखा हुआ तो क्या करना है समझ में आगया इसके बाद क्या होगा जो भी आपके realization से profit and loss निकल कहेंगे अब ध्यान से समझना closing कर रहा हूं question की profit or loss from realization will be transfer to partners capital account सबसे पहले and realization account will be closed आपका जो realization account है वो क्या हो जाएगा closed अच्छा यहां मैं आपको बता दूँ कई बार एक number का question आ जाता है realization account का nature क्या है तो आप लिखोगे realization account is nominal account वैसे तो यह memorandum account है बट चलो कुछ नहीं हो था 11th में जो requirement है या हर board नहीं obviously से nominal बुला हूँ है कभी debate होगी तो उन्हें प्रूफ करेंगे कि memorandum में nominal नहीं है चलो आपको एक्जाम में लिखे हैना realization account is nominal account अगर पूछ लिया गया तो profit और loss जो है वो किसके बीच में बाटेंगे partners capital के बीच में चेक है इसके बाद balance from capital account of partners यह जरह ध्यान से boring लग रहा है थोड़ा सा लेकिन लिखो इससे जरह balance from capital account of partners will be settled settled मतलब pay कर देंगे हैं उससे और might be payment ना हो रही हो या तो pay होगी या partner will bring the cash ऐसा भी हो सकता है वैसे तो जितने आपके पास question है उसके अंदर हम partner को payment कर रहे होते हैं but might be board में सीदे ऐसे question आजए कि cash का balance हम pay करने की जग लटा partner से हमें लेना है तो वो फिर उतना cash लिया आएगा और last में फिर हम देखेंगे cash account या bank account will get tally वो जो है हमारा tally हो जाएगा और हमारा question ठीक होगा तो आपने देखा पूरे dissolution के सारे concepts आपने मेरे साथ देख लिए अब कोई concept नहीं बचाए मेरे पास कुछ नहीं है मैंने सब बता दी अब मैं आपको इसके उपर एक question practice करवाँ आप आज करवा बता हूँ या नहीं यह तो नहीं पता बट करवाँगा एक part और record करवाँगा जिसमें journal और उसके बाद ledger करवाँगा तो अगर आपने concept समझ लिया तो अब आप कोई भी question उठालो आपको दिक्कत नहीं आ सकती ज अब जब डालोगे मैं लिख देता हूँ या मेरा नाम भी आप डालोगे चंदन पोदार grooming education academy तो जैसी आप यह डालोगे तो google ratings के लिए पूछेगा आपसे please जो भी आपको लगता है genuine उसे करो rate जो भी आपको comment लिखने है वहाँ पर लिखे Facebook पर भी आप मेर से भी connect हो सकते ह या मेरा grooming को official page है grooming education academy उसको जाके आप like करो latest notes updates सारी वहीं पर आएंगी सबसे पहले आपको उसके बाद आपको YouTube पर कुछ पता लगेगा तो उसे आप सबसे पहले जाकर like करो मेर से भी आप Facebook पर connect हो सकते हो चेक है और बार बार मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ keep sharing the videos keep sharing the knowledge अपने friends के बीच में जावा से जावा इन बातों को फिलाओ ताकि वो भी aware हो सके about the better knowledge about the better circumstances और किसी भी तरगा कोई भी feedback आपको मुझे देना है most welcome for that comment में लिखे मेरे WhatsApp नमबर पर आप भीजिए Hello friends अभी तक आप dissolution का part 1 part 2 देख चुके हैं मेरे साथ जसके अंदर मैंने आपको सारी की सारी journal entries के बारे में बताया था कि किस तरीके से हम journal entries करते हैं dissolution में क्या accounting होती है तो चलिए उनी journal entries को sum up करते हैं एक तरह से हमारा revision भी हो जाएगा और उसके बाद एक question करते हैं सबसे पहले मैंने step 1 में बताया था जितने भी assets and liabilities आपको दिखने उसकी entry करनी है क्या entry करनी है बटा realization account debit to sundry assets याद है तो realization account debit हो रहा है आप देखो सारे के सारे sundry assets जितने भी है वो book value पर आ गए फिर सारी की सारी liabilities के लिए क्या entry होगी बटा sir sundry liabilities debit to realization तो liabilities सारी खतम हो रहे है to realization book value पर इसके बाद assets realize होते हैं याद है assets realize की क्या entry होती है sir cash account debit to realization तो realization क्या हो रहे है अपका credit आप format मत रटो मैं देखता हूँ कि बच्चे ऐसे करते हैं कि asset यहाँ होगा liability यहाँ होगा इसका पैसा यहाँ इसका पैसा यहाँ क्या तरीका है यारी कोई पढ़ने का तरीका है कि senseless बाते एक तम चलो अभी exam के लिए कर लोगे practical life में जब जाओगे फिर उसका ऐसी बताओगे यहाँ आते हैं यहाँ आते हैं यहाँ जाएगा यह वहाँ जाएगा यह कोई नहीं है sir think about the journal entries yes it will take the time but definitely if you want to be the superb student और I will say superb accountant then definitely you have to focus on journal entries so सारे assets जो relies होगे उसके entry हमारी क्या होगी cash account debit to realization sir realization credit हो है यहाँ पे लिए cash account फिर liabilities जितनी भी relies होगती है उसकी entry क्या होती है उसकी entry होती है sir realization to cash तो देखो realization debit हो गया मैंने आपको बताया था जो realization होता है यह जो realization हो रहा है यह इसमें दोनों चीज़ आ सकती है recorded भी और unrecorded but जो उपर वाली entry है जो उपर वाली entry है यह वाली book value इसमें सर्फ कहाएंगे recorded क्यों unrecorded क्यों नहीं आएंगे बोलो बोलो क्योंकि उसकी कोई book value नहीं होती बहुत बढ़ी है अब उसके बाद partner asset ले गया बताओ entry क्या होगी sir partner की capital कम हो गई तो partners capital debit और asset चला गया तो realization credit तो partners capital to realization यहीं आएगा realization credit हो रहा है उसके बाद liability ले गया sir liability खतम हो यह liability कम होती है तो debit debit करेंगे realization को हाँ realization debit ऐसी जैसे मैं सोचता हो ना ऐसी सोचना है to partners capital समझ भाई है अब इसके बाद commission दे रहें तो क्या entry होती है sir expense है commission देना realization account debit और to partners capital समझ मैं realization expenses के entry यह होती है sir expense है debit होता है realization to cash profit transfer to अगर profit आया तो partners capital में और loss आया तो क्या है तो अच्छा realization expenses के लिए मैंने एक चीज़ लिख दे कब देते हैं जब हम commission provide नहीं करें अगर commission provide कर रहें तो realization expenses कौन बियर करेगा partner until and unless provided question में लिखा हो है फिर तो करना ही पड़ेगा अगर उसमें लिग दिया question में नहीं realization expenses expenses जो है उसके payment करेंगे partner को तो फिर बात अलग हो जाती है समझ में आगे आप एको concept पढ़ो concept को focus करोगे न definitely आप subject king बन पाओगे subject king अगर आपको बनना है आज मैं आपको बता हूँ मैं पूरी 11, पूरी 12, CPT, IPCC, final, CA final, BCOM इतने subjects पढ़ा रहा हूँ अपके मुझे किताबे खुन लिए और अगर मैंने रटा होता सारा कर सारा तो आज मैं इतने subjects नहीं पढ़ा पा रहा हूँ मैं आपको यह concept नहीं दे पढ़ा हूँ सारी चीजे एक बार आपने concept समझ लिया एक बार research कर ली किसी topic पर उसका concept समझ लिया I promise lifetime आप उस topic को नहीं बूलोगे lifetime आपके दिमाग में अगर आप start करोगे chain to chain सब कु कुछ याद नहीं आया यह याद नहीं आया वो नहीं आया यह problem आती है question solve नहीं हो पाते paper लंबा होता है यह सारी बाते यह सारे excuse लेते रहोगे इसलिए बार बर कहता हूँ that you should focus on concepts only concept focus करो उसके बाद cbs exam के थोड़े बहुत question कर लो definitely copyright है number नो आने याने उसकी tension मत लो समझ मै नहीं है चलो अब एक question करवा रहा हूँ ध्यान से देखिए question मैंने लिखके रखा हुआ थे आपके लिए यह देखो एक question है कोशिश करिए इसके थूरू सारे concepts cover up कर दूँ और मेरा वोही तरीका मैं आपको journal भी करा हूँगा ledgers भी करा हूँगा ठीक है अब मैं आपसे जव workman compensation fund creditors and bills paper adjustments given building realized to be 90% creditors taken over the stock and balance in cash and recorded land is sold furniture debtor realized at this partner will get the commission of rupees 10,000 for realization process partner को commission दे रहे है realization expenses 5,000 past journal and prepare necessary ledgers exam में एकी चीज आती है वैसे generally exam में आपसे journal पूछी जाती है जो मैंने आपको बहुत अच्छे से बढ़ा दी चलिए start करें एक एक चीज आईए सबसे पहले मैंने क्या बताया था step 1 जो भी books में दिख रहा है वो सारे assets or liabilities हमको record करने yes or no चलो start करें कौन कौन से सेंट है building furniture और stock debtor cash नहीं लेना क्यों नहीं लेना सब बताओ अब ये भी बताओ फिर अरे भई cash की इतनी सारी transactions हो नहीं है पैसा आना है जाना है इस account को कैसे close कर दूँ cash का तो बहुत बड़ा roll है समझ में आई वहाँ तो आई ये start करते हैं assets को close करते हैं for closing assets account assets account को close करने के लिए हंची realization account debit to बताओ surbuilding सारे assets लिखने आपको और वीडियो forward कर्म करके मत देखो नहीं तो कुछ ना कुछ शूट जाएगा to furniture to stock to debtor यही है न भाई और कुछ भी है building for इसका आप बेशक screenshot ले लो और side में रख लो अपने पास या mobile में पिक ले लो और ये अपने पास notes के अंदर question note down भी कर लेना क्योंकि जब revision करोगे तो एक question होना चीए हो समय चले कितनी कितनी value है इनकी पाँच तीन दो और एक five lakh three lakh two lakh अब मैं जब debtors लिखता हूँ न वन लाक तो बच्चे कहते हैं sir क्यों लिख दिया एक लाख 99 लिखो न देखो debtors आपको दिखनी न 99 थाउजन के है पता रहों भाई शानती उसका भी जवाब देता हूँ बेटा debtors account एक अलग account होता है प्रोवीजन अकाउंट एक अलग होता है जिसका credit balance होता है तो प्रोवीजन को मैं liabilities के साथ close करूँ है मैंने what is provision करके एक वीडियो बना रहा कि जाओ देखो पहले फटा फट उसके बाद आना यहाँ पर 57 minutes की वीडियो है छोटे सी समझ में आया debtors account अलग है और प्रोवीजन अकाउंट अलग है मैं debtors account को close कर आते हैं creditors BP और workman compensation fund भी ही आएगा आपको पता है यह बात और एक provision आएगा तो workman compensation fund debit creditors debit bills payable debit provision for doubtful debts debit to realization चलिए amount देखें कितने कितने हैं एक तीन दो एक लाख तीन लाख और दो लाख ठीक है और provision का amount 1000 ठीक है बेटा तीन दो पांच छे लाख एक हजार तो पहली चीज़ मैंने आपको सिखा दी कैसे हमें करना था step 5 यहीं सिखाया था अब आप जब journal कर रहे हो questions के अंदर तो आप सारे adjustment की entries करना start करो step 2 आपको करनी है सारी adjustment में जितनी भी entries है वो solve करना आपको शुरू करता है ठीक है चलिए start करते हैं सबसे पहले building is realized rate 90% पांच लग के building है मतलब कितने पैसे है साड़े चार लाख एक-एक adjustment की entry करो कोई जल्दी बाजी ने तीसरी entry हम कर रहे है cash account debit to realization account साड़े चार लाख समझ भाई है इसके बाद creditors take over the stock creditors ने stock ले लिया अच्छा liability creator अगर कोई भी asset लेता है कोई entry नहीं होती बट यहां creator तीन के stock कितने का है दो का और balance in cash at 50% discount इसका मतलब बताता हूं मैं आपको 3,000,000 के creditors थे जो आपके creditor थे वो कितने के थे बेटा आप 3,000,000 के उन्होंने दो लाक रुपे का तो stock ले लिया हम अपने हम देख लेंगे बचा balance कितना एक लाक वो उसने cash लिया कितना 50,000 ठीक है 50% discount पर तो बता मुझे जो दो लाक का stock लिया उससे कोई मतलब नहीं है मैं सिखा चुका हूं ओके मुझे सर्फ इसकी entry पास करनी है cash account sorry cash तो मेरा गया है realization डेबिट टू कैश कितना 50 और 50 समझ मैं ही बन अराम अराम से एक उसकी entry करते रहो आगे आगे आप बढ़ सकते हो वीडियो प्ले होते रहो देखते रहे ना बस चेक सही हो रहा है unrecorded land तीन लाग रुपे की बेची unrecorded land तीन लाग की बेची बताओ क्या entry होगी cash आ रहा है cash account debit to realization कितना रहा है बेटा ठीन लाग रुपीस ठीक है चलो आगे बात करते हैं furniture and debtor realized at 125% furniture और debtor 125% पर realized हुए बहुत बढ़ी है पर नीचा तीन लाग का है 125% पर मतलब ज्यादा पैसे मिले हैं तो मैं एक अठी entry कर देता हूं जड़ा इसकी तो उन्हों ही realize हो रहे हैं न cash account debit या कठी क्या करूँना छोड़ो to realization narration प्लीज अपने आप लिखते रहना cash to realization कितने का है बटाई यह मैंने entry किसके लिए करी sir यह entry आपने करी furniture के लिए ठीक है बटा और इसके बाद बताओ sir debtors debtors कितने के थे 99 के नहीं थे debtors मेरे एक लाग के है यह गलती कर आओगे बेशरम हुआ debtor और provision देखाए वीडियो अगर देखाए हो तो सब समझ में आ गया हो और debtor कितने के है एक लाग के 99 के एक लाग के provision एक अलग account है चेक है तो इसके लिए cash account debit to realization 1,25,000 समझ मैं है चलो आगे इसके बाद कह रहा है partner will get the commission of 10,000 for realization तो इसकी entry करते हैं मैं इसको wrap कर रहा हूँ प्लीज उसे आप note कर लो अपने working note के अंदर जरूरी है कैसर यह working note में दिखाना दिखा दोगे तो ठीक है वैसे ऐसे चरूरी मिन यह number तो नहीं कटेंगे इसके कोई हाँ जी partners partner commission ले रहा है क्या entry होगी realization debit 10,000 ओहो कौन सा partner अच्छा नाम ने दिया ना मैंने ए तो ए ले लो realization 2 is capital how much 10,000 इसके बाद liability for workment 50,000 पर settle होई मतलब हमने payment करी तो बताओ क्या आएगा realization to cash 50,000 इसके बाद यहाँ पर आपको ऐसे सच कुछ नहीं दिख रहा चाहिए अब देखो journal जब full flash question आगया अब आगे step 3 के अंदर आपको वही निकालना है सबसे पहले आपको निकालना है profit slash देखो अब important है ज़रा ध्यान से देखो loss from realization अगर सिर्फ journal से आगया पूरा question करने के लिए वो बड़ा खतरनाक situation बन जाएगा आपके लिए कैसे ध्यान से देखो total याद है debit in realization account total credit in realization account चीक है बेटा debit बताओ कितने गया है ग्यारा लाक ग्यारा लाक ग्यारा पचास और ग्यारा साथ और पचास बारा लाक दस हजार का चेक है अच्छा इसके बाद credit देखों credit है छे लाक एक हजार छे और चाल दस साड़े दस साड़े दस लाक और तीन साड़े तेरा साड़े तेरा और 375 और वन तुन साड़े तेरा और पांच साड़े अठारा साड़े अठारा अठारा लाक एक्यावन हजार तो आपका क्या बच रहा है नेट क्रेडिट बालन्स चाहिए शिक्स लाक फॉर्टी वन थाउजंड कितना शिक्स लाक फॉर्टी वन थाउजंड एक बड़ क्रॉस चेक करेंगे करी लेते हैं मेरे इसाब से क्रॉस चेकिंग बहुत जरूरी है एक्जाम में सीधे गड़ बड़ होती है साड़े चार और छे लाक एक हजार ठीक है कोई दिक्कत ने तो यह आगे आपका 1851 माइनस 12 10 अब देखो प्रॉफिट आया किसको बटेंगे पार्टनर्स को कौन पार्टनर है सर ए बी और सी तो अब ए बी सी पार्टनर है रेशो मैंने आपको नहीं बताई बहुत बढ़िया सुपोज मैं इसमें आपको रेशो बता देता हूँ रेशो हमने ले ली 5 इस्टो 3 इस्टो चाहिए तो चलिए रेशो आपको गिवन है आप क्या करो के बताऊ पार्टनर्स में प्रॉफिट बाटने के लिए एंट्री realization account debit 2 A's capital 2 B's capital 2 C's capital चेक है बेटा कितना 6,41,000 divided by 10 into 5 तीन लाख बीस हजार पांसो बाइ 5 into 3 1,92,300 divided by 3 to 2 और यह 1,28,200 तो यह आगया आपके पास अब यह main point जड़ा ध्यान से समझना अब आपकी सारी discussion यहाँ पर जाके थोड़ी से आपको समझने है step 4 मैंने क्या बुला था payment to partners अब मुझे करनी है payment किसको partners को और सिर्फ जर्णल कर रहा होना में लिए दिक्कत आ जाती है amount कैसे निकालों तो मुझे तीनों का balance निकालना पड़ेगा A का B का और C का ध्यान से देखो पिटा A की capital कितनी थी यह बताओ वस सर एक लाक एक ही capital थी एक लाक दो और उनकी दो लाक और उनकी ही तीन लाक वन टू थी तो यहाँ पर वन टू एंड त्री चेकर बेटा इसके बाद आप आगे अगर देखो तो एक ही capital credit हो रही है entry में यहाँ 10,000 से तो 10,000 बढ़ा वो और फिर यहाँ सबकी capital credit हो रही है तो देखो कितना बचा तीन बीस पांसो जमा एक लाक तस हजार चार लाक तीस हजार पांसो दो लाक प्लस वन नाइन टू थी त्री हजार त्री नाइन टू थी हंडड़ और यह आगे अपका चार लाक अठाइस हजार दोस्तो समझ में बन तो यह आगे अपका payment to partners हम इतनी इतनी करेंगे तो कर देते हैं इन्हें A's capital debit, B's capital debit, C's capital debit to cash account कितना मेटा 430500, 392300, 428200 और total कितना है यह 430500 प्लस 392300 प्लस 428200 यह आगे आपका 12,50,000 तो यह इस तरीके से आपका question होगा और इसको check करना है तो आप देख सकते हो आप cash के सारे debit check करो आप देखो जर रहा ऐका cash कहा debit हो है चारल पचास, 33itet 15् only जतने debit है उसको add करो जतने credit है cash के आप ढ़र दो आप देखो debit और credit cash के equal आ रहे होगा है बढ़ाँ उसमें opening balance of cash जरूर ले लिना पता लगे यह भूल जाओ एक लागे एक अजार opening cash भी है ठीक है तो इस तरीके से पूरा जर्णल का question हम करते हैं अगर लेजर आ गई तो लेजर किस तरीके से करने हैं लेजर बहुत असान होती है लेजर में सच कोई दिक्कत नहीं है आप सबसे पहले note down करिए चले सबसे पहले आप बनाओगे क्या realization account एक्जाम में कुछ भी पूछा सा सकता है सीधे जर्णल सीधे लेजर वैसे इसका जो जर्णल ट्रेंड है वो यह है कि 6 entries दे देते हैं कोई भी बट मुझे ऐसा लगता है कि अगला एक्जाम जो आएगा उसमें को full flesh balance sheet question देंगे और कहेंगे पूरा जर्णल से कर दो वास बच्चे महीं खतम यह क्या हो गया भगवान यह जिन्दिकी में क्यों तबाह कर रहे है हमारी है वह भगवान नहीं कर रहे बैठा जिन्दिकी त यहां लिखा stock यहां लिखा debtor ठीक है क्या क्या values है पांस तीन दो एक सारे assets लिखे हैं मेटा book value पे एक भी कमी नहीं है देख सकते हो आप पांच लाख तीन लाख दो लाख और एक लाख balance sheet के अंदर जो जो assets हैं यह हो गया यह हो गया यह हो गया और एक लाख हो गया ठीक है अब liability सबसे पहले तो provision लिख लो provision for doubtful date कितना बिटा 1,000 फिर workman compensation फिर creditors फिर bills पेबल एक तीन दो एक लाख तीन लाख और दो लाख चेक है अब इसके बाद सारे assets को हम realize करते हैं वह हम यहां लिखते चलेंगे आओ क्या क्या था बिल्डिंग 90 पर्सेंट पे मतलब 450 हाया न अन्रिकॉर्डड़े लैंड तीन लाख फरनीचर और डेटर्स यही सब चीजें हैं हमारी चेक है चलेंगे तो मैं पहले सब लिख लेता हूं यहां इनके नाम ऐसे लिखना आपको बिल्डिंग एक के नीचे एक चेक है और फिर था आपका लैंड अन्रिकॉर्ड़े जो है फिर फरनीचर और फिर क्या बिट आपका डेटर ठीक है बिल्डिंग आपका फोर लैक फिफ्टी थाउजन लैंड ट्री लैक दिस इस यूर थ्री सेवंटी फाइफ एंड डेटर्स आरेट वन लैक ट्वेंटी फाइफ थाउजन पेमिंट के नाम पे हम क्या करेंगे ओहो इस कुश्चन में एक गल्ती हो गई बताओ क्या यह जो बिल्स पेबल दो लाक रुपे थे इसके लिए कुश्चन में कुछ नहीं बोला और हम भी पेमिंट करना भूल गया चलो ठीक करो फिर और क्या आई के बाद एक एंट्री और होने थी कहा करूं वो एंट्री इसको ठीक करिए प्लीज यहीं ठीक कर देते हैं एक एंट्री क्या होनी थी एलाइजेशन टू कैश बिल्स पेबल की जवाब करना और मैं करना भूल गया होता है क्या करें बड़े बड़े चैनल ओपे छोटी छोटी गलतिया होती रहती है तो रिल्लाइजेशन टू कैश तिस से रिल्लाइजेशन डेबिट बढ़ जाता सब कुछ गलत हो गया कितना आएगा अब कुछ बच्चे तो ही चैनल छोड़ेंगे आगे बढ़ देंगे और वह 441 तो उससे ये भी गलत हो गया हो हो बतला ले लिया भगवान ने आस तो कोई 441 डिवाइड बै टैन इंटो फाइफ दो लाग पीस हजार पांच सो दो लाग बीस हजार पांच सो डिवाइड बै फाइफ इंटो त्री एक लाग पत्तिस हजार तीन सो पाइटीएट टो हंड्रेड मैं आज कर ले था ना डेविट क्रेडिट मैं भी कैश का सही रहता है टाइंग बचाने के चक्कर मैं फस गया चलो कुछ निए सल भाई सब कर बढ़ हो गया चलो ठीक करो फटा फटीक करो नोट्स नहीं बिगाड़ने हमें यह दो लाग बीस हजार पांच सो एड होगा एक बत्तिस तीन सो एड होगा एटीएट टू हंड्रेड होगा तो फटो लाग प्लस दस हजार दो बीस पांच सो तीन लाग थीस हजार पांच सो दो लाग पत्तिस हजार तीन सो 388 200 चाहिए तो 330 500 232 300 388 200 यहां अभी है 441 तो 330 500 प्लस 232 300 प्लस 388 200 900 95100 ठीक है अब ठीक है चलिए तो यहां पर हम पेमेंट करेंगे क्रेडिटर को कितनी 50,000 और बिल्स पेबल को कितनी 2,00,000 कैसे भूल जाएं अब इसे और वर्कमेंट कंपंसेशन की पेमेंट कितनी हुई है पचास अजार फिर एको कमीशन कितनी 10,000 रिल्सेशन एक्सपेंसेश की कोई एंट्री हम करेंगे या नहीं करेंगे नहीं करेंगे और कुछ पार्टनर डेटर सब रिलाइज होगा है प्रॉफिट्स आएंगे तो चलिए उसके लिए करते हैं प्रॉफिट्स ट्रांसफर टू ए बी और सी 441 ही आने ची चेक कर लो एक बर फटाफट नहीं आ रहे तो फिर या तो उसमें गड़ बड़ी है या इसमें गड़ बड़ी है पांच लाग जमा पांच तीन आट दो दस एक ग्यारा ग्यारा पचास और तेरा पचास चोदा चोदा लाग दस अजार चोदा लाग दस अजार आ तीन चार दो छे चार दस साड़े दस साड़े तेरा साड़े अठारा अठारा इक यावन हाँ ठीक आ रहे तो प्रॉफित 441 ही आ रहे यह आ गया 220 पांसो वही जो पीछे से चीटिंग कर रहा हूँ यह मै एक लाग बत्तिस तीन सो और अठासी दोस्तो चीगा जी अब इसके बाद क्या बनाओ के फटाफट आपको एलाइजेशन समझ में आ गया क्या बनाना है आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कुछ उसमें मुश्किल नहीं है पार्टनर्स कैपिटल और कैश अकाउंट आपको बनाना है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट फटा फट बना दो इसे तो भी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट आपको बनाना है चलिए सबसे पहले ओपनिंग बैलन्स कितना है बताओ सर एक लाख दो लाख तीन लाख कमीशन मिलीन भाई साब को जी सर पूरे दस हजार रुपए प्रॉफिट आइन के हैं इससे में जी सर कितने हैं सर पीछे दाइए दो बीस पान सो एक बत्रिस तीन सो दो बीस पान सो थोड़ा स्पेस कम है ऐसे लिखनी सकते एक्जाम में वैसे एक बत्रिस तीन सो कहाई नीचे कमेंट में डालके पूछ रहो सर ऐसे लिख सकते हैं अठासी दोस्सो ठेक है फिर क्या करोगे हैं अपर सर पेमेंट कर देंगे कैश अकाउंट लिख लेना जरा कितनी आ रही है इसके नीचे बैलंसिंग फिगर जरूर लिख लेना वो भी लिख दूँ चलो लिख देता हूँ तीन तीस पान सो दो बतिस तीन तीस पान यार बहुत बड़ी फिगर है लिख लेना अपनिया तीन तीस पान सो दो बतिस तीन सो और 388 200 यही होनी ची है हाँ इसके बाद कैश अकाउंट ओपनिंग बैलन्स कितना है एक लाख एक अजार realization से कितना कैश आया total सीधे लिख दो कोई वो नहीं है कि bifurcation लिखे है यहां realization से कितना गया और यहां कितनी कितनी आपने payment करी सीधे बिना tension के कोई सोच ना नहीं है उसमें आपको कि इसमें आप bifurcate कर रहो इतने बड़े question में ही अगर bifurcate करने बैठ गए तभी तो इपर छूटेगा पांच तीन आठ और चार बारा पचास बारा पचास आए और गए कितने गए कितने दो पचास तीन लाख यहां तीन तीस पांच सो दो बतिस तीन सो और त्री एटी एट टू हटड़ चेक करें जै बोले नाथ मैच करवा देना हर अकाउंट का बच्चा भगवान को याद करता है बैलन शीट या कैश अकाउंट मैच करने से पहले तिरा लाख ही क्या बन तीन लाख तीन तीस पांच सो दो बतिस तीन सो एप रफू थी एटी एट एक लाख का डिफरेंस कहा गया अरे अब क्या नहीं लिखा बढ़ी एक दो तीन त्रीलाख त्री त्रीटिप्व हंट्रीटिटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटो बच्च्छा बाधी एक लाग कहां गई चार तीन साथ पांच बारा बारा पचास दो एक तीन ही आ रहा है देखो गलती कहा हो रही है याद देनी अच्छा नहीं है मेरा तीन लाग पत्यस तो ये भी आ गया थर्टीन फिफ्टीवन अब इसमें पीछे भी गड़ बड़ करती लगता है तीन बत्यस तीन बत्यस चालो कुछ नहीं होता थोड़ी बहुत कैलकुलेशन एरर के साथ फाइनली कोशन गैट मैच्ट तो hopefully आपको concept समझ में आओ main concept क्या है थोड़ी बहुत एक जगा error होगा एक बीपी का हमने ध्यान नहीं रखा question में नहीं लिखा हुआ हमें liability सारी realize करने है ठीक है बाकी सब कुछ ठीकता ठीक है जी hello friends आज हम start करने जा रहे है NPO के साथ that is the not for profit organizations बहुत ही important topic है बड़े ध्यान से एक एक चीज आपने सुननी और समझनी है आए बोड़ा in detail in depth इस पूरे chapter को हम cover up करेंगे कुछ भी पार्ट आपका इसमें नहीं छोड़ा जाएगा आपको साथ साथ notes बनाते हुए चलना और बड़े एक एक चीज को अराम से patience के साथ सुनना है ठीक है चले बेटा देखो जैसे नाम से ही पता लगता है not for profit organizations मतलब ऐसी organizations जो की profit के मकसद से काम नहीं करें organization which is not working with with profit motive तो अगर ये profit motive से काम नहीं कर रही है तो फिर इसका काम क्या है इसका काम होता है charitable activities करना social services provide करना main aim of such organization is to provide social services चेक है किसी भी तरह की कोई भी social services charitable activities करना चेक है अब बड़े ध्यान से एक एक चीज़ समझे जो profit earning organizations होती है profit earning organizations जब भी आप कोई business start करते हो simple way में चेक है तो अगर आप कोई भी business करते हो तो या तो हम उसे soul proprietorship की form में करते हैं yes or no या हम उसे partnership form में कर सकते हैं अगर अच्छे level का business करना है थोड़ा और अच्छे level का business करना है तो किस form में कर सकते हैं company form में कर सकते हैं same way अगर not for profit organizations है not for profit organization दियान से देखे एक चीज़ तो जो not for profit organizations है वो आप soul proprietorship form में start कर सकते हैं partnership form में start नहीं कर सकते कभी भी NPO जो है वो partnership form के अंदर नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती क्या कर रहा है ध्यान से सुने बेटा एक एक चीज़ इंडेप्त समझनी है हमें देखो कभी आप partnership की definition ध्यान से देखें तो उसमें क्या लिखा हुआ है it is the relationship between partnership की definition आपको याद दिला रहा हूँ it is the relationship between two or more persons who have agreed to share profits आप यहां तक कभी ध्यान से देखेंगे starting के words हैं भी आगे नहीं लिख रहा है main point लिए who have agreed to share profits partnership की definition में clear लिखा हुआ है कि partnership तभी exist कर सकती है जब आपका मकसद जब आपका aim profit share करना है अगर आपका aim profit share करना नहीं है तो कभी भी वो partnership form में नहीं हो सकता if the purpose of such which business organization entity is not to share profits then it can't be in partnership form तो ये कारण है कि कोई भी NPO आप partnership form में नहीं बना सकते हैं क्योंकि partnership form में ऐसी ही entities बन सकती हैं जिनका मकसद profit share करना है तो ये बात ध्यान रखना खास कर वो बच्चे जो full marks लाना चाहते हैं अच्छे marks लाना चाहते हैं ओफुली जो भी देख रहे अच्छे ही लाना चाहता है तो ये छोटी और कुछ भी है you are ready for that तो marks अच्छे है आने ही आने है तो सबसे पहली चीज आपने जो मेरे साथ यहां पर सीखी ही हूँ क्या सीखी कि NPO can't be in partnership form NPO जो है वो partnership form में नहीं हो सकती है आपने मेरे साथ सीख लिया फिर क्या सर कंपनी form में हो सकती है जी हां NPO जो है वो company form के अंदर हो सकती है company के अंदर in fact इसके लिए एक special provision है जिसको हम बोलते है section 8 थोड़ा से याद रखेंगे तो अच्छा रहेगा section 8 of companies act special permission देता है कि ऐसी organization जिनका मकसद social services करना है वो company form में register की जा सकती है बट ऐसी companies यो है section 8 companies यो है can't declare dividend ये dividend declare नहीं कर सकती क्यों नहीं कर सकती मुझे आपको बताने की ज़रुवत नहीं है obviously जब मकसद ही profit कमाना नहीं है social services देना है तो profit ही नहीं है तो dividend कहां से होंगे तो section 8 में बात लिखी हुगी है कि NPO can be registered in the form of can be registered in the form of NPO ठीक है बट उसकी एक main condition जो नहीं लगा रखी है in the form of company sorry क्या लगा रखी है कि it can't declare the dividend ठीक है और अगर मैं आपको यहां पर एक बात बताना चाहूं कि वैसे कोई भी company होती है तो उसको अपने साथ private limited या limited word लगाना पड़ता है अगर NPO section 8 में register हो गई तो उसे अपने साथ limited या private limited word लगाने की ज़रत नहीं होती है company registered under section 8 of companies act 2013 are not for profit organizations and need not to use word limited or private limited with its name उसे अपने नाम के साथ private limited और limited word लगाने की ज़रत नहीं है तो यह थोरा सा theory aspect था जो मैंने NPO को cover up किया चलिए आगे बात करते हैं हमें basically focus करना है final accounts of NPO पे final accounts of NPO देखें final accounts of NPO में basically तीन चीज़ आती है सबसे पहला receipt and payment account दूसरा income and expenditure account और तीसरा इसके अंदर हमारा आता है balance sheet जो तीसरी चीज़ इसके अंदर हम cover up करते हैं that is balance sheet ठीक है अब एक एक करके सारी चीज़ों को समझते हैं सबसे पहले receipt and payment account समझते हैं की होता क्या है त्यान से देखें कुछ गवरानी की ज़रुत नहीं है सब कुछ आपको बहुत असानी से एक एक चीज़ समझाई चाहेगी just relax होके वीडियो देखते रही है receipt and payment account क्या होता है basically it provides the summary of cash book क्या लिखा मैंने summary of cash book अब मैं आपको इसको छोटा से एक example से सारी बाते समझाता हूं ध्यान से देखें summary of cash book का मतलब कि आपको पता है हम cash book maintain करते हैं business में जिसके अंदर क्या होता है basically हर छोटी से छोटी cash की transactions record की जाती है cash आता है तो debit और जाता है तो credit यही होता है yes or no और cash book के अंदर हम transaction cash related as well as bank related maintain करते हैं अब दीखें suppose financial year का ही हम example लेते हैं एक अप्रेल से लेके 31 March तक तो इन 12 महीनों के अंदर there are lots and lots of transactions of repetitive nature repetitive nature let us take an example जैसे आपने अप्रेल की बात करी सबसे पहले तो अप्रेल के अंदर आपने salary दी होगी rent दिया होगा जहां आपकी NPO चल रहे है उसका छोटे मोटे office खर्चे भी हुए होंगे ठीक है income के तौर पे NPO पे क्या आती है donations आई होंगी ठीक है sale will तो यह बहुत कमी करते हैं चलो sale का भी कुछ पैसा आ गया चेक है same way में के अंदर हुआ होगा हाँ यह ना donations हाई होंगी sale salary rent और दूसरे खर्चे same way June में हुआ होगा yes or no अब ऐसे करते करते कि पूरे साल till March तक यह सब चीजें होई होंगी yes or no till March यह सब हुआ होगा तो अब इस cash book के अंदर there are lots of transactions अब इन lots of transactions को हम summarize करते हैं receipt and payment में कैसे देखो आपने अप्रेल में salary पे करी में salary पे करी जूम में पे करी जुलाई अका सितमबर अक्टोबर till March आपने salary पे की तो हमने क्या किया salary का total देख लिया कि हमने साल भर में कितनी total salary पे करी ठीक है सेम वे हमने देख लिया rent हमने साल भर में total कितना पे किया ठीक है मतलब जो चीजे repetitive nature की है उन सब क्या कर लिया total कर लिया और जो non repetitive nature की है suppose जून में हमने कोई furniture खरी दा था अब हर महीने furniture खरी दें यह जरूरी तो है नहीं तो अगर कोई non repetitive nature की है तो वह वैसी दिख जाएगी कि furniture खरीदा था कितने का 10,000 का payment करी थी तो इन सब को summarize करके एक receipt and payment हम बनाते हैं जिसके अंदर बेटा हम debit side सारी की सारी receipts लिखते हैं और credit side सारी की सारी payment सारी जो receipts होती हैं वो आती हैं आपकी debit side और जितनी भी आपकी payments है वो हम record करते हैं credit side all receipts like अगर मैं example दू तो साल बर में कितना हमारे पास donation आई साल बर में हमने कितनी sale करी जो भी हमारा product अगर हम कुछ बेचते हैं कोई भी बहुत सारी चीज़े वो मैं भी आपके सब वक्त के साथ डिसकस कुरूँ है तो वो सारी receipts हम लाइन से हैं आप लिखते हैं suppose sale of हमने कोई furniture ही बेच रहे हैं ठीक है कुछ भी कोई event organize किया था उसकी fees आई तो वो साम हम यहाँ पर लिखते हैं same way जितनी भी payments हैं वो सारी की सारी यहाँ पर लिखी जाती हैं all payments और वो payments can be of expense type ठीक है can be of purchase of fixed assets कुछ भी हो सकता है हर तरह की payments यहाँ पर हम record करते हैं यह सिर्फ मैं example दे रहाँ अब यह detail में हम सारी चीज़े बहुत अच्छे से और समझेंगे तो सिर्फ आपको यह समझना है मेरी इतनी सी बात कि receipt and payment account जो है वो क्या है that's basically the summary of cashbook just scan the debit side all receipts are recorded and credit side all payments are recorded and here in the beginning we record balance bd of cash and bank and here we record balance cd of cash and bank यह है आपका resident payment account जो आप देखेंगे इसके बाद हमारा आता है income and expenditure account ध्यान से देखें next income and expenditure account income and expenditure account एक्तम P&L की तरह होता है but profit and loss हम इसका नाम नहीं रख सकते क्योंकि it's a NPO जैसे मैंने आपको बताया income and expenditure account जिसके अंदर debit side आपके सारे के सारे expenses आते हैं और credit side सारी की सारी incomes जो भी NPO को साल भर में हुई है वो इसके अंदर record की जाती है और यह बनता किसके basis पर है accrual basis पर accrual basis का मतलब क्या होता है due basis पर due basis का मतलब क्या होता है बेशर मों वो भी नहीं पता चलो only transactions related to current year are recognized इसमें सिर्फ current year से related transactions जैसे आप normal अपना P&L बनाते हैं वैसे ही current year से related सिर्फ transactions record की जाती है और इसके अंदर या तो आपका बसता है surplus profit नहीं लिखते हैं उसको या तो हमारा surplus बसता है या हमारा बसता है deficit जो भी one of the figure will appear either the surplus और loss है तो उसको हम याण deficit लिखते हैं अभी मैं आपको सिर्फ एक broad idea दे रहा हूँ कि किस तरीके से सब और उसके वाद एक एक चीज हम detail में बहुत अच्छे से समझेंगे जबकि receipt and payment account जो है वो हमारा जो है cash business पे बनता है किस पे बनता है cash business पे और हमारा income and expenditure account कि बनता है equal basis या due basis पर तीसरा balance sheet balance sheet as usual जैसे आप बनाते हैं सारे assets और यहां पर अपका liability जैसे आप normal बनाते हैं वैसे इसकी balance sheet बनेगी कुछ भी change नहीं है बस capital की जगा हम यहां पर word use करेंगे capital fund इसके उपर भी लेटर on discussion करेंगे बाकी जैसे आप sorry normal चीजे लेते हैं वैसे ही सब कुछ यहां पर देखने को आपको मिलेगा fixed assets current assets fixed assets को investment है तो current assets सब कुछ वही जो आपको normal एक balance sheet में मिलता है यहां पर आपके creditors वगड़ा कर कुछ है तो यह तीन चीजे इसके अंदर final accounts में prepare होती है कौन-कौन सी recipient payment, income and expenditure and balance sheet ठीक है अब मैं एक-एक करके सारे components को वीडियो में discuss करना शुक्रूंगा next part से यहां तक आप एक बार बहुत अच्छे से सारा note down करके notes बना ली जाओ और next part से फिर हम इसकी proper एक-एक चीज को समझना शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे सारी चीजे move on करते हैं thank you so much hello friends welcome back hopefully आपने first part NPO का enjoy किया अब हम second part पे अपना discussion स्टार्ट करते हैं देखे first part में अपने देखा कि जो हमारा receipt and payment है receipt and payment account हमारा बनता है वो बनता है किस basis पर cash basis पर वो हम बनाते हैं cash basis पर जिसमें जितनी भी receipts है वो सारी की सारी debit होती है और सारी की सारी payments है credit होती है बहुत simple होता it's a summary of cash book जबकि हमारा income and expenditure account जो बनता है वो हमने देखा किस basis पर बनता है accural basis पर accural basis मतलम due basis पर due basis का मतलब क्या होता है कि transactions related to current year are considered जो सर्फ current year related transactions है उनको consider किया जाएगा if particular amount is related बहुत simple words मैं बता रहा हूँ आपको related to previous year और upcoming year आने वाले साल से related है then it will be excluded उसको हम क्या करेंगे exclude करतेंगे यही चीज होती है सर्फ current year से related हमें चीज़ों को consider करना है if something is related to previous year or current year then it will be excluded in income and expenditure let us take a very simple example मैं आपको समझाता हूँ suppose salary की हमने बात करी salary paid मैं एक चोटा सा example आपको दे रहूँ चलो चार example देता हूँ सबसे पहला example one is salary paid 1 lakh चार के इसमें मैं लिखा it includes payment of outstanding salary of last year rupees 10,000 आपने total salary जो paid करी वो कितनी paid करी 1 lakh जिसके अंदर कुछ outstanding salary आपने जो कि last year से related थी वो 10,000 रुपे पे किया तो बेटा बहुत simple अगर total salary हमने 1,000,000 रुपे पे करी और उसमें 10,000 जो outstanding था वो किस से related है last year से related अगर आपने कुछ pay किया है तो आप उसे हटा देंगे आपने हम बताया ना if particular amount is related to previous year और upcoming year then it will be excluded यह होता है total basis तो यहां पर हमने जो salary पे करी है 1,000,000 जिसमें related to previous year कितना था हमारा 10,000, so outstanding spending salary of last year कितना 10,000 उसको हम हटा देंगे कितना आ गया 90,000 यह सोनो शो चले अब next example मैं लेता हूँ Example 2 Suppose salary paid हमारी है 1,000,000 और नीचे लिखा हुआ है salary paid in advance related to next year हमने advance में अगले साल की कुछ salary staff मांग रहता दे दी कितनी दे दी 20,000 उपे related to next year हमने advance में pay कर दी तो tell me salary paid कितना है 1,000,000 उपे चेक है अभी मैंने आपको बताया ध्यान से देखे if anything is related to previous year or upcoming year मतलब आने वाले साल से related है तो उसे exclude करना है तो आपने यह जो salary advance में pay की can I say it's a prepaid yes or no तो जो prepaid salary है prepaid salary चेक है आपने pay कर यह prepaid salary at the end end क्योंकि अगर आपने advance में pay के data related to next year वो अगले साल से related है तो उसको हम last में क्या लिखाएंगे prepaid salary at the end कितना 20,000 तो उसको भी हमने क्या कर दिया exclude कर दिया यहां पर हमारा 80,000 आएगा तो यह इधर जो हमारा 90,000 आया था in income and expenditure same way यहां पर हम 80,000 will be shown as expense in income and expenditure in income and expenditure में 80,000 रुपे हम as expense दिखाएंगे आप दोनों ही examples में चीज़ देखिए अगर previous year से related था या next year से related था तो हमने उसको क्या कर दिया exclude किया और this is what the actual basis से कि सिर्फ current year से related ही expense या income हमको recognize करने है चेक है चले तो अभी तक मैं एक summary त्यार करूँ जड़ा साथ-साथ यहां पर करता हूँ अभी आप मत करिए इसको time दूँगा हमने देखा amount paid जो भी था उसमें से हमने क्या किया minus कर दिया outstanding paid of last year पहले example में yes or no और फिर हमने उसमें से क्या minus कर दिया prepaid expense of next year यह हमने इसमें से अभी तक minus कर दिया hopefully यहां तक आपको कोई doubt नहीं है चले अब इसके बाद third example लेता हूँ अभी आपको वह note नहीं करनी थी summary salary paid during the year one lakh fifty thousand during the year हमने दे लाख रुपे salary पे करी salary outstanding at the end of year 20,000 मैंने आपको क्या बोला if any actual basis क्या कहता है if transactions related to current year are included current year से related जितनी चीज़े है वह सारी consider आपको करनी है आप एक बात बताओ जो outstanding at the end of the year ये किस से related है current year से related है तो यहां पर salary paid कितना है हमारा एक लाख पचास हजार इसमें आप add कर दोगे outstanding at the end क्यों कर दोगे बताओ क्या logic है उसके पीछे क्यों क्यों क्योंकि ये current year से related है इसलिए हमने उसको क्या कर दिया add कर दिया तो हमने दिखा हमने क्या किया add outstanding expense at the end of year जो at the end of year outstanding expense है उसको हमने क्या कर दिया add कर दिया example 4 अगर आप दिखें suppose मैंने आपको बताया salary paid during the year salary paid during the year एक लाख रुपए ठीक है और मैंने आपको बुला prepaid salary in the in the beginning prepaid salary in the beginning आपका 30,000 रुपीज prepaid salary in the beginning 30,000 रुपीज इसका मतलब क्या है prepaid salary in the beginning के अगर आप बात करें तो prepaid salary in the beginning का मतलब क्या होता है इसका मतलब है salary of current year paid in last year current year की salary जो हमने पे करी किसमें last year में prepaid का मतलब क्या होगा advanced salary advanced salary in the beginning मतलब साल की शुरुवात में हमने पता है कि कुछ salary हमने advance में पे कर रखी है या इसको हम दूसरे angles में बोल सकते है prepaid salary add down end of previous year पिछले साल के end में या साल की शुरुवात में एक ही बात है तो अगर पिछले साल के end में कुछ advance salary pay की गई थी तो tell me पिछले साल के end में advance थी तो वो किस से related थी अरे यार पिछले साल के end में अगर advance थी तो obviously não current year ठी Curry थी with related होगी इसमें add कर देंगे prepaid salary of last year, कितनी? 30,000, तो यहां पर जो expense book होगा, वो कितना होगा? एक लाग 30,000, will be shown as expense in income and expenditure, तो आपने दिखा है, मैंने add कर लिया, prepaid salary, add term, end of previous year, पिछले साल के end में जो है, उसको add किया, मैं basically आपको, यह जो चार कहानियां हम सुनाई हूँ, basically, जिसे आपने बड़े patience के साथ सुना भी अच्छी बात, आपको मैं क्या बताना जा रहा था, मैं सिर्फ actual basis आपको समझाना जा रहा हूँ, कि जो current year से related है, सिर्फ उसे consider करना है, if something is related to previous year or upcoming year, it will be completely ignored, it will not be considered for income and expenditure account, आप मैं यह चारो examples, जो मैंने आपको दिये, इसको मैं यह summarize कर रहा था, हमने amount पे गया, कोई भी expense है, amount paid अगर last year का है, amount outstanding paid off last year, outstanding expense था, कुछ last year का, इस साल पे गया है, तो current year से related नहीं है, वो last year से related था, इसलिए मुझे उसे consider नहीं करना, मैंने उसे minus किया, same way prepaid expense out of next year, outstanding expense at the end of year, prepaid salary at the end of previous year, हम इसको properly summarize करता हूँ, ध्यान से देखिए, होगा क्या, अगर मैं expense के point of view से बोलो, बड़े ध्यान से समझना, मैं आपको properly एक detail में सारी चीज़े summarize करके समझा रहा हूँ, amount paid during the year, during the year, जितना भी हमने amount pay किया है, चीक है, उसमें आप add कर देंगे, outstanding at the end of year, जितना end of year में outstanding है, उसको हम क्या कर देंगे, add कर देंगे, क्यों, बताओ, क्योंकि ये related है, current year से, चीक है, but अगर outstanding है, outstanding था, at the end of previous year, या मैं बोलू, outstanding था, at the beginning of year, तो इसको हम क्या कर देंगे, minus कर देंगे, क्यों, क्योंकि ये related है, previous year से, हाया न, इसके पात, अगर, prepaid है, at the end of year, मतलब इस साल के end में हमने advance पे कर रहा है, उस expense का, तो वो अगले साल से related है, उसको हम क्या करेंगे, बेटा, minus करेंगे, क्यों, क्योंकि ये क्या हो गया, related to next year, ठीक है, और अगर prepaid था, पिछले साल के end में, प्रिपेट, at the end of, previous year, या मैं कहूं, प्रिपेट है, in the, beginning of year, तो हम उसको add कर देंगे, क्यों, क्योंकि वो related to, current year है, और यह जो amount, फिर net बचेगा, यह दिखाया जाएगा, to be shown as, expense, in, income and expenditure, आप हमेशा इतनी बस ही बात ध्यान रखिए, outstanding है, end में, वो plus होगा, outstanding है, beginning में, वो minus होगा, outs, prepaid है, मतलब advance पे कर रखा है, कब, at the end of the year, तो minus, और in the beginning, तो वो plus, यह at the end है, तो related to current, next year होगा, at the beginning था, तो related to current, यह होगा, और यह जो मैं आपको बता रहा हूँ, यह सिर्फ expense के लिए नहीं होगा, यह चीज़े, income के लिए भी equally apply होगी, ठीक है, बट income में जाने से पहले, मैं एक आची चीज़ और discuss करना चाहूँगा आपसे, तो hopefully आपको यह concept जो है, वो clear हुआ, अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज़ समझे, जब भी बात आती है, outstanding expense की, तो outstanding expense जो है, वो firm के लिए क्या है, वो firm के लिए क्या है, liability, organization के लिए outstanding expenses जो है, वो क्या होते है, liability होते हैं, लेकिन, pre-paid expenses की अगर बात आती है, तो pre-paid expenses क्या होते हैं, assets होते हैं, जस्ट, आगे हमाई later on का हो आएगा, तो मैंने सूचे हैं, discussion करें, इस पर खतम करें, तो hopefully आपको यह सारी की सारी चीज़े समझ में आ चुकी हैं, अब, देखें, suppose आपको कुछ information ऐसे given है, salary, paid, 2,00,000, चीज़े हैं, 1 April 2018, 31 March 2019, चीज़े हैं, outstanding salary, prepaid salary, इसी तरीके से question में आपको given होता है, 10,000, 20,000, 8,000, 25,000, चीज़े हैं, तो हमें किस तरीके से क्या करना है, सबसे पहले, जो recipient payment है, उसमें आपका salary paid expense site दिखरेगा, कितना, 2,00,000, payment site, अब आता है, income and expenditure में, income and expenditure में हमें salary को क्या दिखाना है, expense दिखाना है, yes or no, अब expense दिखाने तो उसके लिए आपको working note में आना पड़ेगा, paid, फटा फट कितना, 2,00,000, मैंने आपको पताया था, outstanding अगर, beginning में है, outstanding in the beginning, तो उसे क्या कर दो, minus, कितना, 10,000, but अगर outstanding at the end है, तो उसको हम क्या कर देंगे, plus कर देंगे, कितना, 20,000, same way prepaid, अगर in the beginning है, मतलब साल की, शुरुवात में है, चेक है, तो हम इसे क्या कर देंगे, add कर देंगे, जबकि prepaid, at the end है तो, वो क्या हो जाएगा, minus हो जाएगा, yes or no, sure, तो अब इससे आप 2,28,25,35, minus 5, यह आगया, 1,93,000, तो यह 11,93,000 जो है, आपका income and expenditure में show हो जाएगा, यह पूरा का पूरा process मैंने आपके साथ जो discuss किया था, यह salary या कोई भी expense इसी तरीके से delaying होगा, अब इसको हम balance sheet में भी दिखाएंगे, कैसे ध्यान से देखें, दो balance sheets आप देखेंगे, generally NPO में बनती है, एक opening एक closing, तो एक balance sheet जो बन रही है, एक April 2018 को, मैंने भी आपको बताया था, outstanding expense जो है, वो liability होता है और prepaid expense asset, तो जो भी prepaid expense है, beginning में, मतलब साल की शुरुवात में, कितना है, 8000 रुपर, वो यहाँ आ जाएगा, और जो outstanding salary है, outstanding expense है, वो liability side आ जाएगा, कितना 10,000, salary लिख सकते हो, मैंने expense लिख दिया, ऐसी जो balance sheet बनेगी, 31 March 2019 को, उसमें भी क्या होगा, asset, prepaid salary हम दिखाएंगे, कितनी, prepaid salary होगी हमारी 25, और जो हमारा liability side है, यहाँ पर हम लिखेंगे outstanding salary, कितनी 20, ठेक है, तो इस तरीके से, कोई भी expense, मैंने salary लिया है, same way आपका rent हो सकता है, कोई भी expense जो होगा, वो इस तरीके से deal in किया जाएगा, और उसका सीधा fundamental rule मैंने आपको बता दिया, outstanding at the end, plus कर दो, beginning है, minus कर दो, prepaid at the end, minus कर दो, beginning है, add कर दो, और क्यूं, वो तो मैं आपको सबसे पहले बता रहा था, that is the complete accural concept, यह accural concept जब तक आप नहीं समझोगे न, आगे चीज़े आपको समझने में दिक्कत होगी, इसलिए आप इसको बहुत अच्छे से समझ लीजे, कि accural basis exactly है क्या, तो हमने expenses का treatment सीख लिया, कि expenses का treatment किस तरीके से हमें करना है, अब ध्यान से देखिए, there is also another way out, वो भी आप यहां पर सीख लिजे, आप चाहें तो memorandum, memorandum expense account भी बना सकते हैं, यह क्या होता है ध्यान से देखिए, इससे भी आप अपने answers निकाल सकते हैं, उसमें फिर यह जो आप plus minus करते हैं, आपको यह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चैकें, देखिए, outstanding expense क्या होता है, liability, liability का balance credit, तो यहां हमने लिखा balance PD, this balance PD is what outstanding expense in the beginning, और उसका balance CD यहां पर, this is what outstanding expenses at the end, साल के end में जो outstanding expense है, उधर credit में क्यों लिखा था, क्योंकि liability होता है, same way यहां पर balance BD, अब कहोगे, एक एक हमने BD CD, यह पिटा, वो as such working note account है, इसलिए मैंने इसके साथ लगा है, memo random मतलब इसका कोई dual aspect concept नहीं है, यह क्या दिखा रहा है, prepaid expense in beginning, साल की शुरुवात में जो prepaid expense है, ठीक है, क्यों, क्योंकि prepaid expense क्या होते है, asset, फिर यहां मैंने लिखा balance CD, यह क्या है, prepaid expense at the end, जो साल के end में, ठीक है, जो भी आपने pay किया साल भर में, क्या entry क्योंकि, expense account debit to, cash, तो यहां पर, आपने लिख दिया cash, जो भी आपने साल भर में pay किया, यह recipient payment लिख दिया, this is paid, ठीक है, तो आप, देखेंगे, यहां पर, आपका income and, expenditure जो है, वो as, balancing figure, that is, जो amount due है, वो आएगा, ठीक है, और यह कुछ चमतकार नहीं, अगर आप देखें, paid है, मैं थोड़ा pen change कर लेता हूँ, यहां आपने क्या लिया paid, इस side आपने क्या क्या लिया, prepaid expense in beginning, आप देखो, prepaid expense in beginning, क्या हो रहा था, प्लस हो रहा था, जेकें, तो अगर आप देखें, cash में prepaid expense in beginning, same side है, तो प्लस ही हो रहा है, आया ना, outstanding expense at the end है, दूसरी चीज़ यहां पर, तो आप देखें, outstanding at the end of year, देख रहा है, यह भी क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, और वो देखें, वो यहां पर क्या हो रही है, minus हो रही है, हाँ यह ना, तो obviously जो balance बचेगा, वो क्या बचेगा, income to be shown in in command, expenditure account, ठीक है, तो यह आपने मनाया memorandum expense account, यह figures एक बर मैं put करके आपको दिखा भी देता हूँ, ताकि आपको मेरे पर doubt रूट ना हो, memorandum, पता है नहीं होता है क्यों हो, memorandum salary account, चली, सबसे पहले, balance, bd, वो लिखने की जरुवत नहीं है, आपको सीधे मतलब, outstanding लिख रहो आप, सीधे आप figures टालतो, 10 और 20, सीधे 10, नीचे brackets में कुछ लिखने की जरुवत नहीं है, balance cd, कितना? 20,000, ठीक है, फिर prepaid का balance bd, cd, तो कितना? 8 और 25, ठीक है, फिर हमने pay कितना किया था? 2,00, तो यह आप देखे, 2,00, 8,000, यहां भी कितना आना चाहिए? 2,00,28,000, तो यहां income and expenditure आपका बचेगा, balancing figure 1,93,000, ठीक है, मैंने आपको दोनों तरीके बता दी, आप account से करना चाहो, account से कर लो, statement से करना चाहो, statement से कर लो, लेकिन कर लो, ध्यान दोनों रखो, ज्यादा बेटर रहेगा, कई बार memorandum expense account भी पूछ लिये जाते हैं, अब आपने main concept समझ लिया है, इसके बाद की videos आपके लिए बहुत normal रहने वाली, यह अगर आपने समझ लिया है, ठीक है, थोड़ा से concentration से एक बार दुबारे revise कर लिजे, thank you so much, Hello friends, welcome back, NPO के second part में आपने मेरे साथ discussion किया था, expenses के उपर, अब हम अपने discussion करने जा रहे हैं, income के उपर, income को किस तरीके से treat किया जाता, और income में भी basically अगर मैं बात करूँ, तो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, subscription के उपर, बहुत important topic, पूरे question में almost one-fifth weightage इसी की होती है, बड़े ध्यान से देखेगा, subscription सबसे पहले होता है, it is the amount paid by the members of NPO at regular, interval, एक regular interval पर जो members of NPO amount pay करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, subscription, देखो होता क्या है, NPO क्या है, एक organization जो किसी social activity के लिए काम कर रहे है, social purpose के लिए, तो NPO जो है, वो क्या करती है, अपने members बनाती है, और अगर किसी को भी NPO का member बनना है, तो उसको एक regular amount, regular amount का मतलब एक fixed amount, एक regular interval पर, मतलब एक fixed time interval पर pay करना होता है, say 5000 yearly, या 1000 monthly, कुछ paid can be, तो it is the amount paid by the members of NPO, at regular interval, to maintain, या continue, membership, in such NPO, और मैं आपको बताओं, this is the main source of income for any NPO, किसी भी NPO के लिए, एक main source of income यही होता है, it is the main source of income for NPO, अब इसकी accounting की हम बात करते हैं, कि कैसे इसकी सारे accounting की जाएगी, quite simple, आईए, सबसे पहले, income है, subscription, income बोलो है, subscription आप interchangeably use होगा मेरे से भी, तो subscription जो है NPO को receive होगा, तो अगर हम बात करें, receipt and payment account की, receipt and payment account में, यह किस site साही record होगा, debit site, और क्योंकि receipt and payment account cash basis पे बनता है, तो debit site क्या आएगा, subscription received during the year, जितना साल भर के अंदर subscription receive हुआ है, वो receipt and payment में debit site आएगा, yes or no, जेगा notes बनाने में कंजूसी मत करना बता रहा हो, और relax हो के समझो, चाहूं तो मैं इसे जल्दी भी पढ़ा सकता हूँ, लेकिन उसका फाइदा नहीं है, अभी आपको समझ में आ जाएगा फिर बाद में दिक्कत है, इसलिए बहुत अराम अराम से इस chapter को पढ़ेंगे, सबसे अराम से इस chapter को पढ़ाऊंगा मैं आपको, तो debit site हमारा, subscription आ गया, यह क्या दिखा रहा है, कुन सा amount है, this indicates amount received during the year, but अगर मैं बात करता हूँ, income and expenditure account में, क्या आएगा, income and expenditure account में, सबसे पहले क्योंकि यह income है, तो हम इसे किस side record करेंगे, yes undoubtedly credit side record करेंगे, यह बनता किस basis पे, due basis पे, तो, income and expenditure account में, income and expenditure account में, credit side, आपका, subscription आया, but यह जो subscription आया, that is on due basis तो यहाँ पे आएगा, subscription due, during the year, जितना साल भर के अंदर, subscription due हुआ है, अब यह due during the year, कैसे निकलेगा, same way जैसे आपने expenses due निकाला था, कैसे, ध्यान से देखिए, आप मैंने कहा था था ना, 80% चीजें, हम इसके already कर चुके हैं, देखें, subscription, received, during the year, जितना भी आपको, during the year, subscription, receive हुआ है, मैंने आपको, last video में एक बात बताई थी, अगर, outstanding at the end है, तो वो, current year selected है, उसको, add कर तो, same way यहाँ पर, add, outstanding, subscription, at the, end of year, साल के end में, जितना outstanding है, क्योंकि वो current year selected है, तो उसे क्या कर देंगे, add, reason यहार बता चुको है, NPO part 2 में, hopefully आपको याद है, नहीं याद है, तो एक बार revise करो, जितना beginning में होता है, outstanding, outstanding जो beginning में होता है, वो last year selected होता है, तो उसे हम क्या करते है, minus, outstanding subscription in the beginning, जो है वो, minus कर देंगे, आया न, अरे यही बता है था न, कि outstanding, तुम्हारी यादत अच्छे से पता है, भूल गए होगे, इसलिए मैं बार बार लिख रहा हूँ, outstanding closing में है, end में है, उसे add, और जो opening में है, उसे minus, हाया न, क्यों, क्योंकि closing वाला इस साल से लेटेड है, opening वाला last year से लेटेड है, prepared में क्या बता है था, जो at the end है, उसे, या closing में उसे minus, क्योंकि वो अगले साल के लिए advance किया, बट जो साल की शुरुवात में था, उसको हम क्या कर देंगे, add, क्योंकि जो साल की शुरुवात में है, मतलब पिछले साल के end में है, और पिछले साल के end में मिला होगा तो, इस साल के लिए मिला होगा, एकदम साही, तो यहां पर हम minus कर देंगे, prepaid, subscription, at the end of year, at the end of year जो prepaid subscription है, वो हम क्या कर देंगे, minus, जबकि add कर देंगे क्या, prepaid, subscription, in the beginning, जितना साल की शुरुवात में था, उसको हम add कर देंगे, ठीक है, तो वही चीज जो आपने expense में की थी, वही हमारी subscription के लिए follow होती है, हाँ, अब थोड़ा समय आपको यहां पर, करता हूँगा, उससे बहले एक चोटा सा example करवा देता हूँ, चले, एक चोटा सा example कर लेते हैं, ताकि जो चीजें अभी तक करी हैं, उसमें कोई doubt ना रहे, recipient, payment account, आपको debit site देख रहा है, subscription, से, 1 lakh रुपीस, ठीक है, 1 April 2018, 31 March 2019, ठीक है, subscription, outstanding, subscription, advance, advance मतलब, सर इतना गया गुजरा समझते हों, को हमें advance नहीं पता होगा, अरे पता है यार, क्यों, 8000, 12000, चलो, question हो गया, बातों बातों हमारा, question मैं लिख दिया, हमें बताने है, income and expenditure में कितना जाएगा, तो, solution, बताओ, received, during the, year, कितना हुआ है, एक लाक रुपे, इसमें, add कर देंगे, outstanding subscription, जो, साल के end में है, ठीक है, तो add the end हमें कितना दिख रहे हैं आपर, हट, यह आपका, suppose एक अप्ति स्मार्च उनिस को है, कितना दिख रहा है, 15,000 रुपे, वह इसमें हम क्या कर देंगे, add, minus करेंगे, outstanding subscription, in the, beginning जो है, कितना, 10,000 रुपे, minus, advance, add क्लिक दिया मैंने, चलो कुछ नहीं होता, prepaid, subscription, in the beginning जो होता है, वह add होता है, कितना, 8,000, और, minus, जो कि prepaid, subscription, add the, end होगा, कितना होगा, अरे बोलो भई, 12,000, ठीक है, तो यह minus, तो 15, और 28, 22, एक लाख, एक अजार, तो यह जाएगा, हमारा income and, expenditure account में, तो यहां पर, income and, expenditure account, credit, debit, यहां हमने लिखा, subscription, एक लाख, एक हजार रुपे, ठीक है, अब इसी चीज़ को, जैसे आपने वहाँ, memorandum expense बनाया था, यहां पर हम बना सकते हैं, memorandum subscription account से, सीख लीजे, क्योंकि कई बर exam में, यह account टलक्स से पूछ लिया जाता है, ध्यान से देखो, उससे पहले भी मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा, ध्यान से देखिए, जो हमारा, outstanding subscription होता है, जैक है, देखो आप एक छोटी सी चीज़ समझ लो, outstanding अगर, expense है, अगर कोई outstanding expense है, तो इसका मतलब क्या है, due but not paid, due but हमने pay नहीं करा, तो वो एक तरह से हमारी liability होती है, बट अगर outstanding हमारी income है, तो इसका मतलब होता है, due but not received, तो यह हमारे लिए एक तरह से क्या होता है, asset होता है, तो यहां पर outstanding subscription जो है, it's a income, तो outstanding subscription हमारे लिए क्या है, asset है, क्या है, जबकि हमने part 2 में देखा था, outstanding expense थे तो वो क्या थी, liability, यह थोड़ा साब को ध्यान रखना है, same way, अगर prepaid expense होता है, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, due, sorry, not due, but paid, in advance, due नहीं हुआ, बट हमने advance में pay कर दिया, not due, paid in advance, ठीक है, तो यह जो है, हमारे लिए asset होता है, अगर prepaid income है, तो इसका मतलब क्या होता है, not due, but received, due नहीं हुई, बट हमको receive हो गई, तो यह जो है, हमारे लिए क्या होती है, liability होती है, तो same way यहाँ पर अब subscription in advance है, वो हमारे लिए क्या है, liability है, वो हमारे लिए क्या है, liability है, तो अब ध्यान से देखे जरब, यह चोटा साबको, hopefully कोई दिक्कत नहीं है, जो हमारी balance sheets बनेंगी, जैसे वहाँ पर मैंने आपको बताया था, balance sheet, जो हमारी balance sheet बनेगी, एक अपरेल 2018 को, opening, और एक, जो बनेगी balance sheet, 31 March 2019 को, तो जो subscription outstanding है, वो आपके लिए asset है, तो आप उसे asset side दिखाएंगे, subscription outstanding, subscription outstanding, and what will be the amount tell me, obviously जितना है, 10,000 and 15,000, तो हमने यहां लिख दिया, 10,000 and, wonderful, 15,000, and on the liability side, liability side जो है, वो हमारा क्या जाएगा, prepaid subscription, prepaid subscription, ठीक है, कितना, liability advance 8,000 और 12,000, तो हमने यहां लिख दिया 8,000, यहां हमने लिख दिया कितना, 12,000, ठीक है, तो यह आपने उसकी balance sheet presentation भी देख ली, main, please, गलती से भी इस चीज़ को मत भूल जाना, जो मैंने आपको बताई है, यह बहुत important है, this is very important, ठीक है, यह आपकी बहुत help करेगी आगे भी, ठीक है, highlighter आप भी रखा करें, अच्छा रहता है, चलिए, मेरे पास all elements है, तो यह हो गया, अब मैं आपको account बता रहा था, ध्यान से देखिए, you can make a memorandum subscription account मैंने आपको बताया था, memorandum word कब आता है, जब उसका dual aspect accounting से कोई लेना देना नहीं होता, that is for working note only, credit debit, सबसे पहले, outstanding subscription क्या है माई लिए, asset, और यह भी तो बताया था, asset है, ठीक है, तो asset का क्या होता है, debit balance, तो यहां हमने लिखा balance BD, यह क्या है, opening balance of outstanding subscription, यहां लिखा balance CD, यह क्या है, closing balance of outstanding subscription closing balance of outstanding subscription ठीक है, अब prepaid जो है, वो में लिए liability होती है, तो उसका credit balance होगा, तो यहां balance BD, that is opening balance of advance subscription, prepaid subscription, कुछ भी बोलो, और यहां पर क्या लिखेंगे, balance CD, that is closing balance of advance subscription, अब जितना भी आपको subscription during the year, receive हुआ होगा, that will be cash account, ठीक है, यह क्या है, received during the year, क्या इन्ट योगी निका more, cash account debit to subscription, subscription, subscription credit होगा न, तो यहां जो आपका balance बचेगा, वो क्या बचेगा, income and expenditure account, चेक है, अब ध्यान से देखिए, यहां पर भी वह ही अगर आप देखें, received में मैंने opening outstanding, opening advance add कर दिया, और closing outstanding add कर दिया, यही दो add होते हैं, और क्योंकि यह receive है, यह दोनो add होगा है, opening outstanding और closing advance minus होगा opposite side है, तो obviously income and expenditure बचेगा, चलिए, अब यह पूरा memorandum subscription account है, अब जो आपके पास question था, उसके figures put करते हैं, एक memorandum subscription account बनाते हैं, memorandum, subscription account, credit, debit, सबसे पहले, opening outstanding, balance PD, 10,000 और 15,000, 10,000, balance ED, 15,000, फिर, opening advance, कितना था भाई, आठ और 12, दोनों ही लिख लेता हूँ, 8,000, और यहाँ, 12,000, उसके बाद, यहाँ पर हमारा क्या आएगा, cash account, कितना receive होता है, एक लाक थान, हाँ, 100,000, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा, income and, expenditure account as, balancing figure, एक लाक, एक हजार, 23, एक लाक, 23,000, ठीक है, यह balancing figure आएगी, तो यह रहा memorandum, subscription account भी आपने इसमें बनाना, सीख लिया, अब आपने, expense और income का treatment सीख लिया, income में भी basically, आपने मेरे साथ, subscription का जो है, वो सारा का सारा treatment सीख लिया है, इसके बाद, जो next video है, उसके अंदर में आपके साथ, subscription के कुछ different, different cases होते हैं, different, different cases क्या, वो बहुत अलग अलग तरीके से कई बार question में information ले देता है, expenses के case में ऐसा नहीं होता, बट हाँ, subscription के case में different, different तरीके से हमें कई बार information प्रोवाइट की जाती है, तो अगर different, different तरीके से कैसे information दे सकता है, और उसे फिर कैसे हमें deal in करना है, वो मैं आपके साथ next video के अंदर discuss करूँगा, ठीक है जी, तब तक के लिए यहां तक का सारा revise कर करके रखें, हर अगली वीडियो से पहले पिछला आपका पूरा अच्छे से revise होना चाहिए, ठीक है तब ही आपके लिए वो fruitful है, otherwise next video में आपको problem होगी, ठीक है जी, so hopefully आपको वीडियो पसंद आई, don't forget to thumbs up, thank you so much, Hello friends, इस पार्ट के अंदर हम discuss करेंगे various cases of subscription कोशन जो हमें कोशन में देखने को मिलते हैं, आई, एक normal accounting treatment में आपको सिखा दिया था, outstanding at the end a plus, outstanding in the beginning a minus, prepaid at the end a minus और prepaid in the beginning है तो, plus, ठीक है, चलिए, अब किस-किस तरीके से information हमें देखने को मिल सकती है, और उसमें हमें क्या करना है, उसकी पुरबात करते हैं, case number two, suppose, आपको receipt and payment में, information है, इस तरीके से, subscription, years में divide करके, 16, 17, 17, 18, and 18, 19, ठीक है, यहां पर 5,000, यहां 30,000, और यहां 8,000, तो टोटल हो गया, 43,000, ठीक है, यह recipient payment account आपका है, for the year, and dedicate this March 2018, ठीक है, नीचे आपको adjustment के अंदर, कुछ information given है, subscription, outstanding on, 31st March 2018, rupees 10,000, और फिर आपको given है, subscription, in advance, in beginning, rupees 7,000, ठीक है, इस तरीके से information आपको given है, सबसे पहले, 31 March 2018, का अपका recipient payment account है, आपको जो total subscription मिला, during the year, वो कितना मिला है, 43,000, rupees मिला है, बड़े ध्यान से देखेगा, जो मैं आपको बताना चाला हूँ, अब आपके पास subscription outstanding और 31 March 2018 है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है, subscription outstanding at the end of year, बोल सकता हूँ, अरे निकम्मो, ध्यान से देखो, 31 March 2018 है ना, तो यह उसी दिन outstanding at the end of year है, और in the beginning है यह 7,000, अब subscription outstanding in the beginning का है, at the end of the year तो है, क्या beginning में कुछ outstanding था, और था तो कितना, तो अगर इस तरीके से आपको information given है, दीखें, यह हमारा current year था 17-18, जिसमें हमें 16-17 का भी premium मिला है, यह subscription मिला है कितना, 5,000 रुपे बताया ना, इस साल के लिए कितना मिला है, 6,000 रुपे, यह question के अंदर हमें बताया क्या है, तो यह जो पिछले साल का amount आपको इस साल मिला है, इसका मतलब क्या है, कि यह क्या था पिछले साल, outstanding था, subscription outstanding in the beginning, यही मतलब हो ना इसका, हाया ना, कि अगर पिछले साल का amount, मुझे 31 March 2018 के recipient payment में मिल रहा है, इसका मतलब यह पिछले साल क्या था, outstanding था, same way, यह जो 1819 का amount आपको देख रहा है, 80,000 पर यह क्या indicate कर रहा है, यह indicate कर रहा है, subscription in advance, for next year, यह आपका हो, at the end, इस साल के end में, जो advance subscription है, जो हमने pay, 1718 ना भई, 1718 में 1819 का देख रहा है, मतलब हमने अगले साल के लिए pay किया, तो this is subscription in advance, at the end, beginning आपके पास आगया, outstanding, outstanding at the end आपके पास थाई, subscription in advance, beginning आपके पास थाई, at the end आगया, अब आप सारी चीज़े निकाल सकते हैं, कैसे, देखें, received, during the, year, कितना, 43,000, इसमें हम add करेंगे, subscription, outstanding, at the, end, कितना करेंगे, 10,000, फिर, minus, subscription, outstanding, in the, beginning, कितना, 5,000, फिर, minus करेंगे, subscription, in, advance, at the, end, कितना, 8,000, और फिर, plus करेंगे, subscription in advance, at the, beginning, earning, कितना, 7,000, ठीक है, 17,30, 47,000, यह कहा आ जाएगा आपका income and expenditure account में, तो, इस case में, जो आपका income and expenditure बनेगा, उसके अंदर, जो आप credit site पर subscription लिखोगे, वो कितनी लिखोगे, 47,000, ठीक है, और जो आप balance sheet बनाएँगे, यह आपकी reference के लिए मैं बार बार लिख रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना है, full flash question करने में, आप भी लिखो, यह नहीं कि आता तो है छोड़ो, अगर आप ऐसा कर लो तो गलत कर रहा हूँ, this March 18, asset site, आता तो मुझे भी यह देखो, बढ़ मैं भी लिख रहा हूँ न, very good आप भी लिखो, outstanding कितना, 10,000, liability में, subscription in, advance, कितना, at the end, कितना है भाई, 8,000, फिर, यहां asset में, subscription outstanding, कितना, 5000, और यहां liability में, subscription in advance, कितना, नीचे given है, 7,000, ठीक है, तो यह सारी चीज़ हमने देखी, कि अगर इस तरीके से information है, तो हमें कैसे उसे utilize करना है, चलिए फटाफट इसको आप fast note करिए, फिर next case में आपके साथ लेता हूँ, चलिए, case 2, अपने के आप case 3 देखते हैं, Suppose receipt and payment है हमारे पास, for the year 31st March 2018, उस same way आपको subscription के बारे में information given है, मैं बड़े ध्यान से एक एक चीज़ सुनिया और समझी, 2016, 17, 17, 18, 18, 19, 10,000, एक लाक, 7,000, टोटल एक लाक, 17,000, ठीक है, चलिए, adjustment में आए, subscription, outstanding, 14, 2017 को और, 31 March 2018 को, यहां पर 8,000, sorry, यहां पर है आपके पास, बड़े ध्यान से देखेगा जो मैं आपको बताना चाहरा हूँ, 11,000, और, यहां पर आपके पास है, say, 15,000, फिर आपको नीचे गिवन है, subscription, in, advance, at the, beginning, रुपीज, 4,000, चलो, बड़े ध्यान से देखेगा, अब, जितना question मैंने आपको case 2 में समझाया था, आप उस हिसाब से करने बैट गए, उपने का, सर ने जो सिखाया था, उस हिसाब से तो यह subscription outstanding, in the, beginning है, आया न, यही सिखाया आपको भी, और यह क्या है, subscription, in advance, at the, end, यह सोनो, पक्का, अब, आप नीचे आये, subscription outstanding on 14 2017, आप तो बोल पड़े, यह क्या है, यहाँ पर भी given है, कितना given है, 11,000, जबकि जो सर ने सिखाया था, उस हिसाब से outstanding in the beginning, तो कितना होना चाहिए, 10,000 होना चाहिए, यही दिक्कत आ रही है, बाकी question तो आपको कोई दिक्कत नहीं लगी, आपने का, कि यह जो है, subscription outstanding at the end है, जिसके बारे में मैं अच्छे से पताए कि यह क्या होगा बताओ, प्लस होगा, very good, और यह advance in the beginning है, इसकी तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं दिक्कत इसकी हैं, अब ध्यान से देखें, आपने एकदम सही पैचाना, आप अपने तरीके से करना शुरू करें चला, subscription received during the year, कितना हुआ, एक लाख 17,000, plus subscription outstanding at the end of year, at the end of year कितना है, 15,000, अब, अब subscription outstanding in the beginning, यही है न, अब subscription outstanding in the beginning, उधर 10 दिख रहा है, इधर 11 दिख रहा है, क्या करें, आपको लेना है 11,000 रुपे, देखो, मैं आपको छोटा सा, क्यों मैं बता रहा हूँ, 11,000 एक्जांपल से समझाता हूँ, see, यह 11,000 रुपे जो है, यह दिखा रहा है कि, 14 2017 को genuinely जो है, आपके 11,000 रुपीज जो थे वो, outstanding थे, कितने outstanding थे आपके, 11,000 रुपीज outstanding थे, जबकि यह recipient payment account है, जो कि बनता किस पे basis पर है, cash basis पर बनता है, किस basis पर, cash basis पर, cash basis मतलब कितना पैसा आया, थे तो आपके 11,000 ही outstanding, but out of that, आपको जो receive हुआ, अभी receive 10,000 हुआ है, मतलब, जी हाँ, आप सही सोच रहे हैं मतलब, कि out of, outstanding amount of last year of rupees 11,000, we have received only outstanding amount of rupees 10,000, still 1,000 is outstanding, still 1,000 outstanding है, in respect of, last year balance, last year का अभी भी 1,000 रुपे क्या है, outstanding है, अग्दम सही सोच रहे हैं, तो उसका क्या करेंगे, सर्जो 1,000 रुपे आपको उससे मतलब ही नहीं, आप क्या लेते हो, outstanding in the beginning, कितना है, वो 10 है या 11 है, 11 है, सीधी सी बात हमने यह 11 लिया, अगर यह 11 given ना होता, तो हम 10 ही लेते, जैसे पिछले case में आपने देखा, कि कुछ नहीं given था नीचे, तो मैंने 5 ही लिया, क्योंकि मैंने फिर यह माना कि जितना outstanding था, वो सारा का सारा इस साल आ गया होगा, बट अगर question में specific information है, कि outstanding in the beginning इतना था, और यहां भी information है, तो इसका मतलब इसमें से आपको इतना ही मिला है, outstanding genuinely कितना था, 11,000 था, hopefully आपको doubt clear है, तो यह 10,000 की जो figure है, यह मेरे लिए फिलहाल कोई relevance नहीं रखती, ठीक है, no relevance right now, later on रखेगी अभी एक चीज और से कहूँगा आपको, ठीक है, चलिए, इसके बाद हमें add करना है, subscription in advance in the beginning, तो beginning में कितना था भाई, 4000 रुपे, minus subscription in advance at the end, कितना था, 7,000, ठीक है, 11,78 रुपे, 1,18,000 रुपे, जो हमारा income and expenditure के अंदर चला जाएगा, अब ध्यान से समझे जो मैं आपको समझाना चाहा रहा हूँ, मैंने आपको बोला यह फिलाल relevance नहीं रखती, ठीक है न, लेकिन, क्यों नहीं रखती और कब रखेगी यह दोनों बाते बताऊँगों, बड़े ध्यान से समलना अब वीडियो इंटरस्टिंग हो जाएगा, अगर आपने ध्यान दियाओं मैंने यहां वर लिखा था, subscription outstanding on, बड़े अराम से एक एक चीज समझे, अगर मैं यहीं पर एक case 4 ड्राफ्ट कर दों, जिसमें same information है, as case 3, जो case 3 में information थी, वो ही information आपके पास उसमें है, ठीक है, लेकिन नीचे adjustment में आपको given है, एकुपनसरंदे है ठीक है, ठीक है, इस लाइन में और उस लाइन में जमीन आस्मान का डिफ्रेंस है आप दोनों को सेम मत समझे है अगर आप दोनों को सेम समझ रहे हैं तो आपकी गलती है यह अमाउंट सेम है लेकिन लैंग्विज ने बहुत जबर्दस्त धोगा इसके अंदर आपके लिए बना दिया वो क्या आई उसके पर बात करते हैं देखें मैंने यहाँ पर चलो हो गई कलरिंग मेरी पूरी सी यहाँ पर मैंने क्या वर्ड यूज किया था ओन ओन जब वर्ड यूज किया जाता है तो दाट रेप्रेजेंट्स टोटल क्या टोटल क्या रेलिवेंच यह इसको छोड़ो मैंने क्या वर्ड यूज किया था ओन ओन जब वर्ड यूज करते हैं उसका मतलब टोटल जब मैं फॉर लिख रहा हूं, तो फॉर का मतलब होता है, वो सिर्फ एक specific year का है, सर समझ नहीं आ रहा, कहना क्या चाह रहा हूं, बिटा कहना ये चाह रहा हूं, यहां पर, outstanding पिछले साल, opening में कितना था, 11,000, मिला कितना, 10, अभी भी 1000 रुपे क्या था, outstanding था, था या नहीं था, यहां पर closing outstanding कितना था, 15,000, 15,000, में वो 1000 रुपे, जो अभी पिछले साल के आने थे, वो already included थे, क्योंकि word यहां पर लिखा हुआ था, on, on का मतलब क्या हो गया, total, कि on this date, the total outstanding was 15,000, which includes that 1000 of 16,17 as well, but, if you will see, here I have specifically used the word 4, 17, 18, 15,000, and it means, that 1000 of 16,17, जो 1000 रुपे, 16, 17 रुपे का outstanding है, वो इस 15,000 में included नहीं है, तो मैंने कहा था ना, यह जो 9 relevance लिख रहा हूँ, अभी काट भी दूँगा, आपने 11 से 10 को compare किया, आपने जब 11 को 10 से compare किया, आपने का भी भी 1000 रुपे outstanding है, वो 1000 रुपे का outstanding, आपका इस closing value के अंदर add होगा, या नहीं होगा, वो depend करता है कि word on है, या word for है, on है, तो इसका मतलब वो 1000 उसमें already included है, और अगर वो word for है, इसका मतलब वो अभी 1000 रुपीज उसके अंदर included नहीं है, समझ मैं ही बात, on है, तो already included of, already included, for है तो to be included, अभी आपको include करना है, तो अगर मैं यहाँ पर है, मैं इसे subscription account से सिखाऊँ आपको, memorandum subscription account, opening outstanding, कितना लिया था हमने, 11,000, जो closing outstanding है हम इस पर 15,000 ने लेंगे, 15,000 जमा, 1000, कितना लेंगे, 16,000 उपर लेंगे, advance में में कोई दिक्कत नहीं है, BD in the beginning is 4, and 7, 4000, 7,000, ठीक है, इसके बाद आपका cash account, आपको कितना मिला है total, 11,17,000, और यहाँ आपका क्या जाएगा, income and expenditure account as balancing figure, 21, 37, 11, और 7, 18, 11,000, हाँ, होफ़ली आपको मेरी बात समझ में आरी, यही पस difference क्या है कि हमने कितना लिया है, 16, जबकि हमने पिछले case में कितना लिया था, outstanding at the end 15 लिया था, क्यों क्योंकि यहाँ word on था, जबकि इस case के अंदर जो word है, वो क्या use किया गया है, for, पक्का, quit out, इसके अंदर, show, clear है यहाँ तक आपकी सारी के सारी बात है, तो आपने मेरे साथ, तीन cases पढ़े, जब इस तरीके से information है, plain, second page पढ़ा, इस third case पढ़ा, जिसके अंदर, नीचे भी outstanding है, on के साथ है, या उसके बाद आपने देखा किस के साथ है, for के साथ है, hopefully, उमीद करता हूँ कि आप आपको, इसमें अभी तक जितना आपने बढ़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको आप practice कर लीचे, जो भी आप concern book अपनी refer करते है, कोई से accounts में specific book purchase करने की ज़रूती है, past exam questions करें, और मेरी वीडियो देखते रहें, जिक्टे हैं, Hello friends, Welcome back, चलिए, अब मैं आपके साथ, rest of the cases, subscription के discuss करने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, basic cases अभी तक हमारे सारे cover up हो चुके है, the recipient payment account है, हमारे पास 31st part 2019 को, जो कि दिखा रहा है कि हमें subscription receive हुई है, total 80,000 रुपीज की, NPU के 1000 members हैं, और हर member जो है, वो subscription देता है 100 रुपीज की, subscription outstanding in the beginning 5000, advance in the beginning 4000, no subscription in advance at the end of year, और आपको बूला गया, prepare subscription account, सी बेटा, इसमें सबसे पहली चीज आपको, जो यहां पर समझने की ज़रुवत है, वो यह, जब भी आपको, ऐसे गिवन है कि, वुकलब के 1000 members, number of members गिवन हैं आपको, तो जो भी number of members हैं, अगर आप multiply कर दो, subscription amount, तो उसके बाद, जो आपका amount आता है, that is, वो आता है, subscription due, during the year, जो की, कहां पर जाएगा बताओ, very good, कहां जाएगा, income and, expenditure account में, क्योंकि expenditure account इडू बेसिस पर बनता है, तो यहां पर आपको 1000 members किवन है, हर members और पर की subscription दे रहा है, तो subscription due, during the, year, हम निकाल सकते हैं, 1000 members, 100 रपे एक के, तो कितना हो गया, 1,00,00 रपे, यह income and expenditure का amount आपका, अब ध्यान से देखे, हमें subscription account बनाना है, चलिए बनाते हैं, subscription account, अब देखे, subscription outstanding in the beginning कितना था, by outstanding जो होता है, वो असे चोता हैंगा न, याद है, 5000, subscription in advance in the beginning कितना है, 4000, subscription हमें receive कितना हुआ, cash, 80,000, income and expenditure का amount हमारे पास already आ चुका है, कितना, 1,00,00 रुपीज, ठीक है, इसके बाद, at the end, advance कुछ भी नहीं है, तो balance CD, nail, तब आपकी ये balancing figure बचेगी, यहाँ पर balance CD, closing outstanding कितना है, क्योंगे उसके बारे में उसने कुछ भी आपको नहीं बता है, तो यह 1,00,00,00 का total है, और यहाँ आपका आगया, 21,000, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं कि हर बार income and expenditure ये बचे balancing figure, कई बार हो सकता है, cash बचे, कई बार closing outstanding बचे, अभी तक आपने जितने questions में साथ किये थे, सब के अंदर balancing figure जो बच रही थी, वो क्या बच रही थी, income and expenditure, but it is not necessary at all, यह बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, there may be a situation, कि closing outstanding, opening outstanding, something like that, को information अगर particularly missing है, तो वो information बचे, और मैं उस case में आपको advise करूँगा, कि इसी लिए, कि आप सिर्फ और सिर्फ subscription account बना करी उसे निकाले, ठीक है, और इसमें आपने सिर्फ एक चीज़ सीख ली, कि अगर members given है, और amount given है, तो subscription due during the year हमारे पास आ चुका है, उस case के अंदर अगर कुछ निकलेगा भी, तो वो due के अलावा, income and expenditure के अलावा कुछ balancing figure निकलेगी, one of the important case, चलिए, अब मैं आपके सामने एक अलग question इस तरीके का लेने जा रहा हूँ, जो कि exam में हो सकता है, separately four marks का आप से पूछा जाए, यह आपके सारे के सारे concept चेक करेगा, और आपने यह 6 cases कर लिए, तो it's more than sufficient, subscription आपका पूरा का पूरा cover up हो जाता है, तो चलिए, आएए मैं आपके साथ स्टार्ट करता हूँ, एक club है, उसके 300 members है, तो यहाँ पर भी due का amount निकल सकता है, हमें मोटा मोटा idea लग गया, in the general meeting held on 31 December 2017, it was decided to raise the subscription from 200 per annum to 300 per annum, मतलब अगले साल के लिए जो subscription है, 200 रुपे पर बर्ज़र से 300 रुपे हो गया, चेक है, members who have paid in advance will be allowed subscription at old rate, बट अगर किसी ने advance दे दिया है, तो उन्हें पुराने rate से ही charge करेंगे, मतलब पुराना rate कितना है अपना 200 रुपे, note कलो प्लीज बेटा question, हाँ, note होने चीए सारे question सिर्फ समझने नहीं है, notes नहीं बनाओगे तो फायदा नहीं है, subscription received in advance 31 December 2017 को, opening advance है 2000 और opening outstanding कितना है, 3000, subscription in a year on 31 December 2017 was received during 2018, with the exception of those due from 5 members, जितना 2017 में outstanding था, वो सारा received तो हो गया, with the exception of those due from 5 members, मतलब 5 members से receive नहीं हुआ, चलिए, कुछ नहीं होता राम से देखते हैं इसको भी, subscription in a year for the year 2018 in respect of 15 members, अब सारा focus आप देखो members के उपर है, कोई दिक्कत नहीं है, बड़े राम से सारी चीज़े करेंगे, एक दम relax होके, आप बताओ सबसे पहले, subscription, outstanding, in the beginning, कितना है, कैना ही से outstanding in a year, a year का मतलब क्या होता है, outstanding, कितना है, 3000, yes or no, अब एक बात बताओ, 3000 है, in the beginning, तो, कैना ही से, पहले पिछले साल तो 200 रुपे के हिसाब से लगता था, मतलब, 3000 रुपे अगर है, और 200 रुपे एक member का था, तो कही ना कहीं, 15 ऐसे members थे, जिनका, amount, outstanding था, in the beginning, hopefully आपको ये बात समझ में आ गई है, चीक है, इसके बाद वो कह रहा है, subscription, in, advance, in the, beginning, in the beginning, advance है, कितने, advance अपका beginning में है, 2000, yes or no, 2000 रुपे advance है, in the beginning, तो, उन्होंने भी old rate से दिया होगा, मतलब, advance जो है, वो लगबग, लगबग, हमारा, 10 members का आ चुका है, current year के लिए, पिछले साल का जो advance होगा, current year के लिए होगा न, ये बात में आपको already बता चुको, तो अगर हम निकालें एक बार, तोटल, सब्स्क्रिप्षिन, ड्यू, दूरिंग्दा इयर, तोटल सब्स्क्रिप्षिन, कितना ड्यू हुआ, तो आप एक बात समझे, ये तोटल मेमबर्स थे हमारे कितने 300, तोटल मेमबर्स जो थे, वो हमारे थे 300, जिसमें से, advance already paid advance जिनोंने already दे दिया वो कितने members हैं जिनोंने advance already pay कर दिया ऐसे members हैं हमारे 10 तो जो आपके number of members बचे वो बचे 290 अब जो old members हैं वो तो old rates से ही देंगे यह हमने बात कर लिए 10 into 200 question में लिखा हुआ था देखिए आप पढ़के 2000 और जो new members है मतलब जो rest of the members बचे वो new rate देंगे 3,300 रुपे के हसाब से तो अगर मैं यह देखूँ 290 into 300 तो यह आता है आपका 87,000 तो total amount जो due हुआ during the year वो कितना हुआ 89,000 रुपीस का this is due during the year जो कि हमारा कहा जाएगा income and expenditure account में ठीक है opening outstanding पता लग गया opening advance पता लग गया due during the year पता लग गया अब अगर हम बात करें in a year for the year 2018 in respect of 15 members तो subscription outstanding at the end की अगर मैं बात करूँ 15 members ने नहीं दिया तो 15 members और कितने रुपे 300 रुपे के साब से कितना हो गया 4500 लेकिन अगर आप देखें तो जो opening था subscription in a year on this was received during 18 with the exception of those due from 15 members उसमें भी 5 members ऐसे थे जिन्होंने नहीं दिया तो ये भी ये भी outstanding है 5 into 200 हमारा जो amount है वो कितना आ जाता है वो आ जाता है 1000 तो total जो है हमारा कितना हो गया outstanding at the end 5500 अब हमारे पास maximum चीजे आ चुकी है opening outstanding opening advance due during the year outstanding at the end subscription in advance at the end आपको given कुछ भी नहीं है उसकी information तो हम उसको nil माल लेंगे 0 माल लेंगे कुछ भी उसके बारे में उसने हमें information नहीं बताई है question के अंदर तो we will assume it to be nil so now make a subscription account subscription account so you can clearly see what was the opening outstanding opening outstanding was 3000 closing at the end कितना 50 500 ठीक है इसके बाद opening advance was 2000 ठीक है closing advance कुछ भी नहीं है तो that will be nil income and expenditure जो आपका बनेगा that will be 89,000 तो यहां पर आपकी balancing figure आ जाएगी cash तो देखो मैंने आपको कहा था कि अगर due budget already given है तो कुछ भी balancing figure बच सकती है यहां cash account बने तो इस case के अंदर जो हमारा recipient payment account बनेगा उसके अंदर हम subscription दिखाएंगे received कितना 84,500 जो income and expenditure बनेगा उसमें हम credit side के दिखाएंगे subscription account कितना 89,000 ठीक है जो balance sheet बनेगी कब opening वाली 31 December 2017 की उसमें subscription outstanding दिखाएंगे 3000 और subscription in advance दिखाएंगे कितना 2000 रुपे उसके बाद जो balance sheet बनेगी आपकी closing में that is on 31 December 2018 को उसके अंदर subscription outstanding जो आपका आएगा वो आएगा 5,500 रुपीज और यहाँ पर subscription in advance के नाम पर कुछ भी नहीं आएगा तो सारी presentation आपने extract की form में देख ली किस तरीके से क्या होगा very important two cases ठीक है इसी के साथ यह concept आपका cover होता है अच्छा एक चीज़ और अगर आपको कभी बोल दे subscription right off during the year कुछ ऐसी बात अगर उसने आपको question में बोल दी है करें घबरा जाएं आप right off during the year है तो उसकी entry क्या होगी बताओ उसकी entry होगी income in expenditure debit जितना amount बुलेगा to subscription मतलब आप उसे क्या करेंगे subscription account के अंदर अगर कुछ भी 500 उसने बोले right off हुआ है तो credit side लिख देंगे income in expenditure right off जो भी वो आपका amount बताएगा in case बोलते है वैसे होता नहीं है बट in case अगर कहीं कुछ है ऐसा तो आप उसे इस तरीके कैसे करेंगे तो यह आपने मेरे साथ पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन का treatment देख लिया कैसे होगा चे यह चे केसे आपने मेरे साथ यहां पर cover up कर लिया होपफुली अब आपको किसी तरह की कोई समें दिक्कत है नहीं आएगी अब बिटन नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपके साथ जो बात करूँगा that will be on consumables जो की हां consumables के ओपर बात करूँगा जो की एक बहुत ही important aspect है NPO का उसके बाद एक वीडियो और होनेगी जिसमें हम दूसरी टर्मस पर एंट्रेंस, फीस, लाइफ मेंबर्शिप, फीस वगरा पर बात करेंगे और फिर fund-based accounting करके NPO का chapter अपना over करेंगे ठीक है जी thank you so much गें वीडियो पसंद आई तो प्लीज जाज़्यादा whatsapp डूप में इसे share करिए facebook पे share करिए अपने दोस्तों को inform करिए सबसे पहले होते क्या हैं फिर हम देखेंगे कैसे उसका accounting treatment होगा NPO में देखो consumables क्या होते हैं which are frequently used in NPO जिसे example के तौर पर अगर hospital है तो hospital में medicines जितनी भी है वो एक तरह से consumable है क्यों क्योंकि medicines purchase भी होंगी regular basis पे consume भी होंगी ठीक है या stationary है वो भी क्या है consumables है same way एक club है तो club के अंदर जो bat ball, tennis ball या कोई भी sports material किसी भी तरीके का वो सब क्या है उनके लिए consumables हैं क्योंकि वो frequently use हो रहे हैं ठीक है stationary भी होगा generally question में आपको मैं बताओ इनकी पहचान कैसे होगी कैसे आपको पता लगेगा कोई item consumables है इसका आपको opening stock and closing stock जो है वो given होगा अगर किसी भी item के respect में closing stock या opening stock given है तो आप मान लीचे कि वो एक तरह से क्या है consumable है अब क्या उसका treatment होगा सारी बाते आपको बताने जा रहा हूँ बड़े ध्यान से देखे see let us take a example आपके पास information है on 1st April 2018 31st March 2019 opening stock sorry opening stock नहीं से हम लेते है stock of sports material say 10,000 and 25,000 ठाक है and आपको recipient payment में गिवन है 31st March 2019 payment for sports material या purchases for sports material say 1,000,000 तो अगर इस तरीके से आपके पास एक question given है जिसमें stock sports material का और payment भी given है तो payment side जो यह amount आपको दिख रहा है this indicates purchases of sports material यह क्या indicate करता है purchases अब ध्यान से देखे क्या accounting treatment होगा इसका आपको इस case के अंदर निकालना है consumption of sports material अब यह consumption of sports material कैसे निकलेगा ध्यान से देखे जो भी आपके पास opening stock था sports material का उसमें आप जितना भी sports material purchase हुआ during the year वो add कर दीजे और minus कर दीजे जो भी sports material का stock बचा हुए see this example में अगर 10,000 का हमारे पास stock था और उसमें से एक लाग रुपे का purchase हुआ and 25,000 का अभी भी हमारे पास पड़ा हुआ है तो 10,000 का था एक लाग का purchase किया total होना चाहिए था एक लाग 10,000 बढ़ हमारे पास सिर्फ 25,000 का पड़ा हुआ है इसका मतलब जो rest of the 85,000 है उतने का sports material जो है वो consume हो गया this is consumption of sports material इसका treatment क्या होगा जब यह amount निकल जाएगा तो income and expenditure account के अंदर आप debit side दिखाएंगे consumption of sports material by the amount of 85,000 ओपीस ठीक है और balance sheet के अंदर यह कहाँ पर जाएगा asset side जाएगा दिखा दूँ मैं आपको balance sheet में 14,000 अठार asset side आप लिखोगे sports material कितना 10,000 ठीक है और फिर जो closing balance sheet है उसमें भी 31,000 अठार्च 2019 sports material कितना 25,000 ठीक है तो यह आपने देखा किस तरीके से हमें consumable का treatment करना है case number one अभी इसमें मैं multiple चीज़े add करता जाऊँगा चले इसको आप alternatively account से भी कर सकते हैं यह additionally आपको बता रहा हूँ memorandum sports material account और किसी का भी बन सकता यह stationary का bad ball का जो भी है see अब stock था stock is asset तो debit side उसका balance किया 10,000 closing balance कितना है 20 5,000 का चेक है अब consumption जो है वो income and expenditure में किस side जाएगी debit side चलो अच्छा आपने purchase कितने का कर रहा था 1,00,000 का तो entry क्या होगी sports material account debit to cash कितना 1,00,000 तो आप देखिए जब आप यहां balancing figure निकालेंगे income and expenditure तो आपकी same 85,000 आएगी यहां credit हो रही है तो income and expenditure में वो debit हो रही है तो आप इस formula से निकालिए या आप इस account से निकालिए answer जो है वो दोनों cases में आपका same आएगा अगर इतनी सी information है तो I will prefer कि आप इसी तरीके से निकाल लें आपको account बनाने की ज़रुत नहीं है but अगर हमारे पास इसके अलावा को information है तो आई उसके पर बात करते हैं उसे कैसे करना है पहले आप यह note कर लीजए see suppose apart from that आपको creditors की भी information गिवन है suppose आपके पास एक recipient payment account है जिसमें 31st March 19 आपको यहाँ पर sports material की payment का गिवन है 2,00,000 रुपे ठेक है 1 April 2018 31 March 2019 sports material stock ठेक है और फिर आपको एक information और गिवन है creditors for sports material 10,000 15,000 30,000 20 25,000 ठीक है यह information आपके पास है तो अब इस case के अंदर आपको किस तरीके से करना है तो strictly I will advise you to go for the account how editor अपकभीठर एडिटर है वो इस डेप्रेजेंट क्या करते हैं लैब्लीटी सकते हैं Income and Expenditure दो लाक पैंते से सार दो पिंता लेस वन लाक नाइन्टी थाउसंद और इस केस के अंदर अब आप क्या दिखाएंगे बताओ Income and Expenditure में यहां पर Consumption of Sports Material कितना 1,90,000 फिर Balance Sheet 30 March ठारा Asset side आएगा Sports Material का Stock कितना 10,000 और यहांगे Creditors of Sports Material कितना 30,000 गलती कर दी नहीं ठीक तो है कितना 25,000 ठीक है नहीं ठीक है क्यों घबरा रहा है चलो तो यह आपका पूरा का पूरा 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 प्रेजेंटेशन अगर Creditors भी है अप कहेंगे सर Statement बना के निकालना चाहिए तो क्या निकाल सकते हैं निकाल सकते हैं फॉर्मला बहुत लंबा हो जाएगा कहो तो मैं सिखा देता हूँ वैसे आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको पता है फॉर्मला इस ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेज़स माइनस क्लोजिंग स्टॉक यह सोनो तो परचेज़स आपको निकालनी पड़ेंगे अप ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक तो given है उस परचेज़स के लिए क्या होगा ध्यान से देखिए जो भी आपके ओपनिंग क्रेइटर से और minus कर देंगे opening creditors तो आपके आएंगे क्या purchases ठीक है तो उस तरीके से आपको निकालना पड़ेगा थोड़ा लेंदी रहेगा अगर आपको stock और creditors दोनों given है तो I will strictly advise you to go for memorandum sports material account ठीक है बटकर single information है then it's okay आप इसे statement से करें समय account मराने की ज़रुवत नहीं है ठीक है चली से बड़ा case example 3 जिसमें आपके पास advance भी given है see receipt and payment account 31 March 2019 payment for stationary ले ले लेता हूं चलो यह तो कहोगे एक ही चीज है क्या सर से आपने payment करी डेड़ लाक रुपे की ठीक है 1 April 2018 31 March 2019 उसके बाद यहां पर हमने देखा stock फिर creditors यह stationary कहीं है और यहां पर advance to creditors अभी नए information आपको मैंने देदी advance to creditors तो say 20,000 30,000 10,000 12,000 5,000 7,000 यह सब information है तो अब आप क्या करोगे आप बनाओगे memorandum stationary account see stock है आप के पस कितना बताओ जितना आपको आता है पहले उतना तो करो क्यों घबरा रहे हो balance bd है 20,000 balance cd है 30,000 creditors बताओ पता है न बस क्यों टेंचन ले रहे हो balance bd है 10,000 balance cd है 12,000 उसके बाद advance तो advance अगर creditors को हमने दिया है तो वो हमारे लिए asset है उसका नीचर क्या है asset क्योंकि future में वो हमें benefit देगा उतनी payment कम करनी पड़ीगे तो आपने यहां लिखा balance bd है बेशक आप अपनी confusion के लिए यहां पर confusion ना उसके लिए advance कितना पांच असे टैना balance cd आप कह रहे हो दो दो bd cd आ रहे है सब आ सकते है भाई यह memorandum account है working note purpose के लिए बनता है यहां पर आपने जो भी payment करी है cash कितनी करी है एक लाग 50,000 रुपे तो जो आपकी balancing figure बचेगी that will be income and expenditure account as balancing figure तो पचेश से एक पचेटर 187 चेक है 3747 माइनस तो वन लाग 40,000 समझ में आ के शो अब इसको ही आप income and expenditure में लिख देते हैं यहां पर consumption of stationary कितना एक लाग 40,000 चेक है उसके बाद balance sheet में एक चार अठारा की चो होगे asset side stock कितना 20,000 advance to creditors कितना 10,000 इसके बाद यहां पर सॉरी 5000,000 ठीक कर लेता हूँ कोई गलती मिला करें किसी वीडियो में comment में लिख दिया करो हमारे लिए beneficiary और आपके लिए भी और आने वाले बच्चे जो पढ़ेंगे उनको भी फायदा मिलेगा creator मिले तो जब रदस्ती मत लिखो 10,000 चलिए balance sheet फिर 31 March 19 को stock कितना 30,000 advance to creditors कितना 7,000 और यहां पर liability creditors कितना 12,000 ठीक है तो यह आपने देखा तीन cases यह तीन cases ही हो सकते हैं या तो stock given away stock creditors दोनों या stock creditors on advance, care example 3 rare है बहुत ही rare exam में कभी आपको देखने को मिलेगा तो यह आपने सारा consumables का treatment सीखी है मेरे साथ most of the NPO आपका cover-up हो हो चुका है अब मुझे front base life membership fees entrance pieces पर थोड़ी बहुत बात करने है और फिर हम full flash question देखेंगे so video पसंद आई तो don't forget to inform your maximum friends please जाए साथ WhatsApp group में Facebook पर इस अपने दोस्तों के साथ share करें thumbs up and you can also review us on Google just type chroming education academy और चंदन पौदार और वहां पर आप हमें rating दे सकते हैं thank you so much hello friends चले अब तक आप major part मेरे साथ already सीख चुके हैं NPO के अंदर one can be the general donation and second can be the specific donation अब general donation और specific donation जो होती है दोनों के बीच में difference क्या होता है ध्यान से देखें general donation जो होती है उसके अंदर donor specify नहीं करता कि जो वो donation दे रहा है वो किस purpose के लिए use करने है for example Mr. A ने XYZ NPO को 10,000 रुपे दिये donation दी but purpose specify नहीं कि 10,000 रुपे किस लिए use करने तो that's a general donation but अगर Mr. A ने 10,000 रुपे दिये XYZ NPO को और ये बोला कि इसका इस्तिमाल सिर्फ और सिर्फ construction of building में करना है आपको तो that will be called as specific donation तो general donation क्या है in which donor does not specify the purpose of donation जिसमें जो donor है वो purpose of donation define नहीं करता NPO can use it according to its own policy अपनी policy के हिसाब से वो से use कर सकते जबकि specific donation के अंदर क्या होता है donor specify the purpose for which such amount to be used जिस purpose के लिए वो use करना है वो जो है donor specify करता है ठीक है जो general donation होती है जो general donation होती है ये NPO के लिए एक तरीके से income होती है considered as income तो इस वज़े से इसको हम क्या करेंगे income and expenditure में income and expenditure account में इसको हम credit कर देंगे ठीक है जी जो specific drug donation होती है इसको NPO एक तरीके से liability treat करता है till it is used for purpose it is received जिस purpose के लिए उसे receive हुई है जब तक वो उसके लिए use नहीं हो जाती तब तक के लिए उसे liability माना जाता है और उसे balance sheet में हम liability site दिखाएंगे like this balance sheet liability site हमने लिख दिया donation suppose building के लिए मिली है तो donation for building ठीक है आईए specific donation के एक बड़ general entry समझते हैं और इसे all better manner में समझते हैं देखें when specific donation is received जब यह specific donation received होगी तो क्या entry होगी सबसे पहले यह देखते हैं यह उस case के अंदर पैसा आया हमारे पास तो entry will be cash या bank account debit और जो पैसा आया उसे हमें liability मानना है तो to donation for से मैं उसे जो भी purpose है फिलिन दव लाइंग का भी रिख लेता हूँ चलो ठीक है to donation for जिस भी purpose के लिए वह आपको मिला है अब ध्यान से देखिए देखूं अब जब amount उसका use होगा when such amount is used बड़े ध्यान से समझना क्योंकि यहां पर थोड़ी चीज़े टेक्निकल हो जाएंगे जब मिला है सिर्फ तब तक तो ठीक तब use होगा तो क्या होगा देखो specific donation जो है वो हो सकता है आपको मिले for any asset या for paying expenses या तो हो सकता है किसी asset के against मिले या कोई expense के against मिले suppose एक school है और उसको suppose specific donation मिली पांच लाख रुपे की library बनाने के लिए तो that is for constructing the asset but suppose उसे पांच लाख रुपे की donation मिली to pay the scholarships तो that is for paying the expenses समझ मैं बट for example please note down करिये सब कुछ साथ साथ सिर्फ सुनने से काम नहीं चलेगा The school received donation for constructing the building for example यहाँ पर building ले लो library ले लो मत पीछह पढ़ो इतना मेरे school received donation for providing scholarships ठीक है चले तो it can be against asset और it can be against expense अब जब यह amount आप use कर रहे हैं ध्यान से देखिए तो क्या होगा payment जाएगी हमारी तो to cash या bank आया ना पका अब अगर वो asset के against है तो asset आगया आपका asset account debit या कोई आपने उससे expense पे किया है तो expense क्या हो जाएगा debit हो जाएगा जो भी अगर वो asset के against है building अगया तो building account debit और scholarship तो scholarship account debit अब यह आपने amount use तो कर लिया बट जो donation for जिस भी purpose के लिए वो मिली हुई थी ठीक है वो amount अभी भी credit as a credit books में देख रहा है अब उसका treatment क्या करना है क्योंकि amount आपने use कर लिया तो होगा क्या ध्यान से देखिए अब इसमें दो cases बनेंगे against expenses आपने use के अगर तो देखो जो expenses के against अगर आपने उसे use के जैसे for example scholarship तो access तो expenses जाते income and expenditure में बट क्योंकि उसके लिए आपके पास specific donation आई हुई थी तो यह expense आपका income and expenditure में नहीं जाएगा वो आपका जो भी donation for specific expense आपको मिली थी उसमें से debit होगा to expense account समझ में यह बात यह जो expense आपने किया है यह income and expenditure के अंदर transfer नहीं होगा rather than यह amount आपका कहां से आजाएगा donation for specific expense अभी मैं बहुत अच्छा example भी लोंगा इसके उपर और अच्छा आपको समझ में आएगा चेक है do not transfer the amount of expense in income and expenditure account ठीक है जी और against अगर asset मिली है तो उस case के अंदर जितना भी specific donation का पैसा है वो capital fund में transfer हो जाएगा कहां पर capital fund में तो entry will be donation for specific asset debit to capital fund या general fund उस case में वो capital fund या general fund में हम transfer करेंगे समझ मैं है तो आपको ये बड़ी ध्यान से बात देखने हैं कि वो against expense है या against asset अब चलिए इस पर एक question example भी ले ले लेते हैं च्छे से आपको समझे अपकोंगी अया जएंगे करेंगे प्यापके waeons are you that's 2017-18 और कुछ भी आपको given नहीं है तो एक तो ही आपका recipient payment में recipient side आ जाए दिख रहा होगा आपको donation for scholarship कितना 2,00,00 पर दूसरा since it's a liability तो balance sheet में liability side 31 March 2018 को किसलिए donation for donation for scholarship कितना 2,00,00 रुपए प्लीज आप short format लिखेगा आप proper notes बनाईए hopefully यहां तक आपको clear है अब आगे आपको दिया हुए है in the year 18-19 1,00,00,000 1,500,000 used in paying scholarships scholarships देने के लिए उस amount का हमने use कर लिया ठीक है आपको दिखनी रहोगा please camera आ रहोगा आपके लिए वो scholarship है पूरा वर्ट ठीक है चले 1819 में हमने use कर लिया तो जब entry की होगी उसकी क्या होगी बताओ जब आपने उसे use किया तो entry होगी scholarships debit to cash कितना डेल लाग रुप है और उसके बाद यह जो scholarship का amount है हम donation से लेंगे तो donations for scholarship debit deadluck to scholarship यह scholarship आपका income in expenditure में नहीं जाएगा तो अब आप अगर देखेंगे ध्यान से देखें तो recipient payment account अठारा उननिस का जो बनेगा उसमें अहाँ पे payment चाहिड़ा और होगा scholarships डेल लाग बट क्या यह income in expenditure में चाहेगा नहीं income in expenditure के अंदर कुछ भी नहीं चाहेगा क्यों नहीं चाहेगा क्योंकि इसके लिए हमें specific donation मिली थी बस अब होगा क्या जो balance sheet में हमें donation दिख रही थी donations for scholarship कितनी दिख रही थी दो लाक रुपए ठीक है उसमें से हमारा amount जो use हो गया वो minus हो जाएगा कितना डेल लाक रुपए तो बचेगा कितना पचास अजार रुपए balance sheet में आपका amount for scholarship दिखेगा आपको समझ में आई बात hopefully यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं है इसे मैं और अच्छा करके लिख देता हूं तो आप final presentation वैसी दे दोगे मुझे पता है यहां पर आपका 50,000 रुपए instead of transferring this amount to income and expenditure यह आपका यहां पर amount reduce होगा hopefully आपको उन तोनों बातें बहुत अच्छे से clear हैं कि specific donation जब receive होगी तो क्या होगा अगर during the year उसका use हो गया तो use हो गया तो उस case के अंदर घबराने की ज़रुरत नहीं जिस purpose के लिए use होगा है उतना amount आपका यहां पर कम हो जाएगा डेड़ लाक जैसे अगर use होगा तो डेड़ लाक हमने यहां कम करके दिखा दिया पहले दो लाक दिखा रहे थे अब पचा सजार दिखा रहे और income and expenditure में नहीं जाएगा समझ में आए चलिए अगर यही हमें receive हुआ होता हाँ asset के लिए ठीक है तो क्या करते है देखिए donations received for building suppose 10,00,00,00 रॉपर में वहीं building बनानी कोई में जाया के कहना है तो 10,00,00,00, suppose हमें receive हुआ है अब इस case के अंदर क्या होगा बता हूँ recipient payment account में recipient site donation for building कितना 10,00,00, 30 March 2018 सबो 17-18 में आपको मिली और फिर जो balance sheet बनेगी 31 March 2018 को उसमें आप liability site दिख देंगे donation for building ठेक है कितना 10 लाग रुप income in expenditure के अंदर कुछ भी नहीं आएगा समझ महीं बन चला अब suppose during the year 18-19 amount used for constructing building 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 बनाने के लिए use हो गया 6 लाग रुपए तो बताओ entry क्या होगी building debit to cash 6 लाग 6 लाग और जितना amount use हो गया वो आप कब donation for building से निकल खतम हो जाएगा और हम उसे transfer कर देंगे कहाँ पर capital fund में जैसे नॉर्मल बिजनस में capital होता है यहाँ पर क्या होती है capital fund तो अगर आप देखें कैसे यह appear होगा recipient payment account में आपको payment site दिख रहा होगा building के लिए use होगा कितना 6,00,00 balance sheet के अगर आप बात करें तो balance sheet में asset आगे आपका building कितने की 6,00,00 जो आपकी donation थी for building कितनी थी 10,00,00,00 उसमें से amount use होगा कितना 6,00,00,00 तो बचा कितना 4,00,00,00 और जो भी यहाँ capital fund है whatever it is suppose x amount है तो उस x amount में यह 6,00,00,00,00 रुपे add होके यहाँ पर एक्स प्लस 6 लाग जो है वो पियर आपको करेगा सुप उस 10 लाग है अगर तो 10 लाग जमा 6 लाग 16 लाग रुपे महाँ पर आएगा समझ मैं आपको किस तरीके से पूरे specific donation का हम treatment करते हैं यह आपनी जो मेरे साथ सीखाब आपको इसमें help मिलेगी पूरा का पूरा fund-based accounting करने में चैके fund-based accounting कुछ नहीं है basically जब specific donation multiple जगा से हमें मिलती है for the same cause तो हम better है उसके लिए fund-based accounting करना शुरू कर देते हैं मैं आपको next video के अंदर बताऊंगो से पहले आप यह सारा अच्छ से समझ लीजे revise कर लीजे उसके बाद ही आप next video देखेगा ठीक है जी thank you so much और again मेरा repetitive lecture subscribe करो यार दोस्तों को बताऊ जास यारा thank you so much hello friends अभी आपने मिरसत last video के अंदर discuss किया specific donation का treatment किस तरीके से होता है अब हम बात करने जा रहे हैं fund-based accounting की in case of NPO सबसे पहले हम समझेंगे कि fund-based का मतलब क्या होता है और उसके बाद देखेंगे इसका accounting treatment क्या होता है देखें अगर हमारी specific donation जो हमें मिल रही है क्या होता है specific donation जो special cost के लिए specific cost के लिए मिलती है अगर specific donation हमारी regular nature की हो जाती है मतलब हमें routinely ये मिलती रहती है different number of donors से तो in that case it is better to go with fund-based accounting इसमें होता का है ध्यान से देखें suppose हमें specific donation मिल रही है for construction of building ठीक है और ये regular interval पे मिलती रहती है ज़रूरी नहीं है एक ही donor से मिले there can be multiple donors तो for construction of building अगर ये मिल रही है तो हम क्या करेंगे instead of अभी तक हम क्या लिखते थे donation for building या अगर मैं entry की बात करूं सीधे तो अगर हमें मिलती थी specific donation for construction of building तो हम इसके लिए सीधे क्या लिखते थे बताईए bank account या cash account debit yes or no to donation for building यही सिखाया था मैंने आपको या नहीं see यह तो था जब आप specific donation में treatment करते थे लेकिन अगर आप इसे fund based accounting में देखते हैं तो हम क्या करते हैं जिस purpose के लिए हमें वो donation मिल रही है उसका एक हम fund बना देते हैं in the sense bank या cash account debit हमने क्या किया एक fund बना दिया so called as building fund there can be multiple funds in an NPO building fund library fund, salary fund, कुछ भी इस तरीके multiple purposes के लिए बन सकते हैं तो हमने क्या किया instead of writing the donation for building ठीक है हमने उसका एक fund बना दिया building fund अब जो भी specific donation देगा for construction of building वो पैजा मेरा कहां transfer होता रहेगा building fund के अंदर सर नामी तो change किया आपने पहले donation for building था building fund है तो ऐसे difference क्या हुआ आपके मन में यही आ रहोगा ध्यान से देखिए मैं आपको सारा का सारा चीज़े समझा रहा हूँ और एक proper case चे सब कुछे समझा रहा हूँ बड़े ध्यान से सारी चीज़े आपको note करने है मैं एक example लेता हूँ suppose NPO received बड़े ध्यान से देखिएगा NPO received rupees 10 lakh in building fund during the year 1718 2017 2018 में building fund में उसे कितने लाक रुपे दस लाक रुपे मिले तो देखो अगर building fund हम बना देते हैं तो उससे क्या होगा सबसे पहले आप entry record करेंगे cash या bank account debit to बताओ building fund कितना दस लाक दस लाक और अगर वो fund based accounting हो रही है तो जितना fund के अंदर balance है उतना balance NPO simultaneously कहीं invest कर देगी so that वो पैसा किसी और purpose के लिए utilize ना हो जाए जबकि अगर उसे specific donation की तरह सर्फ treat किया जाता तो उसके अंदर कोई corresponding investment का provision नहीं होता अब यहां 10 लाक रुपे मिले हैं तो इसको उठाके invest कर दिया building fund investment debit to cash or you can say bank account 10 लाक 10 लाक तो what will happen in this case जब आप balance sheet बनाएंगे 31 March 2018 को चेक है asset liability तो आप liability side लिखेंगे कि आपका building fund है कितने का 10 लाक रुपे का और यहां asset side आप दिखेंगे कि आपकी building fund investment है कितने की building fund investment आपकी 10 लाक रुपे की building fund investment आपकी 10 लाक रुपे की investment नहीं करते हैं तो जब भी आपके बात ध्यान रखिए NPO की balance sheet में आपको fund word दिख रहा है तो correspondingly उसके against investment जरूर की गई होंगी इस तरह की investment जो fund के against की जाती हैं उनको हम बोलते हैं इयर-marked investments क्या बोलते हैं इयर-marked investments क्या होते हैं investments that are made for some specific purpose investments that are made for some specific purpose किसी specific purpose के लिए जो investment की जाती है ठेक है hopefully आपको इसमें कोई doubt है नहीं अब आगे देखिए during the year 18-19 अब 18-19 के अंदर आपने investment करिये तो obviously उसमें आपको क्या मिलेगा interest इंट्रस्ट इंवेस्टमेंट्स रिसीव इंट्रस्ट और रुपीज एटी थाउद जो आपने investment करी थी उसमें आपको 80,000 रुपे का इंट्रस्ट मिला तो क्या इंट्री होगी ध्यान से देखिए cash मिला होगा या bank में आया होगा cash या bank account debit to interest on building fund investment कितना मिला 80,000 80,000 yes or no हमको 80,000 रुपे का interest मिला है अब यह जो interest मिला है it's not a income for NPO यह income नहीं है कहीं आप सोचुकि यह income है अरे भाई एक बाद बताओ 10,000,000 मिले ते उसको आपने invest किया उस पे आपको 80,000 रुपे का ब्याज मिला तो यह 80,000 भी उसी purpose के लिए use होगा उसी purpose के लिए मतलब for the construction of building तो यह जो भी आपको interest मिला है interest on building fund investment 80,000 रुपे yes or no यह आपका कहाँ चला जाएगा building fund के अंदर समझ महीं मत यह बाद ध्यान रखना यह जो interest आपको मिला है it's not an income यह income नहीं है यह एक तरह से आपके लिए liability है क्योंकि इसका इस्तमाल भी आपको for the construction of building ही use करना यहाँ एक credit हो रहा है not in the sense of income rather than because it is a liability समझ में आई बाद चले तो आपको hopefully यहाँ तक मेरी बात है समझ में आ गई ठीक है अब suppose आगे उसने लिखा हुआ है during the year 18-19 amount used for construction of building अब ही देखिए आप पूरा का पूरा note down करें है इंड में मैं आपको एक summary दूँँगा और उससे पहले समझने के लिए आपको पूरा note down करना है amount used for construction of building rupees 2 lakh 2 lakh रुपे हमने building की construction में use कर लिए तो building आ गई existence में asset है building account debit yes or no to cash और मैंने आपको बताया था specific donation के अदर अगर आप amount use कर लेते हो for the construction of asset तो उतना पैसा आप निकाल करके कहां transfer कर देंगे general fund में वही चीज़ यहाँ पर भी building fund debit to general fund या जिसका दूसरा नाम क्या है capital fund sorry यहाँ पर तो 2 lakh रुपे given है तो 2 lakh रुपे हम 2 lakh 2 lakh चेक है उसके बाद 2 lakh 2 lakh समझ मैं इस बाद तो अगर आप net picture देखें कि net picture हमारे पास क्या है यहाँ तक करने के बाद see balance sheet हमारे पास building fund था कितने का 10 lakh का building fund investment थी 10 lakh की अब हुआ क्या आपको interest मिला जो कि आपने building fund में add किया interest on building fund कितना मिला था 80,000 रुपे very good आपने amount जो use किया वो building fund में से कम हो जाएगा कितना 2 lakh रुपे तो यह आपका बचेगा 8,80,000 और जितना आपने use किया है वो आपके general fund या जिसको हम capital fund भी कहते हैं जो भी x amount है उसमें वो 2,00,000 रुपे प्लस हो जाएगे तो यहाँ पर x plus 2,00,000 रहेगा hopefully यहाँ तक आपको किसी भी तरह का कोई doubt नहीं और सारी बाते समझ में आ रही है अभी आपने almost मिर साच चीजे के लिए एक दो छोटी छोटी चीजे और बतानी है hopefully यहाँ तक आपको कोई doubt नहीं है अब suppose मैं आपको बोलता हूँ during the year investments of rupees 2,00,000 sold at profit of 20,000 20,000 के profit पे आपने बेच ती तो आपके पास cash आया cash account debit पढ़िया यहाँ पे अपने building बनाई थी 2,00,000 की हाया न तो obviously investment तो बेच ओगे cash कहां से लाओगे वो cash तो सारा fund investment में block था तो cash account debit कितना 2,00,000 investment आपकी कम होई कितनी 2,00,000 or to profit on sale of building fund investment कितना 20,000 और यह जो profit है यह जो आपका profit है यह transfer कहां हो जाएगा जी हाँ उससे related कोई भी income है तो वो कहां जाएगी building fund के अंदर building fund investment से लेटेट कोई भी income हा रही है कोई भी loss है वो कहां जाएगा building fund अगर सुपर loss भी होगा होता तो भी वो building fund में जाता तो यहां पर investment आपकी sold हो गई कितने की दो लाक रुपे की तो यह balance कितना बचेगा आट लाक रुपे और इसके अंदर जो profit है वो क्या हो गया एड हो गया profit on sale of building fund investment कितना 20,000 रुपे अब मैं इसको यहां से हटा देता हूँ तो यह आपका total कितना आ गया 9,00,000 रुपे समझ में आ गया शो तो आपने देखा fund based accounting के case में जो main points थे अब मैं आपको वो बाते बतारता हूँ in case of fund based accounting fund will appear on liability site yes or no and investments related to such fund will appear on asset site और अगर उसका हम पूरा खाखा त्यार करें एक format type त्यार करना चाहें तो देखे हो कैसा देखेगा balance sheet this देखे देखे liability site जो भी हमारा fund है say building fund है library fund है कुछ भी अगर है अगर तो उसमें आप अगर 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 आपने और investment करी है additions है तो उसे add और अगर आपने कोई investment sold करी है तो उसे क्या कर देंगे minus समझ मैं ही पर इस तरीके से आपका पूरा का पूरा होगा और अगर used for वाला जो amount है वह asset purpose के लिए है तो ही वह सिर्फ channel fund में add होगा समझ मैं है यह आपका पूरा का पूरा एक खाक है कई बार बहुत rare questions ऐसे होते हैं जहां लिखा होता है outstanding interest on investment जैसे outstanding interest on building fund investment तो देखो outstanding अगर लिखा हुए तो आपको पता है वह आपके लिए क्या है asset है तो आप उसे लिख देंगे outstanding interest interest asset है वह on building fund investment अगर कुछ ऐसा है तो investment में मता add करना हुए अलग से आपको लिखना है और उसको यहां पर आप add कर देंगे जो भी आपका outstanding outstanding interest है अगर मिल गया receive होगा तो यहां पर liability बढ़ गई होगी और यहां क्या बढ़ गया होगा cash बढ़ गया होगा यह अच्छे से सीख लिया है कि किस तरीके से जो building fund या कोई भी specific fund होता है उसकी treatment किस तरीके से की जाती और मैंने exhaustive तरीके से आपको यह पूरा का पूरा बहुत अच्छे से समझा दिया है ठीक है एक छोटा सा example इसके उपर मैं ले लेता हूँ ताकि आपको और concept clear हो जाए चले question हमारे सामने है building fund है 5 लाग का building fund investment 5 लाग on 31st March 2018 during the year 2019 building fund donation मिली 1 लाग रुपे के an amount used for construction of building rupees 3 लाग 1 लाग मिला 3 लाग इस्तिमाल हुआ interest due on invest मिला कितना है 1 लाग use कितना हुआ 3 लाग तो देखिये मैंने एक format बना लिए 27 लाग 2019 building fund था हमारे पास opening 5 लाग और investment भी 5 लाग जितनी हमें donations मिली वो इसमें add हो जाएगा कितनी मिली 1 लाग और जितना आपने used किया वो इसमें से minus हो जाएगा कितना 3 लाग चेक है out of interest due in investment कितना 1 लाग received during the year 75,000 उसमें से हमें receive जो है वो सिर्फ 75,000 हुआ है मतलब 1 लाग डियो था जिसमें से 75,000 receive हुआ तो 25,000 क्या है आपका outstanding तो देखें यहां पर आप plus करेंगे interest या तो एक बार में पूरा कर दीजे एक लाग रुपे या 75,25 करना चाहें वो भी आपकी मर्ची बट यहां पर आपको दिखाना पड़ेगा outstanding थोड़ा नीचे लेता हूं outstanding interest on investment how much 25,000 ठीक है इसके बाद investment sold during the year rupees 3 lakh at a loss of 10,000 investment हमने 3 lakh रुपे की बेची 10,000 रुपे के loss पर तो minus investment sold यहां पर cost minus होगी ठीक है और यहां पर जो उसका loss है वो क्या कर देंगे minus profit होता तो क्या कर देते plus उसके बाद no new investments are made very good को investment नहीं करी तो इसका balance बचा कितना दो लाक यहां पर पांच छे साथ साथ में से तीन गया चार तीन लाक असी अजार और जो भी यहां general fund होगा एक समाउंट का उसमें हमारा जितना यूज हुआ है वह प्लस कर देंग खेर आपको एक्जाम में दिखाने की ज़रूरत नहीं आपकी understanding के लिए बस आपको बता रहा हूं तो hopefully आपको fund based accounting का सारा treatment क्या उसकी journal entries है वह सारे concept clear हो चुके है और जैसे फिक donation जो specific donation का treatment है most of the treatment same है आप देख सकते हैं almost सारी चीज़ा आपको यहां पर सेम देखने हैं सिर्फ एक investment का concept new आ जाता है क्या क्यों क्या से सब मैंने आपको बता दिया अब इसके बाद आपके सा कर सकते हैं thank you so much से एक normal organization के अंदर profit organization के अंदर capital होती है same way हम NPO में उस चीज़ को बोल देते है capital fund यह basically represent करता है कि NPO में total कितनी investment हो चुकी है जैसे आप normal balance sheet बनाते हैं तो यहां पर क्या लिखते है capital तो this is what capital होता है कि amount invested by the owner but NPO के case में this will be capital fund that is the net amount invested by the members of the NPO समझ में यह बाद so देखिए जरा it's a capital of NPO represent net investments in NPO यह notes प्लीज जरूर बना ले it's surplus of assets over liabilities मतलब assets यहां पर आते हैं इसके नीचे क्या आता है हमारा liability तो अगर देखा जाए दुनों का difference जो surplus है वो ही क्या है आपका capital fund चीक है अब income and expenditure जब हम बनाएंगे तो हम देखेंगे या तो उसमे surplus निकलेगा या deficit निकलेगा like P&L जब हम बनाते हैं तो P&L के अंदर क्या निकलता है profit तो उसको हम यहां बोलते है surplus चेक है तो यह जो surplus निकलता है यही capital fund के अंदर add हो जाता है या अगर deficit निकलता है like P&L में loss निकलता है income and expenditure में हम निकलेंगे deficit ठीक है तो जो deficit वो capital fund के अंदर minus हो जाएगा और अगर surplus आया तो वो क्या हो जाएगा, add हो जाएगा, चेक है, तो ये था एक basic discussion capital fund पे, इसके बाद हम बात करते हैं, next time हमें देखने को मिल सकता है life membership fees, कही बार क्या होता है, कुछ members एक lump sum amount pay कर देते हैं to become the lifetime member of the NPO, उन्हें फिर year to year basis पे subscription नही नहीं देना पड़ता, तो that is called as life membership fees, person pays lump sum amount to become the lifetime member of NPO, समझ में, ये जो है, अगर life membership fees है, तो ये income नहीं मानी जाती, ये capital receipt मानी जाती है, और इसको हम add कर देते हैं, capital fund या general fund या accumulated fund के अंदर, समझ में आया, ये कि ये सारी terms, one-one mark में आपसे पूछी भी जा सकती है, theory के point of view से भी important है, as well as, जब हम questions करेंगे, तो इनका accounting treatment भी हमें पता होना चाहिए, honorarium क्या होता है, देखिए कई बार कुछ लोग voluntary अपनी services देते हैं, NPO को, like किसी बहुत अच्छे doctor ने आके seminar दे दिया, या किसी बहुत अच्छे chartered accountant ने आके seminar दिया, NPO के अंदर, तो किसी भी मुद् करने के लिए कुछ amount दिया जाता है, वो equivalent to fees नहीं होता, उसे कम ही होता है, लेकिन just to recognize their services, हम उनको एक amount पे करते हैं, that is called as honorarium, टोके, token payment made to a person who has voluntary provided a service, it is expression of gratitude rather than payment for work done, work done के लिए हम payment नहीं कर रहे हैं, उनकी services के लिए हम उन्हें thanks कर रहे हैं, basically, यह एक तरह से NPO के लिए expense होता है, और इसलिए से debit किया जाता है, income and expenditure account में, ठेक है, important है, theory question कई बार आ जाता है, इसके बाद है, legacy, legacy क्या होता है, कई बार कुछ ऐसे person होते हैं, जो कहते हैं कि मेरे मरने के बाद, मेरी जो property है, वो इस NPO को transfer कर दी जाए, या 10 लाख रुपे इस NPO को दे दिये जाए, तो that is what called as legacy, ऐसा जो भी amount या ऐसा कोई भी asset अगर NPO को मिलता है, that will be classified as legacy, तो देखिए, amount या कोई भी ऐसी item received from diseased person, under the terms of a will, समझ पाया, जो legacy होती है, basically, अगर specific है कि like 10 लाख रुपे मिलेंगे, but वो NPO से building बनाने के लिए use कर सकता है, अगर ऐसा ल अगर सिफ legacy लिखा होगा है, कुछ ऐसी instruction नहीं है, तो इसे हम सीधा-सीधा capital fund में add कर देंगे, ठीक है, तो अगर specific purpose है, capitalized in the name of fund, but otherwise directly added to capital fund, समझ मैं, by default 99% cases में आपको यही देखेगा, ठीक है, मैंने तो कोई भी question अभी तक नहीं देगा, आपको यही देखने को मिलेगा, स इसके बाद है, sectional subscription, यह क्या होता है, देखिए, एक तरह का special subscription होता है, जो member से लिया जाता है, to provide some special services, like कोई club है, उस club का आपको member बनने के लिए, हर साल से 50,000 रुपीज देने पड़ते हैं, यह उसका normal subscription है, 50,000 per year, but उन्होंने बोल रखा है, कि अगर आपको साल में एक foreign tour च चाहिए, तो आप 50,000 की जगा हमें पे करें, 75,000 per year, चाहिए, तो यहाँ पर this is what called a sectional subscription, देखिए जारा, special subscriptions collected from the members who participate in a particular activity, समझ मैं, because of the cost involved in providing these में very considerably, normal subscription की तरही deal होता है, income and expenditure में credit करते है, किसी question में अभी तक देखने को नहीं मिला है, किसी भी exam के अंदर, पर कल दिन अगर आपको दिख जाता है, sectional subscription collect किया गया, देखिए जो एक extra, यह जो additional amount आपने कठा किया है, कितना, 25,000 रुपे, इसको हम बोलेंगे sectional subscription, टेक है, तो अगर कल दिन आपको कही word दिख जाता है, घबरानी की जरुवत नहीं है, सीधी सी बात है, income and expenditure में credit होगा, as such questions में आपको नहीं मिलने वाला, लेकिन फिर भी देखिए कोई नया question बनेगा, तो हमसे पूछ के थोड़ी ना बनेगा, हमें सारी बाते जो है, A to Z clear होनी चाहिए, चाहिए, चलिए, इसके बाद, entrance fees या admission fees, कई बार क्या होता है, NPO में, member 35 हमें, आपको one time एक entrance fees या admission fees दे आजाता है, बट अगर small amount है, तो इस income and expenditure में भी दिखा सकते हैं, लेकिन by default जो है, वो इसे हम capital fund में ही add करते हैं, बट हो सकता है organization की, अपनी खुद की policy हो कोई, 50% हम capital fund में लेके जाएंगे, 50% income में दिखाएंगे, तो जो policy उसे साब से treat करेंगे, लेकिन यह होता क्या है, कि basically जब कोई नया member add on होता है, NPO का member बनता है, तो उससे one time, जो first time एक additional fees ली जाती है, यह basically ली जाती है to cover up the paperwork, कि उनका registers में डालना पड़ेगा नाम, हर किसी को inform करना पड़ेगा, और किसे से introduce करवाना पड़ेगा, तो basically इन सब expenses को cover up करने के लिए, जो fees ली जाती है, उसे admission fees या entrance fees कहते हैं, इस पे आपको generally आप देखेंगे, या तो question में होती है, और generally या तो कुछ नहीं लिखा हुआ, कुछ नहीं लिखा हुआ, तो आपको इसे capital fund में add करना है, बट अगर question में कुछ specific instruction है, कि 40% add करो, 60% income in expenditure मिले जाओ, तो फिर आप उस तरीके से add करेंगे, समझ म आया, तो payable once at the time of becoming member, treated as capital receipt and credited to capital fund, if amount is small, just to cover the expenses of admission, it should be treated as revenue and credit to income and expenditure, हमें ये by default लेना है, समझ में आया, by default आपका यही रहेगा, if special directions in rules and regulations of the organization, then should be treated accordingly, अगर question में कुछ specific आपको given है, चिक है, तो ये थी हमारी सारी six terms, जो हमने अभी discuss करी, mean part आप मेरे साथ already सारी earlier वीडियो में देख सुगे है, चिक है, ये जो हमारा part है 9th वीडियो है, इसके अंदर हमने सारी other terms जो है अपनी discuss कर ली, अब हम पूरे के पूरे तहियार है, NPO के questions अब हम बड़े अराम से simple way में solve कर सक प्लीज, इसके note चरूर बनाएगा, अदरवाइस कोई फायदा नहीं होगा, so friends, let's start with the questions, आपके सामने question है, इसका आप screenshot ले लीजे, और उसके बाद उसका printout निकाल लीजे, उसके बाद आप साथ-साथ मेरे solution देखिए, चिक है, चली, On the pieces of falling information, prepare income and expenditure account for the year 31 March 2018, 31 March 2018 year end के लिए आपको income and expenditure बनाना है, बहुती famous question, कई बार examiner is question को exam में बूसता है, कि सिर्फ और सिर्फ income and expenditure बनाना है, कोई balance sheet नहीं बनानी, चली, start करे, Recept and payment account for the year NDD 31, 2018 आपको given है, देखिए, इसमें receipt and payment और कुछ information आपके सामने है, आपको income and expenditure account जो है, वो prepare करना है, question पढ़ाएंग पार, receipt में आपके पास है, opening cash in hand, opening cash in bank, subscriptions, interest, bank interest, फिर इधर आपके पास salaries, rent, printing, ये सारी payments हैं, और ये सारी आपके पास receipts है, अब question करने का तरीक क्या है, किस तरीके से हमें question में proceed करना है, चाहिए, सीधे अब सबसे पहले आजाएए, adjustments पे, salary paid include 6,000 paid in advance for April 2018, मंत्री salaries paid were 21,000, मंत्री salaries चो pay की जाती है, वो 21,000 रुपे, और वो कह रहा है, paid in advance जो है, वो 6,000 रुपे, अपरेल 2018 का, और salaries अगर आप यहां पे देखें, तो 58,000 रुपे, अब किस तरीके से करना है, बड़े ध्यान से एक एक चीज़ देखेगा, सबसे पहले format हमने बना लिया, कैसे बनाना है, books of, जिस भी organization का नाम है, नहीं तो आप ऐसे dash छोड़ दीजे, income and expenditure account for the year ending, अब यहां पे कौन सा है, 30 March 2018, तो हमने यहां लिगई, 30 March 2018, हमारे है, सबसे पहले working note है हमारा किस से related salary से लेके, ठीक है, तो आप बड़ा simple सी चीज़ देखे, उसने आपको बोले है monthly salary जो है, वो हम 21,000 रुपे पे करते हैं, तो total salary due during the year, देखे, मैं इतना detail में इसलिए लिख रहा हूँ, ताब कि आपको एक बार समझ में आए, आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे, थोड़ा concise करते रहेंगे, तो 21,000 multiply by 12, yes or no, तो ये आगे आपका 2,52,000 रुपे, yes or no, अगर आप इसको देखें, उसने salary कितनी पे करी है, salary पे करी है, 2,58,000 रुपे, yes or no, अब इसमें बोला था, उसने 6,000 जो है advance है, advance, अगले साल के लिए, यही salary paid include, 6,000 paid in advance for April 2018, yes or no, तो इसका मतलब क्या हुआ, advance at the end, advance at the end, और उसको हम क्या करते है, minus, यह उमीद करता हूँ, आपको याद है, आप सारी वीडियोस देख के आ रहे, तो कितना हो गया, 252,000, चेक है, तो देखें, चाहे आप ऐसे निकाल लिए, चाहे वैसे निकाल और यहाँ पर भी क्या रहा है, 252,000 चेक है, दोनों से ही आपको जो answer है, वो क्या रहा है, यहाँ पर, save आ रहा है, समझ में आई बन, और हमें पता है, हमें income and expenditure में due basis पे लेना होता है, तो हम यहाँ लिख देंगे, salary, कितनी, 252,000 रुपीज, समझ में आगया, show, आईए पर 17,81, 2018, पच पन सो, और 6,000, रेंट पर यह कितना है, 71,500 चेक है, तो यहाँ पर हम आते है, अपने second working note पे, रेंट चेक है, paid during the year, paid during the year, कितना था, 71,500 चेक है, अकाउंट बनाने की जरुरत नहीं है, अगर एक एक दो दो आइटम है, advance, outstanding sub हो, तो account बेशक बना लो, चेक ह opening outstanding minus होता है, closing outstanding add होता है, yes or no, तो plus outstanding, ठीक है, short form का ध्यान रखना है आपको, at the end, और अगर outstanding in the beginning है, तो उसे क्या कर देंगे, minus, outstanding in the beginning, तो यहाँ पर at the end कितना था, 7,000, यहाँ कितना है, 6,500, तो यह आ गया, due, during the year, चेक है, तो 71,500 plus 7,000 minus 6,500, 72,000, यह आपका कहाँ जाएगा, income and expenditure में, चेक है, ठीक है, मैं short form लिख रहा हूँ, लेकिन exam में, working note में भी short form नहीं लिख सकते, मैं आपको बता दू, तो यहाँ पर हमारा आ गया, rent, 70, 2000, रुपीस, ठीक है, यह भी हमारा हो जाता है, जो जो चीज होती चाह, उस पर टिक लगाते रहे है, ताकि हमें idea रहे कि यह चीज हमारी हो चुकी, बहुत simple, आपको हमेशा start कहा से करना है, working note से, stock of printing and stationery, opening, closing, 31 माह 2017 को, it was 365 on this, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, printing and stationery हमें given है, 3870, तो इसकी consumption निकलेगी, yes or not sure, तो चलिए, तीसरा working note, consumption of printing and stationery, ठीक है, तो आप दिखिए, simple सी बात है, कैसे निकालते हैं, मैं आपको याद दिला दूँ, पर, दिखिए, exam में तो आप सीधे figures भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं इसलिए याद लिला रहा हूँ, यहाँ पर, कि आप भूल चुके होंगे, मुझे पता है, ठीक है, तो opening stock जितना भी होता है, उसमें आपने जितनी भी purchases करी है, minus closing stock, ठीक है, तो इस से आपकी consumption आ जाती है, अगर आप देखें, तो आपने purchases करी हैं, 3870 की, yes or no, 3870, यहाँ पके पास 300, कितना था भी, closing है, 365, opening है 340, तो, minus 365, कितना आता है, देखें, 340, जम्हों 3870, minus 365, 3845, ठीक है, तो, printing and stationary, 3845, यह हमारे पास आया, चेक है, अब next item देखें, 4th, यहोगा है, देखें, टिक जरूर लगाईए, ताकि, देखें, इस से क्या होता है, कोई हमारी item, छूटेगे नहीं, चेक है, scooter was purchased on October 2017, depreciation 20% लगाना है, तो depreciation, scooter, देखें, scooter कितने का purchase किया, आपने, 50,000 का, चेक है, तो, 50,000 का scooter आपने purchase किया, 20%, एक टूबर 2017, depreciation on scooter, income and expenditure में कुछ भी मत करिए, सब यहाँ पर आप करके दिखाए, वर्किंग नोट में, advice तो मेरी यही रहेगी, हाँ, बहुत ज़्यादा जल्दी आपको exam में paper छूट रहा है, तो उस case के अंदर आप फिर उसी के अंदर करके दिखा सकते हैं, ठीक है, 50,000, 20% पट क्योंकि 1 October को है, October, November, December, January, February, मार्च, 6 महिने का depreciation लगेगा, comes out to be 5,000, ठीक है, तो यहाँ पर 5,000 रुपीस, depreciation आपका आजाएगा, ठीक है, यह हमारी treatment हो गई, investments were made on 1 April 2017, तो दिखें, investments उसने बुला है, यह जो 8% कौर्वर्मेंट बांस आपको दिख रहा है, यह आपकी investments है, तो वो कहा रहा है कि जो investments हैं, हमने 1 April 2017 को करी है, कोई दिख्कत नहीं, अगर 1 April 2017 को करी है, आपने 8% government bonds में investment, तो अगर हम उस हिसाब से देखें, तो interest कितना due होता है, इंटरस्ट, due on investments, कितना, कितनी investments थी, 1 लाक उस पर 8% और पूरे साल का मिलेगा, क्योंकि साल की शवात नहीं कर रहा है, अपने investment, 1 लाक 8%, पूरे साल का, 8000 रुपे, चेक है, बट आप चेक करिए, कि आपको कुछ interest रिसीव भी हुआ है, देखें, आपको receive हुआ है, कितना, 4000 रुपे, कितना receive हुआ है, 4000, देखें, वैसे तो यहाँ पर कोई फरक नहीं पड़ता, हमें तो due निकल गया, 8000 रुपे, चेक है, जिसमें से 4000 आपका receive हो गया, और 4000 जो है, अभी outstanding है, चेक है, outstanding interest at the end, यहीं होगा, तो आप 4 और 4 को भी add करें, तो भी 8 बनता है, जो आपको सिखाया था कि जितना receive होगया, outstanding at the end, add कर दो, बट यहाँ पर आप सीधे इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, balance sheet बनानी होती ही, तो यह working note जरूरी हो जाता, क्योंकि outstanding interest फिर हमें asset side दिखाना पड़ता, चेक है, तो चलिए, पहली बात यह income है, तो इससे आप यहाँ लिखेंगे, interest on government bonds, इकना हो गया, 8,000, चेक है, चलिए, तो यह भी point हुआ, bank interest हो गया, government bonds हो गया, अब आगे देखिए, subscriptions due but not received, ओके, subscription due but not received, 14,000 and 12,800, and on 31,000, 2018, 700 had been received in advance for April 2018, तो subscription को लेके काफी information है, आपको याद होगा, हम क्या करते हैं, उसी तरीके से सब निकालेंगे, कितना receive हुआ है, 494,700, चेक है, तो, subscription, सबसे पहले, received during the year, चेक है, और उसके अंदर फिर हम क्या करते हैं, add कर देते हैं, outstanding, at the end, फिर उसमें minus कर देते हैं, outstanding, outstanding, in the beginning, fill, advance, at the end, क्या हो जाता है, minus, very good, तो, 494,700 था यह, जैसो नो, 494,700, अब देखिए, opening, outstanding है, 14, और closing है, 12,800, तो, closing वाला, opening वाला, चेक है, advance, at the end, कितना है, 700, तो, 700, अब निकाली, कितना आ रहा है, तो, यह आप काता है, 492,800, चेक है, एक बदर चेक कर लें, 4700, प्लस, 12,800, minus, 14,700, जी हां, तो, इसको आप यहां लिख देंगे, 492,800, चेक है, उमीद करता हूँ, समझ मैं आपको, अब, यह भी हो गया, सब्स्क्रिप्शन हमारा, अब देखिए, बड़े ध्यान से, एक एक चीज, क्या रहे गए, आपको, इसके उपर फोकस करना है, सबसे पहले, पेमेंट साइट से आते हैं, सालरीज हो गया था, रेंट हो गया, प्रिंटिंग होगा, कन्वेंस नहीं हुआ, तो लिख लीजे, वो आजटिस, जो रहे गए हैं, अब रेसिप्ट इन पेमेंट में, वो आजटिस आ जाएंगे, कन्वेंस हैं, 10,600, पहले आपने अज़िस्मेंट देख लिए, अब जो रहे गया है, वो एक एक करके, स्कूटर, अब्विसली असेट है, यह तो बैलन शीट में जाएगा, ठीक है, सब्सक्रिप्शन हो चुका, इंट्रस्ट और गॉर्मेंट बॉंड्स हो चुका, बैंक इंट्रस्ट हो रहे गया, 160, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, बैंक, इंट्रस्ट, 160, ठीक है, तो यह हमारा इसे के साथ complete होता है, कि अब इसके अंदर आप बैलंस निकालेंगे, तो यहाँ पर जो भी बच रहा उसको आप लिखेंगे, capital fund account, ठीक है, और नीचे bracket में लिखेंगे, आप surplus, समझ मैं है, capital fund account और नीचे bracket में, surplus तो अभी से हम निकाल लेते हैं, कितना बच रहा है, तो यह आपका आ रहा है, 157515, चैक है, तो बहुत ही simple सा question, 8 number तक का यह exam में आ चाता है, हर exam में दिखने को मिलता है, आपका, यह question अगर आपको समझ में आया, तो आपको आगे समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, फटाफट, question प्लीज जरूर आपने पास प्रिंट आउट रखिया, अगरवाईस फायदा नहीं होगा, चैक है, और किस तरीके साब को प्रॉपर वर्किंग नोट बनाने हैं, वो मैंने बताया, और प्लीज वर्किंग नोट में किसी तरह का कोई आप नान लिखें, मैंने लिख दिया एक दो जगह यहाँ पर, बट यह गल्थ है, समझ में है, चलिए, आज़े, नेक्स्ट कॉश्चन देखते हैं, following is the recipient payment account of Mayor Club for the year ended 31 March 2018, recipient payment आपके पास है, following additional information to be provided, the club has 220 members with an annual subscription of this, depreciation, furniture पर इतना, sports equipment पर इतना, 31 March 2018 को, stock of sports material in hand after member use इतना, and stock of stationery इतना, ये 31 March 2018 को है, rent for one month is outstanding, unexpired insurance है, 9600 पर, चेक है, 31 March 2017 को, जो assets है, furniture, bank, FTE, stock of stationery, sports material, and unexpired subscription in area, ये सारी opening information आपके पास given है, चेक है, जबकि ये सारी जो information है आपके पास, ये closing date पर है, yes or no, तो आपने एक question को overview ले लिया, पूरा का पूरा, कि है क्या, बनाना क्या है, देखे, income and expenditure, ये आप बनाना सीख चुके हैं, अब इसमें आपको balance sheet भी बनानी है, 30 March 2018 को, तो चलिए पहले एक बार सारे formats, अंदर आपको इन detail पढ़ने की ज़रुति हैं, वो हम question करते हुए देख लेंगे, एक बार overview आपने सबसे बहले question का लेना, और formats ले लेने हैं सारे, तो ये formats बनाते, देखे, formats हमारे पास हैं, books of my year club, income and expenditure, account for the year ending, income and expenditure का, फिर balance sheet का हमने format बना लिया, देखे, जब भी आपको income and expenditure और balance sheet बनानी होगी, by default, पहला working note होगा, opening balance sheet, वो आपको बनानी ही पड़ेगी, balance sheet as on 31 March 2017, ऐसा इसलिए, वैसे तो आपको जब करूँँगा, जाद अच्छा समझ मैंगा, लेकिन बता दूँ, कि यहां से हमें opening capital fund पता लगेगा, जो कि हम यहां transfer करेंगे, फिर उसमें surplus act करेंगे, समझ मैंगा, नहीं आई, question करते वाएगी, तो आप बस इतना ध्यान रखिए, format तो बना लिया, पहला working note हमेशा opening balance sheet होगा, आप चलिए start करते हैं, same way जैसे बताया था, adjustments के साथ, लेकिन, यहां पर मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊँगा, adjustment start करने से पहले, आप देखिए, recipient payment में, इसमें बस एक छोटा सा change, यह जो opening और closing balances हैं, cash और bank के, यह लिख लीजए, क्योंकि otherwise होगा, कि हम भूली जाएगे, तो opening balance sheet में, cash का और bank का 49,000, 150,000, आप आई यह assets में, देखिए, इसको मैं कोशिश करिए, दो parts में divide करें, fixed assets and, current assets, जेक है, तो current assets में, cash और, bank, cash कितना है, 49,100, और bank कितना है, 50,000, 49,100, और 50,000, same way, जो आपकी, यहां पर balance sheet है, उसको भी आप दो parts में बाट लीजए, fixed assets and, current assets, random basis पर bifurcation कर लीजए, यहां पर आप लिख लीजए, cash और bank, बस सबसे पहले काम यह कर लेंगे, तो उससे क्या होगा, जो एक common error होती है, उससे आप बच जाएंगे, 31,750, और 40,000, 31,750, और 40,000, जेक है, अब इसके बाद आएए, adjustments पर, और यहां पर आप देखिए, आपको काफी details भी given है, subscription की, और subscription के बारे में, कहीं और information तो नहीं है, यह भी देख लीजए, कहीं आगे कुछ दे रखाओ, यहां given है, subscription in a liar, आप देखिए, तो चलिए, subscription की बात करते हैं, सबसे पहले, हमने बना लेना है, किसी भी तरीके से, आप इसे कर सकते हैं, subscription account बना लीजए, memorandum subscription account, जी हाँ, debit, credit, चैक है, अब सबसे पहले, receive हमें during the year में कितना हुआ, total amount, यह हमें इसका total लेना होता है, जो total हमें receive हुआ, 18,000, 9,63,000, और 4,500, so it is 9,85,500, तो यह आप, subscription account में लिख देंगे, ठीक है, कि हमें इतना amount, receive हुआ, तो cash account, 9,85,500, अब दिखी, क्योंकि हमें पता है, कि क्लब के 220 members थे, और 45,000 गा subscription था, तो due during the year भी हमें पता है, बहुत simply हमें निकाल सकते हैं, due during the year, 220 member है, 45,000 के हिसाब से, आपका ही आजाएगा, 9,90,000 रुपे, और काइदे से income and expenditure में यही amount जाता है, हम इसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से पता है, फिर जब हमें यह पता लग यह तो क्यों मना रहे हैं हम इसको, अभी आपको पता लग जाएगा, क्यों हमें यह बनाना पजरूरी है, आप चाहें तो साथ साथ पोस्टिंग कर दीजे, कि यहां सब्सक्रिप्शन जो है, कितना आएगा, 9,90,000, अब देखिए, opening outstanding बोलते हम इसको, कितना है, 18,000, लेकिन आपको यहाँ पर भी given है, कि opening outstanding 22,500 है, देखिए, 31,4 2017 को, और यहाँ पर कितना है, 18,000, यह मैंने आपको case करवाया था, सब्सक्रिप्शन में, यहाँ 18,000 है, और यहाँ कितना है, 22,500, तो कौन सा लेंगे, जी हाँ, जो नीचे information में given है, बोलेते हैं, तो हम outstanding को यहाँ लिख देंगे, balance, BD, 22,500, यह क्या है हमारा, opening, outstanding, यह आपकी information के लिए, exam में लिखने की ज़र्वत नहीं है, यहाँ क्या जाएगा, balance, CD, अब दिखिए, आगे, नीचे, आपको यहाँ पर given है, advance, closing advance बोलते हम इसको, कितना है, 4500, चैके, तो balance CD, 4500, this is, advance, subscription at the end, यही बोलते हम इसको, यह सिर्फ आपकी जानकारी के लिए लिख रहा हूँ, नीचे ही लिखने की exam में ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप पहला question कर रहे हैं मेरे साथ, और कहीं subscription के बारे में कुछ, दिख जा भाई, अगर कुछ है तो नहीं है, कहीं कुछ भी हमें given नहीं है, तो, अब हम आते हैं इस पर, यहाँ पर opening advance, फिर हम क्या करेंगे, zero माल लेंगे, कि opening advance कुछ भी नहीं है, तो यहाँ आपका balance बचेगा, कि closing outstanding है कितना, तो बाईस पान्सो जमा, नौ लाग नब्बे हजार जमा, चार हजार पान्सो, दस लाग सतरह हजार, उस में से, नाइन एटी फाइफ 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 हंड्रेट, माइनस करिए, 31,500 जो है, वो आपका balance आ जाएगा, ठीक है, 31,500, इस is closing outstanding, और यह जो 31,500, आपका closing outstanding आएगा, ठीक है, इसको आप, अब देखिए, जो भी, basically outstanding है, opening है, चाहे closing है, तो यहाँ पर आपने लिखा, subscription outstanding, outstanding, क्योंकि एक तरह से हमारे लिए, asset होता है, याद करी, मैंने आपको सिखाया था, उसमें 31,500, साथ साथ post करते रही है, जो opening है, वो opening में चला जाएगा, subscription outstanding, देखिए, मैं यहाँ short form लिख रहा हूँ, लेकिन आप please exam में ना लिखे, कितना है, 22,500, चीक है, उसके बाद, यह तो nil है, कुछ ज़रुवत नहीं है, advance कितना है, 4500, यह liability में चला जाएगा, closing, subscription, in, advance, comes out to be, 4500, समझ मैं आशो, और यह हमारा हो चुक है, हम अल्रेटी टांसफर कर चुक है, तो यह था subscription, जो एक सबसे बड़ी चीज़ होती है, वो हमने complete की, अब दीखिए, इसको एक तरीके से और भी कर सकते थे, आपको पता है, due during the year कितना है था, 990,000, हाया न, और receive हमें, इस साल का जो है, वो 963,000 हुआ था, यह सिर टेक्निकल है काफी, अगर आप समझ पाएं, एक बार में तो ठीक है, तो कितना हो गया, 27,000, अब opening outstanding, जो है, वो था 22,500, उसमें से मिला कितना है, 8,000, तो 22,500, में से भी 18,000 ही मिला है, तो 45,000, यह भी outstanding है, तो अगर वो हम इसमें add कर दें, तो भी हमारा, 35,500 की figure, जो closing outstanding है, वो आ जाती, थोड़ा technical है, देखे, मैं तो इसको कहूँगा, avoid करिये, बट जो समझना चाहते हैं, सर्फ उनकी लेक बार बता रहा हूं की, 35,500 आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, ठीक है, बट वो जो तरीका बता है, उसी से आप करिये, इस चीज़ को आप, मैं तो कहूँगा, avoid करिये, चलिए, चलिए, तो पहली adjustment इसी के साथ, हमारी पूरी होती है, यह subscription वाला, सबसे main point होता है, subscription होगए, तो समझ लिए, तीन number तो वैसी आपके पक्के होगए, depreciation लगाना है, furniture पे 10% per annum, और sports equipment पे 15%, चलिए, furniture के ओपर 10% depreciation लगाना है हमको, तो depreciation furniture, यहाँ पर कुछ furniture के बारे में, information देखिए, अगर हो तो, नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, furniture के बारे में, और कहीं information, sports, bank, FD, यह रहा furniture, 2,70,000 रुपे का, कितना depreciation लगाना है में, 10% लगाना है, तो चलिए, कोई दिक्कत नहीं है, लगा देते हैं, depreciation, opening में हमारे पास, furniture था, 2,70,000 का, yes or no, अब अगर इस पे, 10% depreciation लगता है, तो आप बताईए, किना इसे, कि 27,000 रुपे depreciation लगेगा, आया न, तो एक बात बताओ, जो closing आपके पास furniture होगा, वो कितना होगा, 2,70,000 था, 27,000 डेप्रिसेशन लग गया, तो can I say, it will be 2,43,000, समझ मैं बाद, इसके बाद, furniture हमारा पूरा हो जाता है, next है, हमारे पास sports equipment 15%, तो देखे sports equipment, यह material है, please confuse मत हो जाना, equipment की जानकरी, यहाँ पर हमें किया बना, कितनी 60,000 रुपे, जेक है, कोई दिक्कत नहीं है, देखते है, equipment हमारे पास 60,000 रुपे का, और कोई जानकरी हमारे पास, क्या पता, opening में भी हो, यह रहा, 1,80,000, तो बेटे रहे आप इसका, जो है, एक account बना लीजे, sports equipment account हम बना लेते हैं, sports equipment account, तो opening balance हमारे पास है, 1,80,000, और हमने जो sports equipment purchase करें हैं, वो 60,000 के in between करें हैं, एक दस को, चलिए, कुछ नहीं होता, bank account, 60,000 के खरीदे, इसके बाद यहाँ पर, depreciation आ जाएगा, इसके उपर, कितने percent से depreciation बताईए, 15% से depreciation, कोई भी चीज हवा में नहीं सोच नहीं, आपने पड़ा अराम से एकदम, बार बार confirm करके, गलत हो गया question, कोई फाइदा नहीं होगा, 15% है, तो देखिए, 1,80,000 पे तो पूरा 15% लग जाएगा, यह सिर्फ आपकी जानकारी के लिए, ऐसे लिख रहा हूँ, और 60,000 पे 15% लगएगा, 6 महीने के लिए, यह सो नो, तो इसका जो total है, वो हमारा कितना आता है, 1,80,000 का 15%, उसके बाद, 60,000 का 15%, तो यह हमारा आ जाता है, 31,500 टोटल, तो यहाँ पर, balance, CD जो है, वो हम निकाल देंगे, 2,40,000, इसमें से माइनस होगा, तो 2,80,500, यहाँ लिखना था, 2,80,500, वो हम लिखती है, चले कुछ नहीं होता, तो, 2,40,000, तो अब इसकी information पुट करिए, सारी की सारी, sports equipment, कितने थे, 1,80,000 के, यह opening में चला गया, closing कितने, 2,80,500, sports equipment, 2,80,500, चले के, और depreciation अगर आप देखें, तो वो कितना है, 31,500, तो depreciation, आप लगाएंगे, किस पे, sports equipment पे, sports equipment, short में मैं लिख रहा हूँ, आप मत लिखना, 31,500, चले के, तो यह हमारा sports equipment के भी कहानी पूरी होती है, second adjustment हमारी, पूरी complete हो जाती है, समझ मैं है, चले नेक्स देखते हैं, 31,000, 2018, stock of sports material in hand is 78,000, sports material के stock की बात कर रहा है, आए यहाँ पर payment हुए, stock of sports material की, 3,4,500 आप देख सकते हैं, yes or no, और कहीं कुछ sports material के बारे में, stock of sports material, यह रहा, कितना, 73,500, देखिए बहुत simple, हमें इससे consumption of sports material पता लगता है, तो अपने working note में आएंगे, point number 4, मैंने भी आपको पीशे भी बताया था यह बात, consumption of sports material हम इससे निकालेंगे अपना, क्या formula था, opening stock plus purchases minus closing stock, तो opening stock हमारे पास कितना है, देखिए, 73,500, और चलिए मैं भूली जाऊंगो, इसलिए मैं पैरे लिखी लेता हूँ, 3,4,500, और यह था 78,000, तो चलिए, देखिए कितना रहा है, तो यह आपका यह 3,000,00 रुप्य, अब इसको put कर दीजिए, जहाँ जब value opening balance sheet में जाएगा, sports material, current asset की category के अंदर आता है, 73,500, यहाँ आपका sports material, अब देखिए, एक एक adjustment में पगड़ता जा रहा हूँ, और उसके उपर question, उसकी से लेटर जितनी चीज़ें हैं, वो आपके सामने solve करता जा रहा हूँ, इसी तरीके से, आपको पूरा का पूरा जो question है, वो solve करना होता है, समझ मैं आई बात, 3,00,000 रुपे आपका आ जाएगा, च्छेक हैं, तो चलिए, इसके बाद आगे बात करते हैं, stock of stationery, 3,150 रुपे, और अगर आप देखें, stationery के लिए, यहाँ पे भी information है, 3,450 की purchases हुई, यह 3,150, और आगे भी होगा, कुछ ना कुछ, stationary कितने की हैं, 1500 रुपे की, तो सीधे मैं, क्योंकि आपको समझ में आगे, कैसे करना है, तो मैं सीधे लिग देता हूँ, stationary, कितनी हैं, 1500, very good, closing कितनी थी, 31,50, ठीक है, और यहाँ पर, consumption of, stationary, ठीक है, वो आपका आजाएगा, यह आप बेशक रफली निकाल लीजिए सीधे, कैसे निकलेगा बताओ, opening कितना था, 1500, ठीक है, और purchases हमारी थी कितनी, 3450, उसको add कर देंगे, और, मैं आपका हो, तो यहीं पर लिख देता हूँ, 1500, 3450, देखें, वैसे तो वहीं पर करके दिखाना है, लेकिन अगर आपको time बचाना है, exam में, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, मैं दोनों को आप मिक्स्चर लेके चल रहा हूँ, ताकि आपको पता रहें, कि ये भी कर सकते हैं, तो ये हमारा आड़ा, 1800 रुपे, चेक है, इसके बाद, rent for one month is outstanding, तो rent है, यहाँ पर एकलाग 40,500, एक मन्त का outstanding है, और यहाँ पर rent के बारे में कुछ, नहीं given, तो दिखिए, अगर एक महिने का outstanding है, और यहाँ आपको given है, एक लाग 40,500, तो obviously आपने जो rent pay किया होगा, वो कितने महीने का pay किया होगा, 11th month का, यह सुनो, भी आप एक बात बताओ ना, अभी जो है, आपने 148,500 पे किया, और outstanding है, बन मन्त का, तो जो आपने pay किया है, वो 11th month का pay किया होगा, तो divide by 11 कर दो, आपका आजाएगा, rent per month है कितना, yes or no, तो 148,500 divided by 11, 13,500, तो जो outstanding rent आया है, एक तो ही आपका closing balance sheet में आजाएगा, liability side, yes or no, outstanding rent, 13,500, और यहाँ पर income and expenditure में, as an expense आप लिख देंगे, 148,500 आपने pay किया है, और closing outstanding add होता है, उसमें कितना, 13,500, ठीक है, बेशक बेटर तो यह ही है, कि आप इसे गहीं करके दिखा है, due, during the year, कितना होगा, जो आपने pay किया है, 148,500, प्लस जितना closing outstanding है, वो add कर देते हैं इसमें, तो, 162,000, बहुत time की कमी पढ़ी है, तब ही सीधे इसके अंदर लिखें, otherwise, ना लिखें, और लिखना है, तो फिर ऐसे लिखेंगे, जैसे भी मैंने आपको लिख के दिखाया, otherwise, मैं कोशिश रहनी चाहिए, कि working note के अंदर ही हम सारी चीज़ रख करें, इसके पाथ, अनेक्सपार्ड इंशॉरेंस, याट इस, आउटस्टेंडिंग 9600, प्रिपेड इंशॉरेंस है, तो यहाँ पर मैंने लिखा, प्रिपेड इंशॉरेंस, 9600, ग्लोजिंग गिवन है, ओपनिंग में भी लिखो, प्रिपेड इंशॉरेंस हमें गिवन है, 8400, तो लिख देते हैं उसको उपनिंग में, प्रिपेड इंशॉरेंस, 4800, यही था ना भई, ओ सॉरी, 8400, अभी दुरगटना घट जाती, 8400, अब इसके बाद, और कोई information जो हमारे पास गिवन हो, इंशॉरेंस रिलिटेट, पे हुआ है, 38400, तो देखिए, अनेक्सपैड मतलब प्रिपेड हो गया, अब इसके लिए भी हम वर्किंग नोट बना देंगे, डिउ डिूरिंग दे यर का, पेड डिूरिंग दे यर जितना भी है, उसमें हम क्या करेंगे, जो opening advance है minus, जो opening advance है plus, जो closing advance है minus, तो ये, 8400, 8400, 9600 कितना आता है, 8400, जमाँ, 8400, minus 9600, 37,200 रुपे, चेक है, तो इसे लिखिए, income and expenditure के अंदर, आए, income and expenditure, insurance, 37,200, चेक है, चेक है, अब most of the चीज़े हमारी हो चुकी है, यहाँ पर आए, sports equipment हो चुका, bank F.T रहे गया, furniture भी हो चुका, bank F.T is 4,500,000 तो इसको लिख लीजए, bank F.T, यहाँ पर investments आएंगे आपकी, bank F.T, इसे उपर आप लिखेंगे, bank fixed deposit, 45,000,000 रुपए, अब देखे, bank F.T तो obviously interest भी होगा, इस पर उसको भी खतमी करते हैं, साथ साथ, 45,000,000 और कुछ interest मिला है, 10%, 45,000 रुपए, और कुछ तो नहीं है, bank F.T, closing में, 45,000,000 की और करी दिखेंगे, 31, cela你 Пон upwards 2018, के end में करी है, को इस पर interest किसी तरीके का नहीं मिलेगा, तो देखे, 45,000,000 की और यह थी, तक है, और bank fixed deposit, 45,000,000 की और यहाइड़ी थी, और 45,000,000 की और करी, तो कितना हो गया? 6,00,000 रुपए, समझ मैं यह 6,00,000 कैसे आया 4,50,000,000 की थी और 1,50,000,000 की हमने FD और कर दी समझ मैं तो यह हमारा 6,00,000 हो गया बट इंटरस्ट जो है वो सिर्फ ओपनिंग पे मिलेगा क्योंगे 1,50,000,000 की हमने last में करी है bank FD तो यह हो गया 45,000 चली यह भी इसी के साथ होता है खतम इसी हो गया यह हो गया सब कुछ हो चुका बाकी अब दीखिए इदर आईए यह हम अल्रेडी कर चुके सब्सक्रिप्शन के बारे में सब कुछ हो चुका यह हो चुका sports material हो चुका salaries के बारे में नहीं हुआ तो salaries ले लेतना है 3,15,000 रुपए इसके बाद दीखिए यह हो चुका bank FD हो चुका rent हो चुका ground maintenance है 22,120 ground maintenance 22,120 थोड़ी जगा की कमी है मेरे पास इसके बाद sundry expenses है 5,888 sundry expense 5,888 anything else closing हम आप अलरी डाल चुका तो अब सारी information पर टिक लग चुका है अब हमें सिर्फ closing करने closing कैसे होनी अब यह देखिए सबसे पहले आप जो opening balance sheet है उसको close करेंगे और यहां निकालेंगे capital fund आपका जो है सबसे पहले balancing figure निकलेगी opening से capital fund तो यह हमारी area 10,95,000 सबसे पहले आपने opening balance sheet को close किया चेक है इसके बाद आप इसको यहां पर आज़र्टिस copy करेंगे capital fund अब आपको समझ में आगया क्यों यह जरूरी है अब इसके बाद आप income and expenditure close करेंगे और देखेंगे क्या आ रहा है इसमें तो इसको हम देख रहे हैं तो यह हमारा आ रहा है surplus तो यहां पर मेरे पर space नहीं है एक पत्तिस पान सो का यह surplus आपके पास आ रहा है और नौ लाख नब्वे हजार जमाँ पिंदानिस दस लाख पैत्तिस हजार दस लाख पैत्तिस हजार ठीक है अब यह एक पत्तिस पान सो आप इसमें add कर देंगे जो भी surplus आया ठीक है तो दस लाख पच्चानवे हजार जमाँ एक पत्तिस पान सो बारा लाख सब्ताइस हजार पान सो और अब आप तोनों साई टोटल करेंगे भागवान से विन्ति करते होएं कि आपका यह मैच हो जाए जमाँ पिंदालिस सो जमाँ तेरा पान सो बारा पिंदालिस पान सो और उस साई 243 जमाँ टो जमाँ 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 तो यह आपका मैच हो रहा है सो यह था आपका एक full flash question देखा आपने थोड़ी information इसमें मैंने जादा रखी ताकि आपकी अच्छी practice हो सके इस तरीके से आपको पूरा का पूरा full flash जो question है वो करना होता है अब टाइमिंग ना देखेगी सर को तो इतना time लग गया इसलिए लग गया सर को कि वी सर को आपको एक ची समझानी भी थी अधर्वाइस नॉर्मली इतना बड़ा question बढ़ आराम से 15 मिट में हो जाता है हेलो फ्रेंड चली स्टार्ट करते है अपना next question अब आप करना सीख चुके हैं तो इसके अंदर हम direct फटा फट चीज़े देखेंगे following is the recipient payment account of Mrs. Tip Top Club for 31 मर 2018 cash in hand सबसे पहले balance sheet में लेके जाना है और closing यहाँ पर है subscription यह सारी information है नीचे 1 April 2017 की information है 31 मर 2018 की you are required to prepare income and expenditure account in balance sheet बनानी आपको 31 मर 2018 को चेक है तो सबसे पहले income and expenditure account का format कीश लीजए फिर balance sheet का format और working note में opening balance sheet का चेक है start कैसे करना है हमको सबसे पहले cash in hand लिख देते है 9,000 है opening और closing है 11,000 चेक है तो यहाँ पर current assets आपका अग्या cash in hand 9,000 चेक है इसके बाद यहाँ पर आपका current assets cash in hand आगया कुछ figure गलित लिख दिया मैंने शाए एक closing 11 है opening 9 है question होता है यहाँ 9 आगया और यहाँ पर आपका 11,000 चेक है जी चलिए इसके बाद adjustment में आजएगे सीधे कुछ यह आपको देखने की ज़रूत ने है subscription due और received in advance को लेके informations आपके पास है और यहाँ पर receive है 45,000 तो सीधे आप subscription account पर switch over करिए subscription account यह memorandum subscription account जो हम बोलते हैं short form आपको नहीं लिखने बार बार मैं आपको यह warning देता हूँ debit credit एक बड़ा general question आता है कि sir क्या हमें working note में भी proper formats भी खीचने पड़ते हैं जी हाँ working note में भी आपको proper format जो है वो बनाने पड़ेंगे यह नहीं है कि सिर्टी form बना के काम चल जाएगा कुछ चीजे reduce कर सकते हो बढ़ सारी नहीं कर सकते cash account कितना है बताओ 45,000 चेक है उसके बाद opening outstanding and closing outstanding so opening outstanding closing outstanding is opening is 500 closing is 2,000 so opening is 500 closing is 2,000 उसके बाद opening advance और closing advance तो यह हमारे पास कितने है 1500 और 1000 चेक है वो यह ही था ना जी हां तो 1500 and 1000 तो हमारे पास आजाएगा income and expenditure account as balancing figure कितना है आप चाहें तो इससे statement से भी निकाल सकते थे 47,000 48,500 47,000 चेक है तो इसके बाद अब इससे ट्रांसफर कर दीजे subscription outstanding 500 यहाँ पे आपका subscription in advance balance sheet में साथ साथ आप लिखते रहे तभी कुछ हो पाएगा दरवाइस कुछ ना कुछ गडबड़ी हो जाएगी 1500 दोलों के opening डाल दे closing में है outstanding 2000 और यह 1000 तो subscription outstanding और subscription in advance तो यह अपका कितना था 2000 और वो 1000 2000 और 1000 इसके बाद यहाँ पर आपका subscription account कितना था 47,000 तो यह आपने first subscription कर लिए जो सबसे important aspect होता है चलिए इसके बाद आगे बात करते है stock of cosmetic दिख रहा है amount due to cosmetic suppliers तो इसमें आपका एक consumable है और cosmetic payment of cosmetic यहाँ पर given भी है तो इसमें आपको cosmetic account बनाना पड़ेगा पूरा का पूरा memorandum cosmetic account particulars amount particulars amount चलिए सबसे पहले जो भी stock है वो यहाँ पर आएगा balance bd और जो closing stock है यहाँ आएगा balance cd तो opening stock है 10,000 closing है 7,000 10,000 closing है 7,000 फिर यहाँ पर creators जो है उसके कितने है 8,000 और 11,000 इसके बाद जो भी हमने payment करी है उनको cash account कितनी payment हुई है 15,000 की तो this is your 15,000 so here it will be income and expenditure account so it's 15 or 10,25 or 11,36 उसमें से आपका 15 चला जाएगा तो 21,000 this is your balance जाएगा अब इन सबको हम post करेंगे stock और creators है यहाँ पर तो opening में चला जाएगा cosmetic stock जाएगा opening में कितना है 10,000 और अगर आप बात करें तो creators of cosmetic आपके पास opening में 8,000 और जाएगा same way closing में देखिए stock है आपके पास 7,000 तो cosmetic stock आप लिख देंगे साथ साथ अगर आपने balances transfer नहीं किये तो मैं आपको बता दूँ आपका question कभी भी एक बार में match नहीं होगा यही एक fundamental है जिससे आपके chances पढ़ जाते हैं कि question एक बार में आपका match हो जाए creditors for cosmetic चीक है जी और यहाँ आपका 21,000 आया था तो हम इसे डाल देंगे income and expenditure में cosmetic consumption comes out to be 21,000 चीक है इसके बाद आपका यह भी हो गया हमने इधर से यह कर लिया यह कर लिया टिक लगाते रही है ताकि confusion ना रहे हो इसके बाद rent paid in advance rent paid in advance rent का है भाई 12,000 रुपए paid in advance है opening 1000 तो देखिए इसके लिए आप क्या करेंगे fourth rent due निकालना है तो जो भी rent paid है उसमें जितना भी आपका opening advance है वो क्या हो जाएगा प्लस और जो भी closing advance है वो क्या हो जाएगा minus चेक है और यह जो आएगा यह कहां चला जाएगा income and expenditure तो कितना कितना है अब देखिए it's thousand and fifteen hundred and twelve thousand thousand is the beginning so thousand fifteen hundred and twelve thousand so eleven thousand five hundred तो यह posting करते हैं यहां पर prepaid rent prepaid rent हमारा कितना one thousand इसके बाद यहां पर आपका prepaid rent है कितना पंदरह सो और यहां पर आपका income and expenditure में rent आ गया गया 11,500 चेक है देखिए mean adjustment वाला पार्ट होता है यह फटा-फटा में करना है salary outstanding है पंदरह सो दो हजार और यहां पर है 18,000 चेक है salary paid plus closing outstanding देखिए बच्चे सोचते हैं कई बार कि इसको income and expenditure में करते हैं इसको avoid करिए उसमें करना मैं आपको बता रहा हूँ बहुत urgency की situation हो तब ही आप उसी में सीधे adjust करिए समझ मैं है तो 18,000 फंदरह सो दो हजार तो यह आगे 18,500 तो यहां पर salary 18,500 यहां salary outstanding 2000 और यहां salary outstanding earning पंदरह सो चेक है चलिए इसके बाद आगे देखते हैं value of equipment है 2529,000 तेरह सार चलिए इसका भी account बनाते हैं 2529,000 तेरह equipment अगा हाँ जी opening कितना था किस 500 खरीदा आपने कितने का 13,000 क्लोजिंग आपके पास कितना है 29,000 तो यह आ गया depreciation as balancing figure तो यह हो गया 34,500 तो यहां आएगा आपका तो इससे हम लिखेंगे assets में fixed asset opening equipment हमारे पास है 21,500 तो यह आपके पास है equipment कितना 29,000 रुपए और depreciation आपके पास कितना आ गया 5,000 रुपए depreciation 5,000 रुपए ठीक है ओके यह लिख दो आप equipment पे है क्योंकि आ गया और चीज़ें भी दिख रही है मुझको इसके बाद है furniture 40 और 36 और यहां अगर आप देखें तो furniture के बारे में कुछ भी नहीं है तो कोई working note बनाने किसकी ज़रूरत नहीं आपको सीधे आप कर सकते हैं कैसे furniture आपके पास है सीधे 36 का opening आपके पास furniture है 40 का तो obviously जो कम हुआ है furniture वो किसकी वज़े से कम हुआ बेटा जी हाँ depreciation की वज़े से 40-37 तो depreciation आगया अपका और किस पर आगया furniture पर कितना 4000 रुपए ठीक है इसके बाद यह हो गया अब इधर से यह देखिए सारी adjustments आपने कर दी हैं कुछ भी इसमें नहीं बचा अब एक एक करके सारी चाहिए payments हो चुका on uranium to petition 8000 तो on uranium यह मैं आपको बता चुका कि क्या होता है gratitude की तरह एक तरह से देते हैं sundry expenses 1000 expense है hazardous जो बच किया उसे hazardous आप यहाँ पे लिया ही है ठीक है rent हो चुका equipment purchase fashion tool expenses 34,000 fashion expense 34,000 ठीक है इसके बाद हो गया इधर आजाओ cash in hand होगे subscription donations मिली है कुछ नहीं लिखा हुआ तो general donation मानेंगे अगर specific होती तो आपको बताएगा चैक है इसके बाद interest on investment at 6% अब देखे 6% for the year अब कह investment तो थी नहीं और पूरे साल का अगर आपको 3000 पर इंटरस्ट मिलाएं this is called as hidden adjustment अब देखे इसमें क्या होगा बड़े जहां से देखना आपकी जो भी investments की value है उस पे आपको पूरे साल का 6% ब्याज मिला 3000 तो आपकी investments हुई कितने की आप ये निकालेंगे इसी वज़े से मैंने question लिया है आपका तो 3000 पर 6 into 100 अग आप करेंगे तो ये आपका आता है 50,000 अब देखे अगर हमने इसी साल खरीदी होती न तो payment site कहीं तो दिखरा होता कहीं है देखो investment कहीं नहीं है मतलब हमने इस साल नहीं खरीदी है हमारे पास पहले से हैं तो ये investment हम opening balance sheet में भी दिखाएंगे as well as closing में भी दिखाएंगे क्यों समझ में आ रहा है आपको the reason is very simple कि अगर हमने इस साल खरीदी होती तो recipient payment में payment site दिखरी होती बट ये हमारे पास पहले से हैं तभी तो हमें interest मिल रहा है नहीं तो कौन देखा आपको लाके interest और इसने आप पर नहीं नहीं बता है तो ये hidden adjustments हैं इसका ध्यान रखना है fashion proceeds पचास पांसो income fashion proceeds पचास पांसो अब इसके बाद closing करते हैं question की सबसे पहले यहाँ पर capital fund निकलेगा balancing figure balancing figure देखिए यह आप कहा रहा है 31 तो यह आपका बचे का एक लाक 21,000 एक बत्तिस ठीक है फिर यह आप as it is यहाँ पर capital fund एक लाक 21,000 लिख देंगे अब इसको बनाएगे इसमें हम interest आलना भी भूल गया है interest on investment दीना सारुप है टिक लग गया इस पर लग गया सब पर टिक लग गया ना हाँ चले अब यहाँ पर आपका आजाएगा capital fund surplus निकाल लेगा यह आएगा आपका 1500 रुपीस चैक है इसको चेक कर लें सही आ रही है हमारा एक लाग 5,500 उमीद करता हूं कुछ समझ में आ गया कि किस तरीके से हमें करना है पूरा total भगवान के नाम से एक बाइस पान सो चमा खजार चमा ग्यारा साथ चमा दो हसा एक चत्थिस पान सो और उसके बाद 29,000 चमा 36,000 चमा 50 तो जी balance sheet हमारी match हो गई समझ में तो आपको उमीद करता हूं कोशन समझ में आ गया कैसे करना है सबसे पहले adjustments उससे पहले cash in and opening closing जरू लिख देजे format ये लिखिए adjustments करिए उसके बाद हर चीज़ पर टिक करिए कि सारी चीज़ हो गई या नहीं आप देखिए लगबग 15 मिट में मारा एक question complete हुआ चलिए अब हम start करने जा रहे है issue of shares ध्यान से देखे एक एक चीज़ बहुत important chapter आपके examination के अंदर एक अच्छे घासी वेटेजी रखता है सबसे पहले थोड़ा सा theory का part discuss कर लेते हैं सबसे पहले shares होता है क्या? shares की definition आपको पता होने चीज़ है smallest unit in which capital of the company is divided अब यह क्या है sir? ध्यान से देखे वेटा दिखें जो company होती है specifically अगर मैं बात करूँ public company के तो public company के case के में there are number of investors number of investors आप बोलो या number of owners तो सबका by name account maintain कर पाना possible नहीं है तो company क्या करती है जो उसकी overall capital है से company को capital चाहिए 10 लाग उरपे की तो इसको कुछ units में divide कर देती है ठीक है? units of equal value और वो जो units of equal value होती है उसी को हम नाम दे देते है share यह जो value होती है इस value को हम बोलते है face value जैसे company के 10 लाग रुपे capital company को चाहिए तो company ने क्या किया? इसको 1 lakh shares में बाढ़ दिया of rupees 10 each तो इस share समझ मैं है smallest unit जिसके अंदर company ने अपनी capital को divide किया है 10 लाग total capital थी 1 लाग units में divide कर दिया और 1 unit 10 रुपे की तो उसके बाद अब जो भी investor जितने shares लेगा वो represent करेगा कि उसकी company में कितनी holding है suppose Mr. A है Mr. A ने rupees 1000 invest करने है तो बड़ा simple सा तरीका है हम उनको क्या दे देंगे? 100 shares दे देंगे और 1 share कितने का होगा? 10 रुपे का Mr. B है suppose Mr. B को 3000 invest करने तो हम क्या करेंगे? उनको 300 shares दे देंगे तो shares में सबसे बड़ा advantage यह होता है कि जो जितना invest करना चाता है उसको उतने investment के हिसाब से हम shares a lot कर देते है and the number of shares hold by a particular investor represents extent of ownership in the company कि उसकी company के अंदर कितनी ownership है? समझ मैं इस पर जितने जादा shares होंगे उसकी उतनी जादा ownership अब यह issue क्या-क्या माजरे जड़ा ध्यान से समझाओ please note जड़ा साथ-साथ अच्छे से बनाओ, थोड़ा सा theory portion है, important है जो मैं आपके साथ cover up कर रहा हूँ, please देखे, issue का process क्या होता है? वैसे तो आप earlier stage पर यह चीज़े देखके आए होते है मैं बड़ छोटी सी summary लूँगा, कोई भी company अपना एक prospectus बनाती है sir prospectus क्या होता है? prospectus क्या होता है बेटा है? एक ऐसा document जिसके अंदर company की details होती है, document containing details of company अब sir यह details किस तरीके की होती है? company की यह details होती है बेटा कि उसका past record क्या रहा है? उसके directors क्या उन है? and उनका past record क्या है? जैसे अब शारुक खान है अगर वो किसी company का director है तो लोगों को ऐसी faith हो जाएगा मैं हूँ, मैं किसी company का director हूँ, अभी उतना famous नहीं हूँ, तो शायद उतना विश्वास ना हो तो basically directors कौने लोग यह जानना चाते कि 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 का पैसा उसके अंदर लगा हुआ है? चाहिए? बताई जाती है, चीक है बेटा? अभी मैं theory सिर्फ जितनी required है उतनी discuss कर रहा हूँ, detail theory के लिए मैं इसकी भी बड़ी जल्दी video record करने में जा रहा हूँ, जिसके अंदर मैं आपको इस सारी basically वो 11th class के लिए होगी business studies की उसके इंदर आप और अच्छे से पढ़ा, अभी जितनी required है issue of share के साब से वो बता रहा हूँ तो prospectus एक document जिसमें company की details होती है, इस prospectus के end में एक application form attach किया जाता है, application form is attached, इस prospectus के end में application form जो है वो हम क्या करते है, attach करते है किसली attach किया जाता है, यह attach किया जाता है कि अगर हमारा prospectus करने पढ़ने के बाद potential investor को, मैंने एक word यूज के अगर आपने ध्यान से सुनो, मैंने investor नहीं बोला, मैंने क्या बोला है potential investor को, लगता है कि इस company में invest करना चाहिए, तो वो उस application form को भर के company को submit करवा देगा अब sir, यह potential investor कौन होता है, प्लीज ध्यान से समझा, हमने तो investor words सुना होता है, potential investor वो होता है, किसी भी words के साथ अगर potential लग जाए इसका मतलब, वो लोग जो अभी सोच रहे है, potential investor मतलब, those investors who are thinking to invest, who are thinking to invest, एक होते है actual investors, जो invest कर चुके है, ठीक है तो application form एक attach किया जाता है, so that potential investors can apply for number of shares, जितने वो apply करना चाहते है अब होता गया है, इस application form को इतना असान नहीं होता है, किसी भरा और आपने जाके जमा करा दिया, फिर तो जो मर्जी जितने मर्जी भर के बेज़ते है, क्या दिक्कत है अब मेर को 1000 share चीओंगे, मैं भी लिख दूँगा 3000, जब देने होंगे पैसे जब सोचेंगे, तो इसे लिए application form attach किया जाता है, जिसके potential form, so that potential investors can apply for number of shares, along with application money ऐसे ने, company पैसा मांगती है, along with application money, अब यह सर application money क्या होती है, इसके बारे में मैं discuss करता हूँ, अब पहले यहां तक सारे notes बनाईए, फटाफट, post कर लो video, फटाफट बनाऊ, चली, application money क्या होती, application money सबसे पहले depend करती है, यह से लो मैं सबसे पहले एक चीज़ बता दू, application money जो होती है, it's a part of face value, which the potential investor deposit with application, कैसे सर, and generally, यह generally क्या होती है, and it is based on number of shares applied, ध्यान से देखिए, एक एक चीज़, वो ता क्या है, जैसे, मैंने suppose, हमने क्या किया, face value है 10 रुपे, तो हमने बोला कि भाया, जो भी, मतलब हमारा एक share 10 का है, हमने बोला, जो भी shares खरीदना चाहता है, वह application पर 2 रुपे भेज़ दे, जो application पर 2 रुपे भेज़ दे, मतलब अगर आप 10,000 shares खरीदना चाहते हो, तो 10,000 shares, 2 रुपे के साब से, कितने भेज़ दो, 20,000, अब 1,000 shares करीदना चाहते हो, अब 2,000 बेज़ दो, अब 50,000 shares करीदना चाहते हो, अब 1,000,000 बेज़ दो, तो मैंने किया लिखा, part of face value है, which the potential investor deposit with the application, and it is based on number of shares applied, जितने आप shares apply करोगे, उसे साब से आप बेज़ दो, समझ महीं बाद, अब, entire applications, received by company, generally, इसके लिए 3 दिन का time होता है, मैं आपको knowledge के लिए बता दूँ, issue 3 दिन के लिए खुलता है, 3 दिन में जो invest करना चाहता है, वो invest करता है, साथ में क्या आता है, application money, अब यह जो application money आता है ना बिटा, अब ध्यान से समझना, मैं आपको main बाते अब सिखाने जा रहा हूँ, बड़े ध्यान से सुगे, यह theory के subject point of view से बहुत important है, यह सारा का सारा application money जो आता है, company के account के अंदर, इसे transfer नहीं किया जाता, इसके लिए separate bank account, is opened and all money is kept in this account, एक separate account open किया जाता है और उसके अंदर सारे के सारे पैसे को रखा जाता है, और इस separate account को हम बोलते हैं, escrow account, very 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 important from theory point of view, exam में इसके उपर पहले भी question पूछे गए हैं, और कभी भी पूछा जाता है और बच्चे इसका अंसर नहीं कर पाते, जो भी application का पैसा company के पास आता है, company उसे सीधे अपने account में नहीं लेती, उसे separate bank account में रखा जाता है, और जिस account को हम बोलते है, escrow account, अब मन में पहला question आता है, ऐसा क्यों? क्यों company उस सारे के सारे पैसे को अपने account में नहीं मंगाती, क्यों उसको escrow account के अंदर transfer किया जाता है? बड़े ध्यान से समझना बेटा, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है, क्या कारण है मैं आपको बता रहूं, suppose एक ABC Limited है, ABC Limited ने offer किये 1,00,000 shares, कितने shares offer किये? 1,00,000, ठीक है? Case 1, उसके पास applications आई, 1,00,000, कोई दिक्कत नहीं है, shares मिल जाएंगे, सबको दे दिये share, case 2, उसके पास applications आई, 1,00,000, तो 20,000 को मना कर दिया, हाथ जोड ले, भाई साब हम नहीं दे सकते share, आगे और भी बताऊंगो, वैसे बहुत चीज़े होते हैं इसके अंदर, बट अब याप समझो, 20,000 से हमने हाथ जोड लिये, कर नहीं दे सकते हैं, और बाकियों को share देते, case 3, suppose company के पास, applications आई, 92,000, और case 4 भी मैं साथ साथ लिखना चाहूँगा, फिर case 3 समझाऊँगा, applications आई, 87,000, तो ये तो साथ सही है, 1,00,000, हमने offer किये दे, 92 आया हैं तो 92 को दे डालो, भाई मेरे पास अपने badge के अंदर, suppose 50 seats है, मैंने का भाई है, जो पढ़ना चाहता है, अपला है, अगरो application ही 45 seats के लिए है, तो 45 बच्चों कोई पढ़ा हूँगा न, और 87,000 में भी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं, अब आपको चीज़े समझ मैंगी, बड़े त्यान से समझ ला, यहाँ पर और यहाँ पर मुझे किसी भी तरीके की problem नहीं थी, हमने क्या क्या, shares को allot कर दिया, दे दिया उन्हें, पत यहाँ मुझे दिक्कत है, if number of application received by the company are less than the shares offered for subscription, shares offered for subscription, तो उस case के अंदर, हम ऐसे ही share issue नहीं कर सकते, we need to verify, whether minimum, subscription, has been received or not, अब यह क्या है sir, दियान से देखो, सब बताऊंगा, अच्छे से बताऊंगा, अब यह minimum subscription क्या होता है, दियान से देखिए, अभी कुछ नोट नहीं करना सिर्फ समझो, बाब में वीडियो रोक रोक के रूट कर लेना, minimum subscription, अभी flow में जाने दो चीज़ों को, minimum subscription क्या होता है, देखो, broadly, companies को control करने के लिए, एक तो हमारे पास companies है 2013 है, दूसरा हमारे पास है, security exchange board of India, SEBI, security exchange board of India, security exchange board of India, जितनी भी listed companies है, या मैं कहूं, जितनी भी public companies हैं, उनकी functioning देखता है, से भी कहता है, कि आप shares, जब तक offer नहीं कर सकते, जब तक आप 90% applications, receive नहीं कर लेते, at least, 90% of, applications, shall be received, for, issuing the shares, मतलब, अगर company ने, एक लाग shares, अगर company ने, एक लाग shares, offer करे हैं, तो, कम से कम, 90,000 applications, आनी चाहिए, तभी company, minimum subscription, receive कर पाई, और अगर, minimum subscription, receive नहीं कर पाई, तो entire amount, will be refunded, company, जो है, वो, shares a lot, नहीं कर सकती, verify, whether minimum subscription, has been received, or not, आपको ये verify करना है, और अगर, आपने minimum subscription, नहीं receive किया, not received, entire money, will be, refunded, सारा का, सारा, पैस, वापिस, चला जाएगा, और अगर, receive हो गया है, तो, issue the shares, आप shares को, issue कर सकते हो, बात समझ मैं, अब ध्यान से समझना, यहाँ पर, एक लाग shares थे, 92,000 application आई, share issue कर सकते हो, 87,000 आई, shares issue, नहीं कर सकते, से भी क्या कहता है, at least 90% of application, shall be received for issuing the, shares, otherwise no allotment can be made, आप allotment नहीं कर सकते, no allotment, can be, made, समझ में, company act क्या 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 क्याता है, सर, यह भी तो आपने लिखाता, company act क्याता है, minimum subscription means, minimum amount, stated in, prospectus of company, for, different, specified, purposes, एक वो amount, जो आपने लिख दिया, अपने prospectus के अंदर की, कम से कम हमें, इतना पैसा चाहिए, जैसे company ने, 10 लाग शेयर, एक लाग शेयर उफ़र की है, 10 लाग रुपय उसे चाहिए, अब 10 लाग रुपय उसको चाहिए, और उसने लिख दिया, कि यह मुझे 2 लाग तो बहुत अरजेंट चाहिए, because of working capital and fixed results and so on, तो company act के साब से 2 लाग minimum subscription है, और सेवी तो सा 90% कहते है, फिर किसकी सुने, एक बात धियान रखना, जिन्दगी भर आज बता रहा हूँ, जहां company act की guideline है, और जहां सेवी की guideline है, सिर्फ सेवी की guideline चलती है, company की guidelines की, कोई relevance नहीं है, तो फिर इन्हों नों दी क्यों, इनको पता नहीं था क्या ये बात, अरे बेशर्मों, सेवी guidelines सिर्फ और सिर्फ listed company में चलती है, जो share market में, क्या private company नहीं होती, होती है या नहीं होती, या public company चलती हूँ न लिस्टेड हो, वो सारी बाते theory के अंदर हैं, business studies 11th की वीडियो उस देखो, आप जब shoot करूँगा, तो उसमें आपको समझ मैंगा, तो सेवी की guideline सिर्फ listed company में, और हमारे पास जितने कोशन है, हमारे लिए भगवान कौन है, हमारे लिए भगवान है, हमारे लिए भगवान है, हाँ पर security exchange board of India, कि कम से कम 90% applications आनी चाहिए, इसी वज़े से यह जो पैसा है बेटा, मैं इस पर आऊँगा, हम कहां पर रखते हैं, escrow account में, सारा का सारा पैसा, हम escrow account में रखते हैं, company account में नहीं रखते हैं, जब company ensure हो जाती है, कि minimum subscription आ चुपा, तो उसके बाद ये पैसा, जो है, escrow account से निकाला जाता है, और कहां transfer कर दिया जाता है, company के account में, तो आप ये सब note कर लीजे, मैं उसी कोई आगे continue करता हूँ, ये मेरा A था, ये मेरा B था, मैं C लिख रहा हूँ, after ensuring that minimum subscription has been received entire amount from escrow account is transferred to companies account, समझ मैं इबा, और उसके लिए क्या entry होती है, अब company की books है, books of company ध्यान से देखे, जो भी पैसा company के पास आया है, bank account, debit, पैसा आ रहा है, और एक बार हमने उसे दिखा दिया, to share application के नाम से, अब मेरा practical portion स्टार्ट होता है, 20 मिन मैंने आपको बहुत पकाया, hopefully आपको सीखने को थोड़ा बहुत मिला, पसंदार ये video for traffic पहले like करो, और बार बार आपको ये बहुत कहता हूँ, कि please, दोस्तों के साथ इन चीज़ों को share करे, उनकी भी knowledge पढ़े, आपको पता, एक channel का कुछ एक purpose है, बहुत videos पे मैं share कर चुका हूँ, सारी videos बहुत अच्छे से देखके, notes बनाओ, economics की, accounts की, BST की भी बड़ी जल्दी record करने जा रहा हूँ, ठीक है, और दोस्तों के साथ इसे जादा से जादा share करो, they should watch it, they should understand something, उन्हें भी पता लगे, आप तो को इतनी बात, आपने मेरे से सुने, आपको कुछ नया सीखने को लगा हूँगा, और यह बात, प्लीज अपने तक मत रखो, मैं अगर अपने तक रखता, तो आपको फाइदा होता, ऐसी अगर आप अपने तक रखोगे, तो दूसरे को फाइदा नहीं होगा, प्लीज, स्टार्ट शेरिंग, नो, बैंक अकाउंट डेट टू, शेर अप्लीकेशन, तो, अमाउंट फ्रॉम, एस्क्रो अकाउंट, इस, ट्रांसफर तू, हां जी बैटा, सर, कंपनीज अकाउंट, समझ में आगई बात आपको यहां तक मेरी, पक्का, क्लियर हैं, चलिए, अब आगे बात करते हैं, अब कंपनी के पास, जो भी application का पैसा आया है, कंपनी के पास, जो भी application का यह पैसा आया है, कंपनी, अब shares a lot करेगी, मतलब shares a lot करेगी, मैंने एक word यूज किया क्या, shares, a lot करेगी, या आपको shares, issue करेगी, कहेगी भईया, ले लो shares, ठीक है, अब suppose, अभी आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगा ना प्लीज, यह एक लाग application सी आई थी, कंपनी के बस, तो एक लाग पूरा पैसा आया, अब उनको company shares देगी, तो हुआ क्या, यह जो application का पैसा था, share application, debit, to, share, capital, please बेटा ध्यान से देखना, बहुत अच्छी अच्छी बाते सिखाऊंगा इसके अंदर, अब सुनके, आश्चर ने चकित हो जाओगे, कि क्या सिखा दिया सर आपने, यह क्या है यह, entry कप करिये, when, allotment, या, issue, is, made by the company, जब company ने shares, a lot कर दिये, या मैं कहूँ issue की, अब आपके ना कुछ बच्चे, जो already पढ़के बैठे हैं, उनका तो दिमाग हो गया, उनका खराब, क्या लिख रहे हैं सरी, यह हम कुछ पढ़ते हैं, allotment, allotment, यह तो sir, लिख रहे हैं, share application to share, बही अज मैंने पहली बोल दिया, जो पढ़के बैठे हैं, वो इस वीडियो को तो, जितना पढ़ा हुए, सब delete कर दो, तब ही आपको मेरी बाते समझ में हैं, मैं बता रहा हूँ, सारी genuine बाते, और सारी बाते reconcile हो जाएंगी, जो आप पढ़ते हो, और इसके अंदर है, बट अब आप इस एक्दम zero mind से देखो, तब ही आप समझ पाओगे, सबसे पहली entry bank to share application, ये कब, जब company का, पैसा scroll account से, company का account में है, और अगली entry, share application to share capital, ये कब, जब company ने shares, a lot करे, मतलब application का पैसा, अमती ने क्या मांग लिया, capital बमान लिया, बास समझ में आ गई आपको, चलिए, बागी बाते, next part में cover up करते हैं, hello friends, welcome to the part 2 of issue of shares, आप part 1 के अंदर, मेरे साथ देख चुके हैं, भी तक उसको जब आफट आफट समेराइस कर लेते हैं, कि जो भी पैसा होता है, company के screw account के अंदर आता है, फिर company ensure करते हैं, कि उसे minimum subscription receive हो गया, या नहीं हो गया, once company ensure कर लेते हैं, कि उसे minimum subscription receive हो गया है, तो वो पैसा, screw account से निकालके, company के account में transfer कर दिया जाता है, और उस समय entry क्या होती है, हमारी bank account debit to share application, shares a lot कर रही है, that is issue कर रही है, तो वो क्या करेगी, इस application के पैसे को, किस में convert कर देगी, share capital में, अब ये entries किस amount से होंगी, देखें, जितना आपके पास application का पैसा total आया है, number of applications received into application money, पहली entry तो उतने से होगी, bank account to share application, but जो दूसरी entry है, वो होगी share application to share capital, shares issued multiply by application money, अब ये क्या है, ध्यान से समझो, suppose company ने offered किये 1,00,000 shares, और applications आई, उसके पास case 1 1,00,000, case 2 95, case 3 1,00,000, पहली case में 1,00,000 applications आई है, 1,00,000 ही company shares offer कर रही है, तो होगा क्या 1,00,000 into 3, यहाँ भी 3,00, यहाँ भी 3,00,000, case 2 में उसके पास 95,000 applications आई है, तो obviously issue भी कितने होंगे, 95,000, but case 3 अगर आप देखो, तो उसमें company के पास applications बेटा, कितनी आगई है, 1,00,000, 20,000, but वो offer कितने कर रही है, 1,00,000 shares, तो यहाँ पर जो access applications आगई है, कितनी आगई है बेटा, 20,000, तो अभी मैं आपको सिर्फ एक simple सा case बता रहा हूँ, कि access applications जितनी आएंगी, उसका पैसा जो है company वापिस कर देगी, क्या कर देगी, वापिस, बहुत सारी चीज़े होती है, आगे जाके प्रोराटा वगरा पढ़ेंगे, बट अभी आप सिर्फ इतना समझो कि, अगर access applications company के पास आईएं, तो company उसको क्या कर देगी, वापिस, तो हमने क्या कर दिया, to bank account, आप समझो इस चीज़ को, share capital के अंदर कितना जाएगा, कि जितने आपने shares issue किया, into application, company उतनी ही capital बनाएगी, कि जितने उसने shares a lot की है, और जितना access पैसा है, जितना access पैसा है बेटा, company उसको क्या कर देगी, sir company उस access पैसे को जो है, वो refund कर देगी, यह bank account के अंदर, बताओ क्या जाएगा, bank account के अंदर जाएगा, जितनी access applications है, multiply by application, money, अभी मैं एक question पूरा करवाओंगा, ठीक है, उसके अंदर देखेंगे और अच्छे से, अभी तक आपको यहां तक समझ में आता है, तो हम यहां पर receive तो 120,000 applications पर कर रहे हैं, पैसा पर capital बना रहे हैं, 1,00,000 को और 20,000 applications को पैसा हमने refund कर दी, अब मैंने आपको यहां पर क्या बतायता है, application money receive हुई, यहां पर यह entry कब होगी, at the time of, issue of, shares, at the time of issue of shares, that is allotment of shares, यह entry जो है आपकी allotment की time पर होगी, अब सरी यह entry allotment की time पर होगी, हाँ, ध्यान से दुखना, अब आज़िये में बार, देखो हो है क्या, suppose मैं अपने batch में 50 students को लेता हूँ, मैंने बोला, कि भी यह जिसको मेरे से पढ़ना है, आके apply कर, 1000 रुपे का form रख दिया, चाहिक है, अब मेरे पास, suppose 55 applications आई, अब मैं पढ़ा कितने बच्चे को सकता हूँ, 50, तो मैंने 50 बच्चे जिनको बढ़ाना क्रावने select कर लिया, और उनको intimate कर दिया, कि भी यह आपकी seat जो है, मेरे batch में confirm हो चुकी है, आपको seats a lot हो चुकी है, चेक है, अब जब मैंने उनको inform किया, seats a lot हो गई है, तो मैंने उनको ये बोला, कि बचा, मैंने आपसे 1000 रुपे मांगे थे, application के time पर, 10,000 रुपे मेरी total fees है, आपको क्योंकि seat a lot हो गई है, तो आप 2000 रुपे और जमा करा जो, 2000 रुपे और जमा करवा जो, बास समझ में आ गए, ठीक है sir, करवा देते हैं, या ऐसा भी हो सकता है, कि बस मैंने उनकों कर दिया, कि बेटा, आपका, जो है, वो seat confirm हो गया है, आप classes में जब आओगे, तो जैसे जो आपकी तीन इंस्ट्रॉल्मेंट्स है, मतलब आप समझो, मैं आपको जो समझाना चाहरा हूँ हो यह, कि application money आने के बाद, जब आपने उस पैसे को accept कर लिया, मतलब आपने उसे allotment कर दी, अब allotment के time पर, might be, मैं पैसा मांगू, might be मैं पैसा नहीं मांगू, अगर मैं allotment के time पर पैसा नहीं मांग रहा, इसका मतलब यह नहीं कि allotment हुआ नहीं, allotment तो उसी समय हो गया था, जब application का पैसा company ने accept किया था, मेरी बात समझ में आरी है आपको, मैंने application का पैसा receive किया, receive करने के बाद, जैसी उसे capital में convert किया, it means company ने shares a lot कर दी है, अब allotment के time पर might be company पैसा मांगे, और might be company पैसा ना मांगे, बट अगर allotment पर company पैसा नहीं मांग रही है, it doesn't means कि company ने allotment नहीं किया, दियान से समझ ना, तो यहाँ पर लिखा access application, मैंने suppose allotment के time पर 2 रुपे मांगे, बट क्या यह जरूरी है, यह बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, बट suppose मैंने मांगे, तो होगा क्या, share allotment to share capital, share allotment to share capital, यह share allotment to share capital क्या है, यह share allotment to share capital है, कि आपने allotment पर कितने पैसे receive करने है, मतलब, number of shares issued into allotment money, बास समझ भाई, और उसके बाद हम क्या करेंगे, bank account to share allotment, जब वो पैसा receive हो जागा, अब बच्चों को ना सबसे बड़ा doubt आता है, यहाँ पर आपने पहले पैसा receive किया, फिर capital माना, यहाँ पर allotment पहले आपने due करी, और फिर उसे receive करी, कारण बताता हूँ मेटा, ध्यान से सुनो, एक एक चीज के पीछे logic है, application के time पर, it was not confirmed कि, how much applications my company is going to receive, पता था, एक लाग shares दिये, application एक दस भी आ सकती है, नबबे भी आ सकती है, तो वहाँ पहले पैसा receive होगा, उसके बाद ही company share issue कर पाएगे, lot कर पाएगे, but once, एक बार company ने share से lot कर दिये, उसके बाद तो confirm है न, suppose 50 seat मेरे पास थी, मेरे पास applications आई कितनी, 55, अब मेरे पास 55 applications आई, मैंने 50 seat lot कर दी, और मैंने हर बच्चे से बोला, 2000 पे और जमा कर वाओ, तो confirm हो गया ना, कि एक लाख रुपे आना ही है, एक लाख रुपे आना ही है, और फिर company क्या करेगी, यहाँ पर उसे पहले due कर दे, और बाद में receive करे, क्यों, क्योंकि surety है, यह पैसा आना है, और जरूरी बिल्कुल भी नहीं है, कि allotment के time पे company पैसा मांगे ही मांगे, ऐसा बेटा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, समझ में आ गई है, अब होता क्या है, allotment के बाद, मतलब suppose company की face value थी 10 रुपे, company ने application पे 2 रुपे मांगे, ठीक है, मैं कहता हूँ आपको allotment पे company ने 3 रुपे मांग ली, कितने हो गए total 5, अब जो balance 5 रुपे बचे, उसे company installments में मांगती है, और उस installments को, हम क्या बोलते हैं, calls, यहाँ पर हम उसे क्या बोलते हैं, calls, देखो वो एक्डम इसी तरीके से, एक बर 50 बच्चों की seat confirm हो गई, उनकी मैंने installment बना दी, तो मुझे पता है ना, हर महीने मेरे पास इतने इतने पैसे, आने ही आने, तो same way यहाँ पर, हम पहले due करेंगे, share, first call, account, debit, to, share, capital, और उसके बाद, bank account, debit, to, share, first call account, बास समझ मैं ही आपको मेरी, मैंने यहाँ पर पी पहले क्या क्या, due किया, और उसके बाद उस पैसे को क्या क्या, receive क्या, क्यों, क्योंकि मुझे पता है, installments पे कितना पैसा आना है, चेक है, ऐसे ही, फिर second call, third call, जितनी installment, but, जो भी final installment होगी, जो भी final installment होगी, suppose मैं कहता हूँ, यहाँ पर company ने, बागी पैसा दो बारी करके बंगाया, धाई डाई डाई रुपे, तो यह आपकी first call क्या लाएगी, और इसको आप second नहीं बोलोगे, आप इसे final call बोलोगे, समझ मैं ही बाद, तो आपने लिखा, final call, account, debit, कुछ schoolों में इसे second and final call भी बोल देते हैं, ठीक है, लिखना चाहोँ आप वो भी लिख सकते हैं, बट final call is also sufficient, to share, capital, यहाँ भी पहले हम क्या करेंगे, due करेंगे, और उसके बाद, इस पैसे को हम क्या करेंगे, receive करेंगे, bank account debit, to, share, final call, तो आप सिर्फ मेरी दो-तीन बातें यहाँ तक अच्छे से समझ लो, क्या सर, पहले application के टाइम पर पैसा receive होगा, फिर capital में transfer होगा, पैसा receive कहां से होगा, scroll account से, second चीज, जब उसको हम capital में convert कर रहे हैं, मतलब हम shares allot कर रहे है, allotment के time पर पैसा आएगा, यह बिल्कुल भी जरूरी ही नहीं है, बट अगर exam में question आ गया, company has not demanded, any amount, at the time of, allotment, weather, it has made the allotment of shares, तो आप क्या बोलोगे, उसने allotment of shares किया है, एक number का बहुत important question है ही है, तो yes, when application money, is accepted, it represents allotment, बात समझ में, वो क्या represent करता है, allotment, यह question बहुत important है, और बाकी पैसा किस में आता है, बेटा, calls में, चलिए, अब एक question मैंने यह रखा हुए, आपके लिए, जड़ा इसको करे, case one application, company ने offer गिये, 1 lakh share, case one application, 1 lakh high, case two 95,000 high, case three 1 lakh 20,000 applications है, और पैसा कैसे आएगा, application पे 3, allotment पे 2, first call पे 5, इस तरीके से, आपका total पैसा आना है, चलिए, यह मैं पूरा question, एक ही उसमें करूँँगा, ठीक है, आप इस question को पहले, note कर लीजे, example को, मैं एक ही form में, इससे पूरा करूँगा, note कर लिया, चलिए बढ़े, आगे बढ़ते हैं, चलो, case one, कितनी applications है, 1 lakh, case two बढ़ा, कितनी applications है, sir, 1 lakh, sorry, 95,000, और case three, कितनी applications है, 120, मैंने आपको बताए, access application का पैसा, reject कर देंगे, चलो, तीनो cases में entry बताओ ना, entry तो same होगी, यहाँ पर पहली entry क्या होगी, bank account debit, to, share, application, हाँ जी बताओ, कितने पैसे थे, sir, 3, 3,000,000 से होगी, क्यों होगी, 1 lakh into, 3, यहाँ पर पैटा, कितने से होगी, 95,000 into 3, 2,85,000, 2,85,000, समझ में आ रहा है, क्यों, 95,000 into 3, अच्छा पैटा, इसके बाद बताओ, share, application, debit, to, share, capital, अब बताओ, कितने share से शुँ होए, sir, यहाँ तो 1,00,000 हुए है, 1,00,000 था, यहाँ कितने शुँ है बेटा, sir, application ही 95 आई है, तो उतने ही होँगे, बट, sir, यहाँ तो ज़ादा application सा रखी थी, तो यहाँ पर, पैसा तो आपके पास 3,60 है, बट, आप जो है, वो shares कितनों को दे पाओगे सिफ, 3,00,000 को, और आपको यहाँ पे, 60,000, जो आपका access application से 20,000, into 3, वो पैसा क्या करना पड़ गया, बेटा, refund करना पड़ गया, 2 bank के नाम से, यह 2 bank जो है, यहाँ के लिए नहीं है, यहाँ के लिए भी नहीं है, वो सिफ इसके लिए कितना, 60,000, यहाँ, यह कितना से हुआ, 1,00, into 3, जितने हमने shares offer करे, और यहाँ तो application नहीं 95 आई थी, तो हम 95 इशू कर सकते हैं, ठीक है, क्या बेटा, allotment पे पैसा मंगाया गया है, जी हाँ सर, allotment पे पैसा मंगाया गया, अच्छा, इसके लिए narration क्या लिखोगे, being application money received, इसके लिए क्या लिखोगे बेटा, being shares allotted, ठीक है बेटा, अच्छा, इसके बाद बताओ, share allotment to share capital, कितने पैसे आने हैं बेटा, सर दो रुपे आने हैं, दो लाक, दो लाक, यहाँ कितने आने हैं, सर यहाँ भी दो रुपे आने हैं, बट यहाँ पे 95,000 shares में आने हैं, ठीक है, यह जरूर आपको ने लिखना है, यहाँ पर side में, कि कितने उस पे आप, मैं तो भी यहाँ लिखूँँगा, reason being, आप समझ सकते हैं, मैं तीन तीन कर रहा हूँ, वन लाक इन्टू टू, यहाँ जो पैसान है, वो कितने पैसान है, 95,000 इन्टू टू, और यहाँ पर, जो है वो, वन लाक पर यहाँ आना है सर, दो लाक दो लाक, क्यों आना है, 20,000 तो रिफन्ड कर दिया था ना, यह बेशरूँँगो, रिफन्ड नहीं किया था, चलो, उसके बाद बताओ बेटा, बैंक अकाउंट, टू, शेर, अलोटमेट, पूरा पैसा, जम के लिए, दो लाक, दो लाक, यहाँ कितना आएगा, 190, 190, और यहाँ कितना आएगा, दो लाक, दो लाक, मेरी बात समझ में आ रही है, चिक है, नोट इग्दम प्रॉपर बनाना, इसको लाइन वाइन खीच के, मेरा लाइन नी बना पाया, ऐसे प्रॉपर लाइन बनाके, ताकि तीनों के से इग्दम, कंट्रास्ट में दिखें, समझ में है, इसके बाद, फर्स्ट कॉल, फर्स्ट कॉली, फाइनल कॉल है इसके, ठीक है, तो मैंने लिखा, शेर, फाइनल कॉल, टू, शेर, कैपितल, शेर, फाइनल कॉल टू, शेर, कैपितल, कितने का अबेड़ आप, मार्च रुपर अच लाइग, पाच लाइग, कैसे आया, एक लाइग, shares into March 95,000 into 5 475 475 और यहां पर 1,00,00 पी आएगा पाँच लाग पाँच लाग 1,00,00 into 5 समझ मैं और फिर bank account to share final call हाँ जी 5,00,00 रिसीव हुए यहां कितने रिसीव होंगे बताओ सर्फ 4,00,00 75,000 4,00,00 75,000 और यहां कितने रिसीव होंगे 5,00,00,00 ठेक है तो यह आपको एक case समझ मैं आया एक simple सा question मैंने लिया है यहाँ पर देखो तीन तम्स आप यहाँ समझ लो of shares issue से जितने हमने shares issue के एक जितने हमने shares issue के है applications received जो है वो उसे कम है over subscription over subscription क्या होता है number of application received जो है वो ज्यादा है number of shares issued से ठीक है पिटा और पार subscription पार subscription तीनों वर्ट सब आपको पता होने चाहिए number of application received equal है number of shares issued के ठीक है यह जो था आपका case 1 किया आपने मिरसा यह किया आपने case 3 और यह आपने किया मिरसा case 2 ठीक है तो अब यह terms भी आपको समझ में आ चुके और कैसे तीनों के case में entries हमें record करनी है उसका एक basic idea जो है वो अभी हमने develop किया ठीक है चलिए यहां तक आप notes मनाई है, revise करिए वीडियो को share करते रहिए और next part के अंदर हम बाकी बाते cover up करते हैं Hello friends, hopefully अभी तक आप दो वीडियो देख चुके हैं और आपको मेरी बात एक convey हो रही है आज हम आगे बात करते हैं अपने part 3 के अंदर issue of shares at more than face value ध्यान से सुनिया बेटा हमने face value से जादा पर share issue किया सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा recall करवा दू कि face value जिसको मैंने आपको बताया था क्या होती है smallest unit in which the capital of the company is divided तो जो smallest unit की value होती है उसको हम क्या बोलते है face value अब अगर shares जो हमने अभी last question किया था हमने देखा था shares are issued at face value अगर face value पे मतलब 10 रुपे पे ही issue हो रहे है तो उसको हम बोलते हैं कि shares को हमने issue किया है किस पर बेटा पार पर लेकिन एक बात ध्यान रखना एक बड़ था पार subscription shares are issued at par in par subscription अलग लग बड़ है shares are issued at par मतलब shares को हमने face value पे issue किया है और par subscription मतलब कि par subscription का मतलब था number of application received is equal to number of shares offered समझ मैं है चली अब है आज की heading issue of shares at more than face value मतलब suppose example XYZ limited offered share of face value rupees 10 at rupees 12 per share 10 रुपे face value का share उन्होंने कितने में issue किया 12 रुपे में issue किया तो एक बात बताओ यहाँ पर more than face value पे issue हो रहा है इसको हम बोलेंगे इसको हम terminology देते है issue of shares at premium क्या term देते हैं हम इसे issue of shares at premium चाहिए है और यह जो additional rupees 2 है यह जो additional 2 रुपे है बात समझ में इसको हम नाम देते हैं security premium क्या नाम देते हैं इसको security premium बात समझ में security premium क्या है security premium क्या है security premium is the amount over and above the face value of share received by the company at the time of share issue of shares चले अब त्यान से समझना यह जो security premium होता है ना बेटा यह company के लिए profit है profit of capital nature capital nature capital nature का profit capital nature का profit क्यों है देखो दो तरह के profits होते है revenue nature का एक capital nature का revenue nature के profits वो होते है जो business करने से आते हैं जो regular functioning की वज़े से profit होते है but क्या share issue करना company का regular business है नहीं इसलिए capital nature के profits है एक बात आप हमेशा याद रखना capital nature के जो profits होते है वो हमेशा restricted होते है restricted होते है मतलब उनका आप limited use कर सकते हो कोई भी हो कोई भी capital profit हो चाहे वो capital reserve है यह restricted profit होते है इनको सिर्फ limited purpose के लिए हम use कर सकते है as P&L था general reserve था अगर आपको partnership में यादो उनको हम free reserves बोलते था होने हम किसी भी purpose के लिए use कर सकते है but these are the restricted profits इनको सिर्फ limited purpose के लिए use क्या जात सकता है सर्फ ऐसी बात हाँ security premium जो है it can be used only for limited purposes as specified under companies at 2013 there are only 5 purposes for which the amount of security premium can be utilized और वो 5 purposes में आगे जाके आगे की videos में आपके साथ discuss करूँआ सिर्फ आप इतना ध्यान रखों this amount can be used by the company this amount can be used by the company for purposes और specific लिखना तो for 5 purposes specified under companies act 2030 और वो 5 purposes मैं आपको से आगे जाके discuss करूँआ समझ में आई बाद तो सबसे पहले आपको समझ में आ गया क्या हम shares को face value से जादा पर issue कर सकते हैं उसको हम क्या बोलते है issue of share at premium जो premium का पैसा आता है वो क्या है profit है sir कौन से nature का capital nature का capital nature के profits are restricted होते है उनका limited use हो सकता है security premium का सिर्फ 5 जगा हम use कर सकते है अच्छा सरी बाद बताओ company कब premium पे share issue करती है और कब face value पे देखो बड़ा simple है बेटा अगर company की market में goodwill अच्छी है लोग उसके shares खरीदना चाहते है तावले है कि हमें चाहिए हमें चाहिए हमें चाहिए हमें चाहिए तो उस case के अंदर company जो है वो अपना share premium पर issue कर पाती है तो मैं यह line भी लिख देऊं आपके लिए if the company has goodwill in market only then it can issue the shares at premium बात समझ में आगे बेटा तो यहां तक तो आपको किसी भी तरीके का कोई doubt नहीं होना चाहिए अब मैं बात करता हूँ journal entry की देखो बेटाओ premium का amount कहां पर आएगा यह company की management decide करती है और यहां पर आपको question के अंदर given होगा management decides the stage the stage where the amount of premium will be demanded from share holders management decide करती है जहां पर आप amount of premium जो है demand करोगे किसे shareholder से बात समझ में आकर अब ध्यान से सुनिये मेरी बाते जो मैं आपको बताने जा रहो जहां पर भी यह पैसा मंगाया जाएगा suppose यह पैसा मंगाया गया allotment पे तो allotment पे अगर यह पैसा मंगाया गया तो आप क्या करोगे कुछ नहीं बहुत simple है due करते समय आप क्या करते हो share allotment debit to share capital ठीक है जो भी premium का पैसा है क्योंकि वो company के लिए profit है तो इसलिए उसको हम बेटा क्या कर देंगे credit कर देंगे credit कर देंगे credit कर देंगे यहां तो आपने number of share issue into total amount लेना है ठीक है यहां आपको लेना है part of face value और यहां आपको लेना है premium amount थोड़ा सा एक question से सरवान जाते थे अभी समझा रहा हूं विटा आप सिर्फ एक बार इसे note करो ठीक है और अगर यही चीज company calls में मंगा रही है तो वहां पर भी same होगा बस difference किया जाएगा share first call debit to share capital to security premium मैं भी आपको एक question से दोनों बाते clear कर रहा हूं एक बार बस आप इसे note करके चलिए question करूँगा छोटा सा example लोगा जादा clear होगा बस इतना ध्यान रखना है आपको इसमें हमेशा total amount आएगा इसमें क्या हैगा part of face value very good और इसमें क्या हैगा sir इसमें आएगा premium amount अब मैं एक छोटे सुष से आपको example से समझाता हूँ दियान से समझें उसने बोला xyz limited offered 10,000 shares at premium of rupees 2 per share 2 रुपे premium पे shares issue हुए applications received for वो भी हम 10,000 shares ही माल लेते हैं ठीक है बेटा अब question के अंदर उसने आपको बोला application पे हम 3 रुपे लेंगे allotment पे हम 4 पे लेंगे including प्रीम आपने लिखा particular यहां लिखा अपने face value और यहां आपने लिखा premium यहां अपने लिखा application यहां लिखा allotment और यहां first call यहां final call यहां कितने आ रहे हैं बटा तीन premium का कुछ भी पैसा नहीं आ रहा total 3 अब बताओ allotment पे के रहने आ रहे हैं चार जिसमें 1 रुपे premium है अब 4 रुपे total आ रहे हैं एक रुपे उसमें premium है तो allotment की face value कितनी आ रही है 3 रुपे मेरी बात आपको समझ में हा रही है convey हो पा रही है जो मैं समझाना चाह रहा हूँ वो आप समझो बटा 4 रुपे total आ रहे हैं उसने मुला including premium of रुपी 1 उसमें 1 रुपे premium है तो face value आई कितनी है बटा 3 रुपे first call balance total face value होती कितनी है 10 total premium था कितना 2 तो total होगा कितना 12 निकालो balance 3 3 आ चुपा तो यहां कितना आएगा और 4 यहां कितना आएगा 1 यहां कितना आएगा 5 तो इस तरीके से आपको क्या बूलते है यह पहले सबसे पहले छोट इसी table त्यार करने है हमेशा उसके बाद आप question करना start करोगे किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आईए समझ में आ रहा है बेटा चले अब आईए हमारे पास application 10,000 से ही आई है तो पहली entry बताओ क्या होगी bank account presentation देखो मेरी question की मैं कैसे करता हूँ bank account debit to share application अगर आप presentation पे focus नहीं करोगे बेटा खामाखा number कर जाएंगे और खासकर वो बच्चे जो उमीद लगा के बैटे हैं कि 80 में से 80 चाहिए 100 में से 100 भई 30,000 तो 10,000 shares 3 रोपे से आगर ठेक है यह आपको हमेशल side में लिखना है मैं आपको पहले भी बताया है पिशली वीडियो में share application debit to share capital चैक है बता यह भी क्या होगा पूरा पैसा चला गए चैक है being the allotment is made क्या allotment पे पैसा माग रहे है sir yes मांग रहे है share allotment debit debit to share capital to security premium अब ध्यान से देखो अराम अराम से relax हो कोई जल्दी नहीं कहीं नहीं भागना हमें ठीक है चलो बिटा ध्यान से देखो पीछे क्या था तीन रुपे यहां थे एक रुपे यहां थे टोटल कितना हो गया चार हो क्या तो आप क्या करो face value वाला पार्ट यहां आएगा मैंने लिखा था ना face value ले नहीं आप देखो concept पर जाके और यहां कितना आएगा एक रुपे और यहां कितना आएगा टोटल 10,000 इंटू 4 तो यहां आगे आपका 40 यहां आगे आपका 30 और यहां आगे आपका कितना 10 आप देखो जर्व मैंने जो करवाय था है क्या लिखा था कि यहां part of face value आएगा और यहां कि आएगा premium amount आप देखो face value का part कितना था 3 और यहां कितना था 1 और यह कितना है total तो total वाला जो amount है वो इसमें आएगा 10,000 x 4 यहां सिर्फ face value वाला part और यहां premium वाला part और उसके बाद आप इस पैसे को receive करोगे तो bank account debit to share allotment कितना आएगा विटा 40,000 40,000 समझ मैं आगया narrations आप सारी लिख सकते हो इसकी क्या होगी being allotment due being allotment money received लिख लो आप फिर final call है share final call to share capital to security premium very good बताओ कैसे कैसे amount आएगा अपने आप लिखो चलो देखो मत अभी पहले लिखो अपने आप बताओ हाँ 4 रुपे और 1 रुपे very good यहां 50K यहां कितना आएगा 40,000 और यहां कितना आएगा 10,000 10,000 shares 1 रुपे के हिसाब से और इसके अंदर 10,000 shares 4 रुपे के हिसाब से बात समझ मैं है और फिर यह सारा पैसा हमें receive होगा तो bank account debit to share final call कितना हैगा पिटा 50,000 और 50,000 तो यहां तक hopefully आपको मेरी सारी बाते clear हैं कि किस तरीके से हमें premium को deal in करता है ठीक है अब question हमारी सामने यह आता है कि अगर हमें question में नहीं बताया गया कि premium amount आया कहां पर है तो क्या करेंगे सर ध्यान से देखे बेटा if nothing is specified in question then we will assume the premium amount has been received on allotment अब यह क्या है ऐसा क्यों सा first call पर ले लो second call पर ले लो application पर ले लो हमें नहीं पढ़ा है समझ में नहीं आया हमने का होता हो logic के साथ आके बढ़ेंगे मैंने आपको पहली बता है मेरे इन video lectures को record करने का purpose वहीं defeat हो जाएगा अगर मैं आपको logic नहीं बता पाया इसलिए मैं आपसे कहता हूँ keep sharing बहुत वीडियोज है यार बहुत पैनल पे वीडियोज है YouTube पे भड़ी पड़ी है frankly speaking justifiable वीडियोज शायद ही कोई है कि सारी तो मैंने नहीं देखे बट एक overview मारता हूँ तो क्या सीख रहे है बच्चे इसलिए मैं ये वीडियोज रेकॉर्ड करहूँ और आपको मेरा मकसद पता है कि जादा से जादा बच्चों तक qualitative education हमें पहुंचानी है और उसमें आप लोग भी बहुत अच्छा support कर रहे हूँ मैं देख रहा हूँ आप बहुत जादा शेयर करते हो लवली लवली कमेंट फीडबैक भी देते हो sound problem है ये problem है doubts पूसते हो अच्छा लगता है इसी तरीके से आगे बहुत अच्छे नंबर आएंगे खुश हो गया और आगे आने वाले वक्त पे इस चैनल बे बहुत सारी चीज़ा अविलेबल होगी आप बस भगवान ने चाहा प्राइब ना करो कि हम जतना सोच के बैठे हैं उतना कर पाएं सोचता तो बहुत हो चलिए बात करते हैं इसकी कि if nothing is specified in question then we will assume the premium amount has been received on allotment ऐसा क्यों होता है बेटा देखो actually मैंने आपको बताया premium amount जो है को company के लिए एक तरह का profit है तो company क्या चाहती है इस पैसे को as early as possible मंगा लिया चाहे हाया ना तो sir फिर तो इस पैसे को application भी मंगा लेते है allotment ही क्यों लिया आप इस पैसे को lotment भी मंगाते ना फिर sorry application पे lotment पे क्यों मंगा रहे है as early as possible आपका logic समझ में आ गया इस से पहले भी एक चीज़ है application भागल मंद बना होगे समझ रहे हो मेरी बाद first call second call नहीं होगे यह समझ में आ गया as early as possible application क्यो नहीं पिटा जब मैं आपको आगे जाके पांच purposes बताओं वाना कि security premium कहां कहां इस्तिमाल हो सकता है सिर्व वो पांच मकसदों के लिए company अपना premium का पैसा इस्तिमाल कर सकती है उसके बाहर company अपना premium का पैसा बिल्कुल भी इस्तिमाल नहीं कर सकती अगर company ने ऐसा कर दिया तो company और जिन officers के कहने पर ऐसा हुआ है दोनों को guilt मान दिया जाएगा और दोनों के खिलाफ case चलेगा और उन पांच purposes के अंदर कहीं पर भी यह नहीं लिखा हुआ कि इस पैसे को एक बार मिलने के बाद company refund कर सकती है सर सुनने में अच्छा लगा लेकिन आधी बाते दिमाग में आई आधी नी आई ध्यान से सुनो मैने आपको बोला once का amount of premium has been received then it can be utilized only for the five purposes as specified in the company act and nowhere it specify कि this amount can be refunded और अगर application पे आपने मंगा लिया और excess पैसा आ गया और आप refund करते हो excess के पैसे को तो आप premium का पैसा refund नहीं कर पाओगे क्योंकि company act उसकी permission नहीं देता समझ मैं है summary बनाओ सिर्फ कितने purpose के लिए utilize हो सकता है 5 वो 5 कौन से है नहीं बताए बताऊंगा अभी बट उन 5 purposes में कहीं पर भी यह नहीं नहीं कि premium का पैसा आगया तो refund कर सकते हो नहीं लिखा हुआ और नहीं लिखा हुआ तो आप करी नहीं सकते है इसलिए application पर दर के मारे premium का पैसा नहीं मंगा जाता कि अगर मंगा लिया और वापिस करना पढ़ गया रिफंड करना पड़ गया, तो रिफंड नहीं कर पाएंगे, और मार्केट में गुड बिल जाएगी, और रिफंड करेंगे, तो हम जेल में जाएंगे, समझ में आ गया, कि ये पैसा कहां आएगा, अलॉट्मेंट पे आएगा, फर्स्ट कॉल पर नहीं आएगा, 10,000, application received 12,000, access application rejected, अभी आपको मैंने ये ही पढ़ाया है, आप ये ही मान के चलो, प्रो राटा बिटा भी थोड़ा सा दूर है, जल्दी उसे भी लेता हूं, और issued at premium, ये भी मैंने आपको बता दिया, of rupees 2, application 5, allotment 4, first call, balance, अगर ऐसा कोश्चन आया, तो जब आप इसकी table त्यार करोगे, यहां आपने लिखा particulars, यहां लिखा face value, यहां लिखा premium, यहां लिखा total, तो application, allotment, first call, यहां कितना आएगा, 5, premium कुछ भी नहीं है, तो कितना आगया, 5, allotment, अब कुछ नहीं लिखा हुआ, तो premium, यह जो given है, इसको आप मानते हो, total, अब total 4 रुपे हैं, जिसमें 2 रुपे तो premium किया है, क्योंकि कुछ नहीं लिखा हुआ, तो मुझे allotment पर मानना है, तो 2 रुपे face value किया है, समझ में, balance, 3, nil, 3, 12, 2, 10, समझ में आगई बाद, तो इस तरीके से इसकी table बनेगी, अगर कुछ नहीं लिखा हुआ, premium हमें allotment पर मांगना है, और यह जो given है, यह हमारे लिए क्या है, एक तरह से total, तो 4 रुपे total है, 2 रुपे premium है, तो face value कितनी होगी, 2 होगे, समझ में आगे, कोई doubt इसके अंदर, फटाफट entries कर दूँ में, फटाफट करूँ में, यह है, चेक है, bank account, फटाफट करो, चलो, fast, check करना, bank account to share application, बताओ बेटा, 10,000 into 5, कितने से, 50,000, 50,000, फिर बताओ बेटा, share application, debit to share capital, 50,000, 50,000, फिर बताओ बेटा, share allotment, debit to share capital, to security premium, यह मैं short में लिख रहा हूँ, तुम मत लिख ना बिटा, नमबर कार दे न, teacher में, यहां total, यहां face value, और यहां premium, good, उसके बाद बताओ, sir, आ गए पैसे, bank account debit to share allotment, 40,000, 40,000, इसके बाद, share, final call, debit to share capital, and bank account debit to share final call, और कितने कितने से होगा, बताओ, फटा-फट, sir, 3 रुपए से, 30,000, 30,000, 30,000, और 30,000, ठीक है बिटा, तो hopefully आपको यहां तक मेरी सारी बाते क्लिए रहे हैं, बाकि हम next part में cover up करते हैं, hello friends, welcome back, now we are going to start with the part 4 of issue of shares, hoping कि अभी तक आपने तीनों parts बहुत अच्छे से देख लिये हैं, और अगर नहीं देखें, तो please उन तीन parts को देखने के बाद ही, इस part 4 को देखें, otherwise चीज़ों को आपको समझने में दिक्कत होगी, ठीक है, चले, और प्लीज जिन्होंने देख लिए हैं, वो भी एक बार वीडियो को start करने से पहले, सारी चीज़े revise करने, क्योंकि वो concept सारे strong होने बहुत ज़रूरी है, तभी आपको मेरी बाते समझ में आएंगी, part 4 के अंदर मैं बात करने जा रहा हूँ, calls in arrears की, सबसे पहले समझते हैं, calls in arrears होता क्या है, concept क्या है, देखो बेटा, call scenario होता है, amount due, but not paid by the shareholder, amount due तो हो गया, but shareholder ने पे नहीं किया, amount due, but not paid, अब ध्यान से देखिए, amount due हो गया, but shareholder ने पे नहीं किया, ये कुन सा amount due हो गया, ये amount जो due हुआ है, बढ़े share capital का हुआ है न, share capital का amount due हुआ है, but pay नहीं हुआ, अब pay नहीं हुआ, तो उससे company की जो capital है, वो कम हो जाएगी या जादा हो जाएगी, अब बताओ, due हो गया, but pay नहीं किया, pay नहीं हुआ, मतलब company की capital क्या हो जाएगी, कम, और capital कम होती है, तो हम उस चीज को क्या करते हैं, debit, तो calls in arrear जो है, अगर देखा जाएं, उसको हम अपनी books के अंदर क्या करेंगे, debit करेंगे, क्यों debit करेंगे, क्योंकि it represents reduction in capital, अब इसकी entry किस तरीके से frame होती है, बड़े द्यान से एक-एक चीज समझें और आईए स्टार्ट करते हैं, देखें, सुपोज X, Y, Z limited offered 10,000 shares, X, Y, Z limited ने 10,000 shares offer करें, ठीक है, एप्लिकेशन जो आई, वो भी 10,000 shares के लिए आई, एप्लिकेशन रिसीव्ट फॉर 10,000 shares, अब सुपोज, कंपनी जो है, वो पैसा मांग रही है, एप्लिकेशन पे 3 रुपे, अलॉट्मेंट पे 2, तो, first call पे 3, and second call पे 2, तो, total company कितने पैसे मांग रही है, 10 रुपे, ठीक है, अब सुपोज, एक shareholder है, जिसने की application का पैसा पे कर दिया, allotment का पैसा पे कर दिया, but first and second call का पैसा उसने पे नहीं किया, first and second call का पैसा उसने पे नहीं किया, तो, जो पैसा उसने पे नहीं किया, वो हम debit करते हैं, by the name of calls in arrear, किस नाम से debit करते हैं, calls in arrear से, अब अगर इसी question को मैं देखूँ, तो, किस तरीके से हमें चीजे करनी है, अच्छा, मैं इसी question में लिख देता हूँ, shareholder, holding, 300 shares, fail to pay calls, उसने calls का पैसा पे नहीं किया, अब जर्द ध्यान से समझे, इस question को मैं, इस concept को, इस example के थूरू, सारा का सारा आपको समझाता हूँ, example note कर लिजा बेटा, सबसे पहले, बताओ बेटा, first entry क्या होगी, revision भी हो जाएगी, इसी बाने, skip मत करना, वीडियो को, बीच में एक important बात बताऊंगा, bank account debit, to, share, application, ठीक है, अच्छा है, इसमें एक बात ध्यान रखना, कई बर होता है, कि वो, यहाँ पर लिख देता है, जान मुझके, XYZ limited offer, 10,000 equity shares, तो आपको भी, सिर्फ share word नहीं यूज करना होगा, फिर equity share word यूज करना होगा, ठीक है पेटा, तो यहाँ पर, हमारे कितने हैंगे, 30,000, क्योंकि application भी same है, 30,000, 30,000, that is, 10,000 into, 3, ठीक है, फिर बताओ क्या होगा पेटा, सर, यह जो share application का पैसा है, यह हमारा, transfer हो जाएगा, share capital में, share application debit, to share capital, ठीक है पेटा, इसके बाद, अच्छा यह share application to share capital के entry क्या दिखाती है, allotment हो चुका है, allotment पे पैसा आएगा, उससे नही, allotment यही हो चुका होता है, याद है न, good, अब फिर हम क्या करेंगे, बताओ, share allotment, debit, to, share capital, अब हम allotment का amount, good, क्या कर रहे हैं, due कर रहे हैं, 20,000, 20,000, फिर, पैसा रिसीव होगा, bank account, debit, to, share, allotment, कितना पैसा आएगा, 20,000, 20,000, ठीक है, यहां तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं, किसी भी तरीके की, अब हम आते हैं, अपना calls के उपर, ठीक है, calls में, हमने करा, share, first call, account, debit, to, share, capital, कितने amount से होगा, बीटा, 3 रुपे से, 30,000, 30,000, अब देखो, due करते हुए, कोई हमें नहीं पता होता, कि कितना पैसा आएगा, या नहीं आएगा, यह तो मैंने क्या किया, being, first call, is, due, हमने first call को क्या कर दिया, due कर दिया, अब पैसा आएगा हमारे पास, तो, bank account, debit, अब दियान से समझना, main बात यहाँ पर है, क्या सारा पैसा आएगा, नहीं, 300 shares ऐसे हैं, जिन्होंने पैसा पे नहीं किया, अब अगर 300 shares ऐसे हैं, जिन्होंने पैसा पे नहीं किया, तो हमें पैसा किसने पे किया हुआ, 9,700 shares ने, yes or no, तो यहाँ पर जो आपका amount आने वाला है, वो क्या हैगा, 9,700 into 3, आप समझ रहे हो, और जो पैसा नहीं आया, मैंने आपको बताया, उसको हम किस नाम से लिखते हैं, calls in arrear debit, क्यों debit करते हैं, क्योंकि it represent capital क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है, to share, first call, कितना, 30,000, ठीक है, कितना पैसा नहीं आया, 900, तो कितना आ गया, 29,100 रुपे जो है, वो receive हो गया, ठीक है, इसके बाद, यह entry आपको hopefully clear है, bank account call scenario to share first call, एक बात ध्यान रखना, जब भी पैसा receive नहीं हुआ, call scenario का account खुलेगा ही खुलेगा, हो सकता है, आपने कुछ books के अंदर, या कुछ schools के अंदर, ये बात पढ़ाई जाए, bank account, debit, to, share, first call, शायद आपके schools लेवल पे, या हो सकता है, किछ किताबों के अंदर, ऐसे लिखाओ, मैं आपको बता दूँ बेटा, technically ये wrong है, क्यों wrong है, उसके पीछे मैं आपको कारण भी दूँँगा, आपने यहाँ पर share first call account, debit किया, कितने से 30,000, अगर आपने यहाँ उसे credit किया 29,100 से, debit किया अपने 30 से, credit किया अपने 39,100 से, तो उसके अंदर, एक 300 रुपे का debit balance बच जाता है, तो यह जो 300 रुपे का debit balance बच गया, आप ये बताओ, क्या ये कहीं trading panel में आता है, कहीं ये balance sheet के अंदर आता है, कहीं पर भी नहीं आता, balance sheet के अंदर जो चीज आती है, वो calls in arrear आती है, कहीं share first call नहीं आती, ये तो एक सिर्फ representative account है, personal account है, जो की दिखा रहा है, कि हाँ first call पे 30,000 आने थे, जितने से open हुआ, उसी amount से मैं इस account को क्या कर दिया, close, ये entry आपको गलती से भी नहीं करनी, net की ये जो entry होती है, खास कर वो बच्चे बेटा, जो बहुत अच्छे number लाना चाहते है, 95, 98, 100 marks लाना चाहते है, वो तो कदाच इतना गरें, और जिनका 40, 50, 60 का target है, वो जो मर जी कर लो, मैं बड़ी बागा हूँ, बात साफ, ये entry आपको नहीं करनी, ये entry थोड़ी से लेंदी है, क्योंकि एक aspect जादे है, लेकिन correct यही है, और मैंने आपको reason भी बता दिया, hopefully आपको मेरी बात convey हो रही होगी, चीक है, बाकि फिर भी आपको कोई दिक्कत है, आप comment के अंदर अपना question पूछ सकते हैं मेरे से, अब इसके बाद क्या आएगा बेटा, share, final call, debit, to, share, capital, कितने से, 20,000, 20,000, बात समझ मैं है, और उसके माद, अगेन इस पैसे को receive करने के लिए हम क्या करेंगे, बताओ, bank account, क्या सारे shares पे पैसा आ गया, नई, कुछ क्या है, calls in, area, good, calls in area, debit, to, share, final, call, चीक है बेटा, कितना था, 20,000, कितने पे नहीं आया, 1300 shares पे, 2 रुपे के हिजाब से नहीं आया, 600 रुपे, तो कितना पैसा आ गया, 19,400, चीक है, तो आपको समझ में आता है, कि call scenario का, हमें treatment किस तरीके से करना है, जिस stage पे वो receive नहीं हुआ, वहीं पर हम उसे क्या कर देंगे, debit, और at the time of receipt, हम उसे debit करेंगे, यह जो debit होगा, कब होगा, at the time of, receiving amount, जब amount, receive हो रहा है, चीक है, अब सुपोज, इसी के अंदर, मैं आपको एक line लिख देता हूँ, लेटर ओन, दीज शेर होल्डर्स, पेड, या, दीज थोड़ा, अंगरी जी गड़बड होगा, इसमें तो, लेटर ओन, दीज शेर होल्डर, इस शेर होल्डर ने, बाद में, सारा का सारा amount पे कर दिया, अब उस situation में क्या होगा, आपने यहां तक कर दिया, जब भी उसने पे किया, उस दिन हम क्या करेंगे, एंट्री ध्यान से देखिए, पैसे पे किया, बैंक अकाउंट, डेबिट, अब कितना पे नहीं किया था, उसने 600 रुपे यहां नहीं पे किये, और 900 रुपे यहां नहीं पे किये, तो टोटल कितने होगा है, 1500 रुपे, 1500 रुपे पे कर दिये, अब जब उसने 1500 रुपे पे कर दिये, तो हम एंट्री कर देंगे, bank account debit to calls in arrear चेक है क्यों call scenario को यहाँ पर credit किया क्योंकि अब हमारी capital बढ़ चुकी है बास समझ में आ गए तो आपको समझ में आ गया है यहाँ पर bank account debit to call scenario अगर वो later on कभी amount pay भी करते हैं तो हम bank account to call scenario से इस entry को close करें तो this is the concept of calls in arrear कि अगर हमें amount receive नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे call scenario को debit कर देंगे समझ में आ कर और जब भी गभी receive होगा तो bank account to call scenario करके हमने उसे close कर दें तो hopefully यहाँ तक आपको किसी भी तरीके का call scenario के अंदर आप कोई doubt नहीं होना चाहिए next मैं बात करूंगा अब calls in advance की ठीक है पिटा hello friends welcome back hopefully अब तक आप 4 वीडियो देख चुके हैं last video में मैंने आपको calls in arrear का concept सिखा है था अब मैं आज आपको सिखाने चाह रहा हूँ the concept of calls in advance ठीक है पिटा चलिए start करते है इसको सबसे पहले आपको पता होना चाहिए calls in advance होता क्या है calls in advance का मतलब होता है amount not due but paid by the shareholder in advance amount due नहीं है but shareholder ने advance में pay कर दिया उस चीच को हम क्या बोलते है calls in advance जैसे example के तौर पर suppose application पर company को 3 रुपए आने allotment पर 2 first call पर 4 और second call पर 1 total कितने आने बेटा 10 अब suppose एक shareholder है उसने first and second call का जो पैसा है उसने pay कर दिया paid at the time of allotment allotment के time पर ही उसने ये सारा का सारा पैसा pay कर दिया तो इस situation के अंदर इस situation के अंदर हम ये जो उसने advance में पैसा pay कर दिया उसको क्या राम देते हैं calls in advance calls in advance जो है company के लिए एक तरह से current liability है इसका नीचर आपको पता हूँ नचीए बेटा calls in advance एक तरह से company के लिए liability है और कौन से नीचर गी current liability इसलिए company इसे books में अपने क्या करती है credit करती और एक और बात में आपको यहां पर बता दो क्या कोई company calls in advance accept कर सकती है मतलब अगर कोई shareholder calls का पैसा allotment के time पर ही देना चाता है तो क्या company वो सारा पैसा allotment के time पर ले सकती है देखिए ऐसा करने के लिए company को permission चाहिए उसके article of association की यह बात आपको बता हूना चाहिए थेरी के point of view से बहुत important है if company is authorized by article of association only then it can accept the amount of advance तबी वो advance का पैसा accept कर सकती है अब जो calls in advance है liability है तो एक बाह बताओ इसके लिए entry क्या होगी पैसा आएगा तो जब भी पैसा आएगा bank account debit और calls in advance क्योंकि company के लिए एक liability है तो company उसे क्या कर देगी credit by the name of two calls in advance बात समझ मैं तो please एक बार ये सारे notes up note down करें फिर एक example लेता हूँ चले अब suppose example में मैं ले रहा हूँ कि application 3 allotment 1 first call 4 second call 2 total कितना हो गया 10 मैंने बोला shares issued company ने 10,000 share issue किये ठीक है फिर मैंने आपको बोला shareholder holding वन थाउज़न शेर्स पेड अमाउंट ओफ कॉल्स calls on allotment तो देखते हैं एक question हम किस तरीके से करेंगे दियान से पेटा एक एक चीज़ देखो video skip मत करना बिलकुल भी कहीं पर भी अगर आपने video skip कर दी कोई भी part आपका रह सकता है फिर I am not responsible for that एक एक चीज़ सुनिए प्यार से notes बनाईए it's a investment यह कोई time आप वेस्ट नहीं करें सारा का सारा investment है और बार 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 मैं आपको एक बात बोलता रहता हूँ keep sharing the videos सर्फ अपने जक नहीं रखनी दोस्तों की proper help करो उनको भी इस channel के बारे में आप inform करें जादा से जादा कोशिश करें अगर आपको चीजें पसंदा रही है तो उनको भी फायता हो चलिए अब हम बात करते हैं इस question के अंदर बेटा सबसे पहले application के लिए bank account debit to share application कितना हैगा बताओ 10,000 into 3 30,000 30,000 उसके बाद share application debit to share capital कितना 30,000 यह होगा 10,000 into 3 उसके बाद allotment के लिए बताओ share allotment to to share capital कितना बताओ इसके बाद यह पैसा आपको allotment काया bank account debit ध्यान से देखना आप जो मैं करने जा रहा हूँ to share allotment कितना बिटा sir 10,000 10,000 ठीक है अब इसके बाद एक shareholder जिसके पास 1000 shares थे उसने calls का amount allotment पे दे दिया आप एक बाद बताओ calls पे total amount आना कितना है 6 रुपे यह 6 रुपे उसने allotment पे ही दे दिया तो आपको मैं हमेशा advice करूँगा आप इसके separate entry पास करो bank account allotment के बाद ही bank account debit to calls in advance कितने shares पे आया बिटाई है 1000 shares पे और कितना amount आया है 6 रुपे तो कितना हो गया 6000 इस entry को आप चाहो तो इसमें merge भी कर सकते हो but I will strictly advise you कि आप इसे separately पास करें ताकि exam में गलती होने के चांद सब्सक्म हो जाए अब आते हैं first call के उपर बेटा first call due करे share first call account debit to share capital कितना बताओ बेटा first call में 40,000 हा या ना अब कुछ बच्चों के मन में शायद यहां पर एक doubt आ सकता है वह मैं पहले से clear करूँ और अगर नहीं आ रहा तो शायद आ प्रिवीजन करो तो यह doubt आ यह बहुत जरूरी है कि सर यहां पर हमें पता है कि first call के लिए हमारे पास 1000 x 4, 4000 रुपे का advance आया हुआ है तो फिल आप यह पूरा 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 40,000 रुपे क्यों due कर रहा है आपने यह 10,000 रुपे पैसा due किया चार से हमें पता है हमारे पास 1000 का advance आ हुआ हुआ है तो आप कि calls in advance जो है मैंने आपको starting में इसलिए बता दिया कि हमारे लिए वो liability होती है current liability होती है ना कि वो हमारे लिए capital होती है तो इसलिए capital को तो हम पूरे amount से ही due करेंगे समझ में आती है बात मेरी नहीं आती तो reverse करके एक बड़ सुनो दुबारा bank account debit अब देखो हमारे पास चो पैसा आएगा बिटा वो कितना आएगा 9000 shares पे 4 रुपय हैंगे कितना 36000 calls in advance 4000 to share first call 4000 यहाँ पर अगर हम देखें कि हमने calls in advance को debit क्यों किया आप समझो इस चीज़ को देखों बेटा जब यह पैसा receive हुआ था तो यह मेरे लिए current liability थी यहाँ पर यह जब calls in advance receive हुआ तो यह मेरे लिए liability थी तो इस चक्कर में मैंने इस पैसे को क्या किया due हो गई क्या वो पैसा company के लिए liability है मैं example से समझाता हूँ समझना suppose fees की आपकी तीन installments बनी first second third five five thousand की तीन installments बनी अब आपने यह पे कर दी और second के time पर आपने third भी पे कर दी दोनों आपने इकठी पे कर दी at the time of second installment तो जो third installment है वो आपके school के लिए liability है बट कब तक liability है जब तक third installment due नहीं हो जाती as soon as third installment will get due तो क्या आपके school के लिए वो liability रह जाएगा नहीं वो तो आ नहीं था फिर वो set off हो गया बात समझ में आती है तो यहाँ पर why we are debiting the calls in advance and why with rupees 4 only 4000 only तो आपको reason यहाँ पर clear होना चाहे as soon as first call gets due liability of company ceases to ceases मतलब to stop ceases to exist as soon as first call gets due liability of company ceases to exist to the extent of amount due बात समझ में यह reasoning आपको पता होने चाहे तो यहाँ पर हमने calls in advance को इसलिए debit के है क्योंकि company की liability कम हो रही है समझ में आता है आपको इसके बाद हम आते हैं final call पर share final call debit to share capital कितने से 10,000 10,000 10,000 हाँ सॉरी 20,000 से 2 रुपे का amount है न अब देखो यहाँ पर भी पैसा मिलेगा bank account debit calls in advance debit बट पता हो कितने shares पर मिलेगा 9,000 shares कितने रुपे 2 रुपे तो कितना आ गया अपका 18,000 यहां कितना आ गया 2,000 to share final call कितना 20,000 रुपे बात समझ में ही आपको तो प्लीस आपको hopefully calls in advance का concept समझ में आ रहा हो जब हमारा पैसा वो receive होगा तो हमें उसे क्या कर देना है credit कर देना है क्यों credit कर देना है because it's a liability and as soon as that call gets due वो liability हमारी खतम हो जाती है इसलिए payment के time पर उस amount को हम debit करके खतम करते हैं तो यह था बिटापका concept calls in advance का इसके बाद जो हमारे concepts होंगे वो थोड़े से technical होते चले जाएंगे और अब यह सब चीजों का mixture होता चला जाएगा जितना आपने सीखा है तो प्लीज यहां तक एक बाद सारा concept revise कर लीजे क्योंकि अब इसके बाद मैं सीधे switch over करूँगा प्रोराटा पर यह हो सकते देखता हूं इसका combined question भी करवाँ ठीक है जी hello friends welcome back now we are going to start with the pro rata in part number 6 जो कि सबसे जादा interesting point सबसे जादा interesting concept and definitely इसके उपर एक question आपके exam के अंदर जरूर आएगा चलिए start करते हैं मैं इस video थोड़ा सा लंबा रखूंगा क्योंकि प्रोराटा का जो concept है वो थोड़ा सा technical है अगर various parts में बाटनेंगे तो दिक्कत आ सकती है बिना forward किये video को आपको पूरा देखना है plus एक एक चीज के बड़े अराम से notes बनाने है ठीक है जी चलिए start करते हैं अगर अभी तक आपने 5 पार्ट में से एक भी video skip करी है तो सबसे पहले आप उन 5 parts को cover up करिए क्योंकि मेरी discussion कहीं न कहीं उन 5 पार्ट में से होगी तो please let's start with the pro rata सबसे पहले हमें पता होना चाहिए pro rata का मतलब क्या होता है pro rata का मतलब होता है बेटा proportionate proportionate, sir proportionate का मतलब क्या है ध्यान से समझे बेटा मैंने आपको एक concept पढ़ाया था over subscription अगर आपको याद हो over subscription के अंदर मैंने आपको एक बात बताई थी कि over subscription का मतलब क्या होता है over subscription का मतलब होता है when number of applications received जो हमें applications received हुई है अगर वो जादा है number of shares issued याद है आपको यही बात बताई थी तो वहां मैंने आपको बता है था कि suppose company offered for public subscription public subscription के लिए company ने 10,000 shares offer किये but suppose company के पास जो application received हुई application received हुई say 15,000 shares की तो मैंने आपको part number one में यह बता के छोड़ दिया था कि आप माल लेना कि access को हमने क्या कर दिया reject कर दिया यह बात मैंने आपको part one में बताई थी access rejected कितना 5000 shares ठेक है आज उसी चीज़ को मैंने एक नए तरीके से आपको सिखाने जा रहा हूँ एक नया concept उसमें सिखाने जा रहा हूँ ध्यान से देखें देखें कंपनी चाहे तो instead of rejecting the excess application company can make the prorata allotment मैंने क्या बोला instead of rejecting the excess application company can make prorata allotment अब यह क्या है company can make prorata allotment जड़ा समझो इसके अंदर क्या होता है company जो है वो एक share के अंदर एक particular ratio के अंदर sorry shares issue करती है जैसे company के पास applications आई है कितनी sir company के पास applications आई है 15,000 और company जो है वो issue कितना करना चाहती है issue है कितना करने के लिए उसके पास sir 10,000 share company reject न करके इनकी एक ratio निकालती है अगर हम इनकी ratio निकाले तो can I say 15 is to 10 इसको और simplify करूँ तो क्या आ जाता है वेटा 3 is to 2 तो इस तरीके से company किसी को भी मना नहीं कर रही है लेकिन यहां पर आप एक बात समझो कि जिसने 3 के लिए apply किया होगा उसने जो application money भेजी होगी वो 3 shares के हिसाब से भेजी होगी बट हम उसको 3 shares नहीं दे रहे हम उसको कितने shares दे रहे हैं 2 shares दे रहे तो कहीं ना कहीं एक share का application amount उसका company के पास advance आ गया है उसका क्या treatment किया जाएगा कैसे होगा वो सारी बाते मैं आपको बताऊँगा उससे पहले आपको यहां तक समझ में आ जाए pro rata का मतलब that is proportionate proportionate में हमने क्या किया कि applications 15,000 है issue 10,000 है 3 is to 2 आया इसका मतलब जिसने 3 के लिए apply गया उसको हम 2 share issue कर रहे अब मैं आपको सारी बाते एक एक करके समझा रहा हूँ please जान से देखे excess money received will be adjusted at further stage जो excess money receive हुई है उसको further stages पर adjust करेंगे इसके लिए मैं आपको छोटा सा example दे रहा हूँ ध्यान से समझे एक example से करते हैं हम इसे xyz limited offered say 20,000 shares application application money received on 35,000 shares application money company के पास कितने shares पर आ गई 35,000 shares पर amount company के पास कुछ इस तरीके से आना है application allotment first call say company के पास application के उपर say company के पास application के उपर five rupees आने है allotment पर three आने है and first call पर two आने है total कितना होगे पिटा 10 ठीक है और मैंने नीचे लिख दिया company made the prorata allotment company ने prorata allotment किया ठीक है जी चले अब ध्यान से समझें कैसे हम इन चीजों को adjust करते है जब भी prorata का कोशन अगर आपको exam में दे दिया गया सबसे पहले आपको मैं एक table सिखा रहा हूँ वह बनानी है कैसे बनानी है बड़े अराम से एक एक चीज सुनिये समझे और करिये please skip मत करना एक चीज को थोड़ी भी लंबी video है patience के साथ बस देखते रहो सबसे पहले आप लिखोगे या मैं इसको थोड़ा next page पर बनाता हूँ ज्यादा better है आप ये question note कर लीजे जरा देखें working note के इस तरीके से हमें त्यार करना है सबसे पहले आप लिखोगे application money received कितनी application money received 35,000 shares है 35,000 applications है और application पर company ने 5 रुपे मांगे तो company को application money receive हुई 1,75,000 कितनी 1,75,000 जो है वो application money है अब एक बाद बताओ मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर देखो adjusted on application वही एक बात बताइए क्या हम 35,000 share issue कर रहे हैं 35,000 share issue नहीं कर रहे हम issue कर रहे हैं मात्र और मात्र 20,000 share 20,000 share हम issue कर रहे हैं तो 20,000 into 5 देखा जाए तो हमारा सिर्फ और सिर्फ एक लाख रुपे application के लिए बनता है तो कहीं ना कहीं जो हमारे shareholders हैं उन्होंने हमें advance पे कर दिया advance पे कर दिया कितना पे कर दिया advance 75,000 बात समझ में आ रहे हैं यह 75,000 जो है वह हम further stages पर adjust करेंगे अब मेरी main discussion स्टार्ट हो यह ध्यान से देखे अब हमने चेक कि कि all shipment पे amountod due कितना हो रहा है due on allotment तो हम ने देखा कि all shipment पे do हुरा है sir 20,000 shares है और एक share पे 3ुटे तो all appointment पे amount due हुरा है 6000 कितना due हो रहा है 6000 अरे sir हम तो allotment पे भी adjust कर रहा है तब भी πैसा advance बच रहा है कितना 15,000 रुपे तो क्या करें सर कुछ नहीं होता आगे चलो फिर first call देखो due on first call आप देखो first call पे कितना due हो रहा है सर first call पे due हो रहा है 20,000 into 2, 40,000 और उसमें से सर 15,000 advance आ रखा है तो जो हमको amount receive करना है to be received बिटा एक एक चीज बड़े अराम से सुनिये समझ ये और note करिये अगर आपको issue of shares में master बनना है इतना master बनना है कि आप कहो ला भाई question कौन से देखें जा रहा ऐसा बनना है तो एक एक चीज बड़े patience के साथ सुनो समझो और note down करो आई promise challenge देता हूँ किसी book का कोई भी question जब मैं videos पूरी कर दूँ उसके बाद उठा लेना आपको दिक्कत नहीं आ सकती लेकिन बड़े patience के साथ एक एक चीज सुननी समझनी और note करनी पड़ेगी skip करोगे फटा फट करोगे overview मारोगे तो फिर मैं responsible नहीं हूँ हाँ मैं responsible हूँ एक एक चीज के लिए अगर आपने पूरी वीडियो पूरी शिदत के साथ dedication के साथ इज़त से notes बनाई है तो मैं responsible हूँ चली तो यह आपने पूरा एक table त्यार कर लिया यह आपको question की starting में सबस to share application हाँ जी टेबल को देखते हुए हमेशा आपको इसे fill करना application पर देखो पेटा कितने पैसे आया हुआ है क्याना ही से 1,75,000 तो यहाँ पर आपने लिखा 1,75,000 1,75,000 ठीक है पेटा इसके बाद share application debit to share capital अब ध्यान से देखना एक एक चीज बड़े रिलाक्स हो के तो 1,75 था आप एक बाद बताओ आपने capital के लिए कितना पैसा adjust किया to be adjusted on application के हो कितना है एक लाक रुपे तो आपने share capital के अंदर डाल दिया एक लाक चेक है बेटा अब इसके पास जो भी advance है वो advance हम आगे की stages पर लेके जाते हैं और वो आगे की stages है एक तो share allotment के लिए जा रहा है और यहाँ advance जो है वो first call के लिए भी जा रहा है to share first call अगर आप देखो तो allotment के के लिए कितना advance जा रहा है 60,000 और first call के लिए कितना advance जा रहा है 15,000 आप मेरी बात समझ रहो यहाँ एक सबसे बड़ी problem सबसे बड़ा जो error होता है बच्चे समझते हैं क्या बच्चे समझते हैं कि in case of pro rata advance will be adjusted on allotment अरे किस ने कह दिया भाई यह एक्दम गलत है यह गलती से भी नहीं आपको मैंने देखो जान मुझके client लिखी है will be adjusted at further stages of further stages can be allotment and first call it can be allotment or it can be first call or it can be second call also मतलब कुछ भी हो सकता है समझ में यह बाद सिर्फ यह कह देना कि सिर्फ वह वहां तक जाएगा allotment तक यह बहुत ज्यादा गलत होगा अच्छा दूसरी बात आप यह एक और समझो मेरी कि अगर allotment के बाद allotment के बाद अगर पैसा adjust हो रहा है जैसे इसमें आप देखो पैसा कहा तक जा रहा है first call तक जा रहा है तो अगर allotment के बाद पैसा adjust हो रहा है तो allotment के बाद जितना भी पैसा adjust हो रहा है आप उसे ऐसे first call ले लिखोगे आप उसको लिखोगे calls in advance क्या लिखोगे आप उसे calls in advance यह legal terms सारी company के दौरा prescribed है इसमें हम कुछ नहीं कर सकते अगर उसके बाद पैसा adjust हो रहा है तो हम उसको क्या नाम देंगे calls in advance तो यहां तक आपको मेरी बाते सारी की सारी clear होती है hopefully हमें share first call उसे नहीं लिखना अब आए बिटा आगे बात करते है allotment allotment due करनी है allotment due करने के लिए क्या होगा share allotment debit to share capital समझ मैं share allotment debit to share capital कितने से तीन रुपे से तो बीस हजार इंटू तीन साथ हजार बीस हजार इंटू तीन कितना साथ हजार रुपे ठीक है बट क्या allotment पे company को कोई भी पैसा receive होगा कोई पैसा company को receive नहीं होगा उसके पीछे कारण क्योंकि 100% advance company के पास allotment के लिए आ रहा है अरे भाई हम पे तो इतना advance आ रहा है कि first call तक जा रहा है तो allotment पे पैसा कहां से तो आपको इसे blank नहीं छोड़ना आपको यह point वहीं पे लिख के आना है no amount entries करते करते बीच में एकदम जहां पैसा receive करने के entry करते no amount is receivable on allotment as entire amount has been has been received in advance चलिए अब बात करते हैं first call के final call के लिए क्या होगा बिटा share final call debit debit to share capital कितने के बिटा final call सर्थ 2 रुपे की तो 20,000 into 2 कितना हो गया 40,000 40,000 अब ध्यान से देखे क्या कुछ final call के लिए भी advance आया हुआ है जी हाँ हमारे पास final call के लिए भी advance आया हुआ है और final call का जो हमारे पास advance आया हुआ हुआ है जो कि हमने call in advance के नाम से लिखा था तो हम क्या करेंगे bank account डेविट अब 40 में से 15 आया होगा तो बताओ बेटा पैसा कितना आएगा 25,000 और यहाँ पर हम calls in advance को क्या करतेंगे debit करतेंगे क्यों debit करेंगे hopefully आपको समझ में आगया होगा अगर आपने मेरी last video calls in advance वाली देख ली होगी नहीं देखें तो please आप उसे देखें 40,000 तो आपको यहाँ तक सारी बाते समझ में आते कि प्रोराटा के case में हमें किस तरीके से question adjust करना है और किस तरीके से हमें उसकी entries देखनी है हमें सबसे पहले ही देखना है कि advance कितना आया और फिर हम देखेंगे कि वो advance कौन सी stage तक हमारा adjust हो रहा है समझ में आ गया चलि मैं एक question और देता हूँ आपकी practice के लिए चलि एक question मैंने आपके सामने रखा हुआ है ABC limited received applications for 50,000 shares against offered shares of 20,000 10,000 applications को हमने reject कर दिया and प्रोराटा allotment is made to the balance applicant सबसे पहले यहाँ तक देखें उसने आपको क्या बोला है आप इसके लेक टेबल छोटी से त्यार करें application received shares issued उसने बड़ा clear question के अंदर बोला है अगर आप पहले question आपनों डाउन कर लें कि 10,000 applications को हमने एक भी share issue नहीं किया जबकि जो balance applicant है balance बचे कितने 40,000 उनको हमने प्रोराटा allotment किया मतलब 20,000 shares थी तो इस तरीके से जो 50,000 applications थी उनको 20,000 shares हमने issue के मेरी बात आपको समझ में आती है now अब उसने एक चीज इसमें और बोली है application for allotment 2 plus 1 first call for advance to be adjusted up to allotment only advance जो है वो बेटा सिर्फ और सिर्फ allotment तक adjust होगा दियान से दिखे जारा हूँ advance सिर्फ और सिर्फ allotment तक मतलब अगर उससे ज्यादा advance हा रहा है तो वहाँ पर refund कर दो उसने बड़ा clear बोला है अब ऐसे question किस तरीके से करने है पहले मैं वही table त्यार कर रहा हूँ application money received application money जो है वो कितनी receive हुई application money receive हुई 50,000 multiply by 4 50,000 multiply by 4 application money receive हुई 2,00,000 रुपे चेक है अब हमें क्या करना है सबसे पहले refund करना है उसकी instruction है खुद की कि 10,000 को हमने reject कर दिया तो 10,000 into 4 जो 40,000 का amount है वो क्या हो जाएगा पेटा refund हो जाएगा तो जो हमारा balance amount है वो कितना बचा वो बचा 1,60,000 अब इसके बाद हम ये देखेंगे कि first call amount adjust कितना हो रहा है application पे adjustment on application application पे कितना amount adjust हो रहा है तो application पे जो adjust हो रहा है कितने शेर्टस आपने issue किये है 20,000 20,000 into 4 कितना adjust कर रहे है हम 80,000 रुपए चाहिए पेटा तो अब जो advance आपके पास है वो कितना है advance 80,000 रुपए अब हम देखेंगे allotment पर कितना amount due हो रहा है तो अगर आप देखो allotment पे आपका 20,000 into 2 और 1 तीन total कितने होगा है 3 रुपए 60,000 रुपए आपके allotment पे due हो रहे जबकि advance 80 है पट अब यह जो access पैसे है यह first call तक नहीं जाएगा उसने साफ बोला है advance सर्फ और सर्फ allotment तक तो आप इस पैसे को क्या कर दोगे refund कर दोगे कितना 20,000 तो अगर आप देखो तो जो आपका total refund है 40,000 यह 20,000 यह आपका जो total refund बनता है वो total refund अपका बनता है कितना 60,000 रुपए यह आपका क्या गया बेटा total refund जो आपको refund करना है अगर आप कब यह यहां तक त्यार हो चुक है जर्नल में अब आपको कोई दिक्कत नहींगी in fact वीडियो पॉस करो अपने आप जर्नल करो और उसके बाद क्रॉस चेक करो कि आप सही कर रहे हो या नहीं कर रहे हो चलिए एंटरी क्या होगी देखते हैं बैंक अकाउंट डेबिट टू शेर अप्लिकेशन हंजी कितना बैसा आया बीटा बैंक अकाउंट टू शेर अप्लिकेशन दो लाख दो लाख चेक है इसके बाद शेर अप्लिकेशन डेबिट दो लाख अब हम क्या करेंगे शेर अप्लिकेशन डेबिट हुआ दो लाख से टू शेर कैपिटल शेर कैपिटल में कितना पैसा जाएगा बताओ सर शेर कैपिटल के अंदर जाएगा कितना हुआ अजस्ट असी हजार रुपे चेक है 80,000 पे जाएंगे 2 bank 2 bank क्यों refund कर दिया याद है कि इस video 1 में जो पढ़ाया था उसे मर्च किया मैंने कितना refund किया यहाँ पर हमने 60,000 रुपीज refund कर दिया तो 2 bank कितना आ गया 60,000 रुपीज 2 और जो advance है जो allotment पे गया allotment पे कितना गया allotment पे गया बिटा 60,000 रुपीज 2 on allotment कितना 60 आपको इसके अंदर main point यह समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पर उसमें क्योंकि instruction दी थी first call तक नहीं लेके जाना तो इसलिए मैंने पैसा क्या कर दिया है यहाँ पर refund कर दिया अच्छा question में अगर instruction नहीं होती तो मैं पैसा कहा तक लेके जाता first call तक लेके जाता चिक है चले इसके बाद फिर वही है entry share allotment debit to share capital अब यहाँ पर security premium भी है to security premium दो एक 40 20 तो यहां कितना आगया 60 ठीक है कोई amount receive नहीं होगा वो note आप जरूर लिख देना no amount is receivable as hundred percent advance has been जो मैंने यहाँ पर आपको बताया था यह इस वाले में यह चीज़ आपको यहाँ पर copy कर देनी है चेक है बेटा यह जरूर लिखके आने नहीं तो marks कर जाएंगे पहली बता रहा हूँ इसके बाद share final call debit to share capital चेक है कितना बेटा 4 rupees के साब से तो कितना होगा बताओ 80,000 और कुछ advance यहां पर नहीं है तो bank account debit to share final call कितना असी अजार असी अजार रुपए हम इसके अंदर लेंगे चेक है तो hopefully आपको प्रोराटा का concept दिमाग में clear हो गया हूँ प्रोराटा इस proportionate allotment जिसके अंदर हम देखेंगे कि हमने proportionate shares दी instead of rejecting and second हमने जो पैसा आया वो आगी की stages पर adjust किया that can be up to allotment और calls ठीक है वीटा तो आपको एक basic idea प्रोराटा को होता है अब अगली वीडियो के अंदर मैं cover up करूंगा प्रोराटा along with the calls in arrear which is a very important part of the video very important part of this issue of shares जो मैं chain record कर रहा हूँ उसके लिए यहां तक कि सारी चीज़े एक बड़े अच्छे से revise करके आप बैठना बिना revision के बैठ गे तो दिक्कत होगी and please keep sharing the videos with your friends जितना आप कर रहे हो and believe me आप लोग इतनी video share कर रहे हो कि tremendous response मुझ उसका YouTube पर दिख रहा है मतलब on an average daily basis पर इतने इतने लोग उसे चैनल को देख रहे हैं विक analytics पता लगता है हमें thanks for that and please इस chain को continue रोखे जितना जाए साथ आप अपने दोस्तों के साथ share कर सकते हैं share करें thank you so much hello friends चलिए start करते हैं part 7 issue of share का hopefully आप part 6 तक सारी videos देख चुके हैं और अच्छे से notes बना चुके हैं और अगर कोई भी video अपने skip करिए तो सबसे पहले आप उसे cover up करिए क्योंकि जो part 7 है इसके अंदर again part 5 और 6 इसका तो बहुत ज़ादा excess में roll है चलिए मैं zoom करता हूं कि सारी चीज़े आपको revise हैं उस हिसाब से मैं 7th part पढ़ा हूँगा कोई भी चीज़ अगर आपने skip करी है तो please पहले उसे cover up करिए नहीं तो आपको ये video बिल्कुल समझ में नहीं आएगा इस वीडियो के अंदर जो आपको देखना है ये बहुत important वीडियो है मतलब आप ये समझ लो exam time पर आप सीधे इसी वीडियो को revise करोगे exam time पर very very important concept और आप ये समझ लो जिसका ये concept strong हो गया और जिसको मेरी बाते इस वीडियो की समझ में आ गए it's my bad issue of share का वो four feature वाला portion कभी गलत नहीं कर सकता ऐसा है इसमें कुछ बड़ी नहीं बाते बताऊंगा और खासकर वो बच्चे जो professional courses कर रहे हैं और ये videos देख रहे हैं CACS वाले वो तो और अच्छे से देखें कि बड़े shortcuts इसके अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ ध्यान से देखिए प्रोराटा प्लस calls in area होता कहा है ध्यान से समझो एक example से मैं आपको सारी चीजे समझा रहा हूँ आपके सामनी example है XYZ limited offer 20,000 shares for public subscription और application साय 50,000 shares का company ने प्रोराटा allotment किया और कैसे पैसा आएगा वो मैंने आपके सामने लग गया 3,2,4,1 Mr.A जिन पे 500 shares है उन्होंने दोनों calls पे नहीं करी और Mr.B जिनके पास 300 shares है उन्होंने second call पे नहीं करी देखें प्रोराटा भी आपको बहुत अच्छे से पता है, proportionate allotment जो मैं last part में बता चुका हूँ, call scenario उससे पहले की वीडियो में आपके साथ discuss कर चुका हूँ, मैं दोनों concepts को यहां merge कर रहा हूँ, ध्यान से देखिया, कैसे होगा यह question, see, basic तरीका वही रहेगा, जहां-जहां changes है, मैं आपको एकदम highlight करता चलूँगा, सबसे पहले आप बताओ, application, वो एक note जो मैंने आपको बनाना सिखाया था, application money received, application money received, हाँ जी, कितना, 50,000 shares, into, 3 रुपे के हिसाब से, कितनी application money receive हुई, 1,50,000, अब एक बाब बताओ, हमने कितने shares allowed के, 20,000, तो can I say, adjusted on application, application के उपर, कितना पैसा adjust हुआ, application पे adjust हुए, 20,000 shares पे, 3 रुपे के हिसाब से, 60,000 रुपे, चैके बेटा, तो advance कितना आया, Sir, advance जो है, वो आया हमारा, 90,000, advance कितना है पेटा, 90,000 रुपीस, अब उसके बाद, जो हम पैसा adjust करेंगे, वो किस के उपर करेंगे, allotment के उपर, तो हमने देखा, due, on, allotment, allotment पे, कितना पैसा due होगा, allotment पे होगा, 20,000, into, 2, कितना, 40,000, चेके, इसके बाद भी हमारा advance बच गया, कितना advance बच गया पैटा, 50,000, यादे, इसको हम कहां लेंगे, कुछ नहीं लिखा होगा तो, due, on, first call, कितना लोगे, first call पे, sir, 20,000, into, 4, कितना, 80,000, तो ये आ गया, to be, received, to be received, कितना, 30, अब जड़ा ध्यान से, एक तम active हो जाओ, थोड़ी important बात दे, ये बाट मैं आपको, already, जो है, वो already, अच्छ से, सिखा चुको, अब दियान से, देखिए, मैंने यहां लिखा है, Mr. A, जिनके पास, 500 shares है, उन्होंने, दोनों calls, पे नहीं करी, Mr. A, holding 500 shares, didn't pay both the calls, ठीक है, तो मैं निकालने बैठा, calls in arrear, calls in arrear, दियान से देखिए, Mr. A का, Mr. A के calls in arrear में, first call, कितने shares थे, बिटाउन के पास, 500 shares, 500, और कितने आने थे, first call पे, 4 रुपे, तो आपने का असर, 500 into 4, कितना हो गया, 2000, और second call पर, कितने आने थे, 1 रुपे, तो आपने का, Sir, second call का हो गया, 500 into 1, कितना, 500, तो total आ गया, कितना, 2500, आपने का, Sir, call scenario, तो simple, निकाल लिया हमने, यहीं मैंने अभी तक आपको सिखाया है, तो आपने उस तरीके से निकाल लिया, लेकिन, यहाँ पर यह जो first call का, आपने 2000 निकाला ह है, यह गलत है, यह किस तरीके से निकलता है, वो मैं आपको सिखाने चारा हूँ, ध्यान से देखी, यह जो आपने निकाला, simply 500 into 4, 2000, जो मैंने आपको पहले सिखाया था, यह अपने गलत निकाला है, प्रो राटा के केस में, कुछ बात आपको ध्यान रखने है, यह ठीक है डिफॉल्ट, डिफॉल्ट मतला, जो शेर होल्डर पैसे नहीं दे रहा, अगर डिफॉल्ट ऐसी स्टेज पर हो रहा है, जहां पर हमारा एडवांस एडजिस्ट हुआ है, जैसे कि आप देखो, एडवांस 50,000 था, फर्स्ट कॉल पर एडजिस्ट हुआ है, हमें सिफ 30,000 र हो रहा है, जहां हमारा एडवांस एडजिस्ट हो रहा है, तो उस केस के अंदर हम जब भी call scenario निकालेंगे, तो वो proportionate method से निकालेंगे, अब ये proportionate method क्या है, ध्यान से समझें, सबसे पहले जो मैंने आपको बोला, उसको मैं लिख दू, ध्यान से सुनिए, मैंने बोला, if, if default has been made at the stage where advance advance has been adjusted then call scenario will be calculated with proportionate method method अब ध्यान से समझना, यह proportionate method क्या है, चलो भी अब बाद में समझो, आप सबसे पहले यह समझो, यह proportionate method लगना कब है, यह proportionate method तभी लगेगा, जब default ऐसी stage पर हुआ है, जहां पर advance इगा है, समझ में अगई पर, क्या second call पर proportionate method लगेगा, यहां पर कोई proportionate method नहीं लगेगा, क्यों की सर यहां पर advance इग्वाण अगी होगेगा, यहां लगेगा, अब कैसे लगेगा, अब कैसे लगेगा, ध्यान से देखो, देखो बड़ा सिंपल है, फ्रस्ट call पे 80,000 रुपे डियो हुए 80,000 में से आपके बेटा आने कितने है 30,000 रुपे एक बात बताओ 80,000 में से आपके आने कितने है 30,000 रुपे तो ये shareholder जिसके पास बचारे पे 500 share है उसने क्या गुना किये उसने भी तो advance भेजा ही होगा ना आप उससे क्यों 500 into 4 2,000 रुपे मांग रहे हूँ आप उससे भी क्या करोगे ध्यान से देखिए अगर आप 80,000 रुपे में आपको मातर 30,000 रुपे आने थे 80,000 में सिर्फ 30,000 रुपे आने थे तो उन shareholder से भी आपको 500 into 4 जो 2,000 है वो भी आपको amount proportionately ही receive होगा ये निये की जितना अमर जी मतलब इसका formula अगर आप देखो क्या बना to be receive divided by amount due multiply by number of shares into call जितने की है समझ में आ रहा है आपको किस तरीके से निकालना है इसे मैं और elaborate करूँगा अब चलिए एक बार जड़े से हम solve कर ले 2000 आपका और ये 80 तो ये अपस में अगर cut गए तो ये आया 40 0 से 0 क्या 47,28 20 तो मेरे हिसाब से ये 75 कितना रहा है 750 तो यहाँ पर जो आपका call scenario का amount जो आपने निकाला था 2000 वो 2000 नहीं आएगा वो 750 आएगा second call में कोई दिक्कत नहीं है वो आप simple निकालोगे 500 into एक क्यों क्यों क्योंकि वहाँ advance adjust है नहीं हो रहा है ये proportionate method मेरा कब लगेगा ये proportionate method मेरा तब लगेगा जब default वहाँ पर हुआ है जहाँ पर हमने advance को adjust किया है बास समझ में आगे कोई दिक्कत इसके अंदर अब मैं इसको थोड़ा सा detail में आपको समझा हूँ तो आपको मैंने method shortcut समझा दे अगर मैं इसे आपको detail में समझाना चाहूँ तो detail क्या है 2 minute लगा लो कोई दिक्कत नहीं है अब एक चीज देखो भई company के पास applications हाई थी 50,000 चेक है तो company ने share issue किये थे कितने 20,000 यही काना आपने चलो मैं एक ratio ले लेता हूँ ratio जैसे मर्जी ले लो application बटा issue ले लो issue बटा application तो अगर 50,000 applications हाई उस पे company ने 20,000 shares issue किये इन भाई सब पे 500 shares है तो इन्होंने apply कितने के लिए क्या होगा x amount के लिए मैंने क्या किया है issue upon apply ले ले आप उपर नीचे कुछ भी रख लो कोई फरक नी पड़ता company ने 50 apply आए तो 20 issue किये तो इसको 500 मिले तो इन्होंने apply कितने के लिए किया होगा चाहिक है जी तो मैंने x की value निकाली 20,000 into sorry x उदर गया न आपका x की value निकालनी है हमे x is equals to 500 into 50,000 by 20,000 2.5 यह आगया 1250 तो जिनको 500 shares मिले हैं उन्होंने इतने shares के लिए apply किया था अब अगर उन्होंने 1250 के लिए apply किया था चेक है तो उन्होंने amount pay कितना किया था अगर आप देखो उन्होंने amount pay किया होगा 1250 multiply by कितना amount था भई 3 रुपे तो 1250 into 3 3750 उन्होंने pay किया अब due on application उन्होंने कितना रहा होगा पर जब उन्होंने 500 share ही मिले तो 500, 903 15,000 रुपे उनका adjust हुआ तो उनका जो advance बचा वर्चे वो कितना बचा सर 2250 इतना advance बचा अब due on allotment due on allotment कितना है बताओ उनका सर्फ 500 और जहां तक allotment की बात है allotment पे company दोर पे मांग रही थी तो 500 into 2 कितना हजार तो अब उनका जो advance है वो कितना बचा 1250 advance कितना बचा 1250 due on call call पे कितना due बताओ 500 into 4 कितना 2000 तो आप देखो जो उनका calls in arrear निकल के आया वो कितना निकल के आया calls in arrear निकल के आया 750 समझ में आई वा अगर आप इसे पूरा detail में लेके जाते हो तो detail में आप देखो इस चरीके से निकालते हो यही चीज मैंने आपको एक simple से shortcut से अपने proportionate method से सिखा दी यह to be receive upon my amount due into number of shares into call detail में देखना चाहो तो क्या उसके पीछे logic है वो भी मैंने आपको पूरा explain कर दिया है कि किस सरीके से हम यह सारी की सारी चीज़ें निकालते हैं बट यह करना किस के लिए सिर्फ उस stage पर करना है जहां default adjust हो रहा है sorry जहां पर advance adjust हो रहा है बाकी किसी के लिए हमें कोई दिक्कत नहीं है तो अगर आप देखो इनका हमारा जो call scene area है यह हमारा गलत हो गया अब मैं एक नई table बनाता हूँ call scene area की ध्यान से देखे call scene area first call second call हंजी Mr. A Mr. A का कितना आया 750 और यह कितना आया इनका 500 Mr. B हाँ जी Mr. B का first call का तो कुछ भी नहीं था और second call का उन्होंने default किया है कितने shares थे उनके पास उनके पास है 300 shares तो 300 into 1 कितना होता है 300 चाहिक है तो यहाँ पर आपका अगर आप total देखो कितना हो गया 1, 2, 5, 0 और यहाँ कितना हो गया इनका 300 तो यह table देखो हमेशा आप बनाओ गया ऐसे call से नेट गयर कि इससे आपको फायदा होगा आपको पता लग गया Mr. A का total default है 1250 का Mr. B का total default है 300 अगर इस साइड का अगर आप total कर दोगे तो आपको यह पता लग जाएगा first call पे कितना default है और second call पे आपका कितना default है और total default आपको यहाँ से पता लग गया that is 1550 यह table अब आपको एक नहीं बनानी मेरे साथ सीखनी है और specifically जब question प्रो राटा का है और उसके अंदर default हो रहा पेटा कोई भी बात अराम से नहीं समझ मैं तुबारा देखो इस वीडियो को तुबारा देखो समझ में आएगा क्यों नहीं आएगा आप इतनी सी बात मेरी आज यहाँ पर समझ लो अगर आपने समझ ली है तो आपको issue of share में दिक्कत नहीं आएगी अगर default वहां हुआ है जहां advance adjust हो रहा है तो मुझे proportionate method लगाना है otherwise कोई proportionate method नहीं लेगेगा simple जैसे मैं call scenario निकालता था वैसे मैं call scenario निकालूँगा बट अगर वहां default कर रहा है जहां पर advance है तो मुझे proportionate करना ही करना है क्यों करना है वो logic भी मैंने आपको बता दिया उसकी detail भी मैंने आपको sorry द scenario का exact concept क्या है चेक है चले अब इसकी मैं entries करना start करता हूँ फटा-फट नोट कर लो आप पहले हाँ जी बेटा फटा-फट entries लेंस की bank account debit to share application कितना पैसा आया था टोटल औहो डेड लाक रुपए आये थे ना bank account debit to share application जल्दी बाजी मत करो video skip करके देखोगे अपना नुकसान होगा share application debit to share capital to allotment पे भी पैसा क्या था अब मैं आपको अर्रेडी सिखा चुका हूँ इंट्री में और जितना first call के लिए जाता है उसको क्या लिखते हैं विटा calls in advance यादे तो यह आगया अपका डेड लाक यह कितना आगया अपका साथ हजार चेक हैं यह कितना आगया तीन रुपे था ना शायर allotment पे नहीं तो रुपे था कितना आया चालेस तो पचास अजार मेरा calls in advance में गया चेक हैं उसके बाद share allotment यू करेंगे share allotment to share capital यह होगा बिटा share allotment to share capital कितने से 40,000 इसके बाद याद है एक क्या डालना है हमें note currency note नहीं जो note मैंने एक वीडियो में सिखाया था पता नहीं थर्ड पार्ट में था नहीं फिफ्थ पार्ट में शायद सिखाया था वो note आप इसमें डाल देंगे इसके बाद first call D होगी share first call to share capital कितना बिटा share first call to share capital बताओ असी हजार रुपे चेक है अब में चीज बैंक अकाउंट debit चेक है calls in advance debit यह चीज आपको मैं सिखा चुका हूँ already लेकिन यहां calls in अरियर भी है आया ना टू शेर first call first call में यहां कितना 80 advance कितना आया हुए पचास अरियर कितना था विटा first call पर देखो टेबल बनी हुए तो दिक्कत नहीं है आपको 750 तो यह आ गया 29,250 ठीक है और उसके बाद आपका second call बताओ share final call debit to share capital कितना amount है अरे बेशर्मो जल्दी रेखो कितना है एक हाँ class की आदत पड़े हुए ना बच्चों को बेशर्मो बोलने की तो वही वीडियो में निकल जाती है बिटा 20,000, 20,000 ठीक है और उसके बाद bank account debit calls in area debit to share final call 20,000 यहां call scenario कितना निकला था आपने 800 तो यहां कितना आएगा 19,200 तो आपने complete question से समझा कि prodata के case में हम किस तरीके से prodata plus call scenario handle करते हैं एक और example आपके सामने है ABC limited offer 20,000 shares for public subscription application साथ 30,000 shares के त्यान से देखना है यह दो question आपने देख लिए फिर आप कभी नहीं फसोगे for feature कुछ नहीं अगर आपको यह समझ में आ गया चले ABC limited offered 20,000 shares for public subscription application साथ 30,000 shares की application पे 5 allotment पे 2 plus 2 first call पे 3 Mr. X holding 400 shares उन्होंने allotment and call पे नहीं किया और Mr. Y जिन पे 300 shares है उन्होंने first call पे नहीं किया तो वही table हम सबसे पहले बनाते हैं application money received हंजे कितनी applications है 30,000 और application पे पैसा कितना आया है 5 रुपे तो 30,000 into 5 कितना आ गया डेल लाक रुपे उसके बाद adjusted on application application पे कितना adjust होगा 20,000 into 5 कितना हो गया एक लाक तो 50,000 रुपे advance आ गया अब फटाफट due on allotment देखो यहां पर मैंने premium का question लिया उसके पीछे कुछ कारण है मैं कुछ चीज़ आपको सिखाना चाहरा हूँ premium का question होना आप हमेशा ऐसे लिखो capital के लिए कितना due हो रहा है और premium के लिए कितना due हो रहा है capital के लिए कितना और premium के लिए capital के लिए दो premium के लिए दो तो 20-40,000 और 40,000 तो total due जो हो रहा है internal bifurcation कर दो 80,000 हो रहा है तो to be receive कितना हो गया 30 यह मैं internal bifurcation क्यों करवा रहा हूं भी आपको समझ में नहीं आएगा आने वाली वीडियो में मैं आपको इसका मकसद कहूंगा लेकिन आदत आप अभी से डाल लो गर premium का case है तो हमें ऐसे bifurcate करना है ठीक है पीटा चलिए अब हमें निकालना है क्या calls in area अब इसमें आप देखो advance जो है वो कहाँ adjust हो रहा है sir advance adjust हो रहा है allotment पर तो allotment का जब भी आप default निकालोगे अगर allotment का इस question के अंदर क्योंकि allotment पर advance adjust हो रहा है तो allotment पर अगर मैं call scenario निकालता हूं तो मुझे proportionate करना पड़ेगा very good वही 80 में से आने कितने है 30 दो वही question बन गया और 400 shares है कितना पैसान है 400 into 4 कितना हो गया 1600 400 into 4 हो गया आपका 1600 तो यह आपका 20,000 चेक है तीन बटा दो क्या हो रहा है 1.5 तो यह आपका आगया 600 तो आपको allotment पे कितने पैसे इसी default हैं यहाँ पर आपका mister x and y x और y 600 रुपे का चेक है क्यों लगा proportionate method बताओ क्योंकि advance जा रहा है very good 400 into 3 कितना 1200 इनका allotment पे कोई default नहीं है और इनका कितना 300 share है into 3 और इन पे 400 into 3-1200 तो अगर इनका total default allotment पे देखें 600 और यहाँ हो गया 2100 अच्छा मैं कई बार एक चीज नोट करता हूं एक आप लोग धिमाग में फुतूर बना लेते हो बहुत गलत है कि प्रोराटा का question है और allotment पे default है तो यह इस तरीके से होगा नहीं आपको कुछ नहीं सोचना आपने कुछ भी सीखा है स्कूल में सिर्फ इतना देखना है जहाँ advance adjust होड़ा है default है मुझे proportionate करना है और वो भी प्रोराटा के question में करना है otherwise नहीं करना चेक है चलिए अब इसकी फटा फट एक बार आप entries करिए fast अपने आप करिए इसके बाद मैं सीधे solution आपको दे रहा हूं उससे आप सिर्फ cross check करेंगे so hopefully आपने उसका solution कर लिया हुगा आप इसको answer को cross check करी जड़ा टेबल आपके सामने हमने पहली देख ली ती journal आप देखो आपने यही करी है और कोई गड़बड है तो उसको आप एक बार cross check करिए and please अब मैं इसके बाद जो next video shoot करूँँगा share food feature की before that यहां तक बहुत अच् इसे भी provide कर रहा हूँ प्लीज आप जितने बच्चे accounts की वीडियो देख रहे हैं उस चैनल को भी subscribe करिए आने वाले वक्त पर उसमें आपको कुछ जादा देखने को बिलेगा bifurcate कर रहा हूँ मैं चीज़ों को क्योंकि बहुत जादा एक channel पर सारी चीज़े आ रही है च प्लीज अल्तिमेटली मैं में प्रिंसेपल कीप शेरिंग और वीडियो पसंद आई आई तो फिल लगाओ फटाफट थम्स अप गूट थैंक यू सो मच झाल